हेलो फ्रेंड्स, कैसा सब लोग? तो फ्रेंड्स आज एक और मैराथन क्लास, मैराथन नहीं महा मैराथन क्लास आप लोगों के लिए आने वाली है। देखिए मैंने परसों सीडीपी की महा मैराथन क्लास ली थी, तो उस पर यार इतना प्यार और सपोर्ट देने के लिए धन्यवाद। एक लाख से ज़्यादा आप लोग उसके ऊपर आए, कितना आया था I think एक सौ एक लाख तीन, एक लाख तीन हज़ार आप लोगों की संख्या थी, ठीक है। <laughs> तो इतना प्यार देने के लिए thank you भाई। और आपने देखा होगा उसके अंदर मैंने पूरी सीडीपी आपकी कंप्लीट कर दी। जिस बच्चे ने सीडीपी नहीं पढ़ी बिल्कुल भी, उस मैराथन क्लास को देख लो, आपका काम हो जाएगा। जिसने थोड़ी बहुत पढ़ रखी है उसके अंदर जाकर प्रैक्टिस कर लेना, रिवीजन कर लेना। जो तीस बाई तीस का कंसेप्ट रहता है, मुझे नहीं लगता शायद एक दो क्वेश्चन को छोड़कर एग्जाम में आप लोग किसी क्वेश्चन का आंसर गलत दे पाओगे। तो आप लोग देख लेना, प्लेलिस्ट के अंदर जाके देख लेना, या यूट्यूब पर सर्च मार लिया करो जो भी मैराथन क्लास आपको चाहिए। जैसे सीडीपी चाहिए तो CDP marathon class by Sachin sir या SACHIN ACADEMY. उसी के परिप्रेक्ष्य में मैं आज आपको लेकर आ रहा हूं आपकी हिंदी पेडागोजी की महा मैराथन क्लास। ये मैराथन क्लास ना सिर्फ आपकी हिंदी पेडागोजी की है, बल्कि मान लीजिए आपने कोई दूसरी लैंग्वेज ली होगी, आप सीटेट के एग्जाम में दो लैंग्वेज लेते हो, एक मान लीजिए आपने हिंदी ले ली, दूसरी आपने संस्कृत ले ली या इंग्लिश ले ली, तो सेम आपके पेडागोजिकल क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे दूसरी लैंग्वेज के अंदर ही। बस यहां पर चीज हिंदी में लिखी हुई है, वहां पर वही चीज आपके संस्कृत, इंग्लिश या दूसरी लैंग्वेज में देखने को मिलेगी, ठीक है। तो आपके लिए आज की जो मैराथन है वो बड़ी ही महत्वपूर्ण होने वाली है, ठीक है। ध्यान से देखना, ये भी आपकी बड़ी क्लास होने वाली है। और जो आपकी लैंग्वेज आती है, जैसे अगर मैं लिख दूं यहां पर जो आपकी हिंदी लैंग्वेज आती है, तो आप सभी को पता है दो पार्ट के अंदर ये बटी होती है। पंद्रह नंबर में आपके पैराग्राफ आ जाते हैं, पैराग्राफ सोल्व करने का तरीका मैंने आपको बता दिया। इसके अंदर जो आपकी ग्रामर आती है, इसके अंदर आपकी जो ग्रामर आती है कुछ नंबर की, ठीक है, पूरी ग्रामर पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो इस ग्रामर के लिए मैंने आपको बताया हुआ है, यूट्यूब पर सर्च कर लेना, बेसिक ग्रामर के नाम से मेरी एक वीडियो है, उसके अंदर जो आपके उपसर्ग, प्रत्यय, संधि, समास, आपके अलंकार वगैरह, वो मैंने इसके अंदर आपके कराए हुए हैं। और वरना जो आपके इसके अंदर दो पैराग्राफ आपको देखने को मिलते हैं। बाकी पंद्रह नंबर में आपकी आती है पैडागोजी। इसको आज के मैराथन क्लास के अंदर हम लोग खत्म करने वाले बढ़िया तरीके से। और इसके अंदर भी पैडागोजी के अंदर भी आप लोग देखना, इसका जो लेवल होता है ना, अब अच्छा लेवल आपको देखने को मिल रहा है। तो आज की वीडियो के अंदर कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं, जैसे मान लीजिए आकलन का हो गया, या मान लीजिए कुछ टीचर से संबंधित या बच्चे से संबंधित जो बड़े लड्डू से क्वेश्चन आते हैं। तो सीडीपी की जब मैराथन क्लास आप लोग देखोगे जो दो दस घंटे के करीब की है, वो सब उन्हीं के अंदर कवर हो जाएंगे। तो दो चार नंबर के लिए वो वही से आपको मिल जाएंगे, लेकिन जो बाकी का मटेरियल है वो आज की मैराथन क्लास से आपको मिलेगा, ठीक है। उसके साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि सीडीपी वाली क्लास के अंदर आप लोगों ने मुझे एक प्रोमिस और दिलवा दिया कि सर सोशल साइंस और साइंस की भी दो। <laughs> तो चलो इन दोनों की भी मैराथन क्लास आप लोगों के लिए आने वाली है। और अभी मेरी संपूर्ण ईवीएस एनसीईआरटी बच्चे, संपूर्ण इंग्लिश बच्चे जो मैं आप लोगों के लिए कराने वाला हूँ, ठीक है। तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि मेरे यूट्यूब चैनल पर आने वाली है। और यार वीडियो को शेयर कर दीजिए जितना भी हो सके, अपने दोस्त यार के पास ग्रुप के अंदर इसको शेयर कर दो। आज भी इसको शेयर करके आग की तरह फैला दो जैसा आपने सीडीपी वाली को फैलाया था। ये जिम्मेदारी मैं आप लोगों के ऊपर सौंपता हूं, ठीक है। तो चलिए भाई शुरुआत कर लेते हैं आज की मैराथन क्लास की। पहले मैं आपको टॉपिक बताऊंगा, उससे रिलेटेड फिर आपको क्वेश्चन कराऊंगा।
फिर और कुछ क्वेश्चन मैंने वीडियो के एंड में यानी मैराथन क्लास के एंड में भी आप लोगों के लिए लिए हुए, ठीक है जी। गुड इवनिंग, मैं अब ठीक हूँ। कल तो यार आ, कमर के अंदर दर्द हुआ, सुबह का टाइम मेरा गला मतलब आवाज ही नहीं आ रही थी सही से, तो मेरा गला भी ठीक हुआ, इसलिए कल मैंने रेस्ट भी लिया था, ठीक है। तो कल पूरा आराम करा, बस आंख में दर्द मेरा नहीं जा रहा है, आंख मतलब ऐसा लग रहा है जैसे स्वेलिंग आ गई हो, अदरवाइज मैं पूरा ठीक हूँ। <laughs> I hope आप लोग सब ठीक होंगे। तो चलिए भाई शुरुआत कर लेते हैं, अब इसकी महामैराथन क्लास की शुरुआत कर लेते हैं। और सबसे पहले जो टॉपिक आपके सामने आ गया स्वनिम यानी फोनिम करके, ये टॉपिक आपके एग्जाम में बहुत देखने को मिलता है, जो आपके एग्जाम में आता है स्वनिम के नाम से। देखिए अगर मैं बात करूं सबसे पहले स्वनिम को, तो आपको सिंपल सी एक बात समझनी है कि भाषा की जो लघुत्तम इकाई है, या कह सकते हो कि जो भाषा की जो सबसे छोटी यूनिट है, और आपके एग्जाम में कई बार सिर्फ यही पूछ लिया, भाषा की जो सबसे छोटी यूनिट है, सबसे छोटी इकाई है, उसी सबसे छोटी इकाई को क्या कहते हैं, उसी को क्या कहा जाता है, आपका स्वनिम के नाम से जाना जाता है, ठीक है। या आप लोग ये कह सकते हो कि जो ध्वनियों की पहचान आप लोग करते हो, जैसे मान लीजिए कोई भी ध्वनि लिख दी आपने, लिख दिया कान लिख दिया, ठीक है, कोई शब्द लिख दिया कान लिख दिया, मान लिख दिया, पान लिख दिया, ठीक है। अब मान लीजिए उनके बीच में कोई भी ध्वनि आ रही है, आ, आ, आन मान पान की ये ध्वनि आ रही है, तो इनके बीच में जो अंतर को दर्शाती है, इनके बीच में संबंध को दर्शाती है, तो वो संबंध जो आपका दर्शाता है वो स्वनिम ज्ञान की जो जागरूकता होती है ना, या लिख सकते हो जो स्वनिम जागरूकता होती है, तो स्वनिम के बारे में अगर आपको जागरूकता रहेगी तभी आप इनके बीच के अंतर को समझा पाओगे, ठीक है। तो आप लोग इसके अंदर कह सकते हो कि ध्वनि का जो विज्ञान एक तरीके से कह सकते हो, तो वो किसको माना गया, ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया, तो स्वनिम को वो माना गया, ठीक है। तो यहां पर आप लोग समझ गए। अब यही से एक और क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया और इसी से रिलेटेड दो क्वेश्चन उन्होंने और पूछ लिए थे। वो था आपका स्वनिम विज्ञान जागरूकता, किसके बारे में, स्वनिम विज्ञान जागरूकता। आप लोग समझ गए स्वनिम विज्ञान, स्वनिम के बारे में। अब स्वनिम विज्ञान जागरूकता के बारे में देख लेते हैं। देखिए जो स्वनिम विज्ञान जागरूकता है, जैसे मैंने कहा कि आप लोग यहाँ पर शब्दों में अलग अलग अंतर करते हो, ध्वनियों के बीच में अलग अलग अंतर करते हो। जो आपके स्वनिम होती है ना, ये जो शब्द होता है, एक शब्द में आपकी अलग अलग प्रकार की कई कई प्रकार की आपको देखने को मिलती है स्वनिम। जरूरी नहीं है एक शब्द में एक ही स्वनिम आएगी, एक से ज्यादा भी स्वनिम आपके इसके अंदर है, शब्द के अंदर आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। शब्द क्या होता है, वर्णों का सार्थक समूह आपका शब्द कहलाया जाता है, ठीक है। यहां तक आप लोग समझ गए। अब देखिए स्वनिम के आपके लेवल पूछ लिए जाते हैं और बेसिकली अभी तक तीन ही प्रकार के लेवल अभी आपके एग्जाम में देखने को मिले जो आपके एग्जाम में पूछे गए। किसके बारे में, स्वनिम के नहीं, वो ये पूछे गए आपके स्वनिम विज्ञान जागरूकता के बारे में। किसके, स्वनिम विज्ञान जागरूकता के बारे में जो आपके लेवल पूछे गए। एक तो आपका स्वनिम हो जाएगा जिसके बारे में मैंने आपको कहा, एक आपका अक्षर हो जाएगा, एक आपका तुकबंदी हो जाएगी, जो बच्चों को हम शुरुआत के लेवल पर समझाते हैं, कहानी कविताओं के माध्यम से समझाते हैं। ये पूरी की पूरी सारी चीजें मैंने आपको स्वनिम के बारे में बताई है और वो फैक्ट बताई है जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब जरा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन ले लेते हैं और पहला क्वेश्चन आपके सामने ये आ गया। आंसर अब आप लोग मुझे देना और सामने आपके पोल दे देते हैं आपके सौरभ सर। तो चलिए क्वेश्चन पढ़ते हैं, आंसर देते हैं।
क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है कि जो रेखा है वो अपने विद्यार्थियों को आरंभ, मध्य और अंत की ध्वनियों को पृथक पृथक कर पहचानने में मदद कर रही है। मान लीजिए मैं कोई शब्द लिख देता हूं, मैंने एक शब्द लिख दिया सचिन, ठीक है। आ, आपको मैंने बताया था कि शब्द क्या होता है, वर्णों का सार्थक समूह जो होता है आपका शब्द होता है। मैंने एक शब्द लिख दिया सचिन, तो अपने विद्यार्थियों को शुरू में, बीच में और अंत की जो ध्वनियां है, और मैंने कहा एक शब्द के अंदर आपकी कई ध्वनियां, कई स्वनिम भी हो सकती है, तो इनको अलग अलग कर पहचानने में मदद कर रही है, ठीक है। रेखा कोई टीचर है, तो इस तरीके से वह उनके किस पहलू को यहां पर मजबूत कर रही है। क्या यहां पर ध्वन्यात्मक जागरूकता है, आकृति मूलक जागरूकता है, चित्रमूलक जागरूकता है, या फिर व्याकरण जागरूकता है। अब देखिए, अगर मैं बात करूं व्याकरण जागरूकता, तो व्याकरण जागरूकता को एक बारी के अंदर आप लोग ले सकते हो कि क्या पता व्याकरण से संबंधित जागरूकता यहां पर करा रही हो। लेकिन उसके अलावा अगर हम बात करेंगे चित्रमूलक जागरूकता, तो चित्रों की तो यहां पर कोई बात ही नहीं हो रही, ताकि उनके यहां पर जागरूकता की बात हो रही हो, तो ये भी आपका गलत हो जाएगा। अगली बात करें आपके ध्वन्यात्मक जागरूकता और आकृति मूलक जागरूकता। ध्वन्यात्मक जागरूकता का मतलब होता है ध्वनियों के बारे में आपकी जागरूकता, जो यहां पर रेखा अपने बच्चों को करवा रही है कि इनमें ध्वनियों को अलग अलग करके इसकी पहचान आपको यहां पर करनी है। और जो आपकी ध्वन्यात्मक जागरूकता है, इसको जो मतलब विद्वान है दो प्रकार की जागरूकता के अंदर इसको बांटा गया है, ठीक है। मतलब इस जागरूकता को दो प्रकार के अंदर बांटा गया है। और पहला प्रकार आपके लिए जानना जरूरी है, एक होता है आपका ध्वन्यात्मक वर्गीकरण, एक होता है आपका ध्वन्यात्मक वर्गीकरण, ठीक है, जिसके अंदर आप क्या करते हो, ध्वनि के आधार पर या रचना के आधार पर आप लोग भेद करते हो। किसके आधार पर? रचना के आधार पर, जिसके अंदर आप लोग भेद करते हो, ठीक है। जिसका एग्जांपल मैंने एक बार आपको बताया था। मान लीजिए आपको कोई यहाँ पर प्रत्यय लिखना है, ठीक है, जैसा आपको लिखना है यहाँ पर, जैसे मैं लिख रहा था आपके लिए कान लिख, ओ, कान की जगह मैं लिख लेता हूँ यहाँ पर कर्ता लिख लेता हूँ, मरता लिख लेता हूँ, ठीक है, या लिखता लिख लेता हूँ, तो सभी के एंड में क्या आ रहा है, ता ता, यानी जो ता प्रत्यय आ रहा है, प्रत्यय क्या होता है जो किसी शब्दांश के लास्ट में लगकर उसका अर्थ बदल देते हैं। उपसर्ग क्या होता है जो किसी शब्दांश के शुरू में जुड़कर उसका अर्थ बदल देते हैं, ठीक है। या कर्ता की जगह अगर मैंने लिख दिया करेगा, कर लिया उसने, तो ये सभी रचना के आधार पर आ रहे हैं, जो इनके बीच में संबंध आ रहा है उसके आधार पर आ रहे हैं। एक आपका पारिवारिक वर्गीकरण होता है जिसमें जितनी भाषाएं होती है उसको अलग अलग परिवार के अंदर कैटेगराइज यहाँ पर किया गया है, वो हमें नहीं देखना, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आंसर हो जाएगा, यहाँ पर आंसर आपका ध्वन्यात्मक जागरूकता यहाँ पर हो जाएगा। तो आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट आंसर हो जाएगा। आप लोग यहाँ पर किसके साथ जा रहे हो, फर्स्ट के साथ जा रहे हो। अगला क्वेश्चन इसी से संबंधित देखिए, ये आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सी शब्द रचना की प्रक्रिया है। अब आपको शब्दों की रचना की प्रक्रिया बतानी है, ठीक है। और मैंने इसके बारे में अभी आपको शुरुआत में बताया कि वर्णों का सार्थक समूह क्या कहता है। वर्णों का जो आपका सार्थक समूह होता है वो आपका क्या होता है, शब्द होता है, ठीक है। कोई भी शब्द लिख लीजिए, जैसे अभी आपने लिखा एक शब्द लिखा सचिन, आपने लिख लिया, तो इसकी जो शब्दों की जो रचना करी जाती है उसका यहाँ पर प्रोसेस पूछा हुआ है। देखिए अगर मैं प्रोसेस की बात करूं तो आपके सामने शब्द निर्माण है, उद्धृत करना, उद्धृत करना मतलब वर्गीकरण करना यानी कि क्लासिफिकेशन करना, संयोजन करना, ठीक है, आपस में मिलाना या फिर इनको मिश्रित करना। बताइए सही आंसर आपका क्या हो जाएगा, किसके साथ आप लोग यहाँ पर जा रहे हो। इस क्वेश्चन को मैंने एक बार और आपसे पहले इसको डिस्कस किया हुआ है, ठीक है। किसके साथ आप लोग जा रहे हो, बिल्कुल ठीक आप लोग जा रहे हो, ठीक है। हाँ भाई पचास हजार हो गए। <laughs> चलिए देखते हैं कितना आज लोग आप लोग वीडियो को शेयर कर रहे हो, ठीक है। बिल्कुल ठीक आप लोग जा रहे हो। पहले ही हो जाएगा, शब्द निर्माण होता है, वर्गीकरण होता है, संयोजन होता है और फिर लास्ट में मिलाना होता है जो शब्दों का समूह है। तो बिल्कुल ठीक आपने बताया, क्योंकि ऑलरेडी क्वेश्चन इससे पहले जो हिंदी की क्लास हुई थी मैं आपको डिस्कस कर चुका हूँ, ठीक है, ठीक बताया आपने। चलिए अगला देखते हैं भाई। अगला आपके सामने एक और क्वेश्चन इसी से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है और इससे कई क्वेश्चन आपके निकलते हैं जो आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। क्वेश्चन आपके सामने दे दिया कि ग्राह्य शब्द भंडार, कौन से ग्राह्य शब्द भंडार, शब्द भंडार या शब्द संपदा। शब्द संपदा का मतलब क्या होता है, शब्दों का भंडार। तो शब्द भंडार की जगह शब्द संपदा करके भी एग्जामिनर आपके सामने क्वेश्चन देता है, यानी शब्दों का भंडार, शब्दों की संपदा। तो ग्राह्य शब्द भंडार वे शब्द है जिन्हें जब कोई सुनता है, सुनती है या देखता है, देखती है, तब पहचान कर पाते हैं। कोई भी पाठ्य सामग्री से समझ या समझ सकती है, दूसरे के वक्तव्य से ग्रहण किया जाता है या फिर व्यक्ति अपनी सक्रिय शब्दावली में प्रयोग करते हैं, यानी जो उनकी एक्टिव वोकैब होते हैं जो हम लोग डेली लाइफ के अंदर यूज करते हैं उसके अंदर यूज करते हैं ग्राह्य शब्द भंडार को। अब देखिए ग्राह्य शब्द भंडार का आंसर दो, तब तक मैं कुछ चीज आपको बता दूं। ग्राह्य शब्द भंडार की अगर मैं बात करूं, अगर मैं बात करूं आपके सामने शब्द भंडार या शब्द संपदा की बात करूं, तो दो प्रकार के अंदर इसको बांटा गया है। कौन कौन से दो प्रकार के अंदर इसको बांटा गया है, जरा नजर डालिए। एक होता है आपके सामने सक्रिय शब्द संपदा और एक होता है आपके सामने निष्क्रिय शब्द संपदा। कौन कौन से होते हैं? एक होते हैं आपके सामने सक्रिय शब्द संपदा, सक्रिय शब्द संपदा, और एक होता है आपके सामने निष्क्रिय शब्द संपदा। कौन सा होता है? एक आपके सामने होता है निष्क्रिय शब्द संपदा। अब देखिए यार, हमारे और आपके पास बहुत सारा शब्दों का भंडार है, बट जो छोटा बच्चा होता है ना, तो छोटे बच्चे के पास इतना शब्दों का भंडार नहीं होता, ठीक है, लिमिटेड उनके शब्द होते हैं। जैसे मैंने आपको सीडीपी के मैराथन क्लास के अंदर बताया था, जैसे बच्चे को जो दो साल का बच्चा होता है उसके पास सौ शब्दों का भंडार होता है। अगर बच्चा एक साल का है तो दो से तीन शब्द उसके पास होते हैं। तो छोटे बच्चों के पास शब्दों का भंडार ज्यादा नहीं रहता, लेकिन जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता जाता है, जैसे जैसे आप लोगों की तरह बागड़ बिल्ले होते जाते हैं, तो शब्दों का इतना सारा भंडार, मतलब खूब सारा भंडार बन जाता है। तो अगर जो आपके पास जो शब्दों का भंडार है, यानी जिन शब्दों की आपके पास नॉलेज है और उनका आप यूज कर पा रहे हो, समझ पा रहे हो, दूसरों को एक्सप्रेस कर पा रहे हो, व्यक्त कर पा रहे हो, तो वो आपके सक्रिय शब्द संपदा हो जाएगी। कौन सी हो जाएगी? वो आपकी सक्रिय शब्द संपदा हो जाएगी। अगर मान लीजिए आपके पास शब्दों का भंडार है, ठीक है, आपने कोई चीज समझ गए बट उसको आप लोग अप्लाई नहीं कर पा रहे, दूसरों को व्यक्त नहीं कर पा रहे। ऐसे भी बहुत शब्द होते हैं जो हमारी शब्द संपदा के अंदर पता नहीं पिछले कोने के अंदर पड़े रहते हैं। हाँ यार है तो मेरे दिमाग में शब्द संपदा में, लेकिन ध्यान नहीं आ रहा, बता नहीं पा रहा मैं, तो वो आपके निष्क्रिय शब्द संपदा है।
मतलब आपके पास शब्दों का भंडार तो है लेकिन निष्क्रिय है, जब आप उनका यूज ही नहीं कर रहे तो आपके लिए क्या फायदा उनका, तो ये निष्क्रिय शब्द है। अब जो यहां पर दिया हुआ है ग्राह्य शब्द भंडार, वे शब्द भंडार जिनको आप लोग अपने ग्रहण करते हो, कौन से होते हैं? जब कोई सुनता सुनती है देखती है तो वो उसकी पहचान कर पाते हैं। जैसे मैं अपने स्टूडेंट को कभी-कभी क्या नाम से बुलाता हूं, इस नाम से बुलाता हूं, तो आपको पता है इस नाम से परिचित हो या आप लोग नहीं परिचित हो, बागड़ बिल्ले कभी-कभी कह देता हूं। तो इन शब्दों को आप डेली सुनते हो और इन शब्दों को डेली सुनने के बाद आप लोग यहाँ पर आ, इसका एग्जाम्पल अगर मैं आपको देने को कहूँ तो आप लोग एग्जाम्पल दे दोगे कि बागड़ बिल्ले क्या होते हैं सर, बागड़ बिल्ला तो हमने सुना ही नहीं, तो निष्क्रिय शब्द संपदा हो जाएगी। आप इसका मीनिंग तो जानोगे कि सर जी किस परिप्रेक्ष्य में हमें कह रहे हैं, लेकिन यार इसको व्यक्त कैसे करूं, तो निष्क्रिय शब्द संपदा है। और सक्रिय शब्द संपदा मैंने कह दिया चलो बिल्ले के बारे में बता दो, तो बिल्ले के बारे में आप लोग बता दोगे, गधे के बारे में बता दोगे सर जी हम गधे हैं, ठीक है, मतलब आप लोग गधे हो। तो यहां पर ग्राह्य शब्द भंडार वे हो जाएंगे जो आप लोग उनकी जो पहचान कर लेते हो, जैसा आपने इसकी पहचान कर ली, ठीक है। चलिए भाई आगे देखते हैं। ये सक्रिय शब्द संपदा शब्द भंडार कई बार आपके एग्जाम में देखने को मिलते हैं। अब यार अब यहां से शुरुआत कर लेते हैं मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट की। अभी तक सिर्फ थोड़ी थोड़ी बेसिक बातें मैंने आपको बताई थी जो वीडियो के स्टार्टिंग में थी और जो जहां से कई बार क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिले थे। अब बात करते हैं भाषा के बारे में। सबसे मेन टॉपिक यहां से आपका शुरुआत होता है जो आपका भाषा का होता है, और मैक्सिमम क्वेश्चन जो आपको निकलते हैं इस भाषा वाले क्वेश्चन टॉपिक से निकलते हैं। भाषा क्या होती है, भाषा के आपके कौशल क्या होते हैं, भाषा अर्जन भाषा अधिगम क्या होती है, ये वगैरह वगैरह सब हम लोग यहाँ पर पढ़ने वाले हैं, ठीक है। और मैक्सिमम क्वेश्चन इस टॉपिक से ज्यादा आपको देखने को मिलते हैं। अब जरा हम बात कर लेते हैं यार भाषा की बात कर लेते हैं। जो आपके सामने हिंदी पढ़ रहे हो, हिंदी की जगह भाई इसको संस्कृत कर लेना है चाहे इंग्लिश कर लेना, इसकी जगह कोई भी दूसरी भाषा आप लोग यहाँ पर कर सकते हो जो आपके एग्जाम में आप लोगों ने यहाँ पर ली होगी। अब जरा इसके ऊपर हम एक एक करके बात कर लेते हैं। पहली बात करते हैं भाषा की, और इसके सामने दिया हुआ है चिंतन यानी कि थॉट। देखिए आपके सिलेबस में एक पॉइंट दिया हुआ है लैंग्वेज एंड थॉट यानी कि भाषा और चिंतन। सीडीपी वाली मैराथन क्लास के अंदर मैंने आपको बताया कि भाषा और चिंतन दोनों एक दूसरे से जुड़े रहते हैं, एक दूसरे से दूसरे से परस्पर रूप से जुड़े रहते हैं, एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। मैंने आपको एक एग्जाम्पल भी दिया था, I hope आप लोग उस एग्जाम्पल को दोबारा नहीं सुनने चाहोगे, ठीक है, क्योंकि आप लोग सभी क्या हो, आप लोग सभी बहुत मेहनती बच्चे हो, समझदार बच्चे हो, ठीक है। आप लोग कैसे बच्चे हो, बहुत मेहनती बच्चे हो। तो मैंने यहां पर आप लोगों के लिए ये लिख दिया, तो याद आ गया आपको वो जो मैंने आपको <laughs> एग्जाम्पल दिया था। तो भाषा और चिंतन का पॉजिटिव संबंध होता है। जो हम यहाँ पर अपने माइंड के अंदर चिंतन करते हैं उसको व्यक्त करने के लिए हमें भाषा चाहिए होती है। अगर हमें हमने सही भाषा नहीं लिखी, आपकी तारीफ में मैंने आपको बेवकूफ लिख दिया, तो पॉजिटिव नहीं नेगेटिव रिलेशन देखने को मिल जाएगा, ठीक है। पहला पॉइंट हो गया भाषा और चिंतन के बारे में, जिसके बारे में प्याज अलग बात करते हैं, वाइगोत्स्की अलग बात करते हैं, ठीक है। अगले बात है आपके सामने समृद्ध परिवेश, भाषा का समृद्ध परिवेश। इसको जरा ध्यान से देखना, भाषा का समृद्ध परिवेश आपसे क्या कहता है उसके ऊपर हम लोग नजर डालते हैं भाषा के समृद्ध परिवेश से। ये रहा भाषा का समृद्ध परिवेश, और ये आपका समृद्ध परिवेश कई बार एग्जाम में देखने को मिलता है। कौन सा? भाषा का समृद्ध परिवेश, ठीक है। भाषा का समृद्ध परिवेश की यहाँ पर बात हो रही है, भाषा की बात हो रही है यहाँ पर, प्रिंट रिच एनवायरनमेंट की बात हो रही है, ये आप लोग लिख सकते हो। भाषा का जो आपका होता है तो भाषा का प्रिंट रिच एनवायरनमेंट, कौन सा? भाषा का प्रिंट रिच एनवायरनमेंट की बात हो रही है, ठीक है। प्रिंट रिच एनवायरनमेंट यानी कि वातावरण की बात हो रही है, जहां पर ऐसा वातावरण, ठीक है। देखो ध्यान से सुनना, पहले मैं सिर्फ आपके वातावरण की बात बता रहा हूं, जो हमारे चारों तरफ के वातावरण के अंदर आपको चीजें देखने को मिलती है, और दूसरा आपका प्रिंट रिच एनवायरनमेंट से संबंधित आता है आपकी क्लास में। तो मैं एक एक करके आपको बताऊंगा, कंफ्यूज मत होना। अगर मैं बात करूं भाषा आपके एनवायरनमेंट यानी कि वातावरण में बिखरी हुई है, कैसी हुई है? भाषा हमारे एनवायरनमेंट के अंदर बिखरी हुई है। आप कहीं भी कहीं पे भी कुछ भी उठा के देख लीजिए, आपको भाषा ही भाषा मिलेगी। आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हो भाषा लिखी हुई है, यूट्यूब देख रहे हो यूट्यूब के नीचे लिखा होगा SACHIN ACADEMY सब्सक्राइब कर लो, इतने हजार लाइव चल रहे हैं, भाषा आपके सामने वहां पर लिखी हुई है। आप लोग अपने देखा होगा कोई यहाँ पर जैसे ट्रक चल रहा है, इसके अंदर लिखा हुआ है हंस मत पगली प्यार हो जाएगा। अब यार ये ऑटो वाले ट्रक वालों ने पता नहीं ऐसा मतलब बचपन से सोचते थे क्या ना तो ट्रक इतना बढ़िया ना ये ट्रक वाले की इतनी सूरत बढ़िया, कौन इससे प्यार कर लेगी। किसी किसी के पीछे लिखते हैं कि दम है तो आगे निकल वरना बर्दाश्त कर, ठीक है। ऑटो वाले लिखते हैं, कुछ लिखते हैं डेड्स गिफ्ट, कुछ और लिखते हैं, ठीक है। और बुरी नजर वाले तेरा मुंह काला ये लिखते हैं। स्पीड 40 किलोमीटर रखो, इससे ज्यादा मत रखो। टाटा का यहाँ पर लोगो रखा हुआ है। अच्छा नंबर देखो, यूनिक नंबर 786 नंबर लिखा हुआ है। तो यार हम सब ये भाषा देखते हैं, ऑटो के पीछे भाषा देखने को मिलती है, गाड़ियों के पीछे भाषा देखने को मिलती है। लोग अपनी जातियों के बारे में लिख लेते हैं कि हमें जाट वही, हमें ब्राह्मण, हमें क्षत्रिय, हमें यादव, हमें यहाँ पर गुजर, क्या लिखा हुआ है, देखकर ओवरटेक कर गाड़ी में लठ भी पड़े हैं। ये देखो भाई, भाषा जैसे लठ बिखरे हुए ऐसे आपको भाषा बिखरी हुई देखने को मिल रही है। आप लोगों ने नेताओं के होर्डिंग देखे होंगे, पोस्टर देखे होंगे, ईमानदार, कर्तव्यनिष्ठ, जुझारू, आपका पुत्र, इस प्रकार के शब्द लिखे होते हैं, भाषा लिखी हुई है। कोचिंग के आपने होर्डिंग देखे हुए, आपने डायरेक्शन के लिए देखे हुए, ये सब भाषा देखने को मिली हुई है। आपने जैसे कहीं पर घूम रहे हो आपको इस प्रकार का मिल गया, ठीक है, Sachin academy you are welcome to Kendriya Vidyalaya Sangathan, हर तरफ चारों तरफ आपको भाषा देखने को मिलेगी। ये भाषा का कैसा एनवायरनमेंट है, भाषा समृद्ध परिवेश है, यानी कि भाषा से भरा हुआ परिवेश है हमारे चारों तरफ, ठीक है। अच्छा कुछ ऑटो वाले या ये जो होते हैं ना ट्रक वाले, गलत शब्द लिख लेते हैं, ठीक है, हम लोग उसकी देख लेते हैं और हम क्या सोचते हैं यार ये ठीक लिखा है, शायद किताबों में गलत लिखा हुआ, ये कुछ भी लिख देते हैं यहाँ पर, ठीक है। अच्छा बुरी नजर वाले तेरा मुंह काला यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है, कुछ भी लिख देते हैं यहाँ पर, ठीक। तो इस प्रकार से ये भाषा चारों तरफ देखने को बिखरी हुई आपको मिलती है, ठीक है। बाइकों पे लिखवा लेते हैं, एक ने तो साइकिल पे लिखवा रखा था मिश्रा जी <laughs> मैंने कहा ठीक है भाई आपका सम्मान आपकी जाति का, साइकिल पे लिखवाने की क्या जरूरत है, गाड़ी पे लिखवाने की क्या जरूरत है। अगर आपने गाड़ी पे मिश्रा जी लिखवा लिया या हेलीकॉप्टर पे लिखवा लिया, देखो हर किसी की जाति वही बराबर है, आपको मैं एक बात हमेशा कहता हूं, देखो जितने भी धर्म है सभी धर्म का आपको सम्मान करना है, सभी के कल्चर का सम्मान करना है, सभी की जातियों का सम्मान करना है, ठीक है। अपने आप को कभी ये नहीं दिखाना हम सबसे बड़े, हम सबसे बड़े। देखो कोई भी जाति होती है अपने आप में सर्वश्रेष्ठ है, कोई किसी से बड़ी नहीं है, कोई किसी से छोटी नहीं है। इनके अलावा जो भी जाति होगी सभी समान है, ठीक है। एक टीचर के रूप में हमेशा ध्यान रखना चाहिए। अगर आपके सामने आ जाए प्रिंट रिच एनवायरनमेंट की बात आ जाए, कक्षा समृद्ध परिवेश की बात आ जाए, एग्जामिनर आपके सामने ऐसे दे देता है कि कक्षा समृद्ध परिवेश की बात आ जाए। अब कक्षा से समृद्ध परिवेश कैसा होगा, जैसे हमारी क्लासरूम में आपको ये दिख रहा है सामने, ठीक है। उसके अलावा जैसे मान लीजिए क्लासरूम है, स्कूल है, तो स्कूल में जैसे बच्चा यहाँ पर घुस रहा है, तो मैंने आपको बाला बताया था बिल्डिंग एज लर्निंग एड, कि बिल्डिंग को एक लर्निंग एड के रूप में इस्तेमाल किया जाएगा। तो देखो बिल्डिंग पर भाषा हुई देखने को मिल रही है आपको। बच्चा डेली यहाँ पर स्कूल में जाता है, डेली चीजें यहाँ पर सीखता है, काउंटिंग सीखता है, अल्फाबेट सीखता है, राष्ट्र प्रतीक सीखता है। जब बच्चा है क्लासों में पढ़ रहा होता है तो क्लासों में भी बहुत सारी चीजें लिखी रहती है, ठीक है। तो कायाकल्प परियोजना है, या I think UP का स्कूल है सर्व शिक्षा अभियान, तो यहाँ पर कायाकल्प योजना चली थी, गवर्नमेंट ने चलाई थी कि हम स्कूल का जो ये सौंदर्यकरण है, इस प्रकार की चीजें है वो स्कूलों पर मतलब उसको प्रदर्शित करेंगे बच्चों को सिखाने के लिए। तो ये होता है भाषा का समृद्ध परिवेश, बड़ा महत्वपूर्ण होता है और बच्चा अपने चारों तरफ के माहौल से अलग अलग प्रकार की भाषा यहाँ पर सीखता है, ठीक है। तो आप लोग I think I hope इसको समझ गए होंगे, जो जो चीजें लिखी हुई है। और बता दो दो चार कुछ ऐसे डायलॉग बता दो, ये ऑटो वाले और ये ट्रक वाले यहाँ पर लिखते रहते हैं, ठीक है। एक ने कहा था इंतजार मत कर एक दिन आऊंगा, कुछ ऐसी लिख रखा था, ठीक है, इंतजार करने का, और ऐसे लड़की बैठी सी हुई थी उसके ऊपर कि तुम कब आओगे, ऐसा करके लिखा हुआ था, ठीक है। चलिए भाई ये समझ गए भाषा का समृद्ध प्रवेश किस प्रकार का भाषा का समृद्ध प्रवेश होता है, ये समझ गए आप लोग। भाषा जो होती है यादृच्छिक होती है, यानी कि स्वतंत्र होती है। कैसे होती है? भाषा होती है यादृच्छिक होती है, स्वतंत्र होती है, हर कोई कहीं पर भी किसी भी प्रकार से भाषा को बोल सकता है। अब देखो हमारे इंडिया वालों ने क्या क्या काम कर रखा है, स्वतंत्र है हर कोई भाषा के लिए। देखो गाड़ियां मान लीजिए किसी की, तो कोई रोक थोड़ी सकता है। अभी क्या काम करा है यूपी गवर्नमेंट ने, बैन लगा दिया था कि कोई भी अपनी गाड़ियों के पीछे अपनी जाति नहीं लिखेगा। तो कुछ जाति के लोगों को पकड़ लिया, उन्होंने कहा जी एक लाख का चालान काट दो, लेकिन लिखेंगे जरूर। <laughs> तो भाई हर कोई स्वतंत्र है, लेकिन अगर गवर्नमेंट ने अगर कोई रूल बना दिया तो भाई वहां फिर आपको चालान देना पड़ेगा। तो आ, <laughs> ऐसा बात नहीं है, होते हैं बहुत जो है <laughs> कितना भी समझा लो, सौ परसेंट तो पूरी दुनिया भगवान से भी सहमत नहीं है, मेरे से कहाँ सहमत हो जाएगी। वो कहेगा अरे नहीं सर जी, ठीक है, मुझे खुद ही बांटने में लग रहा था, अरे सर जी सही सही बताओ, आप जाट हो आप गुजर हो। <laughs> अबे भाई अगर मैं किसी आपकी जाति से नहीं रहूंगा तो मुझे प्यार नहीं करोगे क्या? <laughs> चलिए आगे देखते हैं। भाषा का व्याकरण, प्रत्येक भाषा का व्याकरण होता है, ठीक है, प्रत्येक भाषा का व्याकरण होता है। कोई भी आपकी लैंग्वेज होती है वो बिना व्याकरण का आपको देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। तो प्रत्येक भाषा का अपना व्याकरण होता है और भाषा एक अर्जित व्यवहार है, जिसके बारे में मैं आपको बताऊंगा कि भाषा को अर्जित किया जाता है, एक्वायर किया जाता है। जैसे मान लीजिए हम अपनी मातृभाषा को अर्जित करते हैं, दूसरी भाषा में सीखने तो उसको हम लोग अर्जित करते हैं, तो ये एक्वायर्ड बिहेवियर होता है, ठीक है, इसको हम लोग अर्जित करते हैं।
अन्य विषयों से संबंध होता है। मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल आप लोग यहाँ पर साइंस पढ़ रहे हो, या मान लीजिए सोशल साइंस पढ़ रहे हो, या मान लीजिए मैथमेटिक्स पढ़ रहे हो, कोई भी आप सब्जेक्ट पढ़ लीजिए, क्या बिना भाषा के आप पढ़ सकते हो? नहीं पढ़ सकते। हमारी परसों सीडीपी की महामैराथन क्लास थी, अगर भाषा नहीं होती तो आप लोग पढ़ पाते? नहीं पढ़ पाते। कहते क्या बोल रहा है, समझ में तो कुछ आ नहीं रही, आवाज तो आ नहीं रही। तो प्रत्येक क्लास के अंदर आपको आओ, प्रत्येक सब्जेक्ट के अंदर आपको भाषा जरूर मिलेगी। इसलिए कहा जाता है कि जो भाषा होती है सभी विषयों के केंद्र में होती है। क्या होती है? भाषा जो होती है, भाषा सभी विषयों के, सभी सब्जेक्ट के क्या होती है? केंद्र में होती है। किसके होती है? सभी सब्जेक्ट के केंद्र में कौन होती है? भाषा सभी विषयों के केंद्र में यहाँ पर पाई जाती है। ठीक है, और क्या क्या आप लोग लिख रहे हो <laughs> आगे देखते हैं। उसके अलावा भाषा के अंदर समरूपता होना जरूरी है। देखिए ध्यान से देखना, भाषा के अंदर समरूपता का मतलब होता है कि जो आपकी घर की भाषा है, जो आपकी घर की भाषा है और जो आपकी स्कूल की भाषा है, जो आपकी घर की भाषा है और जो आपकी स्कूल की भाषा है, दोनों में एक जैसा आपका प्रारूप होना चाहिए, एक जैसी विशेषता होनी चाहिए, कह दीजिए एक जैसी होनी चाहिए। पता चला बच्चे की घर की भाषा उसकी मातृभाषा हिंदी है, स्कूल में टोटली आपकी इंग्लिश बोली जाती है, तो क्या बच्चा सीख पाएगा, डेवलपमेंट हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। तो भाषा में समरूपता होना जरूरी है। ये वो सभी वर्ड है जो एग्जामिनर बार बार एग्जाम में देता है, इसलिए ध्यान से रखना, इन सभी को मैं आपको समझाता जा रहा हूँ एक एक करके। ठीक है, तो भाषा में क्या पाई जा पानी चाहिए, समरूपता भाषा के अंदर पानी पाई जानी चाहिए, यानी स्कूल की लैंग्वेज और उसके घर की लैंग्वेज दोनों आपकी एक होनी चाहिए, उसके अकॉर्डिंग उचित होनी चाहिए। भाषा के अंदर संलग्नता पाई जाती है, बिल्कुल ठीक बात है। देखिए मान लीजिए आप भाषा सीख रहे हो तो भाषा से संबंधित किस प्रकार उसका प्रयोग करना है, किस प्रकार से व्याकरणिक नियमों को आपको सीखना है, तो सारे परिप्रेक्ष्य की बात इसके अंदर की जाती है। भाषा शिक्षा की अगर हम बात करें अवधारणा की, तो भाषा शिक्षा की अवधारणा के अंदर एक अवधारणा देखने को मिलती है मौन अवधि। कौन सी देखने को मिलती है? एक अवधि देखने को मिलती है मौन अवधि। देखिए मौन अवधि के अंदर क्या होता है, भाषा शिक्षा की ये जो अवधारणा होती है, और कई बार एग्जामिनर ने आई थिंक तीन चार बार ये क्वेश्चन आया मौन अवधि के ऊपर, ये बड़ी महत्वपूर्ण होती है और महत्वपूर्ण की जगह एग्जामिनर ने कई कई बार इसको दिया हुआ है, चुनौतीपूर्ण दिया हुआ है। ठीक है, यानी चुनौतीपूर्ण को महत्वपूर्ण माना है। मौन अवधि के अंदर होता है, मान लीजिए हम कोई भी भाषा सीख रहे हो तो कोई किसी भी भाषा को सीखने के लिए हम लोग चुपचाप रहते हैं, मन ही मन उसको पढ़ते हैं। ठीक है, जैसे मैं तो बोल बोल कर आपको पढ़ा रहा हूँ, लेकिन आप लोग मन ही मन पढ़ रहे हो। ठीक है, तो आपकी मौन अवधि होती है जो भाषा के लिए बड़ी महत्वपूर्ण मानी जाती है। अभी आपकी एक मौन विधि आएगी जिसमें टीचर खुद मौन हो जाता है, बच्चे आपस में पढ़ते रहते हैं, फिर वो उनसे कुछ क्वेश्चन पुटअप करता है। तो आपकी जो मौन परिकल्पना होती है, मौन अवधारणा होती है, ये आपकी महत्वपूर्ण मानी जाती है। एक अवधारणा के अंदर आप लोग इसके अंदर लिखे तल्लीनता, क्या देखने को मिलती है? एक इसके अंदर देखने को मिलती है तल्लीनता, यानी जब बच्चा किसी भाषा में लीन होता है, ठीक है, जैसे मान लीजिए आपको यार यहाँ पर पैडागोजी पढ़नी है लैंग्वेज की, तो आप लोग इसके अंदर लीन हो जाओ, तल्लीनता से पढ़ो, घुस जाओ इसके अंदर, ताकि एग्जाम में कोई कंसेप्ट आपका ना छूटे, तो आपकी तल्लीनता पाई जाती है। एक इसके अंदर देखने को मिलता है बड़ा इंपॉर्टेंट वर्ड जो आपके स्टीफन क्रेशन के अंदर भी आपको देखने को मिलेगा, इसके अंदर आपका बोधगम्य निवेश होना जरूरी है, ये भी आपकी इसकी अवधारणा होती है।
बोधगम्य निवेश का मतलब है जब हम किस, कोई बच्चा भाषा सीख रहा है और इस भाषा का जो बच्चे का स्तर होता है उसे अन्य संसाधनों से बढ़ा देते हैं। जैसा आप यहाँ पर भाषा सीखना है तो भाषा सीखने के लिए आपको एक संसाधन मिला, कौन? मैं मिला संसाधन। तो जब मैं आपको यहाँ पर क्लास दे रहा हूँ, समझा रहा हूँ, तो क्या आपका भाषा का लेवल बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा? या आप लोग जो मेरी पहले से क्लास ले रहे हो उसका आपका लेवल बढ़ रहा है नहीं बढ़ रहा? बिल्कुल बढ़ रहा है। तो बोधगम्य निवेश देने चाहिए ताकि बच्चे के भाषा स्तर को हम लोग उसको उठा सके संसाधनों की मदद से, ठीक है। भाषा के अलग अलग प्रकार के खेल होते हैं और जिनको बढ़ावा दिया जाना चाहिए, क्या दिया जाना चाहिए? भाषा के अलग अलग प्रकार के खेल को बढ़ावा दिया जाना चाहिए। अच्छा, एक दो खेल बताओ। जैसे अगर मैं खेल की बात करूं, अंताक्षरी ले लेते हैं। शुरू करो अंताक्षरी लेके प्रभु का नाम, समय बिताने के लिए करना है कुछ काम, बोलो राम नाम नाम, माँ से शुरू करो, ठीक है, सही में शुरू मत कर देना, मैं निकला गढ़ लेके, ठीक है। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, अंताक्षरी का खेल खेल रहे हैं। तो माँ से कोई गाना गाएगा, मैं निकला गढ़ लेके, ठीक है, फिर मेरे ऊपर के पर आ जाएगी, मैं के से कौन कौन सा गाना है, के से बताओ कौन सा गाना है। तो ये सभी भाषा के खेल होते हैं जो बड़े महत्वपूर्ण होते हैं और एक टीचर को इन भाषा के खेलों में बच्चों को प्रोत्साहित करना चाहिए, उसका पार्टिसिपेशन उसका करवाना चाहिए, ठीक है। ये बात आप समझ गए। भाषा को रचनात्मक रूप से सिखाया जाता है और भाषा जो होती है बड़ी क्रिएटिव होती है, अलग अलग प्रकार की भाषाएं देखने को मिलती है, अलग अलग प्रकार के संशोधन उसके अंदर देखने को मिलते हैं, अलग अलग प्रकार से व्यक्त करता है कोई भी व्यक्ति भाषा को, तो भाषा में रचनात्मकता होती है। भाषा अपनी सामाजिक होती है, यानी जो बच्चा होता है ना समाज से भाषा को सीखता है। किससे सीखता है? बच्चा अपने समाज से भाषा को सीखता है। जैसे बच्चा अपनी मातृभाषा को सीखता है, किससे सीखता है? अपने परिवार से सीखता है, आसपास के जो उसके लोग रहते हैं उनसे इंटरेक्ट करके अपनी भाषा को सीख लेता है। तो भाषा जो होती है सामाजिक होती है, यानी समाज से इंटरेक्ट करके भाषा को यहाँ पर बच्चा सीखता है। भाषा अस्थिर होती है, ध्यान रखना, भाषा अस्थिर होती है, भाषा स्थिर नहीं होती है, ठीक है। ये नहीं है कि मान लीजिए आज जो आप भाषा बोल रहे हो सौ साल बाद भी यही भाषा बोलोगे, या आज से सौ साल पहले, पांच सौ साल पहले जो भाषा बोली जाती थी वही भाषा हम बोल रहे हैं। नहीं, भाषा में आपका बदलाव यानी कि चेंज होता रहता है, समय के साथ चेंज होता रहता है और आपका दूरी के स्थान पर चेंज होता रहता है। मान लीजिए आप दिल्ली के अंदर ये भाषा बोल रहे हो, यूपी के अंदर अलग मिलेगी, बिहार के अंदर अलग मिलेगी, हरियाणा के अंदर अलग मिलेगी। आज जो भाषा बोल रहे हो आज से पचास साल बाद आपको अलग मिलेगी। तो भाषा कैसी होती है? भाषा आपकी होती है परिवर्तनशील होती है। कैसी होती है? भाषा आपकी परिवर्तनशील होती है, यानी कि भाषा के अंदर चेंज होता रहता है, इसलिए भाषा आपकी फिक्स यानी कि स्थिर नहीं होती, भाषा आपकी स्थिर होती है, ठीक है। समझ गए इसके बारे में। भाषा एक नियमबद्ध व्यवस्था है, ठीक है, भाषा एक नियमबद्ध व्यवस्था है। या फिर आप लोग लिखिए इसके अंदर जो सीबीएसई ने एक बार आपके एग्जाम में ऑप्शन में दिया था, यानी आंसर ही दिया था, व्यवस्थाओं की व्यवस्था है। क्या है? भाषा जो होती है आपकी व्यवस्थाओं की व्यवस्था होती है। भाई आप किसी भाषा को सीखते हैं, मान लीजिए मातृभाषा को तो आप लोग सीख गए, लेकिन आपको दूसरी भाषा सीखनी है तो उसका आपको रूल रेगुलेशन, आपके किताबें, आपके टीचर, एक नियम से एक संरचनात्मक रूप से आपको सीखना पड़ेगा, ठीक है। अगर मैं बात करूं लिपि, तो भाषा को लिखने का तरीका, लिपि क्या होती है? लिपि होती है आपको भाषा को लिखने का तरीका क्या होती है? भाषा को जो आपका लिखने का तरीका होता है, भाषा को लिखने का जो आपका मेथड होता है उसको लिपि कहा जाता है। और भाषा के लिए लिपि हो जरूरी हो ऐसा जरूरी नहीं है, ठीक है। बहुत सारी ऐसी भाषाएं होती है जो एक अलग अलग आपके एक लिपि के अंदर कई सारी भाषाएं लिखी जाती है, तो प्रत्येक भाषा के लिए लिपि का होना आपका जरूरी नहीं है।
सांस्कृतिक अनुभवों पर आधारित होती है। देखिए जो प्रत्येक भाषा होती है, प्रत्येक जो भाषा होती है, ठीक है, वो बच्चा किसी ना किसी अपने कल्चर से जुड़ा रहता है। इसलिए मैं कहता हूँ प्रत्येक बच्चे के, आपके उसके रिलीजन के, उसके कास्ट के, उसके कल्चर को आपको महत्वपूर्ण मानना है, ठीक है, उसकी रिस्पेक्ट करनी है आपको, ठीक है। ये नहीं कि नहीं ये ये मेरे रिलीजन का है, ये मेरी कास्ट का है, ये मेरा सगा है, बाकी इतने सगे नहीं है। <laughs> एक टीचर के रूप में ये काम कभी मत कर देना। और सांस्कृतिक अनुभव पर आधारित होती है। मान लीजिए किसी के कल्चर के अंदर ऐसा होता है, खड़ी भाषा बोली जाती है। जैसे आप लोग हरियाणा की साइड जाओगे, पश्चिमी यूपी की साइड जाओगे, तो वहां पर क्या देखने को मिलेगा, ज्यादातर बोलते तू। क्या बोलते हैं वहां ज्यादातर लोग बोलते तू, ठीक है। मम्मी तू क्या कर रही है, पापा तू यहाँ नहीं आया सही से, ओ भाई तू, मतलब कोई भी उनके आदमी सामने आ जाएगा उसको तू बोलेंगे। वहां पर आप कहना वर्जित है। अगर आप कह देते हैं, सोचते यार ये तो कोई अंग्रेज आ गया, आप बोल रहा है, आप तो हमने बहुत कम सुना है, ये कैसा आ गया शब्द आप, ठीक है। या पश्चिमी यूपी वाले कभी कभी तुम की जगह बोल देते तम। <laughs> तो वहां पर तुम की जगह क्या बोलते हैं, पश्चिमी यूपी के हाथ खड़े कर दो भाई पश्चिमी यूपी वालों, तुम की जगह बोलते हैं तम बोलते हैं, ठीक है, कि पापा तम गए ना, मम्मी तम गई ना, इस प्रकार से बोल देते हैं। तो देखिए हर प्रकार का जो कल्चर है, उस जो कल्चर है, संस्कृति है, उस पर के अनुभव पर जो आपकी आधारित रहती है वो आपकी भाषा होती है, ठीक है, आपके अलग अलग कल्चर पर आधारित है। भाषा विकास व्यक्ति सापेक्ष होता है, कभी भी निरपेक्ष नहीं होता है, ठीक है, ध्यान से रखना, सापेक्ष होता है, निरपेक्ष नहीं होता है। यानी प्रत्येक व्यक्ति पर निर्भर करता है वो किस प्रकार भाषा सीख रहा है और किस प्रकार उस भाषा में गतिशील करके आगे तक जा सकता है। तो प्रत्येक आप लोग जितने वीडियो देख रहे हो ना, आप में से प्रत्येक व्यक्ति की आपकी क्षमता के ऊपर निर्भर करता है आप भाषा को कैसे सीख रहे हो। तो व्यक्ति सापेक्ष होता है, व्यक्ति निरपेक्ष नहीं होती है जो आपकी भाषा होती है। कोई बच्चा तो नहीं है भाई मेरी नजरों से छूट गया हो, छूट गया हो तो बता देना। ये सभी वो पॉइंट है जो आपके भाषा से संबंधित पूछे जाते हैं, चाहे आपकी हिंदी हो, इंग्लिश हो, संस्कृत हो। I hope मैंने कोई पॉइंट छोड़ा नहीं होगा। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन उठा लेना, सभी यही जो पॉइंट आपके सामने लिखे हुए एग्जामिनर बार बार इन्हीं को रिपीट करके आपको देता रहता है, ठीक है। तो ये जितने भी पॉइंट मैंने यहाँ पर लिखे हुए, ठीक, आपको समझ में आ गए यहाँ पर, ठीक है। हेलो सर, मैं जौनपुर से हूँ, मेरा पिछली बार 81 नंबर था, इस बार आशीर्वाद दीजिए, इस बार निकल जाए। सभी को आशीर्वाद है भैया, <laughs> सभी को आशीर्वाद है। तो आप लोग समझ गए भाषा के बारे में जितनी चीजें मैंने आपको बताई। अब यार कुछ क्वेश्चन लगा लेते हैं, और क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर स्क्रीन पर आ गया, ये रहा, और साथ के साथ मैं आपको पोल दिलवा देता हूं और दीजिए क्वेश्चन का आंसर जो आपके सामने दिया हुआ है। देखिए क्वेश्चन यहां पर दिया हुआ है, यदि भाषा सीखना एक स्वाभाविक प्रक्रिया नहीं है, जबकि भाषा कैसी होती है, भाषा एक स्वाभाविक प्रक्रिया होती है। जैसे यार हमने अपनी मातृभाषा को स्वाभाविक रूप से सीख लिया, ठीक है, तो स्वाभाविक प्रक्रिया भी होती है। अब इसने भाषा सीखने को एक स्वाभाविक प्रक्रिया नहीं माना, तब निम्नलिखित में से सबसे उचित विकल्प क्या होना चाहिए भाई, वो आपको बताना है। क्या भाषा प्रयास से सीखी जाती है, ठीक है, क्या भाषा प्रयास से सीखी जाती है, या भाषा सीखना यानी कि भाषा अधिगम यानी कि लैंग्वेज लर्निंग की बात कर रहा है, या भाषा एक प्रणाली है, भाषा अपने आप में अद्वितीय है और भाषा में सदैव बदलाव होता रहता है। बताओ किसके साथ आप लोग यहां पर जाओगे, ठीक है, जल्दी से बताइए किसके साथ आप लोग यहां पर जा रहे हो, ठीक है।
आ, सर कुछ लोग ऐसे कास्ट पूछते हैं जैसे लग रहा है बिचौलिए साहब वही है। <laughs> अभी भी पूछ रहे हो क्या कास्ट? ठीक है, आपस में ये काम करते रहा करो कास्ट के ऊपर, ठीक है। <laughs> देखिए भाषा में सदैव बदलाव होता रहता है, जो मैंने आपको बताया भाषा क्या होती है, भाषा होती है अस्थिर होती है, परिवर्तनशील होती है, भाषा में आपका हमेशा बदलाव होता रहता है, ये बात ठीक है आपकी। भाषा अपने आप में अद्वितीय है, कल्पनीय आपकी नियमों की व्यवस्था है, व्यवस्थाओं की व्यवस्था है। भाषा एक प्रणाली है, बिल्कुल ठीक बात है, एक संरचनात्मक रूप से नियमबद्ध व्यवस्था के रूप में हम भाषा को मान लीजिए सीखते हैं। भाषा अगर प्रयास से सीखी जा रही है या जटिलता पूर्वक सीखी जा रही है तो समझ लेना वह आपकी भाषा अधिगम है, एक स्वाभाविक प्रक्रिया नहीं है। ये तीनों पॉइंट आपके जो है पॉजिटिव थे, ये आपका प्रयास से सीखे जाने वाला या आपके भाषा अधिगम की बात कर रहा है, जो स्वाभाविक प्रक्रिया नहीं मानना है इसको। तो आंसर यहां पर आपका फर्स्ट आंसर सही हो जाएगा। चलिए बढ़ते अब आपके एक और क्वेश्चन की। ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर क्वेश्चन। क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि भाषा समृद्ध परिवेश, की भाषा से समृद्ध परिवेश यानी कि प्रिंट रिच एनवायरनमेंट की बात हो रही है, एक ऐसे परिवेश की ओर संकेत करता है जो बच्चे को डैश अवसर उपलब्ध कराता है, कौन सा देखने, ध्यान देने और भाषा का प्रयोग करने, भाषा ह्रास से उबरने, ठीक है, यानी भाषा के अंदर जो कमी आई है, संकट आया उससे उबरने, उन वाक्यों का निर्माण करने के जो उसने पहले कभी नहीं सुने हैं, या कक्षा कक्ष से परे जाकर सीखने। बताओ भाई, भाषा समृद्ध परिवेश, ये रहा आपके सामने भाषा समृद्ध परिवेश, सामने आपके स्क्रीन पर भाषा ही भाषा देखने को मिल रही है, ठीक है। बुरी नजर वाले तेरा मुंह काला है, तुम्हें नहीं कह रहा मैं, मतलब यहां पर नीचे लिखा हुआ है, हंस मत पगली प्यार हो जाएगा, use dipper at night, Tata चालीस, SACHIN ACADEMY, ब्राह्मण क्षत्रिय यादव जाट गुजर लट शौचालय सर्व शिक्षा अभियान, सब भाषा देखने को मिली है, ठीक है। तो आपका भाषा ही समृद्ध परिवेश है। तो ये किसकी ओर संकेत करता है भाई? आप लोग देखते हो ना चारों तरफ अपनी अपनी भाषा को, चारों तरफ देखते हो भाषा को, तो देखते हो आप लोग, ध्यान भी देते हो आप लोग, क्या देते हो, ध्यान देते हो आप लोग कि यार किसने क्या लिखा है, ट्रक वाले ने क्या लिखा है, ऑटो ने ये चीज क्या लिखी है। अरे अगर मान लीजिए आप जाति की बात कर रहे, अरे यार ये तो हमारी जाति का है, चलो इसको हॉर्न नहीं दे देते, दूसरी का होगा उसको हॉर्न दे देंगे पीछे से, ठीक है। और भाषा का आप प्रयोग भी करते हो, जो आप लोग लाइन लिखे रहते हो उसको कभी-कभी कॉपी भी कर लेते हो, बहुत शेर और शायरी लिखते हैं ये और ट्रक वाले ऑटो वाले, ठीक है, तो उनको कोई याद भी कर लेता है और कहीं दूसरी जगह सुना देता है कि देखो मैंने सुनाई है। तो इस प्रकार से आपका जो संकेत करती है भाषा समृद्ध परिवेश, ऐसे परिवेश की ओर संकेत करती है जिसके अंदर देखते हो, ध्यान देते हो, भाषा का यूज करते हो। आंसर आपका फर्स्ट सही हो जाएगा, ह्रास से उबरने में नहीं, ये तीनों आपके नहीं कि कक्षा कक्ष परे जाकर, यार कक्षा कक्ष में तो आपको भाषा समृद्ध परिवेश देखने को मिलता है, इससे परे जाकर कैसे सीखोगे, ठीक है। चलिए भाई आगे देखते हैं आपके सामने एक और क्वेश्चन भाषा से ही लिया हुआ क्वेश्चन है, ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर। क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि भाषा का व्याकरण क्या होता है। प्रत्येक भाषा का अपना व्याकरण होता है, मैंने आपको अभी बताई जब एक्सप्लेन करी सारी चीजें।
भाषा का व्याकरण कब सबसे अच्छा सीखा जा सकता है? यदि पठन सामग्री यानी कि जो पढ़ने की सामग्री है और जो संरचना है यानी कि जो उसका स्ट्रक्चर है उसकी पहचान को एकीकृत करके यानी कि उसको इंटीग्रेट करके, या फिर जो व्याकरणिक संकल्पना है यानी कि जो ग्रामर के कंसेप्ट है उनका अलग से अभ्यास यानी कि उसको प्रैक्टिस करके, या फिर व्याकरणिक संरचनाओं को कंठस्थ करके यानी कि याद करके यानी कि उसकी रोट मेमोराइजेशन करके, या संरचनात्मक उपागम को अपनाकर। बताओ सही आंसर क्या हो जाएगा, किसके साथ आप लोग यहां पर जा रहे हो? ठीक है, जल्दी से बताइए किसके साथ आप लोग यहां पर जा रहे हो। ठीक है, ए ए के साथ जा रहे हो, बिल्कुल ठीक बात है भाई आपकी। भाषा का व्याकरण जो पठन सामग्री होती है और जो आपकी संरचनाएं होती है ना उसकी पहचान को एकीकृत करने की बात करता है, जो आपके भाषा विकास की बात करता है। जो भी आपके सामने पढ़ने की सामग्री हो, जिस प्रकार से आप भाषा को सीख रहे हो, जिस प्रकार उसकी संरचनाओं को सीख रहे हो, सभी को इंटीग्रेट करके आप लोग सीखिए। जैसे आपने देखा होगा, मान लीजिए ईवीएस की बात करूं या सोशल साइंस की बात करूं, इनकी प्रकृति कैसी होती है, एकीकृत होती है। अभी मैंने कहा कि प्रत्येक विषय के अंदर आपको भाषा देखने को मिलेगी, ठीक है, तो सभी के साथ इंटीग्रेट करके कराई जानी चाहिए। तो भाषा का व्याकरण सबसे अच्छे प्रकार से तब सीखा जाएगा जब उसको एकीकृत करके यानी कि इंटीग्रेट करके बताया जाए। तो आंसर यहां पर आपका पहला सही हो जाएगा। अगला देखते हैं भाई, एक और क्वेश्चन इसी से जुड़ा हुआ सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा। अभी भाषा के क्वेश्चन चल रहे हैं बस। निम्नलिखित में से कौन सी भाषा शिक्षा की अवधारणा, देखिए कुछ अवधारणा मैंने आपको शुरुआत में बताई, कुछ आपके सामने यहां पर लिखी हुई है। तो भाषा शिक्षा की अवधारणा नहीं है, क्वेश्चन आपसे नहीं है पूछा है। ट्रांस लैंग्वेज, ट्रांस लैंग्वेज का मतलब होता है जब आप किसी दूसरी भाषा में उसका अनुवाद करते हो, ट्रांसलेट करते हो। मान लीजिए इंग्लिश आपके सामने लिखी हुई है तो आप उसका अनुवाद करने बैठ गए, तो भैया आपका भाषा से संबंधित है। बुद्धि भाषा से संबंधित है या नहीं? पठन वैकल्य यानी कि जो आपका डिसलेक्सिया होता है, जो आपका डिसलेक्सिया होता है, देखिए आपके जो जितने भी आपके लर्निंग से संबंधित डिसेबिलिटी थी वो मैंने सीडीपी की मैराथन क्लास के अंदर कराए हुए, वो मेरी दस घंटे की मैराथन क्लास है। बहुत सारे टॉपिक आपको ऐसे मिलेंगे जिनको मैं रिपीट नहीं करना चाहता आज की मैराथन के अंदर, इसलिए मेरी मैराथन क्लास आज भी लंबी रहेगी, लेकिन इसके अंदर मैं सभी वो चीज आपको कराऊंगा जो मैं रिपीट ना कराऊं आपके सामने। तो आप लोग सीडीपी की मैराथन क्लास को पूरी देख लेना भाई, दस घंटे के करीब मैराथन क्लास है। इसके अंदर सिर्फ मैं आपको भाषा का कंटेंट दे रहा हूं जो भाषा का है, और कुछ टॉपिक जो आपके कॉमन होते हैं वो उस वाली के अंदर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, वरना बार बार रिपीट कराऊंगा कुछ फायदा नहीं है, ठीक है। तो बुद्धि ये पठन वैकल्य बिल्कुल भाषा से संबंधित होता है। भाषा संबंधित विशिष्ट विकार, एक विकार तो यही लिखा हुआ है डिसलेक्सिया, ये भी इसकी अवधारणा होती है, ठीक है। इसने पूछा कौन सी अवधारणा नहीं है, तो बुद्धि अवधारणा नहीं है। राइट आंसर यहां पर आपका सेकंड आ जाएगा, जो बुद्धि अवधारणा नहीं है, ठीक है। ए बी दोनों के साथ जा रहे हो, बी हो जाएगा बुद्धि, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा एक और क्वेश्चन जो आपको दिया हुआ है कि किसी भाषा के शब्दों और उनके अर्थ के बीच में स्वाभाविक संबंध नहीं है। अच्छा मान लीजिए कोई भाषा का शब्द है और उसका अर्थ है, उसके बीच में स्वाभाविक संबंध नहीं है। अच्छा इनके बीच में देख लो, आपके सामने यहां पर भाषा दिख रही है, तो मान लीजिए कोई भाषा देख लो आप लोग, ठीक है, भाषा देख लो, यहां पर आपने लिख दिया यहां पर लट <laughs> यहाँ पर लिख दिया क्या लठ, वो डंडा जो होता है। और मान लीजिए आप इसका अर्थ समझना चाह रहे हो, ठीक है, कि देख कर ओवरटेक कर वरना गाड़ी में लठ भी पड़े यहाँ पर, ठीक है। अब मान लीजिए किसी को लठ समझ ही नहीं आ रहा, लिख तो दिया, इसका अर्थ यहाँ पर समझ नहीं आ रहा है, ठीक है। पश्चिमी वाले, हरियाणा वाले या इधर के नॉर्थ इंडिया के लोग तो इसको समझ जाएंगे। तो बहुत सारे ऐसे शब्द होते हैं जिसका अर्थ आपको समझ नहीं आ रहा और उनके बीच में आपका संबंध भी नहीं होता, ठीक है। बहुत सारे शब्द और उनके अर्थ, उनके बीच में मान लीजिए कोई स्वाभाविक संबंध नहीं है, तो यह कथन किससे संबंधित होगा वो आपको बताना है। देखो भाषा अद्वितीय होती है, मैंने कहा बिल्कुल भाषा आपकी अद्वितीय होती है। भाषा वाचिक होती है, बिल्कुल आपकी वाचिक होती है, बोलने वाली होती है। देखिए भाषा के माध्यम से हम लोग क्या काम करते हैं, भाषा के माध्यम से हम अपने विचारों को अव्यक्त करते हैं। क्या काम करते हैं? भाषा के माध्यम से हम अपने विचारों को अव्यक्त करते हैं, यानी कि अव्यक्त करने का एक क्या होता है, माध्यम होता है। क्या होता है? अव्यक्त करने का जो होता है एक माध्यम होता है, वो आपकी भाषा होती है। भाषा के कितने प्रकार पाए जाते हैं? अगर मैं आपसे पूछूं भाषा के जिस प्रकार के ऊपर बात होती है तो भाषा के कितने प्रकार पाए जाते हैं, जरा मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर बताइए, ठीक है। जैसे मैं मान लीजिए आपके सामने लिख देता हूं कि आपका जो साइन लैंग्वेज होती है, जो सांकेतिक भाषा है, कौन सी भाषा होती है? अगर मैं यहां पर लिख दूं साइन लैंग्वेज, यानी कि जो आपकी सांकेतिक भाषा है, और एक टीचर को साइन लैंग्वेज के बारे में भी नॉलेज यहां पर होनी चाहिए। अगर मान लीजिए किसी बच्चे को यहां पर आपने बोलने और दे, देखने के अंदर उसको समस्या है, तो ऐसे बच्चों के लिए हम साइन लैंग्वेज का यानी कि सांकेतिक भाषा का यहाँ पर यूज करते हैं। तो एक तो सांकेतिक भाषा होगी, दो कौन सी बची बताओ कमेंट बॉक्स के अंदर, ठीक है। भाषा एक आपकी लिखित भाषा होती है, कौन सी भाषा होती है? एक आपकी लिखित भाषा होती है जो मैं लिख रहा हूं, यानी जिसमें हम अपने विचार को लिखकर व्यक्त करते हैं, जैसे आप लोग कमेंट बॉक्स के अंदर करो। और एक भाषा आपकी मौखिक भाषा होती है, एक भाषा आपकी मौखिक भाषा होती है, जैसे मैं आप लोगों को बोल बोल कर अपने विचार अभिव्यक्त कर रहा हूं, तो आपके भाषा के आपके तीन प्रकार होते हैं, ठीक है। तो भाषा वाचिक होती है, बिल्कुल ठीक बात है भाई, बोलते हैं भाषा में वाचिक होती है। भाषा यादृच्छिक होती है, ये भी यादृच्छिक होती है। भाषा यानी स्वतंत्र होती है, ये भी ठीक है। और भाषा गतिशील होती है, बिल्कुल ठीक बात है, हम लोग अपना गतिशील होकर भाषा को सीखते जाते हैं, ग्रहण करते जाते हैं। स्टेटमेंट चारों ठीक है, लेकिन आपको ये बताना है जो ये चार स्टेटमेंट है, चार कथन है, इसमें से कौन सा किसी भाषा के बीच शब्दों और उनके अर्थ के बीच स्वाभाविक संबंध को नहीं दर्शाता, इसके बारे में आप लोग यहां पर बताइए किसके साथ जा रहे हो, ठीक है। थर्ड के साथ जा रहे हो। भाषा यादृच्छिक है, बिल्कुल ठीक बात है, स्वतंत्र है, कोई भी कैसी भी भाषा बोल सकता है, ठीक है। गाड़ी में पड़े हैं लठ और आगे क्या है, इसलिए तू ओवरटेक मत कर, ठीक है। तो ऐसा कुछ भी शब्द और अर्थ बना दिए, या और भी यहां पर कुछ लिखा हुआ है, हंस मत पगली प्यार हो जाएगा, कौन हंस रहा है, कौन इससे प्यार कर रहा है, पता नहीं यार, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। <laughs> दम है तो भाई मैराथन पूरी देख, वरना फिर आगे निकल। मैं भी कुछ बना दूंगा, क्योंकि हम लोग अपने परिवेश से कुछ ना कुछ चीजें सीखते हैं। <laughs> अगला देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन इसी से जुड़ा हुआ आपके सामने आ गया कि भाषा का अंतःक्रियात्मक मॉडल, कौन सा मॉडल? भाषा का अंतःक्रियात्मक मॉडल, यानी जब बच्चा आपस में इंटरेक्ट करके सीखते हैं या टीचर और स्टूडेंट आपस में इंटरेक्ट करके सीखते हैं, तो उसके बारे में विषम कथन यानी कि अपोजिट स्टेटमेंट आपसे पूछा है, उसका आपको चयन करना है। चलो भाई चयन करते हैं।
पहला, पारस्परिक संबंधों के प्रति समझ बनाने के रूप में भाषा, बिल्कुल ठीक बात है। जो आपके पार, पारस्परिक संबंध है, जैसे मान लीजिए आपके दोस्त यार है, हमारा आपका संबंध है, तो हमारे प्रति समझ बननी है कि सर जी कैसे समझा रहे, कौन कौन से वर्ड को डिफाइन कर रहे हैं, तो ये क्या हो जाएगा, ये आपका बिल्कुल ठीक हो जाएगा। लेकिन यहां पर हमसे नेगेटिव पूछा है, ये पॉजिटिव है। अगला दिया हुआ है कि व्यक्तियों के बीच जो पारस्परिक और सामाजिक लेन देन होते हैं उसे करने के साधन के रूप में भाषा चाहिए, बिल्कुल ठीक बात है। जब हम आप लोग आपस में इंटरेक्ट करेंगे तो अपने विचारों को एक्सप्रेस करेंगे, तो आप उसको ग्रहण भी करेंगे, तो उसके लिए भाषा चाहिए ना इंटरेक्ट करके, तो आपके दोनों के बीच में आपका ये भी होता है, ये भी आपका पॉजिटिव है। प्रमाणिक संदेश, जैसे मैं आपको प्रमाणिक कंटेंट बता रहा हूँ, प्रमाणिक सामग्री आपको दे रहा हूँ, ऑथेंटिक सामग्री दे रहा हूँ आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, उसको देने मैं आपको दे रहा हूं और आप लोग उसको प्राप्त करो, तो प्राप्त करने के साधन के रूप में भाषा बिल्कुल ठीक बात है, और भाषा का ही मैं आपको प्रमाणिक सामग्री दे रहा हूं, तो ये भी आपका पॉजिटिव है। अब बचा भाई ये, तो इसका मतलब ये पक्का नेगेटिव है। ये क्या कह रहा है, व्याकरण और शब्दावली के परस्पर संबंध को स्थापित करने के साधन के रूप में भाषा का यूज नहीं हो रहा कि दोनों के बीच में परस्पर संबंध बनाना है, व्याकरण का और शब्दावली का। ठीक है, शब्दावली तो आपका बच्चा वैसे भी सीख जाता है, अनौपचारिक रूप से सीख जाता है, कुछ आपका वैसे सीखता है, जो आप लोग ये वोकैब सीखते हो, ठीक है, पर्यायवाची विलोम शब्द, तो आपका नेगेटिव है और नेगेटिव का भाई आंसर ये आपका नेगेटिव यहां पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपका फिर भाषा से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, एक बच्चे द्वारा उसके दोस्तों के साथ प्रयुक्त भाषा उसके शिक्षकों के साथ प्रयुक्त भाषा से भिन्न होती है। देखो, जिन बच्चों ने हिंदी की क्लास ली होगी उसके अंदर भी मैंने ये क्वेश्चन कराया था। इसी तरीके से वह अपनी मां के साथ भोजन आदि के लिए अलग तरीके से बोलता है। तो भाषा का कौन सा पक्ष, कौन सा पक्ष हो रहा है, भाषा का कौन पक्ष अपनी भूमिका यहां पर निभा रहा है, बताओ सही आंसर क्या होगा। तब तक मैं बताता हूं आपको भाषा के पक्ष की। देखिए, अगर मैं बात करूं आपके भाषा के पक्ष की, किसकी बात करूं, अगर मैं आपके सामने बात करूं भाषा के पक्ष की बात करूं, तो भाषा के पक्ष दो प्रकार के पक्ष आपको देखने को मिल जाते हैं। कौन कौन से दो पक्ष देखने को मिल जाते हैं? भाषा का एक पक्ष आपके सामने देखने को मिल जाएगा, संरचनात्मक पक्ष आपको देखने को मिल जाएगा। कौन सा पक्ष आपको देखने को मिल जाएगा? एक देखने को मिल जाएगा संरचनात्मक पक्ष और एक देखने को मिल जाएगा आपका कार्यात्मक पक्ष। कौन सा देखने को मिल जाएगा? एक देखने को मिल जाएगा कार्यात्मक पक्ष। संरचनात्मक पक्ष में हम भाषा से संबंधित क्या सिखाते हैं? इस पक्ष के अंदर हम भाषा से संबंधित भाषा सिखाने के लिए उसको ग्रामर यानी कि व्याकरण के बारे में सिखाते हैं, व्याकरण के नियमों के बारे में सिखाते हैं। तो संरचनात्मक पक्ष यानी कि जो आपका स्ट्रक्चरल वे में उसको सिखा देते हैं, तो उसमें हम व्याकरण के माध्यम से बच्चों को भाषा सिखाते हैं। कार्यात्मक पक्ष में बच्चों को हम एक्टिविटी के माध्यम से, गतिविधि के माध्यम से भाषा सिखाते हैं, जो उसको एनवायरमेंट के अंदर हम उपलब्ध संसाधनों या पर्यावरण की मदद से हम उसको यहाँ पर भाषा सिखाते हैं। ठीक है, तो ये भाषा के दो पक्ष होते हैं, संरचनात्मक पक्ष और आपके कार्यात्मक पक्ष। अब यहाँ पर दिया हुआ है कि कोई बच्चा अपने दोस्त यारों से तो अलग भाषा बोलता है, और भाई क्या हालत तेरे, और लेकिन अपने टीचर से अलग बोलता है, नमस्ते सर, सर कैसे हो आप, सर सर आप ठीक हो, और अपनी माँ से भोजन के लिए अलग बोलता है, अरे मम्मी दे दो खाना, बहुत भूख लग रही है, ठीक है, आज भी मेरी मैराथन क्लास है, आज भी मुझे भूखा रहना पड़ेगा, जल्दी लेकर आ जाओ खाना, खाना बना ही नहीं भैया अभी तक, ठीक है, हमारी मम्मी बाहर है तो आज भी हमें भूखा ही रहना पड़ेगा मैराथन के चक्कर में। तो कौन सा पक्ष भूमिका निभा रहा है? क्या परिवेशीय पक्ष है, मनोवैज्ञानिक पक्ष है, अनौपचारिक पक्ष है, या फिर आपका सामाजिक पक्ष है। देखिए परिवेशीय पक्ष किसके अंदर चला जाएगा? कार्यात्मक पक्ष के अंदर चला जाएगा। मनोवैज्ञानिक पक्ष किसके अंदर चला जाएगा? संरचनात्मक के अंदर चला जाएगा। अनौपचारिक पक्ष किसके अंदर चला जाएगा? संरचनात्मक के अंदर चला जाएगा। ये आपका सामाजिक पक्ष है कि समाज के अंदर दोस्त से अलग भाषा बोलेगा, टीचर से अलग भाषा बोलेगा, मम्मी से अलग भाषा बोलेगा, ठीक है। तो आपका सामाजिक पक्ष है, आंसर यहाँ पर आपका फोर्थ आंसर सही हो जाएगा। आप लोग यहाँ पर किसके साथ जा रहे हो? आप लोग यहाँ पर ए ए के साथ जा रहे हो, लेकिन आंसर यहाँ पर आपका फोर्थ सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए भाई बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट की ओर। अगला क्वेश्चन और अगला टॉपिक आपके सामने स्क्रीन पर आ गया, ये रहा आपके सामने अगला टॉपिक। अब हम बात करते हैं भाषा की बोलियों के बारे में। देखिए हमारे देश के अंदर अलग-अलग भाषाएं बोली जाती है और उसी प्रकार से अलग-अलग बोलियां बोली जाती है, ठीक है। प्रत्येक समाज के अंदर आपको कोई ना कोई एक ऐसी भाषा होती है जो वहां की बोली होती है, मतलब किसी भी समाज से, किसी खास विशेष वर्ग से संबंधित होने वाली जो आपकी <coughs> कोई भाषा होती है, ठीक है, वो आपकी बोली के अंदर काउंट होती है। तो आपकी वास्तविक भाषा से तो संबंधित होती है आपकी जो बोली होती है। जैसे अगर मैं फॉर एग्जांपल बात करूं, अभी मैं खड़ी बोली की भाषा की बात कर रहा था, जैसे हरियाणा के अंदर जाओगे, पश्चिमी यूपी के अंदर जाओगे, तो आप पर क्या बोलते हैं, तू करके बोलते हैं। तो आपकी भाषा के अंदर तू करके बोलेंगे। जैसे पश्चिमी यूपी के अंदर कैसे बोलते हैं, तू कहाँ जा रहा है, अरे इंगा मर जा, उंगा मर जा, इधर आ जा, यंकू ना आया रे <laughs> तो ऐसे बोलते हैं। इधर आप लोग जाओगे थोड़ा पूर्वांचल यूपी की तरफ जाओगे, बिहार की तरफ जाओगे, आप इधर आइए, क्या आप नहीं बता पा रहे, अरे भैया क्या ये ठीक नहीं हुआ जाए <laughs> तो इस प्रकार से बोलेंगे। हरियाणा की तरफ जाओगे वहां अलग बोली जाएगी। तो इस प्रकार से व्यक्तियों के जो समूह होते हैं, यानी जो आपकी सामाजिक भाषा होती है, समुदाय की जो भाषा होती है, वही आपकी क्या होती है, बोली होती है। और एक भाषा के अंदर बहुत सारी बोलियां पाई जाती है। अच्छा, अपनी बोली के अंदर ये लिखकर बताइए कि जो भी आपकी बोली हो कि सचिन सर बढ़िया पढ़ा रहे हो, जरा इसको अपनी बोली में लिखकर बताइए, ठीक है, ठीक है। और सचिन सर और पढ़ाइए, जैसे हम अपनी बोली के अंदर लिख के बताओ, सचिन सर जल्दी खींच दे मीटर को जितना भी तेज हो सके <laughs> ये हमारा की बोली है। अब पता नहीं कौन सा मैं ऑटो चला रहा हूँ, कौन सा मुझे मीटर खींचना है, लेकिन जो मेरी बोली के संबंधित लोग होंगे वो समझ जाएंगे कि मैंने क्या कहा है कि सचिन सर जल्दी मीटर खींच दो आज इसे, ठीक है, आज भी निपटा दो इसको। अब देखो मैं यहाँ पर क्या कह रहा हूँ, आज इसको निपटा दो, और निपटाने को क्या कहा जाता है, आज इसको मार दो। अब यार मैं किसी को मार थोड़ी रहा हूँ, मैं तो खत्म कर रहा हूँ, ठीक है। तो इसलिए जो बोली होती है हर जगह की अलग अलग बोली आपको देखने को मिलती है, जो प्रत्येक समाज की जो भाषा होती है। यही क्वेश्चन आपके संस्कृत में आ जाएगा, इंग्लिश में आपका डायलेक्ट के नाम से आता है, और कभी-कभी डायलेक्ट का आपको प्रोसेस पूछ लेता है कि कैसे रहता है आपका, ठीक है, समझ गए। और आपको बोली को भी, बच्चे की बोली को भी सम्मान आपको देना है। क्वेश्चन आपके सामने बोली से संबंधित आ गया कि बोली के संबंध में कथन आपको ए और बी पर विचार करना है, अभी कर लेते हैं। कथन ए आपको कह रहा है कि किसी देश के एक हिस्से में जो बोली जाने वाली विविध भाषाएं होती है उनमें से एक प्रकार जो क्षेत्रीय बोली होती है, कौन सी जो क्षेत्रीय बोली होती है इसके रूप में जानी जाती है, कौन जानी जाती है, बोली इसके रूप में जानी जाती है, यानी जो क्षेत्रीय भाषा की यहाँ पर बात कर रहा है, ठीक है। अब इसमें कथन आपको दूसरा दिया हुआ है कि एक समान शैक्षिक पृष्ठभूमि वाले लोगों द्वारा विविध प्रकार की उपयोग की जाने वाली जो भाषा होती है उसमें से एक प्रकार की बोली के रूप में जानी जाती है। बताइए सही आंसर आपका क्या होगा, ठीक है। पल्लवी कुमारी कह रही सचिन मास्टर बढ़िया पढ़ाई चलो। <laughs> ठीक है सर, रउआ अच्छा पढ़ा पढ़ावा पढ़ावत बानी है, साधना पांडे आप जरूर मतलब बिहार के एरिया से करते हो, ठीक है। सचिन सर बढ़िया पढ़ाई बेची, ये यार ये तो मुझे भी नहीं पता, ठीक है, पढ़ाई बेची। <laughs> सर जी गुजरात का भी नाम लो, बताओ यार गुजरात में कुछ ऐसी बात बताओ, अपनी बोली बताओ, ठीक है, गुजरात की भी बताऊंगा। किसके साथ आप लोग यहाँ पर जा रहे हो? आप लोग यहाँ पर बिल्कुल ठीक जा रहे हो। देखो यहाँ पर जो आपका ए है वो तो, ए तो बिल्कुल ठीक ही कह रहा है भाई, क्षेत्रीय बोली के रूप में आप लोग अपनी इसको भाषा को जानते हो। लेकिन एक बात बताओ, जो समान शैक्षिक पृष्ठभूमि वाले लोग हैं, मतलब पढ़े लिखे एजुकेटेड लोग, ठीक है, हाई क्वालिफाइड लोग हैं, तो उनके द्वारा अलग अलग प्रकार की प्रयोग की जाने वाली भाषा में से एक प्रकार की बोली थोड़ी है। आप लोगों ने कभी एक चीज नोटिस की है, हम लोग कितना भी पढ़ लिख ले, कितनी भी अच्छी प्रकार से भाषा बोल ले, लेकिन जब हम अपने गांव देहात के अंदर जाते हैं ना, तो वही बोली बोलते हैं जो हमारे गांव देहात के अंदर या जो हमारे परिपेक्ष परिवेश के अंदर अपनी बोली जाती है। आपने भी देखा होगा, शहर के अंदर जाओगे वहां पर दूसरी भाषा बोलोगे, दूसरी बोली बोलोगे, अपने गांव के अंदर जाओगे वहां दूसरी बोली बोलेंगे। तो यहाँ पर उसके अंदर होने वाली है भाषा बोली के रूप में जानी जाती है, अलग अलग प्रकार की यूज की जाती है। जी नहीं, आपका सिर्फ ए ठीक है, आपका बी गलत है, तो आप लोग यहाँ पर जिए ए के साथ, आप लोग यहाँ पर जिए जो कि आप लोग यहाँ पर जा रहे हैं। सर आपकी क्लास सुपर से डुपर रहती है, मतलब मैंने आपसे अपनी बोली में पूछा था, ठीक है। सचिन सर बढ़िया पढ़वात हिया, <laughs> अच्छा ये कौन सी है भाई? <laughs> अपना लिखकर अपना इसमें ये भी लिख दीजिए ये बोली कहां पर बोली जाती है, ठीक है। चलिए भैया आगे देखते हैं, आपके सामने अगला क्वेश्चन ये आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि जो लोगों का एक समूह होता है जो भाषा के प्रयोग के संबंध में भाषिक मानकों के एक प्रतिमान यानी एक सेट को साझा करता है। मान लो लोगों का एक समूह, जैसे मैंने कह दिया वही शैक्षिक समूह हो गया जिससे पहले क्वेश्चन आया था, पढ़े लिखे लोग, टाई वाले लोग, ठीक है, क्वालिफाइड लोग, इंटेलिजेंट लोग, तो वो एक क्या काम करते हैं, एक प्रतिमान यानी एक सेट को साझा करते हैं, भाषा के मानक को। भाषा के मानक को कैसे सेट करते हैं, आपने देखा होगा जो मैंने आपको एग्जाम्पल दिया, अपने ऑफिस के अंदर जाएंगे बहुत बढ़िया भाषा बोलेंगे, इंग्लिश बोलेंगे, फर्राटेदार बोलेंगे, पता ही नहीं लगेगा ये मतलब इंडिया का ही है, कहीं अंग्रेज तो नहीं है कोई सा। जैसे अपने घर के अंदर जाएंगे, कहीं भी अपने गांव के अंदर जाएंगे, ठेठ अपनी वही भाषा बोलेंगे जो घरों के अंदर बोली जाती है। अरे यार क्या हो रहा है <laughs> या कंगे मर रहा है, इस तरीके से भाषा बोलेंगे। तो क्या काम करते हैं, भाषा के जो मानक होते हैं ना, इसके एक सेट को ये साझा करते हैं, अपने पास रखते हैं हर एक सेट के अंदर। जैसे मान लीजिए लोगों का एक समूह है, मैंने एक लोगों का समूह हरियाणा वालों का ले लिया और पश्चिमी यूपी वालों का ले लिया, तो पश्चिमी यूपी वाले क्या काम करते हैं, भाषा के प्रयोग के संबंध में भाषा के जो मानक है उनके अकॉर्डिंग भाषा के मानक ये, यहाँ पे हमें कोई आप नहीं बोलेगा, ठीक है, हम तो तू ही करके बोलेंगे, तुझे ठीक लग रही है तो ठीक है, वरना बाहर में जा, हमें कोई मतलब नहीं है। तो हर किसी के मानक है, कोई आप करके बोलता है ये तो दिल्ली का दिख है, ऐसे बात करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या का, क्या काम करते हैं, एक सेट को साझा करते हैं। तो क्या ये भाषा का रजिस्टर कहलाया जाता है, या ये वाक समुदाय यानी जो आपकी स्पीच जो कम्युनिटी है वो कहा जाता है, या बोली समुदाय होता है, या वाक रजिस्टर होता है? बताओ सही आंसर किसके साथ आप लोग यहाँ पर जाओगे, ठीक है। आप लोग अलग अलग के साथ जा रहे हो। देखिए ये क्या कहलाया जाता है यहाँ पर आपका, ये कहलाया जाता है आपका वाक समुदाय कहलाया जाता है। किसके, किसको कहलाया जाता है, ये आपका वाक समुदाय यहाँ पर कहलाया जाता है, ठीक है।
बिहार Sachin sir अच्छा पढ़ान, Sachin sir बढ़िया पढ़ावत है कौशाम्बी। मैं तो आपके इन्हीं के अंदर रह जाऊंगा यार, बोलियों के अंदर। एक चैट आई है, सर पैर लांगू आपके। अरे देखो भाई, अब ये इन्होंने एक बोली लिखी है, Sachin sir पैर लांगू आपके। अब मुझे ऐसा समझ में आ रहा है पैर को लांगने की बात हो रही है, लेकिन जहां तक मैं इनकी बोली का मतलब समझा कि सर पैर मतलब स्पर्श करूं, पैर छू आपके, ठीक है। तो अलग अलग बोलियां है, मुझे भी समझने के अंदर बड़ी दिक्कत हो जाएगी वरना। <laughs> अगला देखो भाई, अगला टॉपिक आपके सामने आ गया, ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर जो आपका अगला टॉपिक आया हुआ है। देखिए अब आपके सामने आगे भाषा अधिगम और भाषा अर्जन की बात करते हैं। ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपके लैंग्वेज के अंदर ये क्वेश्चन देखने को ना मिले, और दोनों ही लैंग्वेज के अंदर एक एक क्वेश्चन तो आपको डेफिनेटली देखने को मिलता है। अब एक एक करके हम बात कर लेते हैं। पहले हम बात करते हैं भाषा अर्जन की बात करते हैं। अच्छा ये आपको दिख रहा है नहीं, वरना मैं यहां पर लिख लेता हूं। हम बात करते हैं पहले भाषा अर्जन की बात कर लेते हैं। किसकी बात करते हैं? भाषा अर्जन यानी कि लैंग्वेज एक्विजिशन की बात करते हैं। और यहां पर हम लोग बात करते हैं भाषा अधिगम की बात करते हैं। किसकी? हम लोग यहां पर बात करते हैं आपके भाषा अधिगम की बात कर लेते हैं। देखो ध्यान से समझना, एक बार में जितने पॉइंट आपको बता रहा हूं एक बार में समझ जाओगे, कभी इसको नहीं भूल पाओगे, जो मैं एक एक करके आपके सामने पॉइंट बता रहा हूं। देखिए अगर मैं बात करूं आपके सामने पहले भाषा अर्जन की बात करूं तो भाषा अर्जन होता है जब हम किसी भाषा को प्राकृतिक रूप से सीख जाते हैं। कैसे सीख जाते हैं? जब हम किसी भाषा को प्राकृतिक रूप से सीख जाते हैं, एक नेचुरल प्रोसेस के रूप में सीखते हैं, प्राकृतिक रूप से सीखते हैं, तो वो क्या होती है? वो हमारी होती है भाषा अर्जित, अर्जन होती है, यानी हमने उस भाषा को अर्जित कर लिया। और प्राकृतिक रूप से कैसे सीख जाते हैं, किसको सीखते हैं? प्राकृतिक रूप से सीखते हैं जो हमारी मदर टंग यानी कि जो हमारी मातृभाषा होती है, जो हमारी मातृभाषा भाषा होती है, यानी कि जो हमारी घर और आसपास के माहौल की जो भाषा होती है, ठीक है, घर की जो भाषा कह लीजिए, या फिर आप लोग इसको कह लीजिए फर्स्ट लैंग्वेज कह लीजिए। कौन सी लैंग्वेज कह लीजिए आप लोग इसको कह लीजिए फर्स्ट लैंग्वेज कह लीजिए, जो हमारी यहाँ पर मातृभाषा होती है, ठीक है। इस भाषा को हम लोग कैसे सीख जाते हैं? प्राकृतिक रूप से, यूं ही अपने आप सीख जाते हैं, यानी कि स्वाभाविक रूप से सीख जाते हैं। कैसे सीख जाते हैं? स्वाभाविक रूप से सीख जाते हैं। इसलिए भाषा कैसी होती है? स्वाभाविक होती है और सरल होती है, मुश्किल होती है। आपने जो अपनी मातृभाषा सीखी इसके अंदर कुछ आपको एफर्ट लगे, पता भी नहीं चला कब में हम अपनी मातृभाषा सीख गए, ठीक है। तो ये जो भाषा होती है ये भाषा आपकी सरल होती है, औपचारिक होती है, अनौपचारिक होती है। ये वाला ये वाली भाषा होती है आपकी अनौपचारिक होती है। कैसी होती है? ये वाली भाषा होती है आपकी अनौपचारिक होती है, यानी कि जो बच्चा होता है जैसे अपनी फैमिली से सीखता है, जो अपनी मातृभाषा होती है आसपास के परिवार एनवायरनमेंट से सीखता है, वहां पर इसके अंदर क्या व्याकरण के व्याकरण की जरूरत पड़ रही है? जी नहीं, इसके अंदर आपकी व्याकरण की जरूरत नहीं पड़ती है। क्या है? इसके अंदर अपने व्याकरण की जरूरत नहीं पड़ रही है, बिना व्याकरण के ही हम लोग इस भाषा को अपने आप ही सीख जाते हैं।
लेकिन अगर हमें किसी भाषा को सीखने के लिए व्याकरण की जरूरत, अगर हमें मान लीजिए दूसरी भाषा सीखनी है, ठीक है, अगर मैंने लिख दिया मातृभाषा के अंदर, मैंने अपनी एक भाषा लिख दी, यहाँ पर हिंदी लिख दी, ठीक है, अब आप लोगों की अलग अलग हो सकती है भाई मातृभाषा, मेरी हिंदी है तो मैंने हिंदी लिख दिया। अगर मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल आपको दूसरी लैंग्वेज सीखनी है, यानी कि आपको सेकंड लैंग्वेज सीखनी है, और सेकंड लैंग्वेज आपको सीखनी है, इंग्लिश सीखनी है, मान लीजिए आपको गुजराती सीखनी है, आपको मराठी सीखनी है, आपको फ्रेंच सीखनी है, कोई भी मान लीजिए आपको भाषा सीखनी है, तो दूसरी भाषा को सीखने के लिए जब आपको संसाधनों की जरूरत पड़ेगी, किसकी जरूरत पड़ेगी? दूसरी भाषा को सीखने के लिए जब आपको संसाधनों की यानी कि रिसोर्सेज की जरूरत पड़ेगी। और संसाधन क्या क्या हो सकते हैं? संसाधनों के अंदर आपको दूसरी भाषा इंग्लिश सीखनी है तो भाई इंग्लिश के लिए आपको इंग्लिश का क्या होना चाहिए? इंग्लिश का आपके पास एक टीचर होना चाहिए। क्या होना चाहिए? इंग्लिश का आपके पास में एक टीचर होना चाहिए जो आपको उस भाषा को सिखा सके। इंग्लिश के व्याकरण का पता आपको होना चाहिए, इंग्लिश की व्याकरण का पता आपको होना चाहिए, या कह सकते हो इंग्लिश की जो आपके नियम होते हैं वो पता होना चाहिए, या इंग्लिश की जो किताबें होती है वो आपके पास होनी चाहिए। ये संसाधन आप लोगों के पास होने चाहिए अगर आपको दूसरी भाषा सीखनी है तो। क्या से सीखनी है? दूसरी भाषा सीखनी है। क्या ये भाषा भी आसान होती है या मुश्किल होती है? भाई इस वाली भाषा को तो हम यूं ही सीख गए प्राकृतिक रूप से, लेकिन इस भाषा को सीखने के लिए हमें प्रयास करना पड़ता है। तो ये भाषा आपकी कैसे होती है? ये भाषा होती है आपकी प्रयासपूर्ण होती है, या फिर आप लोग कह सकते हो ये भाषा होती है आपकी जटिल होती है। कैसे होती है? ये वाली भाषा आपकी जटिल होती है। अब हमें मान लो यार कोई भी लैंग्वेज सीखनी है, मान लो इंग्लिश ही सीखनी है, तो यूं ही थोड़ी सीख जाएंगे अपने आप ही, ठीक है। हालांकि कुछ तरीके मैं आपको बताऊंगा, कुछ मेथड बताऊंगा, आप लोग यूं ही भी सीख जाओगे बिना मेहनत करे भी, वो आगे आने वाले क्या करके, ठीक है। तो ये आपके क्या होती है? प्रयासपूर्ण होती है, जटिल होती है। जैसे ये आपकी अनौपचारिक होती है, ये वाली भाषा जो होती है ये भाषा आपकी होती है औपचारिक होती है, यानी कि फॉर्मल होती है। जिस भाषा को आप लोग किसी मान लीजिए स्कूल के अंदर जाके, कॉलेज के अंदर जाकर, किसी ऐसे इंस्टीट्यूशन के अंदर आपके जाकर सीख रहे हो। तो ये मैंने आपको बता दिया भाषा अर्जन यानी कि लैंग्वेज एक्विजिशन और भाषा अधिगम यानी कि लैंग्वेज लर्निंग, ये मैंने इनके बारे में आपको बता दिया। और यहीं पर सबसे ज्यादा क्वेश्चन आपको अपने एग्जाम में देखने को मिलते हैं, ठीक है। ये बात आप लोग समझ गए। अब देखिए अगर हम बात कर रहे हैं यहां पर भाषा अर्जन की बात कर रहे हैं, यानी कि उसकी मातृभाषा की बात कर रहे हैं, ठीक है। अगर हम बच्चे की मातृभाषा की बात कर रहे हैं तो ध्यान रखना बच्चे की जो मातृभाषा होती है, जो बच्चे की मातृभाषा होती है इसको ज्यादा से ज्यादा बढ़ावा दिया जाए, इस मातृभाषा को ज्यादा से ज्यादा बढ़ावा दिया जाए, इस मातृभाषा को ज्यादा से ज्यादा आपका सम्मान दिया जाए, इस मातृभाषा को ज्यादा से ज्यादा आपको सम्मान दिया जाए और बच्चों को प्रोत्साहित किया जाए, उसको एनकरेज किया जाए कि अपनी मातृभाषा में ज्यादा से ज्यादा आपको बोलना है, अपने विचार एक्सप्रेस करने हैं। और इसी के बारे में आपकी बात करता है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020, शिक्षा नीति 2020। ये कहती है कि कम से कम 8 क्लास तक, कौन सी कम से कम 8 क्लास तक जो आपका शिक्षण का माध्यम होगा वो बच्चे की मातृभाषा होगा। इसलिए बच्चे की जो मातृभाषा होती है इसको इतना महत्वपूर्ण माना गया है। ये बात आप लोग समझ गए। अब इसी से जुड़ा हुआ एक और कंसेप्ट आपके सामने आता है बहुभाषावाद का, ठीक है। चलो आगे बताऊंगा वरना यहीं पर सारी खिचड़ी पक जाएगी एक साथ। मातृभाषा तक समझ लो जो मैंने आपको बताई है, फिर उसके बाद बहुभाषावाद पर भी हम आ जाएंगे, ठीक है। यहां तक समझ गए आप लोग।
डेफिनेटली आपके दो एक एक क्वेश्चन दोनों लैंग्वेज के अंदर यहाँ से क्वेश्चन आएगा, ठीक है। ऐसा हो नहीं सकता इनके बिना आपका सीबीएसई वाला पेपर बना भी दे, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर आ गया, आंसर भाई अब आप लोगों को देना है, तो चलिए भाई आंसर लगाते हैं क्या देता है, ठीक है। सर जी गोड लागे छिए, गोड लागे छिए यानी ये क्या मतलब है भाई, गोड लागे छिए? <laughs> अच्छा ये छिए गुजरात की है ये वाली भाषा भी, जरा बताना यार, ठीक है, मैं कंफ्यूज हो गया। अगला देखिए क्वेश्चन आपके सामने है कि एक बालिका पटना से मुंबई स्थानांतरित होती है, वह विद्यालय में क्या है, एक भाषा के रूप में अंग्रेजी पढ़ती है, यानी कि स्कूल में इंग्लिश पढ़ रही है, यानी जो अपनी ऑफिशियल लैंग्वेज ले ली उसने इंग्लिश ले ली, ठीक है। और सहपाठियों तथा आस पड़ोस के लोगों के साथ इंटरेक्ट करके यानी कि अंतःक्रिया करके वह मराठी सीख जाती है, यानी एक भाषा को उसने इंटरेक्ट करके सीख लिया, प्राकृतिक रूप से सीख लिया। तो यहाँ पर आपकी भाषा अर्जन कौन सी होगी, मराठी आपकी को क्या हो गई, अर्जित होगी। ये वाली भाषा कैसी हो गई, ये वाली भाषा को उसने अर्जित कर लिया, क्या कर लिया, अर्जित कर लिया। लेकिन जो इंग्लिश भाषा थी, जो उसकी ऑफिस वो कह रहा हूँ फॉर्मल लैंग्वेज थी, ये इस भाषा को उसने सीखा, यानी ये हो गई उसकी अधिगम, क्योंकि उसने स्कूल में जाके सीखा या उसने अपने दोस्तों के साथ इंटरेक्ट करके सीख लिया जो उसकी मराठी थी। अब इस तथ्य से आपकी क्या समझ बन रही है, अब आप लोग मुझे बताइए, क्या दोनों भाषाओं का सीखना भाषा अर्जन है? जी नहीं, एक अधिगम है एक अर्जन है। क्या अंग्रेजी भाषा का सीखना भाषा अर्जन है? अंग्रेजी भाषा का सीखना भाषा अधिगम है, भाषा अर्जन नहीं है, आगे पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। क्या अंग्रेजी भाषा का सीखना भाषा अधिगम है? हाँ भाई, अंग्रेजी सीखने का जो आपका माध्यम है वो आपका क्या है, सीखना भाषा अधिगम है। और मराठी भाषा का सीखना अर्जन है, बिल्कुल ठीक बात है, जो आपकी मराठी भाषा है वो आपका अर्जन है, थर्ड ही ठीक है। दोनों भाषा का सीखना अधिगम है, गलत है। आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा। I hope आप लोग यहां पर समझ गए होंगे, ठीक है। Sachin sir बहुत अच्छा पढ़ाई, ठीक है, वेरी गुड, thank इस जो आप लोग इतना बढ़िया सम्मान दिया इस। <laughs> चलो ये अलग अलग बोली है, हर प्रकार की बोली का मजाक बहुत उठता है, हरियाणा वालों की, पश्चिमी यूपी वालों की, कोई राजस्थान का हो, बिहार का हो, जो बाकी अदर स्टेट के लोग होते हैं बड़े मजाक लेते हैं, अरे वहां के लोग तो ऐसे बोलते हैं, अरे तू तुम्हारी बोली का भी दूसरी जगह मजाक उड़ाते हैं, ठीक है। तो इसलिए मजे मत लिया करो किसी बोली को भी, और प्रत्येक बोली को आपको बड़ा महत्वपूर्ण आना है, जिसकी बात मैं आपसे शुरुआत में कह रहा हूँ, ठीक है। अच्छा, अगले कुछ महत्वपूर्ण कंसेप्ट के ऊपर हम लोग चलते हैं जो आपके सामने आगे, कोड और डिकोड। अलग अलग क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है कोड से संबंधित, और ज्यादातर आता है कोड परिवर्तन और आपका कोड मिक्सचर, यानी कि कोड मिक्सचर की जो बात होती है, और एक आपका डिकोडिंग से पूछा जाता है। क्या होते हैं कोड और डिकोड, जरा बात कर लेते हैं। कोड को अगर मैं आपको बहुत सिंपल लैंग्वेज में के अंदर बताऊं, जिसके अंदर आपको दिमाग के ऊपर बिल्कुल भी प्रेशर ना डालना पड़े, तो कोड को समझ लीजिए, एक तरीके से भाषा समझ लीजिए, ठीक है। अब कोई भी चीज को एक्सप्रेस करने के लिए आपको कोड यानी कि भाषा की जरूरत होती है। अब देखिए, अगर यहां पर आ जाए कोड परिवर्तन, क्या आ जाए यहां पर कोड परिवर्तन और कोड मिश्रण की बात आ जाए, यानी कोड मिक्सचर की बात आ जाए, जब मान लीजिए आप किसी एक भाषा के साथ दूसरी भाषा को मिक्स कर लेते हो, कैसे? जब आपने एक भाषा के साथ मान लीजिए एक भाषा हो गई आपकी मातृभाषा होगी, कौन सी होगी? मातृभाषा होगी, और उसके साथ में आपने दूसरी भाषा को यहाँ पर मिक्स कर लिया, कौन सी? मान लीजिए कोई टारगेट लैंग्वेज है तो टारगेट लैंग्वेज को इसके अंदर इंग्लिश मैंने मान लिया, तो इंग्लिश को आपने मिक्स कर लिया तो आपका कोड मिश्रण हो जाएगा। कैसे? मान लीजिए Hindi plus English plus Hindi plus Hindi plus English plus Hindi plus, आपको समझ में आया? नहीं समझ में आया, ठीक है। जैसे अगर मैं एग्जांपल दूं, ये आपकी समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा? If you have any problem तो मुझे बता दो, अगर आपको ये चीज डिफिकल्ट लग रही है तो मैं इस चीज को यहां पर आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। तो देखो मैं हिंदी भी बोल रहा हूं, इंग्लिश भी बोल रहा हूं, तो मैं दो भाषा को यहाँ पर क्या काम कर रहा हूँ, मिक्सचर कर रहा हूँ, यानी कोड को मैं मिक्स कर रहा हूँ। अभी आपने देखा ना मैं हिंदी इंग्लिश दोनों बोलता जा रहा था, तो ये हो जाता है आपका कोड मिश्रण हो जाता है जब हम दो भाषा को एक से मिक्सचर करते हैं। उसके अलावा अगर हम एक भाषा से दूसरी भाषा में चले जाते हैं, मान लीजिए मैं मदर टंग से यहाँ पर फिर इंग्लिश बोलना शुरू कर दूं, यानी हिंदी से सिर्फ इंग्लिश बोलना शुरू कर दूं, जैसे मैं बोल रहा हूं आपको कि ये आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा, आपको कोई दिक्कत तो नहीं है? If you have any problem so do your work, I don't care, ठीक है, मजाक कर रहा हूँ भाई, केयर करता हूँ, ये तो मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, ठीक है। <laughs> तो ये आपका कोड परिवर्तन हो जाएगा, यानी कि जो मैं अपनी एक भाषा थी मातृभाषा, उससे मैं दूसरी भाषा यानी इंग्लिश के अंदर मैं ट्रांसफर हो गया, यानी कोड मैंने परिवर्तन कर लिया। ये बात आप लोग समझ गए। अब आपने देखा होगा कुछ वर्ड ऐसे होते हैं, मान लीजिए मैंने इंग्लिश के अंदर कुछ वर्ड ऐसे बोल दिया आपकी समझ में नहीं आए, तो अगर समझ में नहीं आए तो वहां पर टीचर की ड्यूटी बनती है कि टीचर उसको क्या काम करे, ऐसे शब्दों को डिकोड करे, ऐसे शब्दों को क्या काम करे, डिकोड करवाने में बच्चे की मदद करे और बच्चा ऐसे शब्दों को डिकोड करे। डिकोड का मतलब होता है जैसे ये वर्ड आपकी समझ में आ गया, डिकोड क्या होता है, नहीं आया ना, तो मान लीजिए अगर कोई शब्द ऐसा आ गया जो आपको समझ में नहीं आ रहा, तो टीचर आपको इसका अर्थ बताए, ठीक है, और इसके अर्थ को समझाए। तो मैंने कहते हैं डिकोड का मतलब क्या होता है, कि इसको आपको अर्थ को समझाना, किसी शब्द के अर्थ को समझाना, क्या है, शब्द का अर्थ समझाना, ठीक है, किसी शब्द के बारे में बच्चों को परिचित करवाना, उस अर्थ से भली भांति उसको परिचित करवाना, ये आपका डिकोड होता है। जैसे मान लीजिए आपको डिकोड ही समझ में नहीं आया, मान लीजिए आपको मदर टंग समझ में नहीं आया, तो मैं कहूंगा भाई इसका मतलब आपका मातृभाषा होती है, और मातृभाषा का मैं ऐसे ऐसे यूज करता है, बड़ी महत्वपूर्ण है। तो आपको क्या काम करा है, आपने उस जो शब्द था उसको डिकोड करा, और टीचर को शब्दों का डिकोड करवाने के लिए बच्चों को आ, मैं आ, उसको अप्रिशिएट उसको करना चाहिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर आ गया, देखते हैं क्या क्वेश्चन आपको दिया हुआ है। क्वेश्चन आ गया कि जब एकल भाषी वक्ता यानी एक भाषा का जो वक्ता होता है एक समान बोले गए या एक जैसे बोले गए या हाव भाव वाले विचार के भीतर वाक्य यानी स्पीच की जो औपचारिक से अनौपचारिक स्थिति में जाते हैं तो वे किसमें एंगेज होते हैं, किसमें संलग्न होते हैं, वो आपको बताना है। कोड मिश्रण, कोड परिवर्तन, बोलिया या सामाजिक भाषा विज्ञान। बताओ सही आंसर क्या हो जाएगा, किसके साथ आप लोग यहां पर जा रहे हो। अब सही सही इसका आंसर बताना मुझे आप लोग, ठीक है। ठीक है सर, आप कहाँ रहते हो? दीक्षा भारद्वाज कह रही है, ठीक है भाई, मैं दिल्ली के अंदर रहता हूँ। वैसे मेरा जो जिला है वो मेरा बागपत मेरा जिला है, दोनों जगह मेरे घर है, ठीक है। <laughs> ठीक है भाई, ठीक है भाई, किसके साथ आप लोग जा रहे हो? मैंने सभी चीज आपको बता दी, बिल्कुल ठीक आप लोग जा रहे हो भाई। यहाँ पर आप लोग कोड परिवर्तन हो रहा है, कोड परिवर्तन कैसे हो रहा है? यहाँ पर क्या काम कर रहे हो, औपचारिक से, मान लीजिए औपचारिक होगी, कोई इंग्लिश बोल रहा है, इंग्लिश बोल रहा है, ठीक है, और उससे अनौपचारिक स्थिति में चला गया, हिंदी में आ गया, ठीक है। मान लीजिए अगर मैं आपके सामने इंग्लिश बोल रहा हूं, आपके समझ में नहीं आ रहा, तो मैं हिंदी में पढ़ाना आपको शुरू कर दिया, तो क्या हो जाएगा ये आपका, ये आपका कोड में मैंने परिवर्तन करा। भाई पहले मैं इंग्लिश में बोल रहा था आपके सामने और उससे परिवर्तन करके अब मैं आपको हिंदी में समझाने लग गया, तो ये आपका कोड परिवर्तन हो गया, कोई बोली भी नहीं है ना कोड मिश्रण है। सेकंड आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया हुआ है निर्देशित पठन, ठीक है, इंस्ट्रक्शन जो आपका पठन होता है कौन देता है, निर्देशित पठन कौन करवाता है, ये पठन करवाता है आपका टीचर करवाता है। कौन करवाता है, निर्देशित पठन, यानी जब बच्चा पढ़ रहा होता है तो उसको इंस्ट्रक्शन देना, उसको शब्दों को डिकोड करने में उसकी हेल्प करना, ठीक है, तो ये काम किसकी जिम्मेदारी है, टीचर की जिम्मेदारी है। अब जो आपकी पेडागोजी आती है, और खासकर जो आप लोग देख रहे हो हिंदी इंग्लिश संस्कृत की पेडागोजी देख रहे हो, उसमें बहुत सारे वर्ड आपको बड़े डिफिकल्ट नहीं लगते, और यार ये क्या मतलब है, अगर इसका मतलब पता चल गया तो हम इसका डेफिनेटली आंसर दे दोगे। सबसे बड़ी समस्या बच्चों को जो लैंग्वेज में आ रही है वो यही आ रही है कि कुछ ऐसे शब्द एग्जामिनर डाल देता है जिसका बच्चों को मतलब ही नहीं पता, या कभी कभी उसको ट्रांसलेट करता है इंग्लिश में, देखता है अरे यार इंग्लिश में मतलब है, बता यार कितना आसान क्वेश्चन था। तो इस प्रकार से निर्देशित पठन करवाना टीचर की जिम्मेदारी बनती है, जो मैं आपको यहाँ पर करवा रहा हूं, आपकी हेल्प कर रहा हूं। यह विद्यार्थियों को उन पठन युक्तियों के विकास के माध्यम से पठन प्रक्रिया पर बेहतर अधिकार प्राप्त करने में मदद करता है, जो डिकोड करने और अर्थ निर्माण में मदद करती है, डिकोड करने और कूटबद्ध करने में कूटबद्ध करने में मदद करती है, डिकोड करने और साकार कल्पना करने में मदद करती है, या फिर डिकोड करने और पठन करने में मदद करती है। बताइए आप लोग यहाँ पर किसके साथ जा रहे हो, किसके साथ आंसर आपका फर्स्ट के साथ आप लोग जा रहे हो, तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पर सही जा रहे हो, फर्स्ट आंसर सही हो जाएगा, क्योंकि आप लोग डिकोड कर रहे हो और अर्थ निर्माण में यहाँ पर मदद कर रहे हो, और जिसमें टीचर ये निर्देशित पठन के द्वारा आपको करवाता है, राइट आंसर आपका फर्स्ट यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा अगला क्वेश्चन, इसका आंसर दीजिए। क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है कि चेतन की प्रथम भाषा भोजपुरी है, यानी इसकी मातृभाषा क्या है, मातृभाषा उसकी यहां पर है भोजपुरी है, ठीक है। ध्यान से देखने वाला क्वेश्चन भी मैंने आपको एक्सप्लेन करा था एक क्लास के अंदर। वह तमिलनाडु गया, अब वह भोजपुरी नहीं बोलता, अच्छा भाई, और अपने साथियों से केवल अंग्रेजी में ही बात करता है, इंग्लिश में ही बात करता है, ठीक है, किसमें, इंग्लिश में। जब नई द्वितीय भाषा, द्वितीय भाषा कौन सी है यहाँ पर, इंग्लिश है। जब नई द्वितीय भाषा यानी नई जो उसने दूसरी भाषा यहाँ पर उसने सीखी है, प्रथम भाषा का स्थान ले ले, प्रथम भाषा कौन सी है उसकी, प्रथम भाषा यहाँ पर है उसकी भोजपुरी, तो इंग्लिश ने भोजपुरी का यहाँ पर स्थान ले लिया, तो यह स्थिति किस बात की द्योतक है वो आपको बताना है। क्या यहाँ पर कोड मिक्सिंग है, ऋणात्मक द्विभाषावाद है, कोड स्विचिंग है यानी कि कोड में परिवर्तन होना कोड स्विचिंग है, या फिर द्विभाषावाद है, बताइए किसके साथ आप लोग यहाँ पर जाओगे, ठीक है। देखिए पहले रुक तो जाओ, सीधा ये के ऊपर लगा रहे हो। द्विभाषावाद, द्विभाषावाद के अंदर क्या होता है, जब हम दो भाषा यहाँ पर सीखते हैं, फॉर एग्जांपल एक भाषा आपने अपनी यहाँ पर मातृभाषा सीखी और दूसरी कोई आपने अपनी टारगेट लैंग्वेज यानी कि जिसको आप लोग लक्ष्य भाषा कह सकते हो, तो दूसरी आपने टारगेट लैंग्वेज यानी कि लक्ष्य भाषा आपने इंग्लिश सीखी, ठीक है। तो द्विभाषावाद के अंदर यानी दो भाषा, द्विभाषावाद मतलब दो भाषा आप लोग यहाँ पर सीख रहे हो, या जिसके साथ में आप लोग एक और टर्म का यूज कर सकते हो बहुभाषावाद। क्या यूज कर सकते हो इसके अंदर आप लोग यूज कर सकते हो बहुभाषावाद। ये मैं इसको यहाँ पर समझा देता हूँ, बहुभाषावाद है, ठीक है। इसलिए मैंने कहा था इसको मैं आगे बताऊंगा क्योंकि क्वेश्चन यहाँ पर आएगा। बहुभाषावाद यानी कि, अरे हट जाए यार, मच्छर सामने आ रहा है। बहुभाषावाद यानी कि मल्टीलिंगुअलिज्म की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है? ये बात हो रही है आपके मल्टीलिंगुअलिज्म की बात हो रही है, मल्टीलिंगुअलिज्म की बात हो रही है। देखो फ्रेंड्स, मैंने आपको जो सीडीपी की मैराथन क्लास हुई थी उसमें मातृभाषा बहुभाषावाद के ऊपर कुछ ज्यादा नहीं कराया था, क्योंकि मुझे पता था मैं हिंदी की मैराथन लूंगा तो उसके अंदर मैं आपको करा दूंगा। ठीक उसी प्रकार से जो आपके जैसे एनईपी 2020 है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 है, इसके ऊपर मैंने डिटेल में पूरी वीडियो बनाई हुई है विद क्वेश्चन आंसर के साथ, तो आप लोग उसको जाके देख लेना, वरना एक क्लास के अंदर मैं सारी चीज रिपीट करूंगा, आपका टाइम खराब हो जाएगा। अगर मैं सीडीपी के अंदर मैंने वहां सारी चीज कवर कर दी, सारे कंटेंट क्लियर कर दिए, अब इस मैराथन क्लास में मैं आपको बिल्कुल वो चीजें करा रहा हूं जो वहां से बिल्कुल अलग है, ठीक है, ताकि आपको बिल्कुल ऐसा कंटेंट मिले जो आपको रिपीट ना होता हुआ देखने को मिले, ठीक है। तो एनईपी 2020 की आप वीडियो अलग से देख लेना, जहां पर भाषा के बारे में, मातृभाषा के बारे में, या किस प्रकार से आप निपुण के लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं, या भाषा के बारे में जो आपकी भाषा जानने के बारे में आपकी बात कही है, एक बात भाषा श्रेष्ठ भाषा, या जो और भाषा की बात कही हुई है, ये सब इस वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पर मल्टीलिंगुअलिज्म यानी कि बहुभाषावाद इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि भाषा के अंदर ही आपको देखने को मिलता है। मल्टीलिंगुअलिज्म के अंदर मैंने आपको बताया एक ऐसा परिवेश, एक ऐसी क्लासरूम, एक ऐसा स्कूल, एक ऐसी जगह जहां पर अलग अलग भाषा वाले बच्चे क्या रहते हैं, आपके रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल देखिए, जैसे मैंने कहा प्रत्येक भाषा की, प्रत्येक बच्चे की अपनी एक मातृभाषा होती है, हर एक बच्चे की, ठीक है, हर एक बच्चे की अपनी मातृभाषा होती है। भाई कोई आपका हिंदी बोलता है, कोई आपका कोंकणी बोलता है, कोई मराठी बोलता है, कोई आपका पंजाबी बोलता है, कोई आपका तेलुगु बोलता है, कोई आपका कन्नड़ बोलता है, कोई आपका मलयालम बोलता है। तो प्रत्येक बच्चे की अपनी एक मातृभाषा होती है, सभी को हमें इंपॉर्टेंट मानना है। अब मुझे एक बात बताइए, मान लीजिए ये आपका बहुभाषिक क्लासरूम है, बहुभाषिक कक्षा है आपकी, और प्रत्येक अलग अलग मातृभाषा वाले बच्चे यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। जैसे आप लोग केवीएस के स्कूल में जाओगे तो इस प्रकार का माहौल वहां सबसे ज्यादा आपको देखने को मिलेगा। सिंपल सी इसके अंदर आप लोग मुझे एक बात बताइए, ठीक है, कमेंट बॉक्स के अंदर इस, इस चीज को आप लोग बताना, जब ये अलग अलग भाषा वाले बच्चे होंगे, मातृभाषा वाले, तो क्या ये आपस में एक दूसरे की भाषा को नहीं सीखेंगे? आपस में एक दूसरे की जो मातृभाषा है उसको व्यक्त करेंगे और दूसरे की मातृभाषा को ग्रहण भी करेंगे। तो यहाँ पर क्या हो रहा है बहुभाषावाद में, यहाँ पर भाषा का आदान प्रदान होता है। क्या होता है यहाँ पर? होता है आपका भाषा का आदान प्रदान यहाँ पर होता है, ठीक है। बच्चे जो है एक दूसरे के सामने अपनी मातृभाषा बोल रहे हैं तो अपनी भाषा का आदान प्रदान करते हैं। अच्छा, जब भाषा का आदान प्रदान होगा तो क्या जो एक बच्चा जिसकी मातृभाषा कुछ है तो दूसरे बच्चे की मातृभाषा को नहीं सीखेगा, कुछ तो उसके शब्द सीखेगा ना। तो जब शब्दों का आदान प्रदान होगा तो कुछ शब्द तो बच्चा सीखेगा ना। तो यहाँ पर क्या होती है, यहाँ पर शब्द भंडार में वृद्धि होती है इसके माध्यम से। क्या होती है, यहाँ पर होती है इसके माध्यम से शब्द भंडार में वृद्धि आपको देखने को मिलती है, बच्चों का शब्द भंडार यहाँ पर बढ़ा हुआ देखने को मिलता है। उसके अलावा मैंने कहा कि आपकी प्रत्येक भाषा से आपकी संस्कृति जुड़ी रहती है। जब भाषा का आदान प्रदान होगा तो क्या संस्कृति का आदान प्रदान नहीं होगा? तो यहाँ पर संस्कृति का भी आदान प्रदान होगा और बच्चा संस्कृति को यहाँ पर एक दूसरे की सम्मानित नजरों से देखेगा, यानी कि संस्कृति का यहाँ पर सम्मान बच्चा करेगा, एक दूसरे की जो संस्कृति का यहाँ पर बच्चा यहाँ पर सम्मान करता है। जब इतने सारे पॉजिटिव पॉइंट एक बहुभाषी क्लासरूम में आ रहे हैं तो इसको हमें क्या मानना है, इसको हमें मानना है एक संसाधन के रूप में, एक रिसोर्स के रूप में मानना है। किसके रूप में? एक संसाधन के रूप में इसको मानना है, ताकि हमारा जो अपना टीचिंग प्रोसेस चलता है, हमें बच्चों को शिक्षण देना होता है, बच्चे जो चीजें सीख रहे होते हैं उसमें ये एक साधन के रूप में काम आए, इसलिए आपका मल्टीलिंगुअलिज्म को इतना महत्वपूर्ण माना गया है। तो द्विभाषावाद आप लोग समझ गए, बहुभाषावाद आप लोग समझ गए, कोड स्विचिंग कोड मिक्सिंग मैंने आपको बता दिया। अब ये आपके ऋणात्मक द्विभाषावाद की बात हो रही है। ऋणात्मक द्विभाषावाद का मतलब है अगर यहां पर दो बच्चे भाषा बच्चे ने सीख ली तो द्विभाषावाद, लेकिन अगर उसने एक भाषा छोड़ दी और दूसरी बोल रहा है सिर्फ, तो ये आपका ऋणात्मक भाषावाद फिर आपका माना जाएगा। इसने क्या काम करा, इस भाई साहब ने अपनी प्रथम भाषा का स्थान, यानी प्रथम भाषा छोड़ दी उसने, भोजपुरी छोड़ दी और सिर्फ अपना इंग्लिश में ही बोलता है। तो एक भाषा उसने छोड़ दी, छोड़ दी, मान लीजिए मातृभाषा छोड़ दी उसने जो उसकी भोजपुरी थी, और सिर्फ लक्ष्य भाषा नहीं कि इंग्लिश में बात करता है, तो ये आपका ऋणात्मक द्विभाषावाद हो जाएगा। अगर वो इस प्रकार से नहीं करता, दोनों भाषाओं का यूज करता, एक साथ में भी यूज करता, तो द्विभाषावाद होता। अदरवाइज आंसर आपका सेकंड आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा। और इसको आप लोग बहुत अच्छी तरीके से समझ गए होंगे जो मैंने आपको चीजें यहां पर बताई है। कोई दिक्कत तो नहीं हुई यहां पर आपको समझने में? पूरी डिटेल्स आप लोग समझ गए हो ना किस प्रकार से मैंने आपको चीजें बताई है, ठीक है। ठीक है भाई, आगे देखते हैं। आ, सचिन सर रउआ बहुत अच्छा पढ़ाई ना, हम बक्सर बिहार से बानी, ठीक है, ये तो मैं समझ गया था रउआ वाली जो आप बात कर रहे हो, ठीक है। आगे बात करते हैं भाई, अगले आपके सामने सामने आगे भाषा के कौशल आगे, ठीक है। अगले आपके सामने आगे भाषा कौशल, यानी कि ये बात हो रही है आपके लैंग्वेज स्किल की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है? ये बात हो रही है आपके लैंग्वेज स्किल की बात हो रही है, भाषा के कौशल की यहाँ पर बात हो रही है। देखिए, भाषा को विकसित करने के लिए, भाषा सीखने के लिए हमें कुछ कौशल की जरूरत होती है। क्या होता है, अगर हमें किसी भाषा को सीखना होता है, कोई भी लैंग्वेज हो, ठीक है, तो भाषा को जो सीखा जाता है, भाषा को जो सीखा जाता है तो किससे सीखा जाता है? कुछ कौशल होते हैं जिनके माध्यम से भाषा को सीखा जाता है। जैसे सुनकर सीखते हैं, बोलकर सीखते हैं, पढ़कर सीखते हैं, लिखकर सीखते हैं, चिंतन करके सीखते हैं, अनुमान लगाकर सीखते हैं, तो बहुत सारे भाषा के कौशल पाए जाते हैं। लेकिन आपके एग्जाम में चार कौशल जरूर देखने को मिलते हैं जो आपके सामने स्क्रीन पर दिख रहे हैं, ठीक है।
जब आपकी संपूर्ण मैं इंग्लिश वाली क्लास कराऊंगा तो भाई उसके अंदर आप लोग देख लेना इंग्लिश के अंदर। फिलहाल आप लोग हिंदी के अंदर देखें और संस्कृत वाले बच्चे हैं तो दोनों का आपका काम एक साथ हो जाएगा। पहले अगर मैं बात करूं भाषा कौशल की, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है राइटिंग यानी कि लेखन कौशल। अगर मैं भाषा के इस कौशल की बात करूं तो ये है भाषा का आपका लेखन कौशल। कौन सा कौशल? ये है भाषा का आपका लेखन कौशल। यानी जब किसी भाषा को सीखने के लिए आप लोग लेखन का यूज करते हो, यानी कि लिखकर अपनी भाषा को विकसित करते हो। एक है भाषा का रीडिंग यानी कि अपना पढ़ना कौशल यानी कि पठन कौशल कह सकते हो, यानी जब भाषा को पढ़कर आप लोग ग्रहण करते हो। एक भाषा का है लिसनिंग यानी कि श्रवण यानी कि सुनना कौशल, श्रवण यानी कि आपका सुनना कौशल। ये भाषा का आपका क्या हो जाएगा, हो जाएगा आपका लिसनिंग हो जाएगा। पढ़ पठन यानी कि पढ़ना, साथ के साथ मैं लिखता जा रहा हूं। ये भाषा का स्पीकिंग यानी कि आपका वाचन कौशल। कौन सा कौशल? ये आपका वाचन कौशल जो आपका बोलने से संबंधित कौशल है। तो ये भाषा के चार बेसिकली सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कौशल है जो आपके एग्जाम में देखने को मिलते हैं। ध्यान रखना मेरी बात का कि जो भाषा के जो जो ये कौशल होते हैं, ये चारों कौशल होते हैं आपस में अंतर संबंधित होते हैं। कैसे होते हैं? ये भाषा के चारों कौशल होते हैं, ये होते हैं आपस में अंतर संबंधित होते हैं। कैसे होते हैं? भाषा के चारों कौशल अंतर संबंधित होते हैं, ठीक है, एक दूसरे से रिलेटेड होते हैं और एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। क्या काम करते हैं? एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। जो भाषा के कौशल है वो अपने एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। अगर मान लीजिए किसी को सही से सुन नहीं रहा है, अगर मान लीजिए आप सही से मेरी बात को नहीं सुन रहे, समझ नहीं रहे, ठीक है, बस वीडियो को देख रहे, पता नहीं हाँ अच्छे से बच्चे दिख रहे हैं, तो आप सही प्रकार से भाषा नहीं सीख पाओगे और फिर आपको पेपर में जाकर लिखने के अंदर भी दिक्कत आ जाएगी, चिंतन करने के अंदर भी आपको दिक्कत आ जाएगी। इसलिए एक दूसरे पर परस्पर रूप से निर्भर होते हैं। इसलिए ध्यान से मेरी बात सुना करो, जितनी चीजें लिखी जाती है उतनी चीजें सुना भी करो और समझा करो, ठीक है। अब अगला एक विवादास्पद बड़ा कंसेप्ट आता है। देखिए आज से दो साल पहले जो भाषा कौशल के ऊपर बात करी जाती है, खुद सीबीएसई वालों ने इसके अलग अलग प्रकार के आंसर दिए और खुद बहुत बच्चे कंफ्यूज थे क्योंकि पब्लिकेशन वालों की किताबें पढ़ते थे और कचरा भरा रहता था पब्लिकेशन की किताबों के अंदर, ठीक है। अब तो हालांकि बच्चे समझ गए, ठीक है, बहुत अवेयरनेस बढ़ गई अब तो। अब वहां पर देखिए क्या रहता था, भाषा के जो चारों कौशल है, पहले कहा जाता था तो एग्जाम में भी क्वेश्चन आया कि भाषा कौशल का पहला चरण क्या होता है, पहला आपका मेथड कौन सा होता है, तो दिया रहता था कि जो आपका लिसनिंग होता है यानी सुनना, तो ये आपका भाषा कौशल का पहला स्टेप है। क्या है? भाषा कौशल का पहला स्टेप है। चलो भाई मैंने मान लिया, जब तक सुनोगे नहीं जब तक किसी चीज को ग्रहण कैसे करोगे, आपके अकॉर्डिंग मैंने मान लिया, आपने एग्जाम में क्वेश्चन दिया और पहला स्टेप आपने श्रवण मान लिया, ठीक है। लेकिन अगर बात करें ना, अगर कोई और दूसरे मनोवैज्ञानिक की बात आ जाती, मारिया, मारिया मोंटेसरी की बात आ जाती, ये कौशल ही आपके उल्टे पुल्टे हो जाते, ठीक है। तो चारों कौशल आपके अलग अलग हो जाते, जो आप लोग अभिव्यक्तात्मक और गणनात्मक पढ़ते हो, अभी मैं बताऊंगा आपको। तो मान लीजिए मैंने आपका पहला मान लिया, लेकिन आपको एक बात ध्यान रखनी है, क्या जब आप सुनोगे तभी आप बोलोगे?
उसके बाद ही आप लिखोगे, उसके बाद ही आप लोग पढ़ोगे, ऐसा जरूरी थोड़ी है ना। कोई बच्चा मान लीजिए पहले सुनना है बाद में पढ़ लेता है, कोई बच्चा पहले लिख रहा है बाद में अपना सुन लेता है, ठीक है, या लिख लेता है। तो भाषा के कौशल क्या होते हैं, एक क्रम से नहीं सीखे जाते, ये ध्यान रख लेना। भाषा के कौशल एक क्रम से नहीं सीखे जाते। अब पता नहीं भाई सीबीएसई वालों ने जो इससे पहले जो आंसर दिए एक दो, वो किस आधार पर दिए, बच्चे खुद इसके अंदर कंफ्यूज रहते थे। जब मैंने पहली बार ये चीज बताई तो बच्चे भी बड़े कूद के पड़े, हाँ तुम्हें किताबों से ज्यादा पता है, हाँ तुम्हें औरों से ज्यादा पता है, हाँ ठीक है तुम ज्यादा आ गए। <laughs> तो उसके बाद आपके सीबीएसई ने उसी साल सेम क्वेश्चन पूछ लिया और उसके बाद जब ये क्वेश्चन आया बच्चों ने कहा कि सर ये तो वही आंसर आ गया, तो तब पता लगा, ठीक है। तो ध्यान रखना भाषा के कौशल एक क्रम से नहीं सीखे जाते हैं, कोई सा कौशल पहले सीख लेगा कोई बाद में सीख लेगा, ये बात आपको ध्यान रखनी है भाषा कौशल के बारे में, ठीक है। अब यार देखो इसी पर आधारित मैंने आपके सामने क्वेश्चन लिया हुआ है। ये क्वेश्चन जो आपका ऑनलाइन एग्जाम हुए थे उसके अंदर ये आपका क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सा वर्तमान में, ठीक है, प्रेजेंट में भाषा अधिगम के दृष्टिकोण से सही है। बताओ, अगर मान लीजिए आपको कोई भाषा सीखनी है, भाषा का विकास करना है, तो उसकी दृष्टि से प्रेजेंट में कौन सा ठीक है। और ये आपका ऑनलाइन में पूछा हुआ ऑनलाइन एग्जाम में पूछा हुआ पेपर है जो अलग अलग शिफ्ट में चले थे। पहला आपके सामने दिया हुआ है कि श्रवण, वाचन, पठन, लेखन या ध्यान देना या अनुमान लगाना, ठीक है, कुछ भी आप लोग कह लीजिए, या फिर आपका चिंतन, ये एक रेखीय तरीके से विकसित होते हैं। भाई एक रेखीय तरीके से तो कोई भी आपका विकसित नहीं होता, उतार चढ़ाव आते रहते हैं, कोई आपका ज्यादा रहेगा कोई आपका कम रहेगा, जो आपके भाषा के अलग अलग कौशल है। तो एक रेखीय तरीके से, लीनियर तरीके से नहीं होते। सीडीपी के अंदर मैंने आपको बताया था कि जो आपका डेवलपमेंट होता है ना, वो आपका कैसा होता है, आपका स्पाइरल होता है, यानी कि वर्तुलाकार होता है, अनुभवों पर आधारित होता है, उतार चढ़ाव आते रहते हैं, कभी लीनियर नहीं होता, एक रेखा की तरह नहीं होता। अगला आपके सामने दिया हुआ है श्रवण, वाचन और पठन पहले विकसित होते हैं और उसके बाद में लेखन विकसित होता है। क्या ये बात ठीक है? भाषा अधिगम में लेखन सबसे बाद में विकसित होने वाला कौशल है, या फिर जो श्रवण, वाचन, पठन और लेखन, ध्यान देना और जो चिंतन है वो आपके साथ साथ विकसित होते हैं। अब आप लोग मुझे बताइए किसके साथ आप लोग यहां पर चले जाओगे, ठीक है। ठीक है भाई, हाँ सर मेरी सीटेट एक भारी गलती हो गई, मैं जौनपुर से हूँ, Monu Gupta sir thank you very nice, live class में नाम नहीं लिखा है। सीटेट की क्या है भर फील हो गई, थैंक यू बोल रहा है एक बच्चा, पता नहीं किस लिए बोल रहा है, ठीक है। बताओ भाई किसके साथ आप लोग जा रहे हो। तो इसके अंदर सिर्फ आपका यहाँ पर डी ठीक हो जाएगा, यानी कि थर्ड आंसर है आपका ठीक हो जाएगा कि क्या होते हैं, साथ साथ विकसित होते हैं, एक क्रम में नहीं होते, ठीक है। क्या होते हैं, साथ साथ होते हैं। आंसर यहाँ पर आप लोग जाओगे थर्ड के साथ जाओगे। इस क्वेश्चन के अंदर भी आपके अलग अलग देखने को मिल रहे हैं, कुछ बच्चे फोर्थ के साथ लगा रहे हैं, रेखे नहीं होते भैया आपका, कोई भी चीज सीखोगे लीनियर नहीं होगा, देखते गलत काट देना लीनियर को तो, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है कि एक अध्यापक विद्यार्थियों को रेखांकित शब्दों के स्थान पर, क्या है, रेखांकित शब्दों के स्थान पर सही विकल्प देने के लिए कहता है। भाई मैं दूंगा इसका, ठीक है, सही सही से बताना। जैसे अगर मैंने लिख दिया भाई आपके सामने सचिन एक डैश टीचर या अध्यापक कुछ भी लिख दो, मैंने कोड मिक्सिंग कर दी भाई <laughs> ये मैंने कोड को मिक्स कर दिया है। बताओ भाई क्या है, अच्छे है, बुरे है, मस्त है, या कोई इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं। बताओ भाई इसके अंदर क्या करोगे, यहां पर आप लोग सही विकल्प देने के लिए कह दिया मैंने, बताओ सही विकल्प दो, इसके अंदर क्या दोगे। तो क्या ये आपका पूछा हुआ है वह किस कौशल का आकलन नहीं कर रही है। बताओ भाई मैं यहां पर किस कौशल का आकलन कर रहा हूं, पहले ये पूछ रहा हूं, किसका नहीं कर रही उसके बारे में बात करेंगे। श्रवण का यानी ध्यान देने का, अनुमान लगाने का कह सकते हो, श्रवण वैसे इसने दे दिया, ठीक है। लेखन का, पठन का या सुनने का, बताओ चारों कौशल में से क्या सही यहां पर हो जाएगा, जरा उसके बारे में आप लोग यहां पर बताइए, ठीक है। ठीक है, किसके अंदर आप लोग जा रहे हो, अलग अलग के अंदर जा रहे हो, ठीक है। देखिए सिंपल सी यार बात है, किसके साथ जाओगे, किसका विकास करोगे। पहले मैंने पूछा किसका विकास करोगे, आप लोग सीधा आंसर दे रहे हो। देखिए यार सुनोगे आप लोग, इसमें सुन रहे हो ना कि सचिन एक डैश टीचर है, तो आप लोग सुन रहे हो अच्छा कौन कौन सा है, आप लोग यहाँ पर पढ़ भी रहे हो, जो सामने आपके सामने रेखांकित शब्द है, ठीक है, और सही विकल्प देने के लिए मैंने बात करी तो उसको पढ़ भी रहे हो और सुन भी रहे हो मेरी बात को, अनुमान भी लगा रहे हो, लिख थोड़ी रहे हो, लिख तो कमेंट में लिख रहे हो आप लोग इसके अंदर जो मैंने यहां पर पूछ लिया। तो किस कौशल का विकास नहीं कर रही है, वो यहां पर आपके लिखित के कौशल का विकास नहीं कर रही है, बाकी तीनों कौशल का आपका यहां पर विकास कर रही टीचर है क्या, मेल हाम कर रहा है, तो आंसर यहां पर आपका नेगेटिव और नेगेटिव का ये आंसर है, इसके अकॉर्डिंग आंसर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। ठीक है भाई आगे बढ़ जाते हैं, मस्त मस्त। अच्छा यहाँ पर मैंने लिखा है बेस्ट हो आप <laughs> अच्छा भाई ठीक है, चलो भाई इसी बहाने में अपनी तारीफ तो करवा लेता हूँ, वरना तो और कोई करता नहीं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए सामने आपकी स्क्रीन पर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया। अगला आपके सामने दिया हुआ है, अपने विद्यार्थियों को कहानी सुनाने के बाद रोजी उन्हें फ्लैश कार्ड देती है। फ्लैश कार्ड क्या होता है, ये इस प्रकार के फ्लैश कार्ड होते हैं, ठीक है। जब आप लोग टीचर बन जाओगे तो गवर्नमेंट की तरफ से आपको कुछ टीएलएम दिए जाएंगे, पूरा बजट होता है टीएलएम के लिए, मतलब संसाधन संसाधन देने के लिए। जैसे अगर मैं स्टेट गवर्नमेंट की बात करूँ तो उसके लिए आपके फंड आता है, मतलब हर चीज़ के लिए। जैसे अगर स्पोर्ट्स की एक्टिविटीज आपको करानी है तो अभी यूपी गवर्नमेंट की तरफ से जैसे पाँच हज़ार का फंड दे देते हो, तो गवर्नमेंट की तरफ से आपका फंड आता रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर मान लीजिए फ्लैश कार्ड दे दिए, फ्लैश कार्ड क्या हो जाएंगे, ये आपके टीएलएम का माध्यम कह सकते हो, टीचिंग लर्निंग मटेरियल का माध्यम कह सकते हो, जिसके माध्यम से हम बच्चों को सिखाना है। और देखिए छोटा बच्चा जो होता है वो अपना एक्टिविटी के माध्यम से बहुत बढ़िया सीखता है, एज ए संसाधन की मदद से बहुत बढ़िया सीखता है, ठीक है। तो मान लीजिए आपने यहाँ पर उसको क्या दे दिए, फ्लैश कार्ड दे दिए, ठीक है। वह विद्यार्थियों से कहती है कि इन्हें कहानी के क्रम में व्यवस्थित करो। अब मान लीजिए कोई कहानी दे दी, जैसे मैंने स्टेटमेंट आपसे लिखा कि सचिन, आप क्या लिख रहे थे, सचिन मस्त टीचर है, अच्छे टीचर है, बेस्ट, जो भी आपने लिखा, मैंने एक दो बच्चों का ही पढ़ा। अब मान लीजिए यहां पर इससे संबंधित कोई बच्चों को फ्लैश कार्ड दे दिए कहानी के रूप में, ठीक है। पहले तो यार मस्त का क्या बनाऊं मैं, ठीक है <laughs> मस्त का तो समझ नहीं आ रहा।
मान लीजिए मैंने यहाँ पर लिख दिया एस, ये लिख दिया एस यहाँ पर, उसके साथ में यहाँ पर लिख दिया ये बैट लिख दिया और ये हमारी बॉल लिख दी, ठीक है। और यहाँ पर क्या लिख दिया, यहाँ पर लिख दिया मैंने सचिन लिख दिया। क्या लिख दिया यहाँ पर मैंने सचिन लिख दिया। अब मस्त का क्या बनाऊं यार, मस्त मस्त का क्या बनेगा इसके अंदर, या कुछ और लिख लेता हूँ, ठीक है। मान लीजिए मैंने यहाँ पर लिख दिया आम, यहाँ पर मैंने लिख दिया आम, ठीक है, आम लिख दिया, ठीक है, और उसके साथ में मैंने आम बना दिया, ये देखो मेरा आम, ठीक है, और कोई इसके मजाक नहीं उड़ाएगा, ये रहा मेरा आम। और यहाँ पर मैंने लिख दिया इसको मैंगो, क्या लिख दिया मैंने यहाँ पर, मैंने इसको मैंगो करके लिख दिया, ठीक है। और इस प्रकार के और भी फ्लैश कार्ड मैंने ले लिए बहुत सारे। अब टीचर ने क्या काम करा, फ्लैश कार्ड दे दिए और बच्चों से कहा कि नहीं कहानी के रूप में व्यवस्थित करो, क्योंकि उसने बच्चों को कहानी सुना दी और कहानी सुनाने के बाद करा, कहा कि इन फ्लैश कार्ड को एक एक सीक्वेंस के अकॉर्डिंग रखो कि पहले कोई सचिन है, आम आदमी है, ठीक है, या सचिन क्रिकेटर है, आम आदमी है, ठीक है। मैं उल्टी सीधे बना रहा हूँ इसको, इस क्वेश्चन से संबंधित मत रखना, समझाने के लिए बताता बता रहा हूँ, ठीक है। वो आम आदमी है, उसके बाद वो सचिन ने आम खाए, ऐसे मतलब इसको व्यवस्थित कर दिया। तो किस कौशल का आकलन कर रही है, क्या उनका पढ़ने का कर रही है, सुनने का कर रही है, बोलने का कर रही है, या साकार कल्पना करने का कर रही है, ठीक है। पता कितना अजीब सा एग्जाम्पल मैंने इसके अंदर <laughs> दिया, किसके साथ आप लोग यहाँ जा रहे हो, ठीक है। हाँ, आंसर आप लोग जा रहे हो यहाँ पर सेकंड के साथ जा रहे हो। सुनने का बिल्कुल ठीक बात है, कहानी सुनाने के बाद आपस में उन्हें क्या दे दिया, व्यवस्थित करने के लिए दे दिया, ठीक है। और इन्हें क्या कह रही है कि व्यवस्थित करो इस, इसको कार्ड में, जब तक सही से सुनेंगे नहीं व्यवस्थित कैसे करेंगे, ठीक है। तो पहले सुनना पड़ेगा तभी तो उसको अरेंज करेंगे। तो यहाँ पर आंसर आपका सेकंड बिल्कुल ठीक हो जाएगा, ठीक है। चलो भैया आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन आपके सामने, ओ सॉरी अगला कौशल आ गया, क्वेश्चन नहीं अगला कौशल आ गया। ये चारों कौशल है, इनके ऊपर हम एक एक करके नजर डालेंगे, ठीक है। यह है सुनने का कौशल। ऐसे मुझे क्यों लग रहा है जो घरों के अंदर, हमारे पड़ोसियों के अंदर हमारी आंटी रहती है जो कान लगाकर दूसरी की बातें सुनते रहते है, वो क्यों लग रहा है उनके अंदर भी सुनने का कौशल बहुत जबरदस्त पाया जाता है। ध्यान से सुनती है, धैर्य से सुनती है, ठीक है। आंटी को छोड़ो, एज ए टीचर अपनी देखो क्या खासियत है, आपको पेशेंस रखना पड़ेगा हर अपनी पर्सनैलिटी के अंदर, हर प्रकार से। अगर आपके सामने बच्चा किसी बात को व्यक्त कर रहा है, अपना कोई मिसकंसेप्शन बता रहा है, किसी गलती को बता रहा है, या कोई भी एक्स वाई जेड चीज आपको चीज आपको बता रहा है, एज ए टीचर आपको क्या रखना पड़ेगा, टीच एज ए टीचर आपको पेशेंस रखना पड़ेगा, धैर्य रखना पड़ेगा कि कोई बात नहीं बेटा, आराम से बता, अगर कोई डिसेबिलिटी है तो अपना टाइम ले ले, ठीक है, उसके बाद अपना बता। तो धैर्य रखना पड़ेगा सुनने के लिए। और जब तक आप सुनोगे नहीं, मैराथन क्लास को अच्छे से सुनोगे नहीं, समझोगे नहीं, जब तक आपको समझ में नहीं आएगी, ध्यान रखना, ठीक है। सुनने में इंटरेस्ट रखना पड़ेगा। अगर मान लीजिए अगर आप लोग यहाँ पर वीडियो देखने आ गए और आपका इंटरेस्ट नहीं है, तो आपका क्या जो सुनना कौशल है, क्या आप अपनी भाषा को विकसित कर पाओगे? अरे छोड़ यार, एग्जाम में बाद में दे लेंगे, अगली बार दे लेंगे सीटेट का एग्जाम, ठीक है, इस बार नहीं दे रहे, पता चला इस बार बीपीएससी आ गया, सुपर टेट आ गया, गई फिर हाथ से मौका, ठीक है। तो आपको इंटरेस्ट होगा सुनने में, तभी आपका श्रवण कौशल यहाँ पर मजबूत होगा। इसके साथ में एक आप लोग और लिख सकते हो अवधान यानी कि अटेंशन, क्या लिख सकते हो, इसके साथ में लिख सकते हो अवधान यानी कि अटेंशन, इसके अंदर आप लोग यहाँ पर लिख सकते हो। देखिए जब आप लोग यहाँ पर अटेंशन होकर कोई बात सुनोगे ना, ये नहीं कि अरे यार कुछ भी कह रहे हैं ये भी कह रहे हैं, जितनी बातें मैं बार बार कह रहा हूँ, जितनी बातें मैं आपके सामने लिखी रहती है लिखता हूँ, उतनी महत्वपूर्ण होती है जो मैं आपको समझाता हूँ, और पेपर आपका समझ पर आधारित आता है, ठीक है। तो ये कुछ आपकी क्वालिटीज होनी चाहिए टीचर में और एक बच्चे के अंदर भी, ताकि वो अपने श्रवण कौशल को यहाँ पर विकसित कर सके, ठीक है। अब जरा श्रवण कौशल से संबंधित क्वेश्चन ले लेते हैं जो सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया। मैंने सीक्वेंस लगाए हुए हैं, ठीक है। अब श्रवण आ गया, फिर पठन आ जाएगा, फिर लेखन आ जाएगा, और सबसे ज्यादा किससे क्वेश्चन आते हैं, पठन और लेखन से आते हैं, लेकिन इनसे भी बहुत क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए, ठीक है। वो तो डेफिनेटली आते ही आते हैं, इनसे भी आते हैं, तो इसलिए मैंने सीक्वेंस में ले लिए, लेकिन ये सीक्वेंस में नहीं सीखे जाते, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए सामने स्क्रीन पर है कि कक्षा में अध्यापक और बच्चे जो है चोम्स्की के सिद्धांत पर, अच्छा एक क्वेश्चन भी मैंने कराया था, देखो ध्यान से देखना, नोम चोम्स्की के सिद्धांत जो है अभी एक एक करके सारे आपके भाषाविद आते जाएंगे, मनोवैज्ञानिक आएंगे जिन्होंने भाषा पर अपने विचार दिए। मैं सिंपल सा भी आपको बताता हूं, बाद में इसको डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा जब आगे सभी आ जाएंगे, मैराथन में ही होगा सब आज आपका, ठीक है। चोम्स्की ने कहा था कि भाषा को हम प्राकृतिक रूप से सीख लेते हैं, जैसे हम अपनी मातृभाषा को सीख गए, प्राकृतिक रूप से सीख लिया, ठीक है। अभी इतनी बात समझिए। अब इस पर चर्चा कर रहा है जो टीचर है, वो बच्चों से डिस्कशन कर रहा है। अब एक विद्यार्थी ने इस सिद्धांत को चैलेंज दे दिया, इसको चुनौती दे दी और इसके पहलू और निहितार्थ पर अपने विचार साझा कर दिए कि सर मान लीजिए अगर बच्चा कोई दूसरी भाषा सीख रहा है तो उससे भी तो प्राकृ-, मतलब प्राकृतिक रूप से सीख जाएगा। मान लीजिए दूसरी भाषा इंग्लिश सीख रहा है तो हमारे घर के अंदर सब लोग इंग्लिश भी बोलते हैं हिंदी के साथ में, तो उसको भी तो सीख जाएगा। टीचर ने कहा हाँ भाई, तो तू तो स्टीफन क्रेसन की तरफ जा रहा है। तो आपस में मतलब किसी भी प्रकार का डिस्कशन हो रहा है। तो यहाँ पर समूची कक्षा किस प्रकार के श्रवण में व्यस्त है, किस प्रकार के इस कौशल के अंदर व्यस्त है, तदानुभूति श्रवण, विषय वस्तु श्रवण, विश्लेषणात्मक श्रवण या सराहना बोधात्मक श्रवण, बताओ किसके साथ आप लोग जाओगे। तदाभूति या इसको आप लोग कह सकते हो समानुभूति, इसको आप लोग कह सकते हो समानुभूति कह सकते हो, और इंग्लिश में इसको कहा जाएगा आपका इंपैथी। क्या कहा जाएगा इसको? कहा जाएगा आपका इंपैथी। दो टर्म मैंने आपको सीडबी की महामैराथन में बताई थी, सिंपैथी और इंपैथी, और सबसे महत्वपूर्ण आपका इंपैथी होता है, जाके मैराथन जरूर देख लेना, ठीक है। तो तदानुभूति श्रवण तो ऐसा कुछ नहीं हो रहा भाई यहाँ पर, ठीक है, कि नहीं यार वो चैलेंज दे रहा है, कुछ टीचर गलत सोच रहा तो मैं मुझे भी गलत लगा, यहाँ पर तो आपका डिस्कशन हो रहा है उनके बीच में। विषय वस्तु श्रवण, विषय वस्तु के बारे में तो कर रहे हैं लेकिन उसका विश्लेषण कर रहे हैं, जो टीचर और बच्चे आपस में डिस्कशन करके विश्लेषण कर रहे हैं, तो ये विश्लेषणात्मक आपका श्रवण हो जाएगा। कोई अप्रिशिएट करने वाला आपका बोधात्मक श्रवण नहीं है। अप्रिशिएट तो तब होता जब ये सही कंसेप्ट बताता, टीचर इससे सहमत होता और कहता भाई आगे बढ़िए, या तो सिंपल सा डिस्कशन हो रहा है। राइट आंसर आपका थर्ड सही हो जाएगा। अगला कौशल आ गया वाचन कौशल। ये आपका वाचन कौशल है, बोलने वाला कौशल। अब जरा इस कौशल के ऊपर हम बात कर लेते हैं आपके वाचन कौशल के ऊपर। अब वाचन कौशल क्या कहता है, ये सीधा क्वेश्चन आ गया, इसके बारे में मैं आपको नहीं बताऊंगा क्योंकि अगर आपने क्वेश्चन देख लिया तो वाचन कौशल यानी बोलने का जो कौशल है सभी आप लोग इसके बारे में अच्छी प्रकार से समझ जाओगे, ठीक है।
ठीक है, अगला देखिए भाई, अगला आपके सामने जो, जो वाचन क्षमता है यानी बोलने की जो क्षमता है उसके विकास के लिए नीचे कुछ सुझाव बिंदु दिए गए। कौन कौन से सुझाव बिंदु है ये आपके सामने है। आपको सुझाव बिंदु की पहचान करनी है जिसका उपयोग नहीं है। क्वेश्चन नेगेटिव पूछा है तो आंसर भी आपका नेगेटिव आ जाएगा। पहला, यह विद्यार्थियों को कुछ बोलने से पहले सोचने का कुछ समय देता है, भाई देता है। वाचन क्षमता, बोलने से पहले सौ बार तोलो तो बोलने से पहले सोचने का समय तो देता है ना। या दूसरा, बोलने का अभ्यास करने के लिए, प्रैक्टिस करने के लिए विषय का चयन बहुत सोच समझकर करना चाहिए, बिल्कुल ठीक बात है। पता चले भैया आपको कह दिया कि जाओ आपको एक स्पीच देनी है, ठीक है, जैसे वो थ्री इडियट के अंदर वो क्या नाम था उसका, रणछोड़ दास क्या नाम था उसका, तो उसे स्पीच देनी थी, तो स्पीच देने के लिए क्या नाम था, बोलने का अभ्यास उस तो उसने कर लिया, लेकिन उस स्पीच के अंदर गलत शब्द ले लिए, ठीक है, और वहां पर देखो कितना बुरा हाल हुआ था थ्री इडियट के अंदर। तो विषय का चयन बहुत सोच समझ कर करना चाहिए और जो शब्द उसने अपने लिए सेलेक्ट किए उसकी समझ उसको होनी चाहिए। श्रवण से संबंधित पाठ पर वाचन पाठ बनाना हमेशा मददगार होता है, बिल्कुल ठीक बात है। मान लीजिए कोई बात उसने सुन ली, आप लोगों ने मान लीजिए यहाँ पर पैडागोजी के लिए पढ़ लिया कि भाई हिंदी पैडागोजी, लैंग्वेज पैडागोजी कैसे करनी है। अब मैं आपसे कहूं कि भाई इसी पर आपको अपना पाठ बनाना है, ठीक है, इसी पर पाठ पढ़ाना है, यही आपको सेम एज it is बोलना है, तो आपके लिए आसान रह जाएगा ना, जो जो मैं आपने सुना है उसको बोल दोगे जाके, तो ये भी आपका ठीक है। लेकिन क्वेश्चन नेगेटिव पूछा है, जब विद्यार्थी वाचन कर रहे हो यानी बोल रहे हो उसी समय उनकी गलतियों का संशोधन करना लाभदायक होता है। सीडीपी के महामैराथन के अंदर मैंने बताया था, अगर बच्चा किसी भी प्रकार की गलती करता है जो कि उसके टीचिंग लर्निंग प्रोसेस का एक हिस्सा होती है, जो कि उसके अधिगम का, सीखने सिखाने की प्रक्रिया का बड़ा ही महत्वपूर्ण हिस्सा होती है, ठीक है, इससे उनकी चिंतन प्रक्रिया बढ़ती है, सुसाधित होती है, इनके माध्यम से सीखता है। दुनिया के अंदर कोई आदमी ऐसा नहीं जो गलती ना करे और गलतियों से आदमी सीखता है और टीचर को सिखाना चाहिए। लेकिन ध्यान रखना, तुरंत संशोधन नहीं करना चाहिए कि तुरंत कर दिया, कुछ समय के बाद उसका संशोधन करना चाहिए। ये आपका नेगेटिव है और नेगेटिव का भाई आंसर, ये आंसर आपका यहां नेगेटिव सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ गया, ये रहा स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन जो आपको दिया हुआ है। एक अध्यापक शिक्षार्थियों का नाम लिए बगैर उनके वाचन कौशल को यानी कि बोलने के कौशल को और उच्चारण में कुछ गलतियों के उदाहरण देकर उनकी गलतियों के बारे में समझ बनाती है, ठीक है, बिना उनका नाम लिए, ठीक है। जैसे मान लीजिए मैं आप लोगों का नाम लेता हूं, आप लोगों के लिए मैं बोलता हूं, ठीक है, बताओ भाई <laughs> क्या बोला मैंने, ऐसा वह सप्ताह में एक बार करती है तो वह अपने शिक्षार्थियों के वाचन कौशल, ठीक है, ढंग का अपना वाचन रखना कमेंट बॉक्स में, जो जो मैंने आपको इशारे से बताया, पजल्स के माध्यम से बताया, वह उच्चारण को सुधारने के लिए क्या कर रही है वो आपको बताना है। अब देखिए एक बात आपको बताऊं, यहां पर बात हो रही है आपके उच्चारण की बात हो रही है, यही क्वेश्चन आपका सीटेट के एग्जाम में एक बार और पूछा गया है। अगर बच्चों को आपको उच्चारण सिखाना है, उच्चारण अच्छा करना है, तो आप लोग क्या काम करिए, दो से तीन शब्द के पेयर बना लो, दो से तीन शब्दों के ग्रुप बना लो और उनकी बार बार क्या काम कराओ, उनकी बार बार ड्रिल यानी कि प्रैक्टिस यानी कि उनका अभ्यास कराओ।
अगर मान लीजिए आपको बच्चों को कोई भी उच्चारण सिखाना है, ठीक है, अगर मान लीजिए बच्चा सही से उच्चारण यहाँ पर नहीं कर रहा है तो छोटे छोटे ग्रुप करके यानी चंकिंग के अंदर करके और उसके बाद क्या काम करो, उसकी बार बार प्रैक्टिस कराओ तो बच्चा उच्चारण सीख जाता है। जो उच्चारण पर आधारित एक बार क्वेश्चन आपके एग्जाम में है। तो आप लोग यहाँ पर सुधारने के लिए क्या काम करोगे, क्या त्रुटियों का विश्लेषण करोगे, एरर्स को एनालिसिस करोगे, उदाहरणों के माध्यम से उच्चारण का शिक्षण दोगे, संप्रेषण कौशल करोगे या प्रतिपुष्टि यानी कि फीडबैक दोगे। बताइए सही आंसर आपका क्या हो जाएगा, किसके साथ आप लोग यहाँ पर जा रहे हो, ठीक है। वो एक शब्द नहीं बताया जो मैंने आपसे पूछा था, किसके साथ आप लोग जा रहे हो, ठीक है। देखिए आप लोग अलग अलग के साथ जा रहे हो, लेकिन यहाँ पर वो क्या काम कर रही है उसके साथ अभी तक किसी ने नहीं बताया। फीडबैक, अरे नहीं ये तो आंसर हो गया, चलो मैं बता देता हूँ, ये तो आंसर है। वो क्या काम कर रही है, उनके वाचन कौशल और उच्चारण में कुछ गलतियों के उदाहरण देकर कि भाई आपने यहाँ गलती करी है, ऐसे ऐसे गलती करी है और इसको ठीक कर लो, ठीक है। तो उनकी समझ बना रही है और सप्ते में एक बार करती है तो उनको फीडबैक दे रही है। बच्चों से कुछ पूछा, बच्चों को समझाया, फिर उनसे देखा कहाँ बच्चे गलती कर रहे हैं, उसको फीडबैक दिया बच्चों को कि बेटा इनके अंदर सुधार कर लो, तो फीडबैक हो रहा है। मैंने कहा जो एक शब्द मैंने भी आपको पूछा था, साइन लैंग्वेज के अंदर पूछा था, वो एक शब्द कौन सा है जरा उसके बारे में बताइए, ठीक है। नेक्स्ट आपके सामने आ गया पठन कौशल। ये रहा आपके सामने पठन कौशल यानी कि पढ़ने का कौशल, ठीक है। अब देखिए पठन कौशल किस किस प्रकार से होता है। हेलो, हेलो नहीं है, एक कौशल है, ठीक है, कैसे बताऊं आपको, ठीक है, आवाज निकालता है, लेकिन मैं तो बोल गया ना। अब बताओ किसके बारे में मैंने बात करी, ठीक है। पठन कौशल, पढ़ने के कौशल के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए अब देखिए पढ़ने के कौशल के अंदर क्या होता है, जरा नजर डालिए और आप लोग ध्यान से पढ़ो, जो जो आपके सामने लिखा हुआ है उसको ध्यान से पढ़ो। पोल नहीं, पोल नहीं है, ठीक है, इतना तो मैंने बता दिया, आवाज निकालता है, ठीक है, हाँ ठीक है। बहुत पढ़ाई सचिन सर बहुत निक पढ़ाबी अच्छी है मैथिली भाषा, दरभंग बिहार। पता नहीं भाई क्या कहा, गधा, ये बताया गधा, बोल सारे गलत हो, डंकी गधा। <laughs> ये सीखे, ये अपने वाले स्टूडेंट है जो छुटते समझ जाते हैं। <laughs> अब देखो पढ़ने का कौशल, ध्यान से पढ़ना कौशल को, मैं आपको पढ़ने के माध्यम से आपका कौशल डेवलप कर रहा हूं। निम्नलिखित में से कौन सी पठन बोध की यानी कि पढ़ने की आपकी जो युक्ति है नहीं है, वो आपको बताना है। अनुमान लगाना, सारांशीकरण करना, निष्कर्ष निकालना या फिर संपादन करना। बताओ भाई पठन बोध की कौन सी युक्ति नहीं है, पढ़ने को विकसित करने में किस युक्ति का आपका इस्तेमाल नहीं होगा वो आपको बताना है, ठीक है। हर्ट नहीं, हर्ट बनाता तो ऐसे कर देता ना यहाँ पर, या फिर ऐसे कर देता, अगर मैं हर्ट बनाता तो दिल बनाता। मैंने तो आपको एक शब्द बताया था सिंपल सा, ठीक है। <laughs> देखो भाई बताओ किसके साथ आप लोग यहाँ पर जा रहे हो, अभी ये आए नहीं, अभी इसके अंदर लगे पड़ो। देखो पठन बोध की युक्ति, अगर मान लीजिए आप अनुमान लगा रहे हो तो पढ़ने के अंदर हम लोग अनुमान लगाते हैं ना, तो पठन कौशल का आपका एक उपकौशल हो जाता है, कौन सा, अनुमान लगाना, ठीक है। तो अनुमान लगाना तो भैया इसी का आपका एक उपकौशल होता है। आप लोग बहुत सी चीजें ऐसी होती है अनुमान लगाते हो, ठीक है। पठन कौशल के अलावा भी मेरा अनुमान लगा एक शब्द का।
आप सारांशीकरण करते हो, समराइज करते हो। सारांशीकरण का मतलब होता है जब किसी बड़े चैप्टर को आप छोट, छोटे रूप में परिवर्तित कर देते हो। जैसे मान लीजिए आपकी पूरी की पूरी ये पेडागोजी की क्लास है, तो मैंने इसको एक मैराथन क्लास में समराइज कर लिया, इसका सारांशीकरण कर लिया। यानी एक बड़े चैप्टर को जब टीचर छोटे चैप्टर में कन्वर्ट कर देता है तो आपका क्या होता है, सारांशीकरण करता है, इसके माध्यम से भी पढ़ाता है, बिल्कुल ठीक है भाई, ये भी आपका निष्कर्ष निकालता है, निष्कर्ष भी निकालता है, लेकिन आपका संपादन नहीं है। तो आंसर यहाँ पर आपका नेगेटिव फोर्थ है संपादन, और नेगेटिव का भाई आंसर नेगेटिव बिल्कुल ठीक यहाँ पर आपका हो जाएगा, नेगेटिव का भाई आंसर आपका नेगेटिव, ठीक है, किसी एडिटिंग से संबंधित नहीं है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ गया, ये रहा अगला क्वेश्चन क्या कहता है। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, निम्नलिखित में से कौन सा पठन के समय का कार्य है, पढ़ने के समय का कार्य कौन सा है, इन चार ऑप्शन में से आपको बताना है। जरा उसके ऊपर हम लोग यहाँ पर नजर डाल लेते हैं कौन सा है भाई आपका, देखते हैं। पहला, समूची कक्षा की गतिविधि के रूप में अध्यापक शिक्षार्थियों के साथ पठन से पहले पाठ्य सामग्री के कुछ मुख्य बिंदु पर चर्चा कर रही है। क्या ये आपका पहला ठीक हो जाएगा? कहा जा लिया, अरे वो होगा तेजी, लिया तो लिया, इन्हें भी दिखा दे आज लाइव तेजी, ठीक है। तो ये क्या है आपका, समूची कक्षा की गतिविधि के रूप में क्या काम कर रहा है, पहले पाठ्य सामग्री के मुख्य बिंदु पर चर्चा कर रहा है। शिक्षार्थियों से कहा जाता है कि वे कहानी में आए किसी एक पात्र के रूप में स्वयं को माने और अपना अनुभव डायरी में लिखे। गेट तुमने बजाया? ये रुक जाओ भाई एक सेकंड रुक जाओ, कहा इसका चार्जर दे दे, यहाँ पर तो मेरा चार्जर है, दिख देखिए दिख ये दिख रहा है तेज जी? <laughs> ये दिख गया? हेलो बोल दे, हेलो बोल दे, कहते हेलो हेलो बच्चों, हेलो कहते पढ़ लो ध्यान से,
हेलो बच्चा ध्यान से बोल वरना पिटाई लगाऊँगा।
<laughs> चार्जर दे दे इसका, निकाल भाई। अब मत आइयो गेट पर, बंदर ले जाएगा यहाँ पर, वो मेरे रखे हुए चीज। रुक जाओ भाई एक सेकंड रुक जाओ भाई, भाई अब आ जाओ, आ जाओ, ले जाओ इसे, ले जाओ, एक सेकंड रुक जाओ भाई, लगा पूरा गेट। चलो भाई तेज जी आ गया था, ये आया हुआ है छुट्टी में घर पर। अगला है, अध्यापक घर में पाठ्य सामग्री का मौन पठन करता है और उसी पाठ्य सामग्री को कक्षा में पढ़ाने के लिए तैयारी के साथ आता है, या फिर कक्षा को चार चार के समूह में बांट दिया जाता है, ठीक है बांट दिया, और बारी बारी से पठन सामग्री का पठन किया जाता है। तो अध्यापक बच्चों को पाठ्य सामग्री को समझने के लिए डिकोडिंग में सुगमता प्रदान करता है, बिल्कुल ठीक हो जाएगा। पठन के समय का जो कार्य हो जाएगा यही आपका पठन के समय का कार्य हो जाएगा। आपस में ग्रुप में बांट दिया और सामग्री को समझने में, डिकोडिंग करने में उसकी हेल्प कर रहा है, ठीक है। हाँ <laughs> गया भाई तेजी गया। <laughs> तेजी भाई, हमें लगा यार ऊपर छत पे कौन आ गया, गेट एकदम कराना, ठीक है, और हमें ध्यान नहीं थी कि तेजी है, तो तेजी भाई आया हुआ था, उसे लगी कि आज कहाँ गए दोनों मामा मेरे, ठीक है। चलिए भाई अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन क्या है आपका, ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके सामने आ गया कि पठन में, पठन में अर्थगत संकेत से क्या तात्पर्य है, ठीक है। पठन में अर्थगत संकेत, देखिए जब आप लोग पढ़ते हो, जैसे मान लीजिए आप लोग न्यूज़पेपर पढ़ रहे हो, इंग्लिश का न्यूज़पेपर पढ़ रहे हो, अब फॉर एग्जांपल न्यूज़पेपर पढ़ने के लिए आपको पूरी इंग्लिश नहीं आती, आपको इंग्लिश सही से समझ में नहीं आती, या कुछ वर्ड ऐसे आ गए जो डिफिकल्ट आ गए, तो आपने क्या काम करा, जैसे मान लीजिए पूरी लाइन आपको समझ में आ गई, बस दो तीन शब्द समझ में नहीं आए, तो अनुमान लगाते हो यार इस संदर्भ में कह रहा होगा, या कभी पिक्चर का यूज कर लेते हो, जैसा मान लीजिए पिक्चर अरे दिल्ली के बारे में, दिल्ली से संबंधित कोई बात आ रही है, तो आप लोग अनुमान लगा लगा कर पढ़ते हो। तो पठन में जो अर्थ संग, अर्थगत संकेत की बात हो रही है, यानी कुछ आप ऐसे साइन ढूंढते हो जिससे आप लोग इजीली पठन कर पाओ, इजीली तरीके से पढ़, पढ़ पाओ। तो क्या किसी एक शब्द का अर्थ यहाँ पर आ, मतलब है, या शब्दों के उच्चारण हेतु संकेत की बात हो रही है, या व्याकरणिक तत्वों को समझने के लिए संकेत है, या अर्थ समझने की प्रक्रिया में मदद करने वाले संकेत है, बताओ किस साइन की यहाँ पर बात हो रही है, ठीक है, किसके साथ आप लोग यहाँ पर जा रहे हो। देख ले तेज जी, वो तो शुक्र है अभी जल्दी चला गया, वरना इतनी बात करता ना। किसके साथ आप लोग यहाँ पर जा रहे हो, अलग अलग के साथ जा रहे हो। ये तो सिंपल है भाई, देखो अर्थ समझने में मान लीजिए आप लोगों की समझ में कुछ नहीं आया, इंग्लिश का न्यूज़पेपर है, दो तीन शब्द मुश्किल आ गए, तो उसकी प्रक्रिया में मदद करने वाले संकेत के रूप में देखोगे, कुछ आप लोग पिक्चर देख लोगे कि किससे संबंधित बात हो रही है, कुछ एक दो मतलब यूज कर लोगे पूरी लाइन का क्या मतलब निकल रहा है। व्याकरणिक तत्वों का तो मतलब समझ ही नहीं रहे, और ना ही उच्चारण के लिए। फोर्थ आंसर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया अगला क्वेश्चन। ये क्या दिया हुआ है अगला आपके सामने कि पठन सिखाने का वह उपागम, पढ़ना सिखाने की वह अप्रोच जिसमें मूल तत्व जैसे कि जो आपके वर्ण होते हैं और जो स्वनिम होते हैं उससे शुरू किया जाता है, और जिसमें बच्चों को यह सिखाया जाता है कि समग्र रूप से पठन सीखने से पहले स्वनिम को शब्दों से मिलाया जाता है, इस उपागम को, इस अप्रोच को क्या कहते हैं। अब देखो स्वनिम के बारे में मैंने आपको शुरू में ही बता दिया, क्या ये संरचनात्मक उपागम है, ठीक है, यानी कि एक स्ट्रक्चरल अप्रोच है, या फिर आपका टॉप डाउन अप्रोच है, या फिर आपका बॉटम अप अप्रोच है, या समग्र भाषा उपागम है, बताइए सही आंसर क्या हो जाएगा, ठीक है। अच्छा एसएसटी की मैराथन, हाँ भाई करवाऊंगा, ठीक है, तो उसमें आपने प्रोमिस ले लिया था, करवाऊंगा, दो गिलास का ले लिया था सोशल साइंस और साइंस का, ठीक है, करवा दूंगा। किसके साथ जा रहे हो, देखो सिंपल सी पहले मैं आपको दो अप्रोच के बारे में बताता हूं। देखिए टॉप डाउन अप्रोच और एक बॉटम अप अप्रोच, इसको ध्यान से समझना। टॉप डाउन अप्रोच, पहले मैं बात करता हूं टॉप डाउन अप्रोच की, ठीक है, टॉप डाउन अप्रोच की बात करता हूं जिसमें टॉप से डाउन की ओर आते हैं, सिंपल सा समझिए किससे आते हैं, टॉप से डाउन की ओर आ रहे हैं, ठीक है। टॉप से डाउन की ओर का मतलब क्या है आपका कि जब आप लोग अपना अनुभव के आधार पर कोई चीज पहले सीख लेते हो, इसमें क्या काम करते हो आप लोग, पूरा अनुभव का यूज करते हो। किसका यूज करते हो, पूरा अनुभव को आप लोग यूज करते हो और उसके आधार पर आप लोग कोई नई चीज यहां पर सीखते जाते हो, यानी आप लोग टॉप से बॉटम की ओर ओर आ रहे हो, यानी अपने अनुभव के साथ आप लोग नीचे की ओर आते जा रहे हो, नीचे के अलग आगे की चीज सीख रहे हो। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर सीखने की बात आए, मैं इसमें एक एग्जाम्पल देता हूं। पहले मान लीजिए आपने कोई बच्चों को कहानी सिखाई, कहानी से, कहानी के बाद एक्सपीरियंस उसका लिया, पूरा अनुभव लिए, कहानी का अनुभव हो गया। उससे उससे नीचे बच्चा आएगा, फिर क्या सीखेगा? वाक्य के बारे में सीखेगा। वाक्य से फिर नीचे आएगा, फिर बच्चा किसके बारे में सीखेगा? उसको शब्दों के बारे में बताया जाएगा। शब्दों के बाद फिर उसको वर्ण के बारे में बताया जाएगा। तो ये आपका टॉप से बॉटम की ओर आ रहा है, ठीक है, टॉप टू डाउन हो रहा है आपका। तो ये आपका क्या हो जाएगा? ये आपका टॉप डाउन अप्रोच हो जाएगा। इसी के अंदर एक और महत्वपूर्ण वर्ड आता है एक्स्ट्रापोलेटिव, और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत पूछा जाता है, एक्स्ट्रापोलेटिव वाला क्या है ये मैं इसको लिख देता हूं भैया आपका, इसको बोला जाता है एक्स्ट्रापोलेटिव। क्या बोला जाता है? एक्स्ट्रापोलेटिव। कभी एक्स्ट्रापोलेटिव अप्रोच आ जाता है, एक्स्ट्रापोलेटिव क्वेश्चन आ जाता है। आप लोग सिंपल सा एक्स्ट्रापोलेटिव का मतलब ये रखिए, वो क्वेश्चन या वो कंसेप्ट जहां पर कोई व्यक्ति अपने आप को रखकर या अनुमान लगाकर किसी चीज को समझता है। अगर मैं आपसे कहूं कि आपको एक दिन का प्रधानमंत्री बना दिया जाए, ठीक है, या आप लोग कहो कि अगर हम एक दिन का प्रधानमंत्री बन गए, तो आप लोग यहाँ पर अलग अलग प्रकार के आंसर दोगे, अलग अलग प्रकार की चीजें निकल कर आएगी, तो ये आपका एक्स्ट्रापोलेटिव हो गया, ठीक है। तो ये एक्स्ट्रापोलेटिव किससे संबंधित होता है? ये आपका टॉप डाउन अप्रोच से होता है। ध्यान रखना, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है। तो ये हो गई आपकी टॉप डाउन अप्रोच जो टॉप से डाउन की ओर जाती है। अब अगर मैं बात करूं दूसरी अप्रोच की जो इसके अपोजिट होती है, वो है आपकी बॉटम अप अप्रोच। कौन सी है? वो है आपकी बॉटम अप अप्रोच, जहां से आप लोग कैसे जाते हो, बॉटम से नीचे से ऊपर की ओर जाता है बच्चा। कैसे? बॉटम से ऊपर की ओर जाता है, यानी पहले बच्चे को वर्ण सिखाएंगे, फिर उसे यहाँ पर शब्द सिखाएंगे, फिर उसको वाक्य सिखाएंगे, फिर उसको कहानी सिखाएंगे, तभी उसको यहाँ पर क्या मिलेंगे, तभी उसको यहाँ पर अनुभव उसको मिलेंगे, और तभी बच्चा यहाँ पर अपना एक्स्ट्रापोलेटिव यानी कि अनुमान लगा पाएगा। तो ये होता है आपका बॉटम अप होता है, ठीक है, ये होता है आपका बॉटम अप मॉडल होता है। तो ये आपके top down model, bottom up model, दोनों मॉडल मैंने आपको बता दिए और दोनों मॉडल के बारे में आप लोग समझ गए होंगे। और इस पर आप लोग जा रहे हो, थर्ड के साथ जा रहे हो, बिल्कुल ठीक, आपका बॉटम अप अप्रोच हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? Bottom up approach. Third answer यहां पर आपका सही हो जाएगा। यानी जब आप लोग यहां पर बेसिक से शुरू करके कि पहले वर्ण के बारे में बताया, फिर स्वर्णिम के बारे में बताया, और फिर यह बताया कि समग्र रूप से पढ़ना सीखने से पहले स्वर्णिम को शब्दों से मिलाया जाता है। जैसे मान लीजिए यहां पर पहले आपको स्वर्णिम बता दिया, ध्वनि बता दी, उसके बाद शब्द बताया, तो बच्चों को बताया कि शब्दों से पहले भाई स्वर्णिम को आपस में मिलाया जाता है। इसलिए मैंने आज की महामैराथन के अंदर शुरुआत में आपको स्वर्णिम ही बताई थी, तो आंसर यहां पर आपका थर्ड सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए भाई आगे देखते हैं, गर्म पानी दो मुझे थोड़ा। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ गया, ये रहा स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन जो आपको दिया हुआ है, इसके ऊपर नजर डालते हैं कि एक छोटी बच्ची कई एक पुस्तकें उठाती है और उसे सीधी तरफ से पकड़ती है। कैसे? सीधी तरफ से पकड़ती है और उसके पृष्ठ पलटती है, पेज पृष्ठ मतलब पेज को पलटती है। तो इन सब में, तो यहां पर इन सब में क्या सम्मिलित है वो आपको बताना है। उद्गामी समाधान कौशल, इसको लिख लो, एमरजेंट लिख लो, इसको लिख लो आपको, अच्छा यहां पर लिखा हुआ है एमरजेंट लिख लो, ये लिखा हुआ है एमरजेंट। क्या ये आपका उद्गामी यानी कि एमरजेंट समाधान कौशल है, या फिर आपका एमरजेंट साक्षरता कौशल है, या फिर उद्गामी पाठ्यचर्या, या फिर उद्गामी गुणधर्म है? बताइए किसके साथ आप लोग यहां पर जाओगे, ठीक है।
किसके साथ आप लोग जा रहे हो बताओ भाई, सही आंसर आपका क्या हो जाएगा। अलग अलग के साथ आप भी आप लोग आंसर जा रहे हो, ठीक है। नहीं साइंस की तो दीपक सर लेंगे यार मैराथन क्लास, ठीक है। बताओ भाई अब किसके साथ आप लोग जा रहे हो? बिल्कुल ठीक है आपका भाई, यहाँ पर उद्गामी साक्षरता कौशल है। अब कहोगे सर बुला क्या है उद्गामी? <laughs> वही तो पता चले ये उद्गामी साक्षरता है क्या, उद्गामी का मतलब क्या है। देखो आप लोग सिंपल से एक बात देखिए, जब बच्चा कोई भी अपनी औपचारिक भाषा को सीखता है, मान लीजिए दूसरी भाषा उसको इंग्लिश सीखनी है, या मान लीजिए बच्चा स्कूल में जाकर भाषा सीखता है, ध्यान से सुनना, बच्चा स्कूल में जाकर कोई भाषा सीखता है, इंग्लिश सीखता है, कुछ और भाषा सीखता है, लेकिन क्या बच्चा स्कूल से पहले अपनी भाषा नहीं सीखता? क्या बच्चा कोरे कागज के समान है? जब स्कूल में जाएगा टीचर ज्ञान डालेगा उसका तभी उसके ज्ञान की वृद्धि होगी? नहीं ना, उससे पहले बच्चा अपनी मातृभाषा सीख लेता है। क्या सीख लेता है? उससे पहले बच्चा अपनी मातृभाषा सीख लेता है। उसकी मातृभाषा में उसके जो फैमिली वाले होते हैं, कैसे बोलना होता है, कैसे व्यवहार करना होता है, उसको साइन के माध्यम से सिखाते हैं, ठीक है। कैसे सिखाते हैं? साइन के माध्यम से, अनुकरण के माध्यम से उसको बच्चों को सिखाते हैं। कैसे? अनुकरण के माध्यम से बच्चों को सिखा देते हैं। बच्चा अनुकरण करके कॉपी करके सीखता है, जिसके बारे में आपके बी एफ स्किनर कहते हैं कि बच्चा कॉपी करके सीखता है। अभी आने वाले स्किनर भी आपके सामने। जैसा मान लीजिए छोटा बच्चा स्कूल जाने से पहले हम उसको बहुत चीजें सिखाते हैं कि जैसा हमें बच्चों बड़ों का सम्मान करना है तो हम कहते हैं नहीं पैर उनके छू, ठीक है, तो पर, सम्मान करो, नमस्ते उनको करो। तो ये आपकी औपचारिक शिक्षा से पहले, औपचारिक भाषा से पहले जो उसके परिवार के, के अंदर, उसके परिवेश के अंदर बच्चा अपनी फैमिली से आसपास के माहौल में जिस भाषा को सीख रहा है, जिस प्रकार की स्किल सीख रहा है, वो आपकी कौन सी होती है? एमरजेंट आपकी साक्षरता होती है। और ये साक्षरता बच्चा अपने परिवार के अंदर सीख लेता है, स्कूल में जाने से पहले सीख लेता है। अगर छोटी बच्ची को कोई किताब दे दी और उसने सीधी तरफ से उसको पकड़ा और उसके पेज को पलटा, यानी स्कूल जाने से पहले बच्चे को उसके घर वालों ने बता दिया था किताब किताब कैसे लेनी होती है, कैसे पकड़ना होता है और कैसे पलटना होता है। तो ये आपका एमरजेंट आपका साक्षरता कौशल हो जाएगा। सेकंड आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। अब भाई पढ़ने के प्रकार देख लेते हैं, ठीक है, टाइप्स ऑफ रीडिंग के ऊपर हम बात कर लेते हैं। तो बेसिकली चार प्रकार के आपके पढ़ने के प्रकार आते हैं, ठीक है। हालांकि इनके ऊपर मैं नहीं जाऊंगा, किसने आपका मॉडल दिया था चार प्रकार का, या पढ़ने के जो आपके उपकौशल आ जाते हैं, ये भी आ जाता है आपके एग्जाम के अंदर कई बार कि कौन सा उपकौशल है, वो तो बड़ा हलवा सा क्वेश्चन है, ठीक है। तो इन चारों में से कोई ना कोई आपको एक नेगेटिव मतलब अलग दे देगा, तो आप लोग बता दोगे, वो आपका अलग है। अब पढ़ने के प्रकार के ऊपर नजर डालिए कि पढ़ने के कौन कौन से प्रकार है और क्या इनके अंदर आपको जानना जरूरी है। पढ़ने के प्रकार के अंदर देखिए यहां पर दिख रहा है स्किमिंग और और स्कैनिंग, ये दो वर्ड आपको दिख रहा है। स्किमिंग का मतलब होता है जब आप लोग सरसरी तौर पर पढ़ते हो। कैसे? मान लीजिए एग्जाम से पहले आपने अपने एग्जाम सेंटर पर कुछ बच्चे ऐसे देखे होंगे किताबें लेकर, या मेरी मैराथन क्लास खोलते हुए दिख जाएंगे, या मेरे वाले नोट्स मिल जाएंगे और जल्दी जल्दी ऐसे पढ़ेंगे, और दूसरे बच्चे देखकर उनको ऐसा लगता है यार हमें तो कुछ आता ही नहीं, यही करेंगे।
जो पूरे साल भर नहीं पढ़े वो उस टाइम पर क्या पढ़ लेंगे। जो भी आपको ऐसा पढ़ा हुआ देखने को मिल जाए ना, उससे दूर रहना कि पढ़ ले तुझे जो भी मिलना है। तो लास्ट के टाइम में वो सरसरी तौर पर पढ़ते हैं। जैसे हम लोग न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो बहुत सारी न्यूज़ को हम सरसरी तौर पर पढ़ जाते हैं, ऊपरी ऊपरी पढ़ते हैं, तो ये आपका होता है स्किमिंग होता है। स्कैनिंग होता है जब आप लोग बारीकी तौर पर किसी चीज को पढ़ते हो। अब देखिए यहाँ पर एक बड़ा बढ़िया एग्जाम्पल दिया सीबीएसई वालों ने। <laughs> एग्जाम्पल में उन्होंने कहा था कि अगर कोई महिला खाना बनाने से पहले खाना बनाने की विधि सीख रही है, खाना बनाने की विधि को पढ़ रही है, तो किस प्रकार के पठन कौशल के अंदर आएगा बताओ। तो ये कौन से कौशल के अंदर आएगा? स्कैनिंग, बारीकी से पढ़ रही है। क्योंकि अगर उस वो जो महिला है, अगर वो महिला खाना बनाना सीख रही है, क्या सीख रही है? महिला खाना बनाना सीख रही है, लेकिन खाना बनाने से पहले उसकी विधि को पढ़ रही है। अब मान लीजिए महिला को कोई नया खाना बनाना है, उसको खाना बनाना नहीं आता, तो उस विधि को पढ़ रही है। अगर मान लो उसने वो सही से नहीं पढ़ी विधि, विधि के अंदर कहा गया है कि भाई आपको सिर्फ चुटकी भर नमक डालना है, पता चला विधि के अंदर उसने चुटकी भर नमक की जगह जहर डाल दिया या चुटकी भर की जगह एक किलो नमक डाल दिया, तो उसका खाना कैसा हो जाएगा? उसका सारा खाना बेकार हो जाएगा। तो इसलिए कौन सी हो जाएगी आपकी स्कैनिंग रीडिंग हो जाएगी, बारीकी से पढ़ना पड़ेगा। एक चुटकी आपका नमक है तो नमक ही डालना है, एक किलो आपका कुछ और है तो वही डालना है, वरना खाना बेकार हो जाएगा या जो भी चीज आप कर रहे हो वहां पर आपका बेकार हो जाएगा। ये बड़ा जबरदस्त क्वेश्चन पूछा था सीबीएसई वालों ने, मुझे बहुत बढ़िया लगा, वरना मैं सोच रहा था ऐसा कुछ एग्जाम्पल आपको दूं, ठीक है। अगले पठन की बात करें, एक्सटेंसिव रीडिंग यानी कि व्यापक पठन और इंटेंसिव रीडिंग यानी कि गहन पठन। व्यापक पठन जिसको आप लोग विस्तृत पठन भी कह सकते हो, जिसको आप लोग कह सकते हो विस्तृत पठन भी कह सकते हो, जिसमें आदमी मजे के लिए पढ़ता है, इंटरेस्ट के लिए पढ़ता है, ठीक है। किसके लिए पढ़ता है? मजे के लिए पढ़ता है, इंटरेस्ट के लिए पढ़ता है। अब मुझे नहीं लगता आप में से शायद कोई बच्चा मजे के लिए पढ़ रहा होगा, ठीक है, इंटरेस्ट के लिए पढ़ रहा होगा। हालांकि आपको शायद कुछ को लगे कि हाँ नहीं सर अच्छा पढ़ा रहे हैं, मजे में पढ़ा रहे हैं, इंटरेस्टिंग वे में पढ़ा रहे हैं, तो आपको मजा आ रहा होगा। लेकिन कोई मजे के लिए नहीं पढ़ रहा होगा इस चीज को, वो मुझे पता है, ठीक है। आप लोग यहाँ पर मजबूरी में पढ़ रहे हो, ठीक है। लेकिन मान लीजिए कोई टॉपिक ऐसा हो जाता है कि सलमान खान की दोबारा से होगी ऐश्वर्या राय से शादी, अबे भाई ये क्या हो गया, <laughs> कैसे दोबारा अभिषेक बच्चन को छोड़ दिया क्या, लाओ दिखाइए भाई कौन कौन सी न्यूज आ गई, तसल्ली से देखेंगे, अच्छा ऐसा ऐसा बात होगी तो दोनों के बीच में। तो आप लोग वहां पर व्यापक पठन करोगे, मजे के लिए पढ़ोगे, वो आपके काम की तो कोई चीज नहीं ना, सलमान खान आपको पूछे ना ऐश्वर्या राय, फिर भी पढ़ोगे, अरे पता नहीं क्या कुछ हुआ हो, ठीक है। अगला है इंटेंसिव यानी कि गहन पठन, जब आप किसी की गहराई में जाकर किसी चीज को सीखते हो, यानी व्यापक तौर से जो आप लोग यहाँ पर बहुत से बच्चे कर भी रहे होंगे, गहराई से चीजों को, कंसेप्ट को समझ रहे होंगे, क्योंकि एग्जाम में यही कंसेप्ट आता है, इन्हीं को एग्जामिनर घुमा फिरा के देता है। तो बेसिकली चार प्रकार के कौशल है जो मैंने आपको यहाँ पर बताई, ठीक है। अब देखिए चार प्रकार के कौशलों पर आधारित क्वेश्चन कैसा आता है, जरा उसके ऊपर यहाँ पर नजर डाल लीजिए। क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर दिया हुआ है कि भाषा की कक्षा में एक अध्यापक विद्यार्थियों को एक पाठ्य सामग्री देती है और कहती है कि जल्दी से इसमें से मुख्य सूचना या विचार को ढूंढो और एक दूसरे के साथ साझा करो। कैसे? जल्दी से करो। तो विद्यार्थी किस प्रकार का पठन कर रहे हैं? क्या सरसरी तौर पर पढ़ रहे हैं, बारीकी से पढ़ रहे हैं, गहन तीव्रता से पढ़ रहे हैं या विस्तृत पठन कर रहे हैं? जरा मुझे बताइए क्या आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है, ठीक है।
आपका बेटा तेंदुलकर बनेगा। अरे भाई ना तो शादी हुई ना अभी बेटा है, इसे तेंदुलकर बना दिया। ठीक है सर, बोर्ड बहुत ही प्यारा है। हाँ यार, इस पे देखो जैसा आप लोगों को मैराथन क्लास जाती है ना, जैसे मान लो सीडीपी की गई या ये वाली जा रही है, शायद आपको लगता होगा कि ये मान लीजिए दस घंटे की क्लास थी या आज ये कई घंटे की क्लास है। यार इसकी तैयारी कई घंटे पहले के, वो कई दिन पहले करनी शुरू पड़ जाती है। और उसके साथ में ये जो जैसे पीडीएफ बनाता है, सोनू बनाता है, वो इसमें मेहनत करता है। इसमें फिर मैं कंटेंट ढूंढता हूँ, भाई ये चीज़ मैं डालूंगा, ऐसे ऐसे डालूंगा। फिर यहाँ पर सौरभ बैठा रहता है। तो आपको एक क्लास देने के लिए भी ना बहुत लोग उसके अंदर लगे होते हैं, बहुत मेहनत लगी होती है, ठीक है। तो मेरे साथ में बहुत लोग हैं जो मेहनत करते हैं ताकि आपको बड़े इंटरेस्टिंग वे में चीजें कराई जाए। अब देखो ये जैसे ऐसी चीज आ जाएगी तो बच्चे से अट्रैक्ट होता है कि सर जी स्क्रीन अच्छी लग रही है, ठीक है। तो इसलिए ये सब आपके लिए करी जाती है, वरना तो सिंपल सा व्हाइट पेज ले, ले आते उससे भी काम हो जाता है, ठीक है। चलो भाई किसके साथ जा रहे हो? आंसर बिल्कुल ठीक यहाँ पर आपका हो जाएगा। आप लोग यहाँ पर सरसरी तौर पर पठन की बात करोगे, क्योंकि मैडम ने कह दिया जल्दी जल्दी, कैसे जल्दी जल्दी विचार ढूंढो, एक दूसरे के साथ साझा करो। मान लीजिए आप में से भी कुछ बच्चे होंगे, सर जी जल्दी जल्दी करा दो, सरसरी तौर पर पढ़ेंगे। अगर सरसरी तौर पर पढ़ लिया ना तो सरसरी निकल जाएगी एग्जाम में, ठीक है। इसलिए ध्यान रखना, बड़ा डिटेल में गहनता से समझो जो जो चीजें मैं आपको समझा रहा हूँ, वरना सारी सरसरी वहां पर निकल जाएगी। अब बात करते हैं अगले आपके कौशल की। ये लास्ट कौशल था, क्योंकि भाषा के कौशल सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना, चार कौशल मुझे बताने थे, तीन कौशल मैंने बता दिए। अब आपका चौथा यानी कि लेखन आपके सामने कौशल आ गया। लेखन कौशल के ऊपर हम लोग बात कर लेते हैं, ठीक है। लेखन के ऊपर हम लोग बात कर लेते हैं। पहले तो लेखन की विशेषताओं के ऊपर बात कर लेते हैं, ठीक है। इससे पहले जैसे पढ़ना हो गया या आपका सुनना वगैरह हो गया, उसके अंदर क्वेश्चन के माध्यम से आपको काफी चीजें कवर हो गई होंगी और उन पर आधारित जो क्वेश्चन आता है जो इस प्रकार का आता है, बड़ा सिंपल सा आता है। इसलिए मैंने कहा कि आज की वीडियो के अंदर आपको ऐसी सिंपल सी चीज नहीं मिलेगी। हालांकि क्वेश्चन का आंसर आप निकाल लेंगे, क्योंकि मैं चीज आपको शुरू में एक्सप्लेन कर रहा हूं, ठीक है। अब देखिए पढ़, पढ़ने के बारे में क्या है, ओ, लेखन के बारे में क्या इसकी विशेषता है। अगर मैं विशेषता की बात करूं पढ़ने के लिखने के अंदर, तो जो भी आप कोई लेख लिख रहे हो तो वो आपका कैसा होना चाहिए, आपके स्पष्ट उद्देश्य उसके अंदर होना चाहिए। मान लीजिए आप किसी भी लेख को लिख रहे हो, मान लीजिए कोई आपको लेख लिखना है, कोई आपको लेख लिखना है और वो लेख लिखना है आपको बेरोजगारी के ऊपर, किसके ऊपर, बेरोजगारी के ऊपर कोई लेख लिखना है, तो ध्यान रखना उसके अंदर आपके जो उद्देश्य है वो स्पष्ट होनी चाहिए। बेरोजगारी की वजह क्या है, बेरोजगारी कब से शुरू है, क्या इसके समाधान है, ये सब चीजें स्पष्ट होनी चाहिए जब आप लोग किसी भी चीज के बारे में लेख को लिखते हो। विचारों को प्रोत्साहन देना चाहिए। किसके विचार? विचार यहां पर हो जाएंगे बच्चे के, भाई हम तो बच्चे की बात करेंगे जब एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी बच्चे के विचार हो उसको प्रोत्साहन देना चाहिए। आप बच्चों से पूछो बेटा बेरोजगारी को कैसे दूर कर सकते हैं, मैं आप लोगों से पूछूं बेरोजगारी को दूर कैसे किया जा सकता है, तो जो भी आप लोग इसके अंदर आंसर बताओगे तो मैं उसको अप्रिशिएट करूंगा, एनकरेज करूंगा, प्रोत्साहित करूंगा कि हाँ ठीक बता रहे हो, लेकिन ये भी इसके अंदर ऐसा समाधान हो सकता है, ठीक है।
रचनात्मक लेखन बिल्कुल ठीक बात है, सबसे अच्छा जो लेखन माना जाता है कौन सा, सबसे अच्छा लेखन। और कई बार ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है, जब सबसे अच्छे लेखन की बात होती है तो सबसे अच्छा लेखन वो होता है जब टीचर जो होता है, टीचर स्टूडेंट से कहता है कि बेटा जो जो तुम्हारे विचार है उसको अभिव्यक्त करो। क्या कहता है, स्टूडेंट के जो विचार है उसको अपने शब्दों में व्यक्त करो, उसको अपने शब्दों में अभिव्यक्त आपको करना है। क्या काम करना है, अपने विचारों को अभिव्यक्त आपको करना है। जैसे मान लीजिए उसको कोई लेख लिखवाना है टीचर को बच्चों बच्चों से, ठीक है, तो वो क्या काम कहेगा कि बेटे एक काम करो, कल तुम कहाँ गए थे? वो कहेगा कि आ, सर हम तो छुट्टियों में मामा के घर गए थे। अच्छा कल तुम मामा के घर गए थे, अच्छा जैसा भी तेजी आया, ठीक है, तो तेजी से उसकी मैडम पूछने लगे, अच्छा तुम मैडम आ, मामा के घर गए थे, अपना अनुभव बताओ, क्या क्या वहां मिला, मामा के पास जाके वहां क्या काम करा। तो तेजी अपने विचारों को व्यक्त करेगा, किताबी बातों को नहीं लिखेगा। जैसे हम स्कूल में पढ़ते थे, मैडम एक ही चीज, एक ही निबंध लिखवाती थी, गाय की विशेषताओं के ऊपर लिखो, तो वही चीज हम लिख देते थे कि गाय ऐसे दूध देती है, चार उसकी टांगे होती है, वगैरह वगैरह। तो वह वो लेखन आपका महत्वपूर्ण नहीं मानता माना जाता, जिसमें बच्चा अपने विचार को अभिव्यक्त करता है वो आपका रचनात्मक लेखन माना जाता है, जो आपका बढ़िया लेखन आपके सामने देखने को मिलता है। तो तेजी अपने विचारों को बता देगा कि मैं मामा के घर गया था, मामा के सामने मैंने वहां पर जो पढ़ा रहे थे बच्चों को हाय बोला, मैंने उनसे कहा पढ़ लो सही से, ठीक है, मैंने मामा के वहां पर जाकर बहुत शैतानी करी, कूदा फिरा। तो वो जो भी विचारों को, जो भी अपने शब्दों को इस प्रकार से व्यक्त करेगा वो आपका रचनात्मक लेखन है। कई बार पूछा हुआ क्वेश्चन आपके सीटेट के एग्जाम में। रचनात्मकता मैंने आपको कह दिया। व्याकरण की शुद्धता, जब अच्छे लेखन की बात आती है तो उसके व्याकरणिक तौर पर वो किस प्रकार से आ रहा है तो वो भी आपको चेक करना पड़ेगा। मान लीजिए आपने यहाँ पर लिख दिया तेजी कोई लिख रहा है किसी भी बात को और वो व्याकरण के तौर पर ठीक नहीं है, कि मैं तेजी ने बोल दिया कि मैं जो है ना कि कल मैं मामा के घर गई थी, अब तेजी से वो क्या बन गया, तेजी से वो अपना उसका अलग ही बन गया, फीमेल में चला गया। तो व्याकरण की शुद्धता होनी है, होना चाहिए और सुसंगतिक होना चाहिए, यानी कि आपके प्रसंग से संबंधित होना चाहिए, ठीक है, विचारों की स्पष्टता उसके अंदर होनी चाहिए। तो ये लेखन की कुछ विशेषताएं होती है। देखिए ऊपर मैं एक चीज आपको बताना भूल गया, आ, ये मेरे एकदम ध्यान आई और मुझे लगा शायद मैंने आपसे इसको डिस्कस किया होगा जब मैं भाषा के कौशल आपको बता रहा था। ये हमारे भाषा के कौशल है, कहा गया, कहा गया, कहा गया, कहा गया, मैंने आपको इसको बता दिया या नहीं बताया ध्यान नहीं आ रहा, अगर बता दिया तो कमेंट में बताना, फिर मैं आगे बढ़ूंगा। ये भाषा के चार कौशल की बात हो रही थी, लेखन, कौन सा लेखन, पठन और श्रवण और आपका स्पीकिंग का वाचन यानी कि बोलना, यानी भाषा के जो चार कौशल है, सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना। कभी कभी इसमें क्वेश्चन आता है कि जो भाषा के जो अभिव्यक्तात्मक कौशल है, कौन से भाषा के जो अभिव्यक्तात्मक कौशल है, मैंने बताया आज की मैराथन के अंदर या माइंड से स्किप होगी ये वाली बात। एक होता है भाषा के अभिव्यक्तात्मक कौशल, एक भाषा के होते हैं गणनात्मक कौशल।
एक भाषा के होते हैं गणनात्मक कौशल। कौन से होते हैं? भाषा के गणनात्मक कौशल, ठीक है। अगर मैं बात करूं भाषा के अव्यक्तात्मक कौशल, ठीक है, जिनको आप लोग प्रोडक्टिव स्किल भी कह सकते हो, जिनको आप लोग कह सकते हो प्रोडक्टिव स्किल, या फिर आप लोग कह सकते हो उत्पादक कौशल कह सकते हो, ठीक है। कुछ भी टर्म दे देता है एग्जामिनर इनके बारे में। भाषा के अव्यक्तात्मक कौशल वे कौशल जिनके जिनके माध्यम से हम अपने विचारों को अव्यक्त करते हैं, तो भाषा के अव्यक्तात्मक कौशल है। मैं अपने विचारों को आपके सामने अव्यक्त कैसे कर रहा हूं? एक तो बोलकर, कैसे कर रहा हूं? बोलकर। तो एक तो हो जाएगा आपका बोलना, एक तो क्या हो जाएगा, एक तो हो जाएगा बोलना, ठीक है, वाचन हो जाएगा। और दूसरा लिख लिख कर कर रहा हूं, तो एक हो जाएगा आपका लिखना। तो बोलकर और लिखकर मैं अपने विचारों को आपके सामने क्या काम कर रहा हूं, इनको एक्सप्रेस कर रहा हूं। और एक होते हैं भाषा के गणनात्मक कौशल, यानी कि रिसेप्टिव स्किल हो जाएगी, जिसमें आप लोग मेरे विचार को रिसीव कर रहे हो, इसको ग्रहण कर रहे हो। और ग्रहण कैसे कर रहे हो आप लोग मेरे विचारों को? सुनकर कर रहे हो। कैसे कर रहे हो? इसको सुनकर कर रहे हो, तो सुनना हो जाएगा। और जो मैंने यहां पर लिखा हुआ है उसको पढ़कर कर रहे हो तो पढ़ना हो जाएगा। तो भाषा के गणनात्मक कौशल आपके हो जाएंगे, ठीक है, जिसको आप लोग मेरे विचारों को ग्रहण कर रहे हो। मोबाइल फोन सामने लगाया हुआ है या लैपटॉप लगाया हुआ है और सामने देख रहे हो वीडियो को, ठीक है, तो ऐसे आप लोग कर रहे हो, ठीक है। या जो भी आपने ईयरफोन कान में लगाई हुई है, तो मैंने आपको डिस्कस कर दिया, क्योंकि ये भी काफी आपके एग्जाम में देखने को मिलता है, तो मैंने बता दिया। अब हम किसके ऊपर बात कर रहे थे? अब हमारा जो लास्ट कौशल बचा था, लेखन कौशल की बात कर रहे थे, और लेखन कौशल के अंदर जो जो उसकी विशेषताएं थी वो मैंने आपको बता दी। पठन हमारा हो गया और लेखन कौशल की विशेषता मैंने बता दी। अब लेखन कौशल के कुछ प्रकार के बारे में बात करते हैं, लेखन के प्रकार के बारे में बात करते हैं। तो आपके सामने स्क्रीन पर आगे लेखन के प्रकार, एक एक करके लेखन के प्रकार के ऊपर हम नजर डाल लेते हैं कि कौन कौन से आपके सामने लेखन के प्रकार ये दिए हुए हैं। देखिए, पहले आपके सामने दिया हुआ है वृत्तांत लेखन। कौन सा दिया हुआ है? वृत्तांत लेखन, यानी कि नैरेटिव राइटिंग। वृत्तांत लेखन के अंदर वो लेखन होता है जो हमें किसी घटना पर लेख लिखना होता है। किस पर? जो किसी घटना पर हमें लेख लिखना होता है। किस पर? घटना पर लेख लिखना होता है, वो आपका होता है वृत्तांत लेखन होता है। और घटना भी जो होनी चाहिए वो घटना होनी चाहिए आपकी रियल होनी चाहिए, ठीक है, और वो आपकी सीक्वेंस में और क्रम में होनी चाहिए, ठीक है। अब मान लीजिए कोई घटना आपके साथ हुई, ठीक है, मान लीजिए आपको कोई स्कूल का दोस्त मिल गया या पुराना दोस्त या पुरानी दोस्त नहीं आपको मिल गई, तो आप तुरंत अपने दोस्त के पास फोन करोगे या तुरंत उससे मिलोगे कि भाई आज मुझे वो मिला था, भाई आज मुझे वो मिली थी, तो पूरी घटना को आप बताओगे, ठीक है। या व्हाट्सएप पे टाइप करोगे कि भाई आज मुझे वो मिला था, भाई आज मुझे वो मिली थी, व्हाट्सएप पे पूरा बताओगे कि भाई मैं तो ऐसे जा रहा था और जाते ही जैसे मैंने देखा उधर से हो गई, तुरंत मैंने भी देखा उसने भी देखा, पूरी एक सीक्वेंस में बताओगे, ठीक है, सीक्वेंस में बताओगे। लेकिन ध्यान रखना वृत्तांत लेखन आपका तभी इफेक्टिव माना जाएगा जब ये रियल हो। पता चले कि भाई उधर से भी उसने मुझे देखा और मुझे देखने के बाद उसने तुरंत ही कह दिया कि भाई मेरे से शादी करोगे, अबे ऐसा कौन <laughs> तो वृत्तांत लेखन नहीं माना जाएगा आपका, ठीक है। तो वृत्तांत लेखन यानी कि नैरेटिव, यानी कि जो आपकी घटनाओं पर आधारित रहता है, किस पर? जो आपकी घटनाओं पर आधारित लेखन होता है वो आपका वृत्तांत लेखन होता है, ठीक, समझ गए।
प्रभावपूर्ण लेखन, जिसमें आप लोग अपनी स्पष्टता से लिख के, जिसमें आप लोग क्लियरिटी के साथ लिख के, व्याकरणिक चीजों के साथ लिख के, समझ के साथ लिख के, और इस प्रकार के शब्दों का प्रयोग करे, इस प्रकार के स्टेटमेंट का चयन करे, ताकि वो आपका प्रभावपूर्ण यहाँ पर आपका बन जाए। तर्कमूलक लेखन, जिसके अंदर आप लोग करते हो, तर्क करते हो, जिसके अंदर आप लोग यहाँ पर तर्क करते हो, ठीक है। और तर्क किस प्रकार का करते हो कि भाई जैसा अगर मैं बात करूं जो आपका सीटेट का सिलेबस है, कैसा का है जो आपका सीटेट का सिलेबस है, यार अब ये पुराना सिलेबस हो गया, क्या इस सीटेट के सिलेबस को चेंज होना चाहिए, यस या नो के अंदर मुझे तर्क करके बताओ कि सीटेट के अंदर सिलेबस के अंदर क्या बदलाव होना चाहिए या नहीं। तो यहां पर आप लोग तर्क करोगे और इसको लिखकर बताओगे कि यस सर बदलाव होना चाहिए, बहुत टाइम हो गया है, बहुत आपने भी इसका खून कर दिया <laughs> सीटेट का, ठीक है। कुछ कहेंगे नहीं सर चलने दो ऐसी, जब एक बार हम पास हो जाएंगे उसके बाद चेंज करवा देना, लेकिन तब तक चलते रहो। तो आप लोग यहाँ पर जो लेख लिखकर बताओगे कमेंट बॉक्स के अंदर, तो यहाँ पर तर्कमूलक लेखन आपका हो जाएगा, ठीक है। अगला है आपका वर्णनात्मक लेखन, यानी कि आपका डिस्क्रिप्टिव राइटिंग, जिसमें आप किसी चीज के बारे में डिस्क्राइब करते हो, किसके बारे में, किसी चीज के बारे में डिस्क्राइब करते हो। मान लीजिए सीटेट या सीबीएसई के बारे में आप लोग डिस्क्राइब करने लग जाए तो वर्णनात्मक लेखन आपका हो जाएगा। तो लेखन के जो प्रकार है, चारों प्रकार, वो मैंने आपको यहां पर बता दिए, ठीक है। अब देखिए आगे देखते हैं, ये आपका बड़ा इंपॉर्टेंट है और लेखन के अंदर बहुत पूछा गया आपके, जब से पेपर ऑनलाइन आया या जैसा जब से आपका पेपर हुआ है, कौन कौन सा नजर डाल लेते हैं। देखिए अगर मैं बात करूं यहां पर लेखन की बात करूं तो लेखन के कुछ अप्रोच होती है और ये दो अप्रोच आपके एग्जाम में आती है। एक होती है आपकी प्रोडक्टिव अप्रोच, एक होती है आपकी प्रोसेस अप्रोच, ठीक है। लेखन का उत्पाद उपागम, लेखन का उत्पाद उपागम और लेखन का आपका प्रक्रिया उपागम, ठीक है। लेखन का उत्पाद उपागम और लेखन का प्रक्रिया उपागम, ये दो अप्रोच आती है जिनके माध्यम से आप लेखन को करते हो, यानी लेख लिखते हो, लेख को सीखते हो। पहले हम बात करते हैं लेखन के प्रक्रिया उपागम की। लेखन का जो प्रक्रिया उपागम है ये कहता है कि लिखने को कि लिखने को लिखने के द्वारा सीखना। क्या कहता है? लिखने को लिखने के द्वारा सीखना। और सेम जो बात मैं कह रहा हूं यही आपके एग्जामिनर ने ऑप्शन में भी दे दी थी, ठीक है। लिखने को लिखने के द्वारा सीखने की बात करता है कौन? लेखन प्रक्रिया उपागम। यानी जब हम कोई लेख लिखेंगे तो पहले लिखने की प्रैक्टिस करेंगे ना, तभी तो हमें लेख लिखना आएगा। तो जब तक हम लिखेंगे नहीं, जैसा आपके राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में कहा गया है लर्निंग how to learn, कि सीखने को किस प्रकार सीखा जाए। भाई आप लोग यहाँ पर चीजें सीखना आए हो, पर पहले ये तो देखो कि इसको सीखोगे कैसे। अगर आप लोग यहाँ पर लेख लिखना चाहते हो तो पहले देखो लेख को लिखना कैसे, क्या उसका प्रोसेस होता है। तो यहां पर जो लेखन का प्रक्रिया उपागम है, जब आपका लेखन कई चरणों से गुजरता है, जब आपका लेखन कई अलग-अलग चरणों से गुजरता है, जब आपका लेखन कई अलग-अलग कई चरणों से आपका गुजरता है, तो ये आपका लेखन का प्रक्रिया उपागम है। अब ये चरण बड़े महत्वपूर्ण है जो यहां पर आपके स्टेप लिखे हुए, जो लेखन के आपके ये चरण यानी कि स्टेप लिखे हुए कि लेखन कौन-कौन से चरण से उभरता है, उसके बारे में देखिए।
देखिए, पहला आपके सामने लिखा हुआ है, अगर कोई भी आपको लेख लिखना है, किसी भी चीज के बारे में लेख लिख लो। मान लीजिए आपको बेरोजगारी मैंने लिखा था, बेरोजगारी के ऊपर आपको लेख लिखना है। किसके ऊपर? बेरोजगारी के ऊपर आपको कोई लेखन करना है, कोई लेख लिखना है बेरोजगारी के ऊपर, ठीक है। या सीबीएसई के इसी के ऊपर लिखना है कि भाई सीबीएसई को इसको अपना सिलेबस को चेंज कर देना चाहिए। कुछ भी आप लोगों को लेख लिखना है। लेख लिखने के लिए जो पहला मेथड होता है, जो पहला तरीका होता है, वो होता है ब्रेन स्टॉर्मिंग, यानी कि मानस मंथन होता है। यानी कोई भी लेख लिखने के लिए, मान लीजिए बेरोजगारी के ऊपर लिखना है, तो मैं आप लोगों से पूछूंगा भाई बेरोजगारी के बारे में जानते हो, इस, इसके बारे में आपको लेख लिखना है, ठीक है। तो आपके माइंड के अंदर एकदम विचारों का तूफान आएगा, ब्रेन स्टॉर्मिंग होगी, यानी कि क्रिएटिविटी होगी। आप लोग अलग अलग चीजें बताओगे, यार बेरोजगारी, हम तो खुद ही पीड़ित है, हमारे घर में सब पीड़ित रहे बेरोजगारी से, रोजगार नहीं मिल रहा, बहुत दिक्कत हो रही है, समस्या आ रही है। तो आप क्या होगे कि सर एक बार बताओ जल्दी, तभी इतनी पॉइंट हमारे पास है, सभी को लिख देंगे। अब एक और क्वेश्चन यहां पर आपके एग्जाम में देखिए, एग्जामिनर ने पूछा था कि लेखन पूर्व, क्या पूछा था? लेखन पूर्व, यानी कि लिखने से पहले कौन सा एक आपका मेथड है, कौन सी एक आपकी अप्रोच है जो आपकी यहां पर यूज की जाती है और आपका महत्वपूर्ण होता है। ये क्वेश्चन एग्जामिनर ने कई बार दिया आपके एग्जाम में। लेखन पूर्व यानी कि लिखने से पहले। अब ये लेखन के स्टेप आपके यहां से शुरू है, इससे पहले क्या स्टेप होगा? इससे पहले आपका हो जाएगा फ्री राइटिंग। इससे पहले हो जाता है आपका फ्री राइटिंग, यानी कि मुक्त लेखन। क्या हो जाएगा? इससे पहले हो जाएगा आपका फ्री फ्री राइटिंग, यानी कि आपका मुक्त लेखन आपका हो जाएगा, जिसको आप लोग बोल सकते हो फ्री राइटिंग, ठीक है। क्या बोल सकते हो? जिसको आप लोग बोलते हो फ्री राइटिंग हो जाएगी, ठीक है। यानी जो बच्चा आपने देखा होगा शुरुआत में, जो बच्चा अपना चीजें सीखता है वो किसके माध्यम से सीखता है? स्क्रिबलिंग के माध्यम से सीखता है। किसके माध्यम से सीखता है बच्चा? जो चीजें सीखता है वो सीखता है अपने स्क्रिबलिंग के माध्यम से सीखता है, जिसको आप लोग बोलते हो किर्रम काटे बोलते हो। सीडीपी वाली मैराथन क्लास के अंदर यार मैंने इतनी जल्दी जल्दी लिखा था क्योंकि मुझे बहुत सी चीजें समझानी थी। तो एक बच्चे का कमेंट पता है क्या है, सर जी मैराथन तो बहुत जबरदस्त थी, लेकिन आपने जो किर्रम काटे बनाए ना वो हमारे समझ में नहीं आया आपके किर्रम काटे। अबे यार दस घंटे पढ़ाते हुए हो गई थी, जल्दी नहीं लिखता तो बारह घंटे के बाद क्लास मतलब यूट्यूब बंद कर देता है फिर, ठीक है। इसलिए मेरी जो राइटिंग है, मेरी राइटिंग कैसी है, किर्रम काटे। जो छोटा बच्चा ऐसे बनाता है किर्रम काटे, ठीक है। अल्फाबेट लिखने के लिए क्या हो गए, ए ऐसे लिख देगा, बी इस तरीके से लिख देगा, या दीवारों को ऐसे ऐसा खराब कर देगा। तो बच्चा सबसे पहले अपनी किर्रम काटे करता है, स्क्रिबलिंग करता है। तो एज ए टीचर आपको ध्यान रखना है, जो भी बच्चा लिखे उस पर आपको नियंत्रण नहीं रखना है, उसको फ्री छोड़ना है कि बेटा जो मन मारा वो चीज यहां पर लिख दे, बना दे किरम काटे, मेरे मुंह पर बना दे किरम काटे, पूरी दीवार के ऊपर बना दे किरम काटे, ठीक है। तो लेखन से पूर्व क्या पर क्या करानी है आपको, फ्री राइटिंग करानी है। कई बार पूछा हुआ क्वेश्चन आपके एग्जाम में। और फ्री राइटिंग बच्चे ने कर ली, अब उसको बेरोजगारी के ऊपर लेख लिखना है, तो सबसे पहले उसके माइंड के अंदर मतलब विचारों का तूफान आ गया, ब्रेन स्टॉर्मिंग होगी, यानी कि बहुत क्रिएटिव माइंड आ गया, क्योंकि ब्रेन स्टॉर्मिंग क्रिएटिविटी का ही एक आपका एलिमेंट होता है।
फिर दूसरे नंबर पर बच्चा उसकी रूपरेखा तैयार करता है। क्या काम करता है? रूपरेखा तैयार करता है। अच्छा भाई, बेरोजगारी की बात हो रही है तो बेरोजगारी के भाई क्यों हो रही है, बेरोजगारी क्यों हो रही है, ये लिखना है, कैसे कैसे हुई है, कब से हुई है, क्या इसके उपचार है, क्या इसके समाधान है, उसकी एक पूरी की पूरी रूपरेखा यहाँ पर बच्चे ने यहाँ पर बना ली। उसके बाद बच्चा फिर एक ड्राफ्ट तैयार कर लेता है। जैसे आप लोग देखते होंगे कोई भी आपकी चीज आती है, कोई भी आपका कानून आता है, उससे पहले उसका ड्राफ्ट आता है, ताकि अगर मान लीजिए उसमें कुछ संशोधन करने की जरूरत पड़े, नहीं यार इसकी चीज ये गलत है, इसको सुधार कर लो, तो वो उसके अंदर पॉसिबल हो पाए। तो फिर उसके बाद बनता है उसका एक ड्राफ्ट बनता है, फिर उस ड्राफ्ट को रिवाइज किया जाता है, ठीक है, उस ड्राफ्ट को रिवाइज किया जाता है कि भाई एक बार दोबारा देख लो क्या इसके अंदर कोई कमी तो रह नहीं गई है। और जब वो ड्राफ्ट बनकर तैयार हो जाता है फिर उसकी प्रूफ रीडिंग की जाती है कि भाई शब्द वाक्य देख लो, सारे पॉइंट देख लो, अगर इस बार कोई कमी रहेगी तो दिक्कत हो जाएगी, बेइज्जती हो जाएगी। फिर और सबसे लास्ट में होता है वो फाइनलाइज होता है। सबसे लास्ट में क्या होता है, ये आपका तीसरे पर है, चौथे पर है, पांचवें पर है और ये छठे पर है। सबसे लास्ट में फाइनलाइज होता है, यानी कि अंतिम प्रारूप उसको लिखना होता है। जब प्रूफ रीडिंग हो जाती है कि लो भाई हमारा लेख बनकर तैयार हो गया और ये आपका लेखन का आपका टॉपिक है बेरोजगारी, इसके ऊपर हमने ये तैयार करके दे दिया। तो लेखन की जो प्रक्रिया उपागम है, जो लेखन कई कई प्रोसेस से होकर गुजरता है, तो इन प्रोसेस से होकर लेखन आपका गुजरता है, जो एक एक करके मैंने सामने आपको बताया। और उसके बाद एक प्रोडक्ट आता है, एक उत्पाद आता है जो आपको लेखन के बारे में बताता है कि क्या लेखन है, किसके बारे में आपका कहा गया है। तो लेखन के जो आपके अप्रोच थे, दो अप्रोच थे, और सबसे महत्वपूर्ण अप्रोच आपका प्रक्रिया उपागम था, जो मैंने आपको यहां पर बताया है, ठीक है। I hope आप लोग इसके बारे में समझ गए होंगे बहुत अच्छी प्रकार से। अगर नहीं समझे तो भाई कमी तुम्हारे अंदर ही है, मैं तो बढ़िया समझाता हूं। अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने आपकी स्क्रीन पर। एक अध्यापिका क्लास आठ के विद्यार्थियों को निम्नलिखित लेखन का प्रदत्त कार्य यानी कि उसको असाइनमेंट दे दिए, तो इसे किस प्रकार का लेखन कहोगे? कौन सा लेखन, जरा देखते हैं कि चार चार के समूह में आपस में चर्चा करो, मुख्य विचार बिंदु को लिखो और एक रूपरेखा तैयार करो, विषय के पक्ष में और विपक्ष के दो दो तर्क प्रस्तुत करो, किसमें? विपक्ष में। ऐसा करने के लिए अच्छे लेख का प्रारूप तैयार करो। तो विषय क्या है कि विद्यालय, विद्यालय के शिक्षार्थियों के लिए ऑनलाइन शिक्षा। जैसे मैं आप लोगों से क्वेश्चन पूछने लग जाऊं कि आजकल जो ऑनलाइन शिक्षा चल रही है, आप लोग भी जो ऑनलाइन शिक्षा ले रहे हो, क्या ये अच्छी है या बुरी है? तो इसके पक्ष और विपक्ष में आपको अपना लेख लिखना है। तो ये आपका किस प्रकार का लेखन है? वर्णनात्मक लेखन है, व्यक्तिपरक लेखन है, तर्कमूलक लेखन है या फिर वर्तात्मक लेखन है? बताओ सही आंसर आपका क्या हो जाएगा, किसके साथ आप लोग यहां पर जाओगे, ठीक है। हाँ ठीक ठीक, बताइए जल्दी जल्दी किसके साथ जा रहे हो। इसके अंदर सारी चीजें मैंने आपको बता दी थी। बिल्कुल ठीक, बीबी के साथ तर्कमूलक लेखन। आप लोग यहाँ पर क्या काम करोगे? तर्क करोगे। भाई ऑनलाइन शिक्षा के पक्ष में कहोगे सर बहुत अच्छी है, देखो हम घर में बैठकर देख रहे हैं, हम आराम से बेड पर लेटकर रजाई के अंदर घुसकर, चद्दर के अंदर घुसकर देख रहे हैं, सारी चीज हमें सब कुछ यहीं पर मिल रही है।
ठीक है, सारा कंटेंट मिल रहा है एक जगह बैठकर, कहीं दूर जाने की जरूरत नहीं पड़ रही। कुछ विपक्ष में भी देंगे। विपक्ष के अंदर क्या हो जाता है कि सर जी कुछ डाउट है वो एकदम नहीं आ पाता, क्योंकि आपकी क्लास में जैसे हजारों में अभी चल रही है, लाइव चल रही है, तो डाउट हमारे पूरे नहीं हो पाते, ठीक है। उसके अलावा और कुछ क्वेश्चन रहते हैं, तो वरना ज्यादातर पक्ष में जाएंगे, इतना मुझे पता है जो आजकल ऑनलाइन शिक्षा में है। लेकिन फिर भी आप लोग दोनों के बीच में क्या काम करो, तर्क वितर्क करो, पक्ष विपक्ष की बात करो, तो आपका तर्क मूलक लेखन हो जाएगा आपका, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं भाई, अगला एक और क्वेश्चन इसी से जुड़ा हुआ सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा। ये कहता है कि निम्नलिखित प्रश्न किस प्रकार के लेखन के अंतर्गत आएगा। कल्पना करें कि आप एक कहानी का वृत्तांत सुना रहे हो, ठीक है, घटना सुना रहे हो आप लोग, उस दिन की घटना और अपनी भावनाओं को आधार बनाकर अपने मित्र को पत्र लिखा। मान लो वही घटना सुना दी, भाई वो मुझे बहुत दिन बाद मिला है, मिली, ठीक है, और फिर उसकी घटना बता रहे हो आप लोग। <laughs> पत्र की जगह लिख दो व्हाट्सअप, व्हाट्सअप पर बता रहे हो। तो कैसा लेखन है, वर्णनात्मक लेखन है, पत्र लेखन है, एक्स्ट्रापोलेटिव लेखन है, या फिर कल्पनात्मक लेखन है? बताइए किसके साथ आप लोग यहां पर जाओगे, जो आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। हम्म ठीक है, शादी के बाद भी ऐसे ही पढ़ाओगे ना सर? तुम्हारी इसी चक्करों में शादी नहीं कर रहा मैं, ठीक है, उल्टी उल्टी बातों के चक्कर में, तुम्हारे पढ़ाने के चक्कर में मैं शादी ना करो, कुछ भी ना करो, ठीक है। कि एक ने कितनी लंबी सोची कि शादी के बाद ऐसी पढ़ाओगे ना, अबे पक्की का हुई है अभी, अभी तो कुछ भी नहीं हुआ। देखो किसके बारे में बात हो रही है, देखो ये लेखन हो जाएगा आपका एक्स्ट्रापोलेटिव लेखन हो जाएगा। कौन सा एक्स्ट्रापोलेटिव लेखन, जिसका अंदर आदमी क्या काम करता है, अनुमान लगाता है। क्या लगाता है, अनुमान लगाता है। जिसके अंदर आदमी क्या काम करता है, दूसरों की जगह खुद को रखता है, दूसरों की परिस्थितियों की जगह खुद को रखता है। तो यहां पर जो है ना कल्पना करने के लिए कह रही है कि आप एक कहानी का वृत्तांत सुना रहे हो, तो क्या हो जाएगा, उस दिन की घटना और अपनी भावनाओं को आधार बनाकर मित्र को पत्र लिखो। तो यहाँ पर अनुमान लगाया जा रहा है, दूसरे की जगह खुद को रखा जा रहा है, तो आपका एक्स्ट्रापोलेटिव लेखन हो जाएगा, ठीक है। चलिए बात करते हैं आपके, अच्छा ये एक्स्ट्रापोलेटिव लेखन आपने बताया सर जी शादी के बाद ऐसे ही पढ़ाओगे ना, तो ये आपने क्या काम करा, अनुमान लगाया, ठीक है। तो आपका कैसा क्वेश्चन था, ये आपका एक्स्ट्रापोलेटिव क्वेश्चन था, ठीक है। और जिसने पूछा उसकी टांग टांग तोड़ दूंगा मैं। अगला देखो, अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर ये आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि लेखन प्रक्रिया, ठीक है, लेखन प्रक्रिया के पूर्व लेखन चरण के दौरान निम्नलिखित में से कौन सी रणनीति उपयोगी होगी? क्या मानस मानचित्रण है, ठीक है, या फिर आपका सारांशीकरण है, नोट्स बनाना है, या फिर संपादन है? बताओ सही आंसर क्या होगा, किसके साथ आप लोग यहां पर जा रहे हो, ठीक है। सर अपेयरिंग में हूं तो वैलिड होगा या नहीं, फर्स्ट सेमेस्टर में हूं, एग्जाम नहीं दिया हो, कोई बात नहीं। देखो गुलशन, चाहे आप लोगों ने एक भी दिन आपका हुआ है, यानी आपने एडमिशन भी लिया है अपने कोर्स के अंदर, जो भी आपने कराओ, मान लीजिए आपने डीएलएड या बीएड जो भी कराओ, अगर आपने एडमिशन भी ले लिया है तो आप लोग एलिजिबल होते हो सीटेट का एग्जाम को देने के लिए, और वो आपका लाइफ टाइम वैलिड होता है अगर आप लोग उसको पार कर लेते हो, ठीक है। तो इसमें घबराने की बात नहीं है। बताओ भाई आंसर दो इसके अंदर किसके साथ आप लोग यहाँ पर जा रहे हो।
फर्स्ट के साथ मानस मानचित्रण, कौन सी रणनीति उपयोगी होगी? मानस मानचित्रण के साथ आप लोग जा रहे हो, कौन सी रणनीति होगी बताओ, किसके साथ जाओगे भाई? देखो लेखन प्रक्रिया के पूरे लेखन चरण के दौरान कौन सी रणनीति उपयोगी होगी? अभी तो बताया ब्रेन स्टॉर्मिंग, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आपका? ब्रेन स्टॉर्मिंग, मानस मानचित्रण हो जाएगा, इसके अंदर भी लगे पड़े हो। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामने आपकी स्क्रीन पर एक और क्वेश्चन आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है, एक अध्यापक लेखन सिखाने के लिए समाचार पत्र, देखो समाचार पत्र क्या है, एक तरीके का रियली आप लोग इसको बोल सकते हो, रियल या पूछा जाता है, ठीक है। यानी जो बच्चे की दैनिक जीवन से संबंधित जो वस्तु होती है, जो रियल लाइफ से जो संबंधित जो वस्तु होती है, जिसको आप लोग कह सकते हो लोकल रिसोर्स कह सकते हो, इसको आप लोग कह सकते हो एक और लोकल रिसोर्स इसको कह सकते हो, क्या कह सकते हो, लोकल रिसोर्स कह सकते हो। और एक टीचर को इस प्रकार के लोकल रिसोर्स या रियल का इस्तेमाल करना चाहिए, जो वास्तविक चीजें है पढ़ाने के लिए उसका इस्तेमाल करना चाहिए, ठीक है। तो इसकी एक रिपोर्ट का उपयोग करती है, तो इस प्रकार की सामग्री को क्या कहा जाएगा? क्या एकेडमिक सामग्री, प्राकृतिक सामग्री, प्रमाणिक सामग्री या बाह्य सामग्री? बताइए किसके साथ आप लोग यहां पर जाओगे, ठीक है। सर मैं बीएड में हूं। अरे भाई आप किसी में भी हो, आपका बस आप मतलब एडमिशन ले लो अपना, जो जो भी आप लोगों ने अपना एडमिशन लिया हो तो आपका वैलिड होता है। जो आपका टीचिंग ट्रेनिंग कोर्स होता है, कोई भी आप कर रहे हो उसमें एडमिशन ले लिया, पहला भी दिन आपका है ना, तो भी आप लोग वैलिड होते हो, ठीक है। इसमें बेफिक्र है, इसका तो पूरा मतलब ये तो क्लियर ही है, इसमें तो कोई नहीं बात नहीं है। किसके साथ आप लोग जा रहे हो? प्रमाणिक सामग्री होती है, बिल्कुल ठीक आप लोग जा रहे हो। कैसी होती है? प्रमाणिक सामग्री होती है, ये जितनी भी है ना ऑथेंटिक सामग्री है, जो भी रियल या कंटेंट होता है, ऐसे लोकल रिसोर्स होते हैं, और एक टीचर को ऐसी चीजों को ज्यादा से ज्यादा बढ़ावा उसको देना चाहिए, ठीक है। प्रमाणिक सामग्री होगा यहाँ पर आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर आ गया, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या कहता है? एक विद्यार्थी ने नव वर्ष यानी कि नए साल के उत्सव में आयोजन पर एक अनुच्छेद यानी कि एक अपना आर्टिकल लिखा, एक अपना आर्टिकल लिखा। क्या आर्टिकल है? कि नए साल के दिन मेरे परिवार और मैंने अपने मित्रों को आखिरी घंटे गिनने के समय आमंत्रित किया, यानी जो अ, अगले दिन के अंदर नए साल का अगला दिन है तो जैसे ही स्टार्ट होना था उससे पहले मैंने उसको इनवाइट करा। हम केक की दुकान पर गए और केक बनाने के लिए कहा। अच्छा, हम तो पहले से ही तैयार रखते अगर हम करते तो। हम सजावट खाने पीने की वस्तुएं भी लेकर आए। मेरे माता पिता ने गुब्बारे फुलाए, बहुत बढ़िया माता पिता जो गुब्बारे फुला रहे, और ना हमारे तो तोड़ देते गुब्बारे। और मैंने घर सजाने में मदद करी। मेरे हमारे मित्र रात्रि भोज यानी कि जो रात का खाना है उसके लिए आए और मध्य रात्रि तक रुके। अच्छा भाई निठल्ले दोस्त है, ठीक है, रात्रि तक रुके। तो ये जो अनुच्छेद है, जो आर्टिकल है, ये लेखन के संदर्भ में विद्यार्थियों को सर्वाधिक रूप से किस प्रकार अधिक ध्यान देने के लिए कहता है? क्या विचारों को समेटा जा रहा है? अबे कौन सा विचार समेट लिए, देखो क्या क्या चीजें हो रही है। या ये आपके प्रारूप की बात कर रहा है, या संरचना की बात कर रहा है, या संपादन की बात कर रहा है? बताओ सही आंसर क्या होगा, किसके साथ आप लोग यहां पर जा रहे हो, ठीक है। बताइए भाई किसके साथ आप लोग यहां पर जा रहे हो।
हाँ यार मैराथन देते देते और आज की मैराथन देते देते जब ये सीटेट की क्लास शुरू करी, मसल्स में हल्का जोर था, ये जो ये वाला मसल्स है अब ज़्यादा बढ़ गया। ये मैराथन खत्म हो जाएगी, छुट्टी लूंगा हफ्ते दस दिन की, बढ़िया। एक तो वैसे भी दिमाग से प्रेशर हटेगा, थोड़ा मसल्स भी दिखाऊंगा, ठीक है। थोड़ा फ़ोन दियो दूसरा, इसकी तो बैटरी गई। बताओ भाई किसके साथ आप लोग जा रहे हो? अरे हाँ चार्जर है आप तो। बताओ भाई किसके साथ आप लोग जा रहे हो? अपने आप को ठीक रखना भैया, आप भी, आपका पेपर है। देखिए सिंपल सी किसके अंदर है, ये तो सिंपल क्वेश्चन है भाई, बिल्कुल ठीक जा रहे हो। संरचना, यहाँ पर एडिटिंग, ठीक है, संरचना। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, सर्वाधिक रूप से किस पर ध्यान देने की जरूरत है? जब इतनी सारा आर्टिकल एक अनुच्छेद लिखा जा रहा है तो इसमें एडिटिंग पर ध्यान देने की जरूरत है, कौन सी चीज को कहाँ लिखना है। पता चला नई साल से पहले केक काटने की बात आ गई, दोस्त को रुकवाने की बात पहले ही आ गई, ठीक है। तो ये आपके एडिटिंग पर ध्यान देना है, इसके फॉर्मेट या इसकी संरचना, विचारों को समेटा तो जा नहीं सकता, एडिटिंग यानी कि संपादन पर ध्यान देना है इतने बड़े आर्टिकल के लिए आपको, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, क्या कहता है नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने। क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि विद्यार्थी पाठ्य सामग्री के भिन्न भिन्न भागों को सुनते या पढ़ते हैं, जैसा आप लोग कर रहे हो, उसके पश्चात कार्य पूरा करने के लिए दूसरों के साथ सूचना का आदान प्रदान करते हो, बिल्कुल करते हो भाई। Sachin sir ने तो ऐसी मैराथन क्लास ली, छप्पर फाड़ दिया, ठीक है। सीडीपी की तो दस घंटे के करीब थी, ये ये पढ़ा, ये पढ़ा, ये टॉपिक कराए, ये भी कराए, ऐसे कर रहे हो। तो इसे क्या कहते हैं बताओ भाई? क्या ये प्रवाह में बोला गया श्रुत लेख है? अब पहले बात करो श्रुत लेख क्या होता है। देखो सिंपल सी एक बात यहां पर समझो, श्रुत लेख, श्रुत लेख का मतलब होता है, श्रुत का मतलब होता है सुनना, सुनना यहां पर, और लेख का मतलब होता है लेखन, यानी वो लेख जो सुनकर आपका लिखा गया, क्या क्या गया, सुनकर लिखा गया जो आपका लेख होता है वो आपका श्रुत लेख होता है। अब ये क्यों यूज होता है, क्यों यूज होता है? ये यूज होता है बच्चों को लेखन में, बच्चों के लेखन में, बच्चों के लेखन में विकास करने के लिए, बच्चों के लेखन में विकास करने के लिए। अब यही से रिलेटेड देखो एग्जामिनर ने क्या क्वेश्चन पूछा था, मैं आपको बताता हूं। अगर कोई बच्चा अपने लेखन में, अगर कोई बच्चा बार बार अपने लेखन में वर्तनियों की गलती यानी कि स्पेलिंग की गलती या अपने लेखन में गलतियां कर रहा है, सिर्फ गलती भी आप लोग लिख लो, तो टीचर ने उसके लिए, उस टीचर ने क्या काम करा, उसके लिए किस प्रकार की युक्ति का यूज उसको करना चाहिए। अगर लेखन में वो बार बार इस प्रकार की वर्तनियों का यूज कर रहा है तो किस युक्ति का यूज करना चाहिए? सिंपल ऑप्शन के अंदर दिया हुआ था आपका श्रुत लेख, यानी कि सुनकर लिखा गया लेख। तो टीचर क्या काम करता है, अच्छा भाई लेखन के अंदर तुम गलती कर रहे हो, सही से स्पेलिंग नहीं लिख रहे, सही प्रकार से फ्लुएंटली नहीं लिख पा रहे, तो टीचर फिर उसके लिए करता है श्रुत लेख, यानी कि जिसको आप लोग डिक्टेशन बोलते हो या जिसको हिंदी भाषा वाले बोलते हैं इमला बोलते हैं। टीचर एक किताब ले लेगा, उस किताब में से पढ़ता जाएगा और बच्चे उस चीज को लिखते जाएंगे, या टीचर बिना किताब के बोलता जाएगा और आप बच्चे उस चीज को लिखते जाते हैं। तो ये होता है श्रुत लेख। टीचर बोलता जाता है, बच्चे उस चीज को सुनते हैं और उसका लेख लिखते हैं, तो ये आपका श्रुत लेख होता है। बच्चों के लेख को सुधारने के लिए ये आपका श्रुत लेख टीचर इसको यूज करता है, जो एग्जामिनर ने क्वेश्चन पूछा था।
बट यहाँ पर उसने क्वेश्चन पूछा है कि पाठ्य सामग्री के सभी भागों को भागों को सुन लिया, पढ़ लिया और उसके बाद एक दूसरे की सूचना का आदान प्रदान कर दिया, तो किस प्रकार का श्रुत लेख है? प्रवाह में बोला गया, फ्लुएंटली बोला गया श्रुत लेख, उसकी कोई बात नहीं हो रही है। संयुक्त श्रुत लेख यानी दोनों का जो जुड़ा हुआ प्रारूप है वो ये हो जाएगा आपका जिग्सो श्रुत लेख, जो आपका पजल से संबंधित होता है, ठीक है, जिसके अंदर आप लोग एक तरीके से जैसे बोलते हो कि जो पहेलियों से संबंधित होता है। जैसा आप लोग मान लीजिए मैराथन देख ली, सीडीपी की मैराथन, आपस में डिस्कस कर रहे हो, एक दूसरे को ये भी दे रहे हो, अरे भाई उन्होंने वो भी कराया था नॉलेज के कुछ टाइप से डिक्लेरेटिव प्रोसीजर, हाँ भाई वो भी कराया था यार, वो तो लास्ट में कराया था जब दस घंटे के आसपास है। अच्छा, तो ये यहाँ पर आप लोग कर रहे हो जिगसा श्रुत लेख कर रहे हो, आंसर आपका थर्ड यहाँ पर सही हो जाएगा। चलिए भाई बढ़ते आपके नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट आपके सामने एक और क्वेश्चन इसी से जुड़ा हुआ आ गया कि जो शर्ली है वो माध्यमिक स्तर पर अंग्रेजी की शिक्षक है, वह शिक्षार्थियों को पहले छह वाक्यों की पाठ्य वस्तु को दो दो बार सुनने के लिए कहती है और इसके उपरांत वह लगभग पांच से छह वाक्यों में सेंटेंस में उस पाठ्य वस्तु, रुक जाओ भाई, देखो भाई, इसके उपरांत वह लगभग पांच से छह वाक्यों में उस पाठ्य वस्तु का साल लिखने के लिए कहती है जो कि हूबहू समान वाक्य नहीं है, ठीक है, जो कि हूबहू समान वाक्य नहीं है। यह क्या कहलाता है? क्या यह आपका श्रुतलेख है, वाक्य श्रुतलेख है, अनुच्छेद श्रुतलेख है या फिर व्याकरण श्रुतलेख है? बताओ भाई सही आंसर क्या हो जाएगा, किसके साथ आप लोग जा रहे हो, ठीक है, बताओ किसके साथ जा रहे हो। थर्ड, थर्ड कौन सा है? अनुच्छेद श्रुतलेख, बिल्कुल ठीक बात है। आर्टिकल श्रुतलेख है, आर्टिकल डिक्टेशन है, जिसमें सब चीज क्या काम कर रहे हो, जिसमें आप लोग पाठ्य पुस्तक को कह दिया, बार बार सुनने के लिए कह दिया और उसके बाद उस पाठ्य वस्तु का साल लिखने के लिए कह दिया। तो किसी टॉपिक पर, किसी आर्टिकल पर यहाँ पर लेख लिखा जा रहा है जो हूबहू नहीं है, तो ये आपका अनुच्छेद श्रुतलेख कहा जाएगा। अगला देखो, अगला आपके सामने आ गया। अगला आपके सामने दिया हुआ है, एक अध्यापिका अपनी कक्षा में दो दो के जोड़े में काम करवा रही है, ठीक है, किसमें काम करवा रही है? एक अध्यापिका अपने बच्चों के लिए दो दो के जोड़े में काम करवा रही है, ठीक है भाई, मैंने दो दो के जोड़े बना दिए। तो कहां पर गया? वह आठ वाक्यों के, यानी जो आठ सेंटेंस है उसके एक अनुच्छेद से एक वाक्य एक विद्यार्थी को, दूसरा वाक्य दूसरे विद्यार्थी को, इस तरीके से बारी बारी से करवा रही है। मान लो कोई भी आठ आठ सेंटेंस लिखवा दिए, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ वाक्य के अंदर सचिन सर हमें मैराथन के द्वारा तैयारी करा रहे हैं, सचिन सर ने बहुत सारी क्लास दे दी, सचिन सर की अभी बहुत कमर में दर्द हो रहा है, अभी सचिन सर जो है बच्चों को पढ़ा रहे हैं, बच्चे बहुत मेहनत से पढ़ रहे हैं, बच्चे इस बार सीटेट का एग्जाम टॉप करेंगे, बच्चे 140 से पास कर देंगे। ये आठ स्टेट वो मतलब वाक्य यहाँ पर लिख दिए, ठीक है।
अब अलग अलग से लिख रहे हैं, या तो बच्चे दो दो के ग्रुप में करें, दो दो चार, दो छह, दो आठ, या फिर एक दूसरे से कर रहे हैं। तो ये पूछा है कि भाषा अधिगम की जो एक गतिविधि है, जो एक्टिविटी यहाँ पर टीचर करवा रही है, उसको किस रूप में जाना जाएगा? क्या यहाँ पर पारस्परिक श्रुत लेके, अनुच्छेद श्रुत लेके, श्रवण कार्य या लेखन कार्य? बताओ सही आंसर क्या होगा, ठीक है। तो CTET का न्यू बैच कब आएगा? अरे गधो पढ़ लो, अभी निकाल दोगे, अगले की जरूरत नहीं पड़ेगी। हम्म आपको ज़्यादा दर्द हो रहा है, रेस्ट कर लीजिए। नहीं वो एकदम हुआ था, अभी आराम है, ठीक है। चलो भाई बताइए किसके साथ जा रहे हो? पारस्परिक श्रुतलेख, आंसर फर्स्ट आपका सही हो जाएगा, ठीक है। आपस में पारस्परिक तरीके से, या तो दो दो के जोड़े में कर लिया या एक दूसरे से पूछकर आपस में इस तरीके से बारी बारी से पढ़वा लिया, तो पारस्परिक श्रुतलेख करवा दिया आपस में, ठीक है। अगली बात करते हैं शिक्षण की विधियों की बात करते हैं। बड़ी महत्वपूर्ण है भाई, जो आपके एग्जाम में शिक्षण की विधि आती है, टीचिंग मेथड्स आते हैं लैंग्वेज के अंदर। सेम आपके मेथड जो भी आपने दूसरी लैंग्वेज ली हो या जितने भी मैंने अभी तक आपको कंसेप्ट बताए सेम ही आते हैं, <laughs> ये रिपीट होते हैं आपके, ठीक है। अब देखते हैं कौन कौन से मेथड है, जरा उसके बारे में बात कर लेते हैं जो आपकी शिक्षण की विधि है। पहली बात करते हैं शिक्षण विधि के बारे में, हम लोग बात करते हैं यहाँ पर व्याकरण अनुवाद विधि के बारे में बात कर लेते हैं। तो चलो भाई बात करते हैं व्याकरण अनुवाद विधि के बारे में बात करते हैं, जिसका नाम आपका ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड, जिसका नाम है आपका ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड, ठीक है, व्याकरण अनुवाद विधि। और व्याकरण अनुवाद विधि के अंदर हमें बच्चों को कैसे सिखाना है, इसमें हमें अगर मान लीजिए कोई बच्चों को दूसरी भाषा सिखानी है तो पहले उसका व्याकरण सिखाना है। क्या सिखाना है? मान लीजिए दूसरी लैंग्वेज उसको हमको इंग्लिश सिखानी है, तो इंग्लिश सिखाने के लिए पहले हमें उसे इंग्लिश का उसको व्याकरण सिखाना पड़ेगा। क्या सिखाना पड़ेगा? हमें उसे इंग्लिश का व्याकरण सिखाना पड़ेगा। कैसे? मान लीजिए आपको इंग्लिश सीखनी है स्पोकन वाली, तो आप लोग किसी कोचिंग के अंदर गए, तो आप उसने क्या कहा कोचिंग वाले ने कि भाई एक काम करो, पहले इंग्लिश के रूल के बारे में जानो कि इंग्लिश के क्या रूल होते हैं, ठीक है, टेंस के बारे में जानो, ठीक है, और इस प्रकार से मतलब पहले आपको इंग्लिश के व्याकरण के बारे में सिखाना शुरू कर दिया। और उसके साथ में कोचिंग वाले ने ये कहा कि एक चीज हो रहा है भाई, यहाँ पर बोला नहीं जाएगा, बोलने की मनी है, ठीक है, क्या है, बोलना नहीं है, यहाँ पर सिर्फ आपका क्या काम कर रहा है, पढ़ना और लिखना है इसके अंदर। सॉरी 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 सुनना सुनना, आ, इसमें बोलने के, हाँ बोलने की इसके अंदर मनी है, इसलिए इसको शास्त्रीय विधि या प्राचीन विधि के नाम से जाना जाता है। शास्त्रीय विधि यानी प्राचीन विधि के नाम से जाना जाता है, क्योंकि यहाँ पर आ, बोलने की मना होती है कि बस लिखो और पढ़ो, लिखो और पढ़ो। अब एक बात बताओ यार, अगर मान लीजिए आपको कोई दूसरी भाषा सीखनी है, इंग्लिश सीखनी है, यार जब तक जितना बोलोगे नहीं तो सीखोगे कैसे? और इसने मना कर दिया नहीं बोलना नहीं है, बस अपना पढ़ना है इसको, ठीक है। अब पढ़ के क्या सीख पाएंगे, व्याकरण ज्ञान लेकर क्या सीख पाएंगे? नहीं सीख पाएंगे, ठीक है। इसलिए ये आपकी मेथड क्लासिकल मानी जाती है, शास्त्रीय मानी जाती है, पुरानी मानी जाती है। अब इसका इंप्लीमेंट नहीं होता। अब यही से एक बड़ा महत्वपूर्ण पॉइंट निकल कर आता है जो कई बार आपके एग्जाम में आया। इस विधि में मातृभाषा जो होती है, इस विधि के अंदर मातृभाषा की जरूरत होती है, मदर टंग की जरूरत होती है। मातृभाषा की जरूरत कैसे होती है? अब यहाँ पर कोई लैंग्वेज आप इंग्लिश सीख रहे हो, अब इंग्लिश के अंदर कुछ शब्द ऐसे आ गए जिसके बारे में यार आपको पता ही नहीं चल रहा, यार ये कौन से शब्द है, पता नहीं क्या बोल दिया, हमारी तो समझ में नहीं आ रहे। तो वहां पर जो टीचर होगा वो इसको ट्रांसलेट करेगा, भाई इसका मीनिंग जो ये होता है हिंदी के अंदर ये होता है, ठीक है। या कोई चीज उसको समझाएगा तो उसकी मदर टंग में यहाँ पर उसको समझाएगा, क्योंकि बच्चे को अगर उसकी मातृभाषा का सहारा नहीं लेगा ना तो ट्रांसलेट नहीं कर पाएगा, व्याकरण व्याकरण नहीं बता पाएगा इसमें, ठीक है। तो इस विधि के अंदर जो मदर टंग होती है उसका सहारा लिया जाता है, जो बच्चे की मदर टंग होती है, ठीक है। अब इसके बाद एक विधि आपके सामने प्रत्यक्ष विधि, जिसको बोला जाता है आपके सामने डायरेक्ट मेथड, इसको बोला जाता है आपका डायरेक्ट मेथड, जिसको आप लोग देख रहे हो इसके नाम से डायरेक्ट, यानी कि प्रत्यक्ष रूप से। इस विधि में कोई भाषा सीखनी होती है तो सीधे सीखा जाता है, डायरेक्ट सीखा जाता है। अब मान लीजिए जैसे यहाँ पर इंग्लिश भाषा सीखनी थी तो इंग्लिश भाषा कैसे सीखी जाएगी? प्रत्यक्ष रूप से, यानी डायरेक्ट सीखी जाएगी। इसमें किसी की जरूरत नहीं है, इसमें ना किसी संसाधन की जरूरत है, ना कोई टीचर की जरूरत पड़े पड़ेगी, ना यहाँ पर आपको ग्रामर की जरूरत पड़ेगी। इसके अंदर कोई आपको व्याकरण की इसके अंदर जरूरत नहीं पड़ती। अब कैसे नहीं पड़ती व्याकरण की जरूरत? मान लीजिए आपको इंग्लिश सीखनी है तो इंग्लिश के अपने दोस्त बना लो, दो चार अंग्रेज दो चार दोस्त बना लो, या दो चार जो आपके दोस्त इंग्लिश बोलते हो उनके साथ ज्यादा रहना शुरू कर दो, ठीक है, कि आज से तू मेरा पक्का दोस्त है, ठीक है। वो कहेगा पता नहीं इसे क्या हो गया, अब उसे क्या पता कि तुझे इंग्लिश बड़ी आती है इसलिए तेरे साथ डायरेक्ट रूप से सीख रहा है कॉन्टैक्ट करके। आपने देखा होगा कुछ लोग जो होते हैं, जैसे ऑटो चलाने वाले होते हैं, रिक्शा वाले होते हैं, तो आपने किसी ऐसे स्टेशन पर देखा होगा जहां पर फॉरेनर ज्यादा आता है, उनको इंग्लिश आ जाती है। क्यों? उनके साथ वो प्रत्यक्ष रूप से रहते हैं, डायरेक्ट रूप से रहते हैं और वहां पर सीख जाते हैं। अच्छा मुझे एक बात बताओ, प्रत्यक्ष विधि में मातृभाषा की जरूरत पड़ती है जैसा आपकी व्याकरण विधि में मातृभाषा की जरूरत पड़ती है? जब हमें मान लीजिए इंग्लिश सीखनी है ना, तो अंग्रेजों को इंग्लिश हमारी मातृभाषा के बारे में पता, आप उनके सामने हिंदी में कुछ बोलोगे तो कहेंगे हमें खुद ही नहीं पता। तो आपकी डायरेक्ट मेथड के अंदर मातृभाषा की जरूरत नहीं पड़ती, इसके अंदर मातृभाषा की जरूरत नहीं पड़ती, इसके अंदर किसी भी भाषा को सीधे सीख लेता है, उनके साथ इंटरकनेक्ट करके, माहौल के साथ रहकर अपने आप ही सीख लेता है, मातृभाषा की जरूरत नहीं पड़ती। ना हमें अंग्रेज की मातृभाषा पता, ना अंग्रेज को हमारी मातृभाषा पता, ठीक है। तो ये आपकी प्रत्यक्ष विधि हो जाएगी। दूसरा आपका प्राकृतिक विधि या नेचुरल मेथड कह सकते हो, ठीक है, नेचुरल मेथड कह सकते हो। सेम इसकी भी आपकी यही विधि है। इसमें भी आपको अगर मान लीजिए दूसरी भाषा उसको सिखानी है तो प्राकृतिक रूप से ऐसी सिखानी है, आपस में मतलब इन्वॉल्व करके, दोनों एक तरह से कह भी सकते हो, लेकिन एग्जाम में कभी आएंगे नहीं दोनों एक साथ। अगली बात करें आपके सामने मौन विधि, अगले आपके सामने बात करें मौन विधि, यानी कि आपका साइलेंट मेथड। साइलेंट मेथड के अंदर क्या होता है, मौन विधि के अंदर जो टीचर रहता है, टीचर बच्चों को कोई काम दे देता है और फिर उसके बाद चुप रहकर बच्चों से प्रतिक्रिया जानने को कहता है। बच्चों से प्रतिक्रिया यानी कि रिस्पॉन्स जानता है उनका। यहाँ पर टीचर क्या काम करता है, मौन हो गया और कह दिया कि बेटा तुम अपने आप, आप कोई भी काम करो। जैसे मान लीजिए मैं मौन हो गया और मैंने कहा बताओ इसका सही आंसर क्या होगा, और उसके बाद फिर मैं आपके जो आप कमेंट में आंसर देते हो मैं उसको देखता हूँ, अच्छा ये सही बता रहे, ये गलत बता रहे, ये तर्क दे रहे, तो मौन विधि का इस्तेमाल मैं आपके आंसर देने के लिए यहाँ पर चेक कर लेता हूँ। ठीक है, ये बात ये बात समझ गए। अगर मैं बात करूं सर्वे भाषिक विधि की, सर्वे भाषिक विधि जिसको आर्मी विधि के नाम से भी जाना जाता है, ये आर्मी विधि भी एग्जामिनर ने एक बार आपके एग्जाम में पूछ लिया था, जिसको आर्मी विधि के नाम से भी जाना जाता है। आर्मी विधि के नाम से इसलिए इसको जाना जाता है क्योंकि जो सेकंड वर्ल्ड वॉर हुआ था तो वहां पर दूसरी भाषा को सीखने के लिए इस विधि का इस्तेमाल किया जाता था। किसमें? जो फॉरेनर लैंग्वेज होती है, यानी कि जो विदेशी भाषा होती है, तो विदेशी भाषा को सीखने में, विदेशी भाषा को सीखने में इस विधि का यूज होता है। किसमें? विदेशी भाषा को सीखने में इस विधि का यूज होता है। सिंपल सा जैसा इसका नाम है वैसी भी विधि है। सर्व, सर्वे यानी कि सुनो और बोलो। क्या है? सुनो और बोलो, ये इस विधि के अंदर सिंपल सा काम रहता है। और एग्जामिनर ने जब एक बार ये इस विधि पर क्वेश्चन दिया था कि सर्वभाषिक विधि में सबसे महत्वपूर्ण तत्व क्या होता है, तो सबसे महत्वपूर्ण तत्व होता है इसमें श्रवण यानी कि सुनना। यार जब तक हम सुनेंगे नहीं तो बोलेंगे क्या, हमें पता ही नहीं चलेगा कि अगला क्या बोल रहा है। और इसी प्रकार से ये विधि आपकी आर्मी विधि जानी जाती थी, जो वहां के जब सैनिक थे इसको यूज करते थे, दूसरी भाषा को सुनते थे और फिर बोलते थे। ठीक है, इसमें भी कोई आपके व्याकरणिक नियमों की यहाँ पर जरूरत नहीं है। ठीक है, ये बात आप लोग समझ गए। अगली बात करते हैं समग्र भौतिक प्रक्रिया, जिसको कहा जाता है टोटल फिजिकल रिस्पॉन्स, जिसको कहा जाता है आपका टोटल फिजिकल रिस्पॉन्स के नाम से इसको जाना जाता है। ठीक है, टोटल फिजिकल रिस्पॉन्स ये दी थी आपके जेम्स आसेंड ने, ये दी थी आपके जेम्स आसेंड ने इस वाली विधि को दिया था। अब इस विधि के अंदर क्या होता है जरा नजर डालिए। टोटल फिजिकल रिस्पॉन्स, समग्र भौतिक प्रक्रिया। यहां पर जो टीचर होता है वो बच्चों को कुछ इंस्ट्रक्शन देता है और उसके बाद बच्चे उस पर रिस्पॉन्स करते हैं। जैसे अगर मैं आपसे कहूँ कि भाई जो आपको पढ़ा रहा हूँ समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, बताओ जल्दी कमेंट बॉक्स में, तो मैंने इंस्ट्रक्शन दिए, उसके बाद तुरंत आप इसमें लिखने शुरू कर देते हो, सर जी आ रहा है नहीं आ रहा है, जो भी आप लोग लिखो। तो टीचर जैसे ही बच्चों को इंस्ट्रक्शन देता है उसके बाद बच्चे उसके ऊपर अपना रिस्पॉन्स यानी कि अपने यहाँ पर अनुक्रिया करना शुरू कर देते हैं। कौन? बच्चे अनुक्रिया करना शुरू कर देते हैं। जैसे बच्चों के लिए आप कोई पोएम करवाते हो तो जब बच्चे के लिए पोएम करवाते हो तो बच्चा पोएम को गाता है या टीचर उसके लिए पोएम गाता है, और फिर टीचर बच्चों से कहता है कि एक्सप्रेशन के साथ, एक्शन के साथ इस पोएम को करिए, तो फिर वहां पर उसको क्या करता है, रिस्पॉन्स करता है, प्रतिक्रिया करता है। तो आपका टोटल फिजिकल रिस्पॉन्स है। जब टीचर के इंस्ट्रक्शन के बाद बच्चा कोई प्रतिक्रिया करके सीखता है तो आपका टोटल फिजिकल रिस्पॉन्स ये जाना जाता है। ठीक है, तो देखो अब कोई बच तो नहीं गई, कोई नहीं बची। तो ये आपकी जो जो मेथड है वो सभी मेथड मैंने आपको बता दिए। अब जरा क्वेश्चन के ऊपर नजर डाल लेते हैं और क्वेश्चन के अंदर मैं मौन विधि का भी यूज करूंगा और समग्र भौतिक प्रक्रिया का भी यूज करूंगा। अब बताओ इसके अंदर क्या आंसर होगा। क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा समग्र भाषा उपागम, अच्छा टोटल फिजिकल अप्रोच की यहां पर बात होगी, इसके संदर्भ में कौन सही है उसको चुनिए। समग्र भाषा को भाषा उपागम बच्चों की बनाई वर्तनियों के प्रयोग को प्रोत्साहित करता है, या फिर समग्र भाषा उपागम में बच्चे पढ़ना सीखने के लिए वर्ण तथा ध्वनियों से आरंभ करते हैं, या समग्र भाषा उपागम रचनावाद पर आधारित है। बताओ सही आंसर क्या हो जाएगा, किसके साथ आप लोग यहां पर जा रहे हो, बताओ भाई। हम्म, किसके साथ जा रहे हो? जी सर हम जाग रहे हैं नूर। ये कौन गया भाई आपका? नुजत हुसैन अंसारी, अच्छा इसलिए जाग रहे हो तुम। बेटा ब्लॉक करवा दूंगा अगर ढंग से नहीं पढ़ोगे तो। Thank you sir, हम लोगों के लिए इतने दर्द में भी पूरा क्लास करने के लिए आपको thank you. अरे कोई बात नहीं, एक बार पास करो एग्जाम, मजे में घूमो फिर, ठीक है। चलो भाई किसके साथ जा रहे हो, क्या आंसर आपका सही हो जाएगा? सेकंड के साथ ज्यादातर जा रहे हैं कि ए और सी सही है, बी गलत है। देखिए सी ठीक है, रचनावाद पर आधारित होती है आपकी, बच्चा क्रिएटिव क्रिएटिविटी के माध्यम से कुछ ना कुछ सीखता है, एक्टिव होकर सीखता है। और यहाँ पर आ, बच्चे की बनाई वर्तनियों के प्रयोग को प्रोत्साहित करना चाहिए। रचनावाद तो खुद ही ऐसा कहता है बच्चे या बच्चे से जुड़ी किसी भी चीज को आपको एनकरेज करना है। बट ये आपका ये नहीं कहता कि बच्चे पढ़ना सीखने के लिए वर्ण तथा ध्वनियों से आरंभ करते हैं, बच्चे अपने आप किसी भी चीज से आरंभ कर सकते हैं, किसी भी चीज से सीख सकते हैं, ठीक है। तो बी गलत है, ए तथा सी सही है, बिल्कुल ठीक आप लोगों ने बताया। अगला आपके सामने आ गया क्वेश्चन, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। राधा अपनी कक्षा में पाठ्य सामग्री में जो आई व्याकरण और जो शब्द संपदा है, यानी कि जो शब्दों का भंडार है, इसकी व्याख्या करने के लिए विद्यार्थियों के घर की भाषा यानी कि जो उनकी मातृभाषा है या मुख्य भाषा का प्रयोग करती है और बाद में उनका अनुवाद करने में यानी बाद में उसको ट्रांसलेट करने में क्या काम करती है, मदद करती है। तो सुधा अपने विद्यार्थियों को अंग्रेजी सीखने में किस विधि का अनुसरण कर रही है? संरचनात्मक विधि, स्ट्रक्चरल मेथड, संप्रेषणात्मक विधि, भाषा शिक्षण, व्याकरण अनुवाद विधि या फिर आपकी प्रत्यक्ष विधि। बताओ सही आंसर क्या होगा, किसके साथ आप लोग यहां पर जा रहे हो, ठीक है बताओ भाई। अच्छा आ, Sania coaching centre Sachin sir, अरे गया ऊपर, एक सेकंड। Sachin sir आप जितना हम सबके लिए मेहनत कर रहे हो, हम भी टीचर बनकर आपके जैसे स्टूडेंट सब पर <laughs> मेहनत करेंगे। Thank you भाई, ठीक है, जो भी काम है अपने ईमानदारी से करना। किसके साथ जा रहे हो, कौन सा मेथड है भाई आपका, जल्दी से बताओ।
अच्छा बिल्कुल ठीक जा रहे हो, व्याकरण अनुवाद विधि, ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड। देखो सिंपल सी यार एक बात आ गई, यहाँ पे जो पाठ्य सामग्री में जो व्याकरण है, शब्द संपदा है, उसकी व्याख्या करने के लिए विद्यार्थियों की घर की भाषा का यूज कर दिया, यानी कि मातृभाषा का यूज हो गया। तो प्रत्यक्ष विधि में तो मातृभाषा का यूज ही नहीं होता। मातृभाषा का यूज किसमें होता है? व्याकरण अनुवाद विधि के अंदर यहाँ पर मातृभाषा का यूज होता है। अब जो आपकी संप्रेषणात्मक भाषा शिक्षण है, ये भी आपकी कैसी होती है? ये भी आपकी बाल केंद्रित होती है। कैसी होती है? ये भी आपकी बाल केंद्रित होती है, ठीक है। यहाँ पर कैसे होता है, बच्चा अपने परिवार से इस भाषा कम्युनिकेट करके, संप्रेषण करके जब भाषा को सीखता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो जिस विधि की बात हो रही है, जो यहाँ पर राधा यूज कर रही है, तो राधा थर्ड को यहाँ पर यूज कर रही है, सही आप लोगों ने बताया। नेक्स्ट क्वेश्चन अगली विधि से संबंधित आ गया, ये रहा अगला क्वेश्चन, अनुकरण विधि, ठीक है। अनुकरण का मतलब होता है कॉपी करना, यानी कॉपी करके किसी भाषा को जब सीखा जाता है तो आपका अनुकरण विधि, उसका प्रयोग करने से संबंधित कौन सा क्रम, कौन सा सीक्वेंस सही है। यार एक बार मैंने पहले भी बताया था आपको, क्या कैसे करते हैं हम, किसी भाषा चीज को सीखना है, कॉपी करना है तो उसका एक क्रम होता है, तो ये विधि बताती है क्या क्रम क्रम होता है, ठीक है। सबसे पहले आप लोग प्रत्यक्ष बोध यानी कि परसेप्शन लगाते हो, यार ये चीज सीखनी है, कैसे सीखनी है, किस प्रकार से सीखनी है, ठीक है, एक परसेप्शन बनाते हो किसी बारे में सीखने के लिए। फिर उसका अनुकरण यानी कि कॉपी करना आप लोग शुरू करते हो, ठीक है। कॉपी जैसा अगला करा रहा है वैसी सेम एज it is मैं भी कॉपी कर लूंगा, कुछ क्रिएटिविटी नहीं करूंगा, ठीक है। जब अगला ही करा रहा है तो मैं क्यों करूंगा। <laughs> उसके अलावा फिर उस पर प्रतिपुष्टि यानी कि फीडबैक देता है, क्या देता है? प्रतिपुष्टि यानी कि फीडबैक देता है, ठीक है, कि भाई सही से सीख भी है या नहीं सीखी है, या दोबारा कॉपी करूं, ठीक है। अगर दोबारा कॉपी करने की जरूरत है, चलो दोबारा से मैं और प्रैक्टिस कर लेता हूं, ड्रिल कर लेता हूं, यानी कि अभ्यास कर लेता हूं, ठीक है। ड्रिल का मतलब चलो और प्रैक्टिस और अभ्यास कर लेता हूं, ठीक है, और कॉपी करूंगा और नकल करूंगा। तो आंसर क्या हो जाएगा? फर्स्ट आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा। चलो भाई अगला देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, अगले के साथ आप लोग चलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ गया। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि एक शिक्षक श्यामपट यानी कि जो ब्लैक बोर्ड होता है उस पर स्पष्ट लेख में कुछ शब्द लिखता है, लिखती है, और विद्यार्थी उन शब्दों को अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखते हैं। तो निम्नलिखित में से कौन सी विधि वर्तनी सिखाने की इस तकनीक से मेल खाती है? खेल विधि, अभ्यास विधि, प्रतिलेखन विधि, ट्रांसक्रिप्शन मेथड या श्रुतलेख विधि, आर्टिकल मेथड। बताओ किसके साथ आप लोग यहां पर जाओगे, कौन सा मेथड आपका यहां पर सही हो जाएगा, ठीक है। किस मेथड के साथ आप लोग यहां पर जा रहे हो? अलग अलग के साथ फिर आज आप यहां पर जा रहे हो। हमें हो गया भाई पौने तीन घंटे हो गए क्लास लेते लेते। देखो यार सिंपल है, प्रतिलेखन विधि। प्रतिलेखन विधि के अंदर क्या होता है, जैसे टीचर है, अब मैं टीचर हूं, आप बच्चे हो मेरे सामने, तो टीचर क्या काम करता है, ब्लैक बोर्ड पे कुछ भी लिख देगा। क्या लिख देगा? ब्लैक बोर्ड पे कुछ भी लिख देगा। ब्लैक बोर्ड पे लिख देगा ये, ठीक है, ब्लैक बोर्ड पे लिख दिया। और वो कहता है कि लिखो इसे अपने कॉपी के अंदर लिखो, चलो लिखो इसे कॉपी के अंदर। या फिर वो क्या काम करता है, कोई भी उस कॉपी ले लेगा, पेज ले लेगा, ठीक है, और कॉपी कहाँ है, कॉपी वॉपी कोई मिल जाए, कॉपी लेने के बाद उसमें कहेगा चलो बच्चों लिखो अपनी कॉपी में लिख लिखो, तुम सब बेकार हो, बेवकूफ हो, ठीक है, सही से पढ़ भी नहीं रहे हो, आंसर भी नहीं दे रहे हो, सही से लिखो, कौन नहीं लिख रहा, हाँ भाई कौन नहीं लिख रहा, तस्लीम तुम नहीं लिख रहे, सबनम नहीं लिख रही, रानी नहीं लिख रही, ठीक है, खुशबू नहीं लिख रही, दीपाशिका, लिखो जल्दी से लिखो कि तुम ऐसे क्यों कर रहे हो। <laughs> तो जो टीचर बोर्ड पे लिखता है या जो टीचर अपना कॉपी में लिखता है और सेम उस बात को बच्चे अपने सब अपने कॉपी के अंदर लिखते हैं, रजिस्टर के अंदर लिखते हैं, तो आपका प्रतिलेखन विधि है। कैसा लेखन विधि है आपकी? प्रतिलेखन विधि है। थर्ड आंसर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। चलो आगे देखते हैं, अगली बात करते हैं अगली विधि की। यह आ गया सामने आपकी स्क्रीन पर अगली विधि के बारे में कि अध्यापक श्यामपट्ट यानी ब्लैक बोर्ड पर लिखता है, लिखती है, क्या लिखता है, वह पत्र लिखता है कि लड़के फुटबॉल खेलते हैं, राम सो रहा है। अब अध्यापक कर्ता एवं क्रिया के संबंध के आधार पर क्रिया के नियम की व्याख्या करता है, तो अध्यापक के द्वारा व्याकरण पढ़ने की किस विधि का प्रयोग किया जा रहा है वो आपको बताना है। आगमन विधि, निगमन विधि, प्रत्यक्ष विधि या फिर संरचनात्मक विधि। बताइए सही आंसर क्या होगा। अच्छा मैं एक विधि और लिखता हूं, बताओ, भाषा संसर्ग विधि। ए बी डी की जगह मुझे नाम बताओ कौन सी विधि हो जाएगी, भाषा संसर्ग विधि। मुझे विधियों के नाम लिखकर बताओ, इस बार ए बी सी डी मत लिखना, विधियों के नाम लिखकर बताओ कौन सी विधि हो जाएगी, ठीक है। तो ठीक ठाक रहिए आप, अभी सीटेट के <laughs> बच्चों के सभी पास कराना है। अरे भाई <laughs> तबीयत खराब कौन करना चाहता है, ठीक है। कौन सी विधि हो जाएगी, किसके साथ आप लोग जाना चाहते हो? देखिए आगमन विधि, व्याकरण सिखाने का सबसे बढ़िया जो मेथड होता है कौन सा होता है? व्याकरण सिखाने का जो आपका मेथड होता है आगमन और निगमन होता है। कौन सा होता है? व्याकरण सिखाने का जो मेथड होता है आगमन विधि और निगमन विधि, इंडक्टिव मेथड, डिडक्टिव मेथड, जिनको सीडीपी मैराथन क्लास के अंदर मैंने डिटेल में आपको बताया हुआ था। लेकिन अगर बात आ जाए आपके सामने प्राइमरी लेवल पर बात आ जाए कि प्राइमरी लेवल पर बच्चों के लिए आ, आ, व्याकरण सिखाने का कौन सा मेथड बढ़िया होता है, तो अगर बच्चों को प्राइमरी लेवल पर उसको व्याकरण सिखानी है तो आपका आगमन विधि आ जाएगा, जो आपकी उदाहरण से नियम की ओर चलती है, क्योंकि नियम निगमन विधि आपके नियम से उदाहरण की ओर चलती है। आगमन के अंदर पहले हम बच्चों को एग्जाम्पल देंगे फिर उसको नियम बताएंगे, इसलिए तो आपकी प्राइमरी लेवल पर कराई जाती है। और उससे आगे की अपर प्राइमरी क्लास पर आपकी पहले बच्चों को नियम बताया जाता है फिर उसके उदाहरण को लेकर जा, जाया जाता है, मतलब जो आगे की क्लास यहाँ पर चलती जाती है, ठीक है। अब देखिए इसके अंदर एक आपकी भाषा संसर्ग विधि भी है। अब देखो प्रत्यक्ष विधि तो यार आपकी होने से रही, क्योंकि इसके अंदर तो व्याकरण नहीं सिखाया जाता, सीधे ही सिखाई जाती है। संरचनात्मक विधि भी आपकी नहीं हो जाएगी, क्योंकि आपकी एक स्ट्रक्चर वे में इस बच्चों को हम नहीं सिखा सकते, ठीक है, इतनी क्लास के बच्चों को। भाषा संसर्ग विधि में जब हम कोई उसको कविताओं के माध्यम से या गद्य पद के माध्यम से जब उसको व्याकरण की रचना देते हैं गद्य पद के माध्यम से, तो उसको व्याकरण की रचना देते हैं, तब आपकी भाषा संसर्ग विधि यहाँ पर मानी जाती है। बट ऐसा गद्य पद तो कुछ है ही नहीं जिसके माध्यम से हम बच्चों को व्याकरण सिखा सके, क्योंकि छोटी क्लास में हमें बच्चों को सीधे व्याकरण नहीं सिखा सकते। अगर एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए देखते काट देना। हमें बच्चों को व्याकरण सिखानी है गद्य पद के माध्यम से, कविताओं के माध्यम से, क्योंकि छोटा बच्चा उसमें बहुत इंटरेस्ट लेता है कहानी कविताओं में, ठीक है। व्याकरण को नहीं जानेगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, स्क्रीन पर आ गया, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। भाषा की अध्यापिका वाक्य प्रतिरूपों यानी जो सेंटेंस के जो पैटर्न होते हैं इसके दोहराव पर अधिक बल दे रही है बजाय कि उनके अर्थ समझने पर, कि तो वह किस विधि का विधि का यूज कर रही है। सेंटेंस के प्रतिरूप पर क्या बल दे रही है, ठीक है, क्या दे रही है, ध्यान, हाँ, Sachin sir मस्त करा रहे हैं, Sachin sir मस्त करा रहे हैं, बोलो इस वाली बात को, Sachin sir मस्त करा रहे हैं, Sachin sir मस्त करा रहे हैं, कई कई बार बोलो इस बात को, ठीक है। तो सेंटेंस के पैटर्न पर दोहराव पर अधिक बल दे रही है, बोलो इसको कई कई बार, लिखो इसे कई कई बार, ये बात आपको कई कई बार कहनी है। अर्थ मत समझो कोई भी, मस्त क्यों करा रहे, बढ़िया क्यों पढ़ा रहे हैं, ये क्यों करा रहे, ये नहीं समझना तुमको, बस लिखो इसको, बोलते जाओ, बोलो इसको ज्यादा से ज्यादा। तो किस विधि का यूज कर रहा है यहाँ पर, क्या ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड है, सर्वे भाषिक विधि है, या परिस्थिति के अनुसार उपागम है, या फिर संप्रेषणात्मक उपागम है। संप्रेषण तो यहाँ पर होगा, बोलो इसको, Sachin sir मस्त पढ़ा रहे, बढ़िया पढ़ा रहे, बोलते जाओ बोलते जाओ, ठीक है। तो व्याकरण अनुवाद विधि ये तो आपकी होने से रही, तो संप्रेषणात्मक हो रहा है, लेकिन अगर आप लोग देखोगे सेकंड ऑप्शन, अगर आप लोग देखोगे इसके अंदर सेकंड ऑप्शन, सुनो और बोलो, इसके अंदर यही तो होता है सर्वे भाषिक विधि के अंदर, सुनो और बोलो, तो इसको सुनो, Sachin sir मस्त पढ़ा रहे, बढ़िया पढ़ा रहे, और बोलो <laughs> तो ये आपकी सर्वे भाषिक विधि हो जाएगी, सेकंड आंसर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। अच्छा भाई, अब आ गए आपके सामने कुछ मनोवैज्ञानिक आगे, इनके ऊपर हम एक एक करके अब बात कर लेते हैं, और ईश्वर भी उठा दे थोड़ा सा रेस्ट में ले लेता हूँ, उसके बाद फिर मैं बात करता हूँ इसके ऊपर, ठीक है। ये उठा दे यहाँ से। अब एक एक करके भाषा मनोवैज्ञानिकों के ऊपर हम लोग बात करेंगे, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत हुई आपको? ठीक है, <laughs> लिखना शुरू कर दिया है सर, हिंदी आज अच्छे से समझ गई। देखो जो हिंदी की जो पैडागोजी है ना, बहुत बढ़िया लेवल की आती है, और बढ़िया लेवल को फिर मतलब जैसे ऑनलाइन पेपर जब इसका आया तो बड़ा इंटरेस्टिंग लगा कि अच्छा लेवल इस बार आया। वो कबाड़ सी जो आ रही थी हर बार <laughs> सिंपल से क्वेश्चन आते थे, एक मैराथन के लास्ट डेढ़ घंटे की ले ली, उसी में से पेपर आ जाता था, गिने चुने टॉपिक थे। इस बार जबरदस्त आई जब से पेपर ऑनलाइन आया, तो मुझे भी बहुत सी चीज़ें पढ़नी पड़ेगी, एनसीईआरटी पढ़ा, उसके कुछ प्रारूप के वगैरह पढ़े, ठीक है। तो बहुत सारी चीज़ें मैंने इसके बारे में पढ़ी, लेकिन कुछ भी अभी भी कुछ एक दो ऐसे टॉपिक है जो मतलब कुछ ना कुछ एग्जामिनर पूछ लेता है, तो उसकी गारंटी तो कोई भी नहीं ले सकता, लेकिन जिस प्रकार की मैंने आपको हिंदी बताई है ना, तो आपको डेफिनेटली आपके एग्जाम में पूरी हेल्प करेगी, ठीक है। चलो बात कर लेते हैं।
एक एक करके इन भाषाविदों के बारे में। सर प्रगति मिश्रा सो रही है, आदर्श मिश्रा, ये कौन है भाई, सिस्टर है तुम्हारी? आगे देखो भाई, नोम चॉम्स्की के ऊपर हम बात करते हैं। नोम चॉम्स्की ने जो अपना भाषा का सिद्धांत दिया, नोम चॉम्स्की ने जो अपना भाषा सिद्धांत दिया, इन्होंने भाषा सिद्धांत के अंदर क्या बातें बताई, जरा हम उसके ऊपर एक एक करके नजर डाल लेते हैं, ठीक है। देखिए नोम चॉम्स्की जो कहते थे, नोम चॉम्स्की कहते थे कि बच्चों में भाषा सीखने की जन्मजात क्षमता होती है। क्या होती है? बच्चों में भाषा सीखने की, भाषा सीखने की जन्मजात क्षमता होती है। कैसी क्षमता होती है? जन्मजात क्षमता, by innate ability, by innate ability होती है, ठीक है। प्रत्येक बच्चा जन्म के साथ ही भाषा सीखने के कौशल के साथ पैदा होता है। इसके लिए इन्होंने एक टर्म यूज दी कि बच्चों का जो माइंड होता है, इसके अंदर इन्होंने एक डिवाइस बताया कि आपके और हमारे सभी के अंदर ये डिवाइस था। इस डिवाइस का नाम था आपका एल ए डी। क्या नाम था इस डिवाइस का? L E D. L का मतलब होता है आपका लैंग्वेज, एल का मतलब होता है आपका लैंग्वेज, ए का मतलब होता है आपका एक्विजिशन, ए का मतलब होता है आपका एक्विजिशन, और डी का मतलब होता है आपका डिवाइस, ठीक है, जिसको आप लोग कहते हो भाषा अर्जन उपकरण। ये हमारे और आपके माइंड के अंदर, हर बच्चे के माइंड के अंदर एक ही डिवाइस होता है, एलईडी जिसको बोला जाता है। इसकी मदद से हम किसी भी भाषा को यूं ही सीख जाते हैं, प्राकृतिक रूप से सीख जाते हैं। कैसे सीख जाते हैं? इसकी मदद से हम किसी भी भाषा को अपने आप ही यानी कि स्वाभाविक रूप से सीख जाते हैं, प्राकृतिक रूप से सीख जाते हैं। हमारे सभी के अंदर ये वाला डिवाइस था आपका, ठीक है। और इस डिवाइस की हेल्प से ही बच्चा क्या काम करता है, किसी भी भाषा के नियमों को जान जान लेता है अपने आप ही, ठीक है। बाय बर्थ ही उसके साथ उसकी ये एबिलिटी होती है, क्षमता होती है, जिसके लिए इन्होंने एक टर्म दी सार्वभौमिक व्याकरण। क्या टर्म दी इन्होंने? दी एक टर्म सार्वभौमिक व्याकरण, जिसको बोला जाता है यूनिवर्सल ग्रामर, जिसको बोला जाता है यूनिवर्सल ग्रामर, ठीक है, जिसकी मदद से बच्चा जो उसकी भाषा सीखता है पहली, उसको अपने आप ही सीख जाता है। तो ये वाली बात आपके नोम चॉम्स्की ने यहाँ पर बताई थी। उसके अलावा चॉम्स्की ने भाषा के जो अपने कुछ लेवल बताए थे, तो दो प्रकार के लेवल बताए थे कि बच्चा किस प्रकार से कोई भाषा को सीखता है। एक बताया था इन्होंने डीप लेवल, एक बताया था इन्होंने आपका सरफेस लेवल, ठीक है, ये आपकी गहरी संरचना, ये बताई थी आपकी गहरी संरचना, और ये बताई थी आपकी सतही संरचना। देखो जब कोई भी बच्चा किसी भाषा को सीखता है तो अगर ऊपरी ऊपरी तौर पर सीख रहा है, मोटी मोटी बात जानना है उसके बारे में, जैसे मान लीजिए आज कोई मैराथन क्लास देख रहा है और बस मोटी मोटी जा, बात जानना है, पक्का लुढ़केगा एग्जाम के अंदर, क्योंकि एग्जाम ऊपरी ऊपरी बात जानने का नहीं है, डिटेल से समझने का है, जो चीजें मैं बता रहा हूँ, समझा रहा हूँ, एक्सप्लेन कर रहा हूँ। तो सरफेस लेवल पर आपको कोई भाषा नहीं सीखनी, ठीक है। तो सरफेस लेवल पर मोटी मोटी बातों को बस यहाँ पर जानता है जो बच्चा जानता है। लेकिन अगर कोई बच्चा गहनता से पढ़ रहा है, गहनता से पढ़ रहा है, गहनता से समझ रहा है, गहनता से अंदर से डिटेल में सभी परिप्रेक्ष्य के बारे में जानना है, तो आपका हो जाता है डीप लेवल। और कोई बच्चा अगर डीप लेवल के अकॉर्डिंग किसी भाषा को सीखता है तो उसको लंबे समय तक याद भी रहती है और उसमें अच्छा वो निपुण भी बन जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार जो आपके नोम चोम्स्की थे, इन्होंने भाषा के बारे में ये चीज बताई जो मैंने आपको सामने यहाँ पर डिस्कस कर दिया, ठीक है, बिल्कुल ठीक बात है। आगे बात करते हैं अगले आगे वाइगोत्स्की। अब देखिए भाई, वाइगोत्स्की की पूरी थ्योरी मैंने आपको सीडीपी वाली महामैराथन के अंदर कराई हुई है, जो उन्होंने सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत दिया, और उसी के अंदर मैंने आपको बताई थी कि वाइगोत्स्की ने क्या कहा था। वाइगोत्स्की ने जो सबसे महत्वपूर्ण माना था वो भाषा को सबसे महत्वपूर्ण माना था। किसको? भाषा को, समाज संस्कृति के अलावा भाषा को भी। तो यार इनकी पूरी थ्योरी मैंने कराई हुई है, एक बार जाके देख लीजिए, आपको पूरा समझ में आ जाएगी, दोबारा रिपीट कराने का कोई फायदा नहीं बनता, ठीक है। उसके अलावा अगर हम बात करें पियाजे की, भाई उस सीडीपी के महामैराथन के अंदर पियाजे की भी पूरी थ्योरी कराई हुई है। पियाजे ने भाषा को इंपॉर्टेंट नहीं माना, इन्होंने चिंतन को इंपॉर्टेंट माना। जिन बच्चों ने महामैराथन देखी होगी वो समझ भी गए होंगे। इनकी दोबारा इनकी भी कराऊंगा, एक घंटा खा जाएगी, कुछ फायदा नहीं है, क्योंकि आज की वीडियो के अंदर, आज के मैराथन के अंदर मैं वो आपको वो चीजें करा रहा हूँ जो आपकी लैंग्वेज पेडागोजी के लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है। अगर इनकी बार बार मैं आपको थ्योरी कराऊंगा रिपीट हो जाएगा। तो इन्होंने भाषा को महत्वपूर्ण नहीं माना, वाइगोत्स्की ने भाषा को महत्वपूर्ण माना, इन्होंने चिंतन को महत्वपूर्ण माना। अगली बात करें स्किनर की, हाँ स्किनर के बारे में बता देता हूँ, भाषा के बारे में सिर्फ इनका एक ही स्टेटमेंट आता है, अदरवाइज ये आपके सीडीपी में भी नहीं आते। और लैंग्वेज के अंदर ये स्किनर साहब का स्टेटमेंट होता है कि जो बच्चे होते हैं, बच्चे अनुकरण के माध्यम से ही भाषा सीखते हैं। किसके? अनुकरण, या लिख सकते हो drill and practice, drill and practice, कि जो बच्चे होते हैं, बच्चे जो होते हैं अनुकरण के माध्यम से ही, अनुकरण के माध्यम से ही भाषा सीखते हैं। अब देखो जब छोटा बच्चा रहता है ना, तो छोटा बच्चा को हम भाषा कैसे सिखाते हैं? ऐसे नहीं, ऐसे बोल, ठीक है, ऐसे नहीं जैसे तुम्हारे पापा बोल रहे ऐसे बोल, अरे बेटा ऐसे बोला, और बोल और बोल, उसको एनकरेज करते हैं कि ऐसे कॉपी कर करके बोल, ठीक है, क्योंकि छोटा बच्चा जो होता है एनकरेज करके ज्यादा सीखता है। तो ये आपके स्किनर के बारे में होगी।
जिम कमिंस, ठीक है, अभी जिम कमिंस के क्वेश्चन आएंगे, जिम कमिंस के बारे में आप लोग समझ जाओगे, सीएलपी और जो बीआईसीएस है, ठीक है, जो बेसिक इंटरपर्सनल कम्युनिकेटिव स्किल है, अभी इनके क्वेश्चन आते हैं, जैसे आपके स्टीफन क्रेशन भी हो गए, उन क्वेश्चन के माध्यम से आप इनकी थ्योरी को समझ जाओगे। स्टीफन क्रेशन के ऊपर मैंने डिटेल में बताई हुई है, अगर आपको देखने हैं यूट्यूब पर सर्च मार लेना, स्टीफन क्रेशन आ जाएंगे, दो दो बार मैं आपको बता चुका हूं। अगर वो भी नहीं देखना चाहते तो एक क्वेश्चन को देख लो जो इनसे संबंधित है, तो भी आपका काम हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन के ऊपर नजर डाल लेते हैं, ये रहे क्वेश्चन जो आपके सामने आ गए, जो इन भाषा मनोवैज्ञानिकों से संबंधित है। निम्नलिखित में से कौन सा विचार जो आपका भाषा विज्ञानी है नोम चोमस्की, उसके द्वारा प्रस्तावित सिद्धांतों के विपरीत है? यार देख लेना उस महामैराथन को, ठीक है, तो उसके अंदर आपको एक क्लियर है, वरना बार बार कराऊंगा तो बड़ी हो जाएगी, ठीक है। बताओ कौन इनके द्वारा प्रस्तावित सिद्धांत के विपरीत है, अपोजिट है। मनुष्य के पास भाषा को प्राप्त करने की एक सहज क्षमता होती है, बिल्कुल होती है, तो पॉजिटिव है, विपरीत नहीं, विपरीत नहीं है, ये तो अनुकूल है। बच्चे अनुकरण और प्रबलन यानी कि रिइंफोर्समेंट के माध्यम से भाषा सीखते हैं, ये आपका नेगेटिव है। अनुकरण की बात होगी, रिइंफोर्समेंट की बात होगी, इसके बारे में आपके स्किनर बात करते हैं, जो मैंने ऊपर आपको बताया, तो ये आपका नेगेटिव है और नेगेटिव का भाई आंसर नेगेटिव है। भाषा सीखने के लिए एक महत्वपूर्ण काल होता है, बिल्कुल ठीक बात है, जिसके बारे में बात करते हैं, पॉजिटिव है, शुरुआत में जो बच्चा सीखता है। भाषा, सभी भाषाओं में कुछ सामान्य संरचना और विशेषता होती है, बिल्कुल ठीक होती है, ये सिर्फ आपका नेगेटिव है चोम्स्की के अकॉर्डिंग, और नेगेटिव का भाई आंसर नेगेटिव सही हो जाएगा। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन आपके स्टीफन क्रेशन से जुड़ा हुआ आ गया। स्टीफन क्रेशन के अनुसार यदि शिक्षार्थी आई अवस्था में है तब भाषा अर्जन उस स्थिति में होगा जब शिक्षार्थी को डैश दिया जाए जो आई प्लस वन स्तर से संबंधित है। देखो मैं आपको समझा देता हूं स्टीफन क्रेशन के बारे में, तो यह चीज आपको क्लियर हो जाएगी। ये रहे आपके स्टीफन क्रेशन। अब देखिए स्टीफन क्रेशन ने सिंपल से समझना, दो से तीन मिनट लगेगी बस और पूरी थ्योरी आपको समझ में आ जाएगी, ठीक है। स्टीफन क्रेशन आपके सामने दिख रहे हैं, ये भी आपके एक भाषाविद थे। इन्होंने बताया द्वितीय भाषा अर्जन के बारे में कि जो बच्चा होता है अपनी जो दूसरी भाषा होती है ना उसको भी अर्जित कर लेता है। जैसे हमारी जो पहली भाषा होती है मातृभाषा होती है, मेरी मेरी बातों पर ध्यान रखना बस, ठीक है, लिख नहीं रहा हूं मैं कुछ। जैसे हम अपनी मातृभाषा को अर्जित कर लेते हैं, जो हमारी मातृभाषा है, जैसे हिंदी हमारी मातृभाषा है, इसको हमने अर्जित कर लिया, ठीक उसी प्रकार से बच्चा दूसरी भाषा को भी अर्जित कर लेता है। अब मान लीजिए हम हिंदी के साथ हमारी फैमिली के अंदर कोई व्यक्ति ऐसा है या दो तीन लोग ऐसे जो इंग्लिश भी बहुत अच्छी तरीके से बोलते हैं, या बच्चे उसके इंग्लिश में सिर्फ इंग्लिश इंग्लिश बोली जाती है, तो बच्चा वहां पर उसको एक्वायर करके दूसरी भाषा को अर्जित कर लेता है। तो उसके बारे में इन्होंने सिद्धांत दिया द्वितीय भाषा अर्जन का कि बच्चा अपनी दूसरी भाषा को भी एक्वायर कर लेता है, जिसके लिए इन्होंने पांच हाइपोथेसिस, पांच परिकल्पनाएं बताई। परिकल्पनाएं का मतलब होता है, हाइपोथेसिस का मतलब होता है अनुमान लगाना। क्या मतलब होता है अपना इसके अंदर होता है आपका अनुमान लगाना, ठीक है। तो ये पांच हाइपोथेसिस के अंदर देखिए कि बच्चा अपना एक्विजिशन लर्निंग के माध्यम से सीखता है, अर्जन अधिगम के माध्यम से, फिर उस भाषा को मॉनिटर करता है कि जो भाषा सीख रहा है, अर्जित कर रहा है, उसके अंदर कमी तो नहीं है, कहाँ यूज कर रहा है, नेचुरल ऑर्डर में एक प्राकृतिक रूप से उसमें सीख रहा है। और जो यहाँ पर आपका क्वेश्चन की डिमांड है इनपुट हाइपोथेसिस, यानी कि आपकी निवेश परिकल्पना, और ये थ्योरी आपको डिटेल में समझनी है, यूट्यूब पर मेरे मिल जाएगी, पूरा डिटेल में समझा रखी है। निवेश परिकल्पना यानी कि इनपुट हाइपोथेसिस, जहां पर आपको एक वर्ड आ रहा है कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट आई प्लस वन, ये आपको दिख रहा है ना आई प्लस वन, तो आई पर होता है यहाँ पर बच्चा, जैसे यहाँ पर आप लोग हो तो आई पर हो, यहाँ पर आप लोग बच्चे हो जिनको यहाँ पर भाषा सीखनी है, ये हिंदी पैडागोजी या दूसरी लैंग्वेज पैडागोजी सीखनी है क्योंकि मुश्किल आ रही है, तो आई हो यहाँ पर आप लोग। और वन में हो जाएगा आपका रिसोर्स यानी कि संसाधन, जैसे हो गया आपका यहाँ पर टीचर, यानी मान लीजिए हो गए यहाँ पर आपके Sachin sir. तो यानी कि जब बच्चे की जो भाषा का क्षमता है उसको कुछ संसाधनों के माध्यम से उस क्षमता को, उस लेवल को हम ऊपर बढ़ाते हैं, तो ये आपका इनपुट हाइपोथेसिस यानी निवेश परिकल्पना, या आप लोग कह सकते हो जब हम उसको देते हैं बोधगम्य निवेश देते हैं, जो मैंने शुरुआत में आपको भाषा शिक्षा के अवधारणा के बारे में बताया, जिसको कहा जाता है आपका बोधगम्य निवेश। और ये बोधगम्य निवेश देने चाहिए भाषा के अंदर, बिल्कुल ये बच्चों को बोधगम्य निवेश देने चाहिए ताकि हम बच्चे की भाषा का जो स्तर है उसको यहाँ पर बढ़ा सके। अफेक्टिव फिल्टर जो उसके इमोशन से जुड़े हैं वो मोटिवेट रहे, सेल्फ कॉन्फिडेंस रहे, एंजाइटी से दूर रहे, और अफेक्टिव फिल्टर कम होने चाहिए आपके, ठीक है। ये सब मैंने आप, मैं आपको पहले बता चुका हूं। क्वेश्चन कह रहा है कि बच्चा अगर आपका जो आई प्लस वन स्तर से संबंधित है तो उसको किस प्रकार के निवेश देने हैं, पर्याप्त निवेश, अबोधगम्य निवेश या बोधगम्य निवेश, उसको देने हमें बोधगम्य निवेश, ताकि हम उसके स्तर को क्या काम कर सके, बढ़ा सके। राइट आंसर थर्ड यहां पर आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपको दिया हुआ है। क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, एक शिक्षक हर दिन निम्नलिखित गतिविधि का आयोजन करता है, वह क्लास को पांच के समूह में बांटता है, ठीक है, और समूह में बातचीत के लिए कुछ दिन प्रतिदिन के कार्यों के विषय को देता है, और बाद में वह प्रत्येक समूह से एक को उठाता है और दूसरे समूह को पूरी कक्षा की गतिविधि के रूप में बातचीत करने के लिए पूछता है। वह क्या प्रचार करने की कोशिश कर रहा है, BICS यानी कि बेसिक इंटरपर्सनल कम्युनिकेटिव स्किल, या फिर आपका CALP यानी कि कॉग्निटिव एडवांस लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी। दो प्रकार की जो आपकी लैंग्वेज है, जो मैंने आपको बताया कि अभी आपका जिम कमिंस, ठीक है, मैं लिख देता हूं इसको, जिसके बारे में आपने आपके बताया जिम कमिंस ने, जिसके बारे में आपने बताया जिम कमिंस ने, तो दो प्रकार की भाषा बताई, BICS और एक आपकी बताई CALP बताई, ठीक है, इन दो को छोड़ दो। तो इन्होंने दो प्रकार की भाषा बताई जो आपके जिम कमिंस थे, ठीक है। इन्होंने बताया कि जो बच्चे की रोजमर्रा की जो भाषा होती है, जो बच्चे की रोजमर्रा की यानी कि जो बच्चे की डेली लाइफ की जो भाषा होती है, जो बच्चे की जो डेली लाइफ की भाषा होती है, डेली की जो भाषा होती है वो आपकी बी आई सी एस होती है, जो हम लोग डेली यूज में करते हैं, यानी कि जो अपनी अनौपचारिक भाषा हम लोग बोलते हैं, क्या बोलते हैं, जो हमारी अनौपचारिक भाषा होती है, अनऑफिशियली लैंग्वेज होती है, जिसके अंदर व्याकरण का कोई महत्व नहीं होता, ठीक है। जैसे हम अपने दोस्त यार से पूछते हैं और भाई क्या हो रहा है, कुछ नहीं भाई, कुछ नहीं हो रहा, टाइम फूट रहा है, काट रहे हैं टाइम को, ठीक है। दूसरा पूछता है और भाई क्या क्या हालत है रे, ठीक है, वो कहता है कुछ नहीं बस ऐसे यार काट रहे, हम भी काट रहे, पता नहीं क्या काट रहे, लेकिन दोस्त समझ जाते हैं कि टाइम को काट रहा है, ठीक है, यानी अपना वही जिंदगी चल रही है जैसे पहले की तरह चल रही थी। तो रोजमर्रा की भाषा है अपनी बी आई सी एस। अगर मैं बात करूं सी एल पी की, तो सी एल पी की जो भाषा होती है ये होती है आपकी ऑफिशियल लैंग्वेज होती है, ये होती है आपकी ऑफिशियल लैंग्वेज होती है जो आपके स्कूल कॉलेज या जहां पर भी आप लोग काम करते हो वहां पर बोली जाती है, जिसके अंदर आपके व्याकरण की जरूरत पड़ती है, जिसके अंदर आपके व्याकरण की जरूरत पड़ती है। अब ऑफिस के अंदर तो आप जाके ये नहीं कह सकते, मान लीजिए आपका, आपका बॉस पूछे और भाई क्या हो रहा है, तो आप लोग कहते हो बस काट रहे टाइम, तुम बताओ तो तेरे क्या हाल है, ठीक है, और कल पार्टी वार्टी करी थी <laughs> तो आप लोग ऐसे नहीं बोल सकते। तो आपकी कैसी होती है, ऑफिशियल लैंग्वेज होती है जो आपकी सी एल पी होती है। अब क्वेश्चन में वो क्या कह रहा था, जो यहाँ पर टीचर है दिन प्रतिदिन के कार्य से संबंधित उसको काम दे रहा है, गतिविधि दे रहा है, प्रश्न पूछने के लिए कह रहा है, तो किस प्रकार के वो प्रचार करने की कोशिश कर रहा है, बेसिक या सीएलपी आपकी, ओ बेसिक कह रहा हूँ बीआईसीएस, तो आपकी बेसिक इंटरपर्सनल आपकी कम्युनिकेटिव स्किल हो जाएगी। फर्स्ट आंसर आपका सही हो जाएगा और आप लोग फर्स्ट के साथ यहाँ पर जा रहे हो। अगला देखते हैं भाई, अगला आ गया आपके प्रश्नों के प्रकार। अब प्रश्नों के प्रकार के ऊपर नजर डाल लेते हैं जरा। सौरभ जब तक मुझे इसके अंदर पानी दे, प्रश्नों के प्रकार के ऊपर हम लोग नजर डालते हैं, ठंडा हो जाएगा ना। चलो भाई, प्रश्नों के प्रकार के ऊपर कौन कौन से प्रश्नों के प्रकार है? बोधात्मक प्रश्न, विकासात्मक प्रश्न, पुनरावृत्त्यात्मक प्रश्न, परिचयात्मक प्रश्न और कालांतरित प्रश्न कौन कौन से होते हैं जरा मैं आपको बता देता हूं। देखिए पहले मैं बात करूं बोधात्मक प्रश्न, किसकी बात करूं? बोधात्मक प्रश्न की बात करूं। वे प्रश्न जो बच्चे से पाठ खत्म करने के बाद पूछे जाते हैं कि बच्चे को समझ में आया है या नहीं आया। विकासात्मक प्रश्न जो बच्चे के विकास से उसकी एबिलिटी को यहाँ पर बढ़ाने के लिए क्वेश्चन किए जाते हैं, जो मैं आपसे बार बार बीच बीच में करता रहता हूँ, इसके बारे में पता है, इसके बारे में पता है, बताओ साहित्य के कितने स्तर होते हैं, कुछ भी आपसे पूछ लूं या चैप्टर से संबंधित आपको और एक्स्ट्रा चीजें बता रहा हूँ, भाई ये पेपर में आया था, ये भी पेपर में आया था, आपसे पूछ रहा हूँ। पुनरावर्त्यात्मक प्रश्न जो क्वेश्चन आपके रिपीट होते रहते हैं, ठीक है, पाठ की पुनरावृत्ति के लिए जो आपके पूछे जाते हैं पुनरावर्त्यात्मक प्रश्न। परिचयात्मक प्रश्न जो आपके शुरुआत में इंट्रोडक्टरी क्वेश्चन होते हैं, जो इंट्रोडक्शन के लिए पूछे जाते हैं, जो मैंने आपसे कहा भाई आज मैं आपको हिंदी पैडागोजी कराऊंगा, लैंग्वेज पैडागोजी कराऊंगा, ये क्वेश्चन इसके अंदर आज मैं आपको कराने वाला हूँ, ये कंसेप्ट आपको कराने वाला हूँ। तो मैंने आपको परिचयात्मक प्रश्नों के बारे में बता दिया कि कौन कौन से टॉपिक आते हैं। कालांतरित प्रश्न, कालांतरित प्रश्न वे होते हैं जो टीचर मौन पठन के बाद, जो टीचर मौन पठन के बाद जिस प्रकार के क्वेश्चन को पूछता है बच्चों से, ठीक है, वो आपके कालांतरित प्रश्न होते हैं। जैसे मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूं, उसके बाद क्या काम करता हूं, थोड़ी देर के लिए रुक जाता हूं ताकि आप लोग उसका आंसर दीजिए। तो आपके कालांतरित प्रश्न होते हैं जो मौन पठन के बाद बच्चों से यहाँ पर पूछे जाते हैं।
अब देखते हैं। तो आप खाना खा लीजिए। अब क्या टाइम खाना खाने का, आज मैराथन को करते हैं। देखिए अब क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है। एक शिक्षक एक पाठ्य वस्तु पर आधारित निम्लांग निम्नलिखित प्रश्नों का निर्माण करता है, तो प्रश्नों के प्रकार का क्या नाम होगा, जरा उसके बारे में बात करते हैं। कल्पना कीजिए, कर ली भाई कल्पना कि आप कहानी में आगंतुक है। अब <laughs> ऐसे ऐसे शब्द आ जाते हैं, कोई कोई शब्द ऐसा आता है बड़ा खतरनाक आ जाता है, बच्चा तो इसकी बस ये समझ में आ जाता है इसका मतलब क्या है। अब पहले बताओ मुझे आगंतुक का मतलब बता दो। आप लोग कहानी में एक आगंतुक हो तो उस दिन की शाम के बारे में अपने अनुभव को याद करते हुए दैनिक डायरी लिखते हो, तो ये किस प्रकार का प्रश्न है? वर्णनात्मक प्रश्न है, बहिर्वेशित प्रश्न है, विचारणोन्मुखी प्रश्न है, या फिर विश्लेषणात्मक प्रश्न है? बताइए सही आंसर क्या हो जाएगा, किसके साथ आप लोग जाओगे? बताओ बताओ किसके साथ जा रहे हो? ठीक है, देखो जो इसने दे दी ना बहिर्वेशित प्रश्न। अब देखो यार ये इसने एग्जामिनर ने क्या काम करा, दो बार इस टर्म को इसने दिया, ठीक है, बहि जो आपकी बहिर्वेशित प्रश्न है दो बार इसको दिया, ठीक है। मैंने भी सोचा यार ये कौन सा प्रश्न आ गया, ठीक है, तो प्रश्नों का पहली बार मैंने देखा, ये ऑनलाइन एग्जाम में पूछा था। पता है कौन से प्रश्न होते हैं? एक्स्ट्रापोलेटिव क्वेश्चन। <laughs> कौन से क्वेश्चन होते हैं? ये होते हैं आपके एक्स्ट्रापोलेटिव क्वेश्चन होते हैं। अब बताओ यार, ऐसी ऐसी डिफिकल्ट हिंदी के वर्ड पूछ लेता है एक्स्ट्रापोलेटिव क्वेश्चन। और एक्स्ट्रापोलेटिव मैंने आपको कई बार बता चुका हूं, जहां पर दूसरों की जगह पर खुद को रखकर अनुमान लगाते हैं, दूसरों की जगह स्वयं को रखकर कल्पना करी जाती है, ठीक है। तो आपके एक्स्ट्रापोलेटिव क्वेश्चन होते हैं। जैसे आप पर कल्पना की जा रही है कि आप कहानी में आगंतुक है तो उस दिन की शाम के अपने बारे में लिखिए, तो आपके कैसे हो जाएंगे? एक्स्ट्रा पोलिटिव आपके क्वेश्चन हो जाएंगे, ठीक है। आगंतुक मतलब आने जाने वाले जो आपके आगंतुक है, ठीक है। तो कैसे हो जाएंगे भाई आपके एक्स्ट्रापोलेटिव क्वेश्चन हो जाएंगे। इसने इस वर्ड को थोड़ा डिफिकल्ट दे दिया तो इस वजह से शायद आप इसके अंदर फंस गए होंगे, वरना अदरवाइज इसके अंदर कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। आप सी के साथ जा रहे हो, नहीं ये आपका एक्स्ट्रापोलेटिव क्वेश्चन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपको दिया हुआ है। क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि श्री रवि ने एक जांच पत्र बनाया, अच्छा जी, और उस पर अधिकतर प्रश्न पाठ्यक्रम या जांच के उद्देश्य उद्देश्य से मेल नहीं खाते हैं, तो श्री रवि के जांच पत्र में किस बात की भाई कमी रहेगी? <laughs> अब उसने जांच पत्र बनाया, जैसे मान लीजिए आपके सीबीएसई वालों ने एक जांच पत्र बना लिया, क्या बना लिया? जांच पत्र, कि भाई 150 में से 90 नंबर का क्वेश्चन आएगा और ये उन्होंने सिलेबस दे दिया, सब्जेक्ट दे दिए, मान लीजिए सीडीपी दे दिया, लैंग्वेज दे दी, सोशल साइंस, साइंस जो भी मतलब आपके हो तो ये दे दिया। और उसने क्या काम करा, आउट ऑफ द जाके मतलब सिलेबस जाकर क्वेश्चन पूछ लिए, यानी ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जो आपके सिलेबस के बाहर आ गए। क्या आ गए? सिलेबस के बाहर आ गए। यही तो कह रहा है ना कि अधिकतर प्रश्न पाठ्यक्रम या जांच के उद्देश्य से मेल नहीं खाते।
यानी उसने सिलेबस के बाहर के क्वेश्चन पूछ लिए। ऐसा आपके एग्जाम में नहीं करेगा, टेंशन मत लो, ठीक है। तो यहां पर पूछा है उसके जांच पत्र में किस चीज की कमी रहेगी, आभासी वैधता, विषय वस्तु की वैधता, विश्वसनीयता या भेदमूलक यानी कि पक्षपातपूर्ण सूची उसने बनाई। देखो पक्षपातपूर्ण सूची तो नहीं बनाई, क्योंकि अगर आउट ऑफ द सिलेबस आपके क्वेश्चन आ गए तो सभी का तुम्हारा डमरू बोल जाएगा, ठीक है। आभासी वैधता, वैलिड, देखिए इस चीज के ऊपर नजर डालिए, वैलिड, वैलिड का मतलब होता है मतलब ये जो यहाँ पर आपके जो मूल्यांकन होता है, आकलन होता है, उसका आपके तरीके दिए रहते हैं कि जो भी आप बच्चों को आकलन करें तो वैलिड होना चाहिए, वैध होना चाहिए, विश्वसनीय रूप से होना चाहिए, व्यापक रूप से होना चाहिए। तो ये आकलन के कुछ तरीके आपके रहते हैं। उसमें से जो आपका वैलिड है, वैलिड का मतलब होता है जिस चीज के लिए हम बच्चे का आकलन कर रहे हैं उसी से संबंधित उसकी उसका कंटेंट होना चाहिए, उसी से संबंधित क्वेश्चन होना चाहिए। अगर हम बच्चे का सीटेट से संबंधित इन इन सिलेबस के इन इन टॉपिक के क्वेश्चन पूछ रहे हैं तो यही क्वेश्चन हमें पेपर के अंदर डालने पड़ेंगे, आउट ऑफ मतलब सिलेबस के बाहर नहीं डालने पड़ेंगे, तो ही वैलिड माना जाएगा। अगर आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन पूछ लिए तो फिर हमारा परीक्षण वैलिड नहीं माना जाएगा। लेकिन इसने आभासी वैलिड दे दिया, ये यहां पर है विषय वस्तु की वैधता की बात कर रहे हैं कि जो कंटेंट है विषय वस्तु कि भाई ये सिलेबस है, ये चैप्टर है और इन्हीं पर आधारित आपको प्रश्न देने हैं और इसी के आधार पर बच्चों का आकलन होगा कि बच्चा पास है या फेल है, तो हमारे वैलिड माना जाएगा। तो विषय वस्तु की वैधता के बारे में यहां पर बात हो रही है। सेकंड आंसर आपका सही हो जाएगा। तो विश्वसनीय होने चाहिए, लेकिन यहां पर विषय वस्तु की वैधता के बारे में आ रही है, जिस चीज के बारे में आकलन करना चाह रहे हो उसी चीज से संबंधित उसके सामने विषय वस्तु यानी सामग्री आपको रखना है। सेकंड आंसर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। तो आपका सीटेट का जो एग्जाम है वो भी कैसा होना चाहिए, आकलन का तरीका वैलिड, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने स्क्रीन पर। पाठ में आए व्यवहारिक, शारीरिक, इन शब्दों में एक प्रत्यय आ रहा है, ठीक है भाई, एक प्रत्यय आ रहा है। व्यवहारिक के अंदर व्यवहार जमा एक, ठीक है, शरीर जमा एक, तो ये आपका एक प्रत्यय आ रहा है जो शब्दांशों के लास्ट में जुड़कर उसका अर्थ बदल देते हैं, ठीक है। तो आप भी एक प्रत्यय से तीन शब्द बनाइए। बताओ भाई एक प्रत्यय से कौन कौन से तीन शब्द आप लोग बना सकते हो? तीन मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, क्योंकि आपके जो दो पैराग्राफ आएंगे, जो पंद्रह नंबर का सेक्शन है उसमें उपसर्ग और प्रत्यय जरूर आता है। तो तीन शब्द मुझे बनाइए जिसके लास्ट में एक जुड़ रहा है, तो तीन शब्द मुझे बताइए। तो यह प्रश्न किसका एग्जाम्पल है? क्या ये व्याकरण की महत्ता है, शब्दावली की महत्ता है, प्रत्ययों के प्रयोग है, या संदर्भ में व्याकरण है? बताओ सही आंसर क्या हो जाएगा, किसके साथ आप लोग यहां पर जा रहे हो, बताओ भाई, बताओ जल्दी से।
सी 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 प्रत्ययों के प्रयोग में, तो आप प्रत्ययों का प्रयोग कर रहे हो, और थोड़ा सोच लो। बी सी, भाई डी के साथ जाओ, डी के साथ जाओ सभी लोग, सी नहीं होगा इसका आंसर। प्रत्यय देखा तो प्रत्यय के ऊपर लगा दिया। भाई संदर्भ में व्याकरण सीख रहे हो आप लोग। मान लीजिए आपको यहाँ पर क्या हुआ पाठ में, मतलब इस प्रकार के शब्दों के का बता दे जिसमें एक का प्रयोग हो रहा है। अब यहाँ पर आपसे प्रत्यय पूछे जा रहे हैं कि तीन बता दो जिसके अंदर शब्दों के अंदर प्रत्यय लगाओ। तो जो प्रश्न पूछा जा रहा है ये संदर्भ में व्याकरण। अब ये जो व्याकरण आपको सिखाई जा रही है ये संदर्भित सिखाई जा रही है, इस प्रकार से सिखाई जा रही है। प्रत्यय के प्रयोग की नहीं बात हो रही, संदर्भ में व्याकरण की बात हो रही है। या कभी-कभी आ जाता है अगर हम बच्चों को इस प्रकार से कोई भाषा सिखा रहे हैं तो संदर्भ में भाषा सिखा देते हैं, ये भी ऑप्शन एग्जाम में आता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं भाई, फिर हम लोग 50 की तरफ बढ़ेंगे, ठीक है। अब देखिए, अब देखो यार क्वेश्चन अभी तक तीन घंटे में अभी तक हमारे पचास नहीं हुए, लेकिन कंसेप्ट कितने आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है, दुनिया भर के कंसेप्ट आप समझ गए होंगे। इसलिए मैं कहता हूँ क्वेश्चन पर फोकस मत करा करो, ये देखा करो चीजें कितनी बताई जा रही है, एक चीज से जुड़ी हुई कितनी सारी आपको चीजें बताई जा रही है। पेपर को समझ जाओगे ना कोई दिक्कत नहीं होगी, और रटोगे तो हंड्रेड परसेंट दिक्कत होगी आपको, ठीक है, इसलिए समझ कर करिए। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ गया स्क्रीन पर, ये रहा कि जो कोमल है वो दिल्ली पर पाठ पढ़ाती है, तो विद्यार्थियों द्वारा मौन पठन। अब यहां पर कैसा पठन हो रहा है, यहां पर मौन पठन हो रहा है, ठीक है। तो वह उसके पश्चात उनसे निम्नलिखित प्रश्न करती है कि लाल किला में शोर क्यों नहीं था। अब दिल्ली के बारे में भाई अगर वो कर रही है तो उनसे फिर क्वेश्चन कर रही है, और भारत की राजधानी क्यों कहा जाता है। अब बताओ कौन इसकी प्रकृति को परिभाषित करता है, क्या पुनरुक्तात्मक प्रश्न है, कालांतरित प्रश्न है, बोधात्मक प्रश्न है, या फिर आपके परिचयात्मक प्रश्न है। बताइए सही आंसर क्या होगा, किसके साथ आप लोग यहां पर जा रहे हो, ठीक है, बताओ किसके साथ आप लोग जा रहे हो, बताओ बताओ, अलग अलग के साथ हो, अभी भी नहीं। देखो भाई आप लोग अलग अलग के साथ जा रहे हो, सेकंड के साथ जाते जा रहे हो, कालांतरित प्रश्न। देखो पहले पठन के बारे में जानिए। पठन के आपके दो प्रकार होते हैं, पठन के आपके प्रकार होते हैं दो प्रकार के। एक होता है आपके सामने मुखर पठन, एग्जाम में वो पूछा हुआ क्वेश्चन है, ध्यान से सुनना मेरी बात को तभी आपको समझ में आएगा। एक होता है आपका मुखर पठन और एक आपके सामने जो लिखा हुआ है मौन पठन।
एक आपके सामने लिखा हुआ है मौन पठन। ये दो प्रकार के पढ़ने के प्रकार होते हैं और आप और हम लोग इस प्रकार से दो प्रकार से पढ़ते हैं। मुखर पठन क्या होते हैं? पढ़ने के अंदर हम जब बोलने का इस्तेमाल करते हैं, इसका बोलने का इस्तेमाल करते हैं। कोमल दिल्ली पर पाठ पढ़ाते हैं विद्यार्थियों द्वारा वह मौन पठन के पश्चात जब हम कोई चीज पढ़ते हैं तो पढ़ने के साथ साथ में जब हम बोलते हैं तो ये होता है आपका मुखर पठन। कैसा होता है? मुख आ रहा है ना, तो ये देख लो मुख से मुखर और मुख से जो बोलने का आता है तो मुखर पठन, वो पठन जिसमें मुख का इस्तेमाल कर रहे हैं, बोल बोल कर पढ़ रहे हैं। एक पठन का दूसरा प्रकार होता है मौन पठन, जिसमें हम चुपचाप पढ़ते हैं। कैसे पढ़ते हैं? चुपचाप आंतरिक तौर पर पढ़ते हैं, इसमें हम बोलते नहीं है कुछ भी, मन ही मन पढ़ते हैं। तो पढ़ने के दो प्रकार है आपके, मुखर पठन और आपका मौन पठन। अब क्वेश्चन हमसे पूछ लिया मौन पठन के बारे में। मौन पठन कैसा पठन होता है? मौन पठन के अंदर जो बच्चे होते हैं वो चुपचाप पढ़ते रहते हैं और चुपचाप पढ़ने के बाद फिर टीचर उनसे क्वेश्चन पूछता है जो आपकी मौन विधि के अंदर आपका आ जाता है, तो ये आपका मौन पठन आता है। और मैं भी सबसे ज्यादा ऐसे पढ़ता हूँ, मैं बोल बोल कर नहीं पढ़ता, आप भी नहीं पढ़ते होंगे, छोटे बच्चे करते हैं। छोटे बच्चे जो सबसे ज्यादा करते हैं वो मुखर पठन करते हैं, पढ़ते भी रहते हैं बोलते भी रहते हैं हर चीज के बारे में। जैसे पढ़ते हैं टेबल की दो एकम दो, दो दूनी चार, दो छह, ऐसे बोलते भी रहेंगे और पढ़ते भी रहेंगे। तो ये आपका मौन पठन कैसा है आपका? जैसा आपका लाल किले में शोर क्यों नहीं था, उनसे क्वेश्चन पूछ लिए, भारत की राजधानी क्यों कहा जाता है, यानी मौन पठन के बाद जो उनसे क्वेश्चन पूछे तो आपके होते हैं कालांतरित प्रश्न होते हैं, सेकंड आंसर ठीक हो जाएगा, जिसके बारे में आप लोग ज्यादातर गलत बता रहे हो, ठीक है। तो D triple S B T G T science का डेमो क्लास, हाँ भाई साइंस का डेमो क्लास अभी रह रहा है, हमारे एक टीचर थोड़े बिजी थे तो वो डेमो क्लास नहीं दे पाए। आपका परसों डेमो क्लास आ जाएगी D triple S B T G T की, क्योंकि दस तारीख से तो आपकी क्लास शुरू हुई है, तो परसों डेमो क्लास आ जाएगी और परसों जी आपके एप्लीकेशन पर भी क्लास शुरू है जो टीजीटी वाले आप लोग पढ़ रहे हो, ठीक है। चलो भाई हम लोग आ गए फिफ्टी, अरे यार अभी तो फिफ्टी ही नहीं हुई <laughs> मैं तो खुश हो गया यार, पचास के ऊपर हम लोग आ गए, मेरी खुशी का ठिकाना छीन लिया। अब बात करते हैं हम पाठ्य पुस्तकों की बात करते हैं, टेक्स्ट बुक की बात करते हैं, इस पर आधारित क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं। देखा पाठ्य पुस्तकों के बारे में, इसके कुछ विशेषताओं के बारे में हम लोग नजर डाल लेते हैं। जो भी पाठ्य पुस्तक है, जैसे जो आपके एनसीईआरटी की किताब है, रिमझिम की देख रहे हो, केवीएस के पेपर के अंदर तो यही से क्वेश्चन आ गए थे रिमझिम से संबंधित, ठीक है। तो ये एनसीईआरटी किताबें पढ़ा करो आप सही से, बहुत सी चीजें यहाँ पर यहाँ पर क्लियर होती है। लेकिन जो बच्चों के लिए आप पाठ्य पुस्तक ऑर्गेनाइज कर रहे हो, जिस प्रकार का करिकुलम के अकॉर्डिंग उसके लिए पाठ्य पुस्तक बना रहे हो, उन पाठ्य पुस्तकों की क्या क्या विशेषताएं होनी चाहिए, उन विशेषताओं के ऊपर हम नजर डालते हैं। पाठ्य पुस्तक आपकी चित्रात्मक होनी चाहिए, उसके अंदर चित्र होने चाहिए। जैसे आप लोग यहाँ पर देख रहे हो ये एनसीईआरटी की किताब, तो यहाँ पर आपको चित्र देखने को मिल रहे हैं, फ्रंट पेज पर ही आपको चित्र देखने को मिल रहे हैं। जब आप लोग किताब को खोलोगे इसके अंदर आपको चित्र देखने को मिलेंगे, क्योंकि जो छोटा बच्चा होता है ना वो चित्रों के माध्यम से बहुत जल्दी अट्रैक्ट होता है। अगर आपकी किताबों में चित्र नहीं होंगे ना, बच्चा इंटरेस्ट नहीं लेगा, चाहे आपका प्राइमरी का हो चाहे आपका अपर प्राइमरी का हो, ठीक है। तो किताबों के अंदर चित्र होना जरूरी है। जैसे प्राइमरी के अंदर आपने देखा है, मान लीजिए हिंदी हो गई, ईवीएस हो गई, चित्रों का यूज किया गया है, टाइगर का किया गया है, या जो आपके बाकी जानवर है, पेड़ पक्षी है। आप लोग सोशल साइंस साइंस लेते हो तो वहां पर भी चित्रों का यूज किया गया है, क्योंकि बच्चा चित्रों से अट्रैक्ट होता है, उनसे कनेक्ट करता है, इसलिए आपकी किताबों में चित्रों का होना बहुत जरूरी है। ये नहीं कि मोटी जिल्ट वाली हो, वैसे अट्रैक्टिव हो, ठीक है, जो बच्चों को अट्रैक्ट करती हो, जिल्ट विल्ट से मतलब नहीं है, मोटी किताब होने से मतलब नहीं है, ठीक है। स्वाभाविक भाषा हो, स्वाभाविक भाषा का मतलब एक ऐसी भाषा होनी चाहिए जिसको बच्चा इजीली पढ़ पाए, जिसको टीचर इजीली बच्चों को समझा पाए, इस प्रकार की बच्चे की क्षमता के अकॉर्डिंग उसकी भाषा होनी चाहिए। शब्दों का भंडार अच्छा होनी चाहिए उसके अंदर, शब्दों का भंडार आपने देखा होगा जो पाठ्य पुस्तकें रहती है, खासकर मैं एनसीईआरटी की अगर मैं बात आपको बताऊं तो खूब अच्छे खासे शब्द रहते हैं। बाद में जो एक्सरसाइज दी रहती है, समरी दी रहती है, तो उसमें भी बहुत प्रकार के शब्द एग्जामिनर देता है, मैच द फॉलोइंग दे देता है या साइड में कुछ ऐसे एग्जाम्पल में दे देता है, ताकि बच्चे का शब्द भंडार यहाँ पर बढ़ सके, ठीक है। अच्छा कंटेंट होना चाहिए, ये तो भाई एनसीईआरटी तो छोड़ो, कोई भी किताब हो, अगर अच्छा कंटेंट ही नहीं होगा तो कौन उसे पूछेगा। तो अच्छा कंटेंट होना जरूरी है। जैसे मैं आपको यहाँ पर करा रहा हूँ, मैं यहाँ पर आपको चीज दे रहा हूँ, तो अगर अच्छा कंटेंट नहीं दूंगा तो एग्जाम कैसे पास होगा, और एग्जाम पास नहीं होगा तो फिर मुझे ब्लेसिंग कैसे दोगे, ठीक है। शैली और योजना, देखिए जो यहाँ पर किताब है तो किताबें की शैली इस प्रकार से होनी चाहिए जो बच्चों के अनुरूप होनी चाहिए, इस प्रकार की उसकी प्लान होनी चाहिए किताबें जो बच्चों को एक स्टेप बाय स्टेप उसको आगे बढ़ाती हो, स्टेप बाय स्टेप उसको आगे चीजें सिखाती हो। प्रमाणिक स्रोत, ऑथेंटिक सोर्स इसके अंदर होनी चाहिए। जैसा आपने देखा होगा एनसीईआरटी की किताबें जो होती है, अगर आपके एग्जामिनर ने किसी क्वेश्चन के आपका आंसर को गलत कर दिया और आपने वो आंसर एनसीईआरटी की किताब में से पढ़ा हुआ है, आप उसको चैलेंज कर सकते हो। एग्जामिनर की इतनी हिम्मत नहीं है कि आपको नंबर ना दे उसके ऊपर। तो अगर कोई प्रूफ आपको लगाना होता है, प्रूफ लगाना होता है, चैलेंज करना होता है कोई क्वेश्चन का, तो ऐसी एनसीईआरटी किताबें ही मतलब आपको काम आती है। तो प्रमाणिक स्रोत जो मिलते हैं इनके अंदर मिलते हैं, ना कि पब्लिकेशन के अंदर, ठीक है। विभिन्न विधाओं की सामग्री होनी चाहिए, बिल्कुल भाषा की जितनी भी विधाएं होती है उनकी आप अलग अलग सामग्री होनी चाहिए। मान लीजिए बच्चा गद्य की हो, पद्य की हो या व्याकरण के उसको कुछ चीजें सिखा रहे हो, तो ये सभी एक अच्छी पाठ्य पुस्तकों की निशानी होती है। अब हम जरा एक क्वेश्चन के ऊपर बढ़ लेते हैं। अब हमारी यार फिफ्टी हो गई, <laughs> चलो भाई ताली बजा दो फिफ्टी के ऊपर। अब हमारे यहाँ पर फिफ्टी हो गई और क्वेश्चन आपके सामने आ गया, ये रहा क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट। किसकी बात हो रही है? कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट की बात हो रही है, जो भाषा शिक्षण की प्रारंभिक अवस्थाओं में प्रस्तुत किया जाता है, निम्नांकित में से क्या नहीं सम्मिलित करता है। अब देखो यार कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट मैंने आपको ये बताया था, यहां पर ये देख रहे हो ये क्या लिखा हुआ है, कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट। क्या है कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट, दिख रहा है ना, आई प्लस वन। क्या है आई प्लस वन, जो आपका यहाँ पर निवेश परिकल्पना के अंदर जो बच्चों को बोधगम्य निवेश दिया जाते हैं, तो छोटा सा दिख रहा होगा आपको, ठीक है, ये कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट लिखा हुआ है जो बच्चों को दिए जाते हैं शुरुआती स्तर पर, ताकि हम बच्चे की क्या काम कर सके, उसकी प्रारंभिक अवस्था के अंदर उसकी क्षमता को बढ़ा सके। तो निम्नलिखित में से क्या नहीं सम्मिलित करता कॉम्प्रिहेंसिबल इनपुट? पाठ्य पुस्तकें, जो पाठ्यक्रम पूरा कराने के लिए निर्धारित हो, गलत, ऐसी किताब नहीं जो सिर्फ पाठ्यक्रम को पूरा करवाने पर फोकस करती हो। जो विशेषताएं मैंने आपको बताई ऐसी पाठ्य पुस्तकें होनी चाहिए। बड़े आकार वाली पुस्तक, चित्रात्मक चित्र होने चाहिए, कहानियां होनी चाहिए, शिशु गीत होने चाहिए, बिल्कुल होनी चाहिए। कक्षा की जो लाइब्रेरी है, पुस्तकालय है, जिसमें पुस्तकें हो, कॉमिक्स हो, बिल्कुल ठीक है, हम लोग बहुत सीखते थे, मजा आता था कॉमिक्स के माध्यम से। मीडिया सहायक सामग्री होनी चाहिए, पत्रिकाएं होनी चाहिए, पत्र पत्रिकाएं होनी चाहिए, ऑडियो सीडी ये सब होनी चाहिए। यार ये तीनों आपके पॉजिटिव है, नेगेटिव सिर्फ आपका ये था, और नेगेटिव का भाई आंसर नेगेटिव, ये आंसर आपका सही हो जाएगा। बढ़ते नेक्स्ट की ओर, अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर ये आ गया। क्वेश्चन आपको दिया है कि पाठ्य सामग्री से संबंधित जो भाषा निवेश होता है वो क्या होता है। भाषा निवेश, पाठ्य सामग्री, मैं भी आपका भाषा निवेश कर रहा हूं। पाठ्य सामग्री के अंदर सारे जो आपके भाषा के कंसेप्ट है, ज्यादातर क्वेश्चन है, उसको इंक्लूड करता जा रहा हूं, तो भाषा निवेश करता जा रहा हूं ना। <laughs> तो क्या होता है, वे निवेश जो भाषा प्रयोग पर ध्यान देते हैं, या जो शब्दावली उच्चारण और व्याकरण पर ध्यान देते हैं, या जो निवेशों तथा इनकी प्रक्रियाओं का प्रेजेंटेशन करते हैं, या भाषा निवेश जो सिर्फ सूचनाओं पर ध्यान देते हैं। बताओ सही आंसर आपका क्या हो जाएगा, किसके साथ आप लोग यहां पर जा रहे हो। D triple S B English TGT batch है सर। हाँ भाई, बाकी आपके सभी टीजीटी के बैच है जिनके डेमो क्लास भी डल गए थे और एप्लीकेशन पर दस तारीख से क्लास शुरू है, ठीक है। जो बच्चे सुपर टेट और इसकी बीपीएससी वाले ज़्यादातर पूछ रहे हैं तो सी टेट के बाद इनके शुरू करेंगे, ठीक है। पहले आप लोग अपने एग्जाम पास करिए। बताओ भाई क्या आंसर आप लोगों का जा रहा है? फोर्थ, जो सूचना पर ध्यान देते हैं, कौन कौन फोर्थ के साथ जा रहा है? जो आप पढ़ा रहे हैं सेकंड पेपर के लिए है ना सर, ये जो आप पढ़ा, अरे भाई जो सीडीपी है वो दोनों पेपर के लिए, पेपर फर्स्ट के लिए भी, पेपर सेकंड के लिए भी। ये जो लैंग्वेज है, कोई भी लैंग्वेज आपकी हो, हिंदी हो, इंग्लिश हो, संस्कृत हो, कोई भी हो, ये दोनों पेपर के लिए होती है, पेपर फर्स्ट और सेकंड, कुछ अंतर नहीं है। बस कोई कोई क्वेश्चन एग्जामिनर पूछ लेता है प्राइमरी स्तर पर, उसको पूछ लेता है उच्च प्राथमिक स्तर पर, वरना पूरी आपकी सेम है एज it is आपकी, ठीक है, कोई अंतर नहीं है दोनों के अंदर। पानी दे इसके अंदर, ठीक है। तो किस पर ध्यान देते हैं? पाठ्य सामग्री से संबंधित सूचना पर ध्यान देते हैं। फोर्थ के साथ आप लोग जा रहे हो, फोर्थ ठीक हो जाएगा। कम दिए इस बार थोड़ा ठंडा हो गया, ठंडा। एक सेकंड रुको भाई, फेंक दे इसे बाहर। कौन सा था हमारा? फिफ्टी टू, कम मरी हो, ठीक है। अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर है, देखिए नजर डालिए। क्वेश्चन आपको दिया है कि प्रमाणिक पाठ्य सामग्री क्या है, ऑथेंटिक जो आपकी पाठ्य सामग्री है वो क्या है, जरा उसके ऊपर नजर डाल लेते हैं।
पहला, किसी भी उद्देश्य के लिए लिखी गई पाठ्य सामग्री जिसे भाषा के शिक्षण अधिगम में प्रयोग में लाया जा रहा है। पाठ्य पुस्तकों के लेखकों द्वारा उद्देश्य के साथ लिखी गई पाठ्य सामग्री किसके लेखकों के द्वारा? अच्छा भाई, लेखकों के द्वारा तो देखते लेखकों को काट दो। <laughs> पहला ऑप्शन बिल्कुल ठीक जा रहा है कि किसी भी उद्देश्य के लिए, मान लीजिए आपका उद्देश्य क्या है, सीटेट का एग्जाम आपको पास करना है, लिखी गई पाठ्य सामग्री जो मैं आपको कंटेंट दे रहा हूं, लिखा हुआ आपको दे रहा हूं, जिसे भाषा के शिक्षण अधिगम में जो आपकी लैंग्वेज का टीचिंग लर्निंग प्रोसेस है उसमें प्रयोग में लाया जा रहा है, तो आपकी क्या मानी जाएगी? प्रमाणिक सामग्री मानी जाएगी, ऑथेंटिक आपकी सामग्री मानी जाएगी। पहला ही आंसर आपका ठीक है, ठीक है, बाकी के साथ तो आपको जानने की भी जरूरत नहीं है। चलो आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन, अगला टॉपिक देखते हैं। ये मैं आपको समझाता हूँ, जरा इसके ऊपर नजर डालते हैं। कब तक क्लास चलेगा सर? अरे यार मैं मसल्स पेन में भी पढ़ा रहा हूँ, तुम लोग पढ़ लेटे लेटे थक जाते हो। अब देखिए बात करते हैं भाषा की, ठीक है। भाषा के बारे में क्या क्या बातें कही गई है। भाषा से संबंधित दो चीज आपके एग्जाम में आते हैं। एक आता है आपका कार्यालय भाषा, एक आता है आपका कार्यालय भाषा कि कौन सी कार्यालय भाषा होती है। एक होती है आपकी सह कार्यालय भाषा, एक होती है आपकी सह कार्यालय भाषा। देखिए जो हमारी लैंग्वेज है हिंदी, तो हिंदी हमारी कार्यालय भाषा है, ऑफिशियल लैंग्वेज है हिंदी हमारी, ठीक है। और हिंदी ध्यान रखना, हिंदी हमारी साथ के साथ हमारी राजभाषा भी है। क्या हिंदी? हिंदी साथ के साथ हमारी राजभाषा है, यानी कि राजकीय हमारी भाषा है, राष्ट्रभाषा नहीं है। हमारे देश की कोई भी राष्ट्रभाषा नहीं है, ठीक है। हिंदी हमारी राज्य भाषा है। और कब बनी थी? चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। तभी आप लोग चौदह सितंबर को हिंदी दिवस मनाते हो, ठीक है। अगर मैं बात करूं आपकी सह कार्यालय भाषा की बात करूं तो सह कार्यालय भाषा है आपकी इंग्लिश, आपकी सह कार्यालय भाषा है। कौन सी है? इंग्लिश आपकी सह कार्यालय भाषा है, ठीक है। मैंने आपको बताया था लॉर्ड मैकाले उन्नीस सौ चौंतीस के अंदर आए, चार साल के लिए भाई साहब रहे, लेकिन पूरा फोकस किसके ऊपर करा? English, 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 library English, सामग्री इंग्लिश में दो, इंग्लिश के लिए फंड ज्यादा दो, ठीक है। बहुत सारी चीज करी, मतलब आधुनिक शिक्षा में बड़ा रोल माना जाता है हमारे देश की इनको, लेकिन सबसे ज्यादा जो फोकस मैकाले ने करा इंग्लिश के ऊपर करा, ठीक है। बट फिर भी हमारी सहकार्यालय भाषा जो आपकी इंग्लिश होती है, ये बात आप लोग यहाँ पर समझे। अब उसके अलावा भाषा से संबंधित कुछ पॉइंट के ऊपर हम लोग चर्चा कर लेते हैं, और क्या पॉइंट है ये जरा आपके सामने आ गए। बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, अभी मैंने आपको बताया, पर पता नहीं आपके सीटेट के एग्जाम में कितनी बार पूछा गया है। हिंदी भाषा क्या है? हमारी कोई राष्ट्रभाषा नहीं है, हमारी क्या है? राजभाषा है। सेकंड आंसर आपका ठीक हो जाएगा, इसमें तो बताना भी नहीं है, ठीक है। <laughs> अब क्वेश्चन देखो, अगला सामने आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन है, ये आपका ठीक क्वेश्चन यहां से शुरू हुआ।
निम्नलिखित में से कौन सा कथन एक युक्ति के रूप में बहुभाषावाद यानी कि मल्टीलिंगुअलिज्म के बारे में सही नहीं है? शुरुआत में मैंने आपको बता दिया था, बहुभाषावाद यानी मल्टीलिंगुअलिज्म के बारे में बताया था। एक ऐसी क्लासरूम, एक ऐसा स्कूल जहां पर अलग अलग भाषा वाले, अनेक भाषा वाले बच्चे रहते हैं, उसके बारे में सही नहीं है। कक्षा की जो भाषिक विभिन्नता है, अलग अलग भाषाएं बोलने वाले बच्चे हैं, उनका सम्मान किया जाना चाहिए, बिल्कुल उनका सम्मान किया जाना चाहिए, मैंने आपको शुरुआत में बताया। अध्यापक को शिक्षार्थियों की विभिन्न भाषाओं का प्रयोग करना चाहिए, उसकी विभिन्न भाषा का प्रयोग करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? बिल्कुल उसको करना चाहिए। विद्यालय में बहुत सी भाषाएं पढ़ाई जानी चाहिए। अच्छा बताओ, स्कूल में बहुत सी भाषाएं पढ़ाई जानी चाहिए ताकि बहुभाषावाद के कंसेप्ट को बढ़ाया जा सके, या शिक्षार्थियों को विभिन्न भाषा को भाषा शिक्षण के संसाधन के रूप में प्रस्तुत करना चाहिए। जो अलग अलग भाषाएं है उसको एक संसाधन के रूप में देखना चाहिए, जिसके बारे में मैंने कहा था बहुभाषावाद को आपको एक संसाधन के रूप में देखना है। किसके साथ आप लोग जा रहे हो? B B third third third, second और थर्ड, एक बताओ कौन सा सही है? थर्ड हो जाएगा भाई। विद्यालय में बहुत सी भाषा पढ़ाई जानी चाहिए, अपने आप ही बच्चा मातृभाषा लेकर आता है स्कूल में, तो हर कोई मातृभाषा लेकर आता है, ठीक है, तो ये सही नहीं है। नेगेटिव का भाई नेगेटिव आंसर आपका सही हो जाएगा। अब आ गए भाई आपके गद्यपद। अब क्या कहो सर जी ये तो पैराग्राफ के अंदर आते हैं। हाँ भाई पैराग्राफ के अंदर आते हैं आपके, ठीक है। दो जो आपका पंद्रह नंबर का सेक्शन आता है एक लैंग्वेज के अंदर, क्यों कराए जाते हैं ये जो आपको गद्यपद कराए जाते हैं, जो आपका पैराग्राफ आता है, गद्यांश आता है, एक कविता आती है, पोएम आती है, क्यों कराए जाते हैं? बच्चों को आनंदमय तरीके से पढ़ाने के लिए। कैसे? आनंदमय तरीके से बच्चों को पढ़ाने के लिए गद्य और पद कराए जाते हैं। बच्चों की सराहना करने के लिए गद्य और पद पढ़ाए जाते हैं। बच्चों को अपने कल्चर यानी कि बच्चों को संस्कृति से जोड़ने के लिए गद्य और पद कराए जाते हैं। बच्चों को रोचक तरीके से पढ़ाने के लिए गद्य और पद तरीके कराए जाते हैं। आपका बच्चा इसमें इंटरेस्ट लेता है अच्छे तरीके से और अपना एक्टिविटी को में एंगेज होकर चीजों को सीखता है, इसलिए गद्य और पद हम बच्चों को पढ़ाते हैं, बड़े महत्वपूर्ण होते हैं और बच्चा रोचक तरीके से सीखता है क्योंकि इंटरेस्टिंग होते हैं। कोई भी कहानी होती है, कविता होती है, क्योंकि जो कोई एक मेथड होता है आपका स्टोरी टेलिंग मेथड, जो आपका एनसीएफ 2022 आया, जो उसका ड्राफ्ट आया, उसके अंदर कई सारे मेथड है, उसके अंदर एक मेथड दिया हुआ है स्टोरी टेलिंग मेथड, कि जो बच्चा होता है ना वो स्टोरी के माध्यम से बहुत बढ़िया तरीके से सीखता है। और बच्चा क्या, हम लोग भी सीखते हैं, आप लोगों को भी मैं बहुत सी बातें स्टोरी के माध्यम से सिखाता हूँ, और हम तो बचपन के अंदर बहुत सीखते थे, कहानी कहानी में सीख जाते थे। अब क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर आ गया जो आपको दिया हुआ है कि क्लास सेवेंथ की शिक्षिका एक पत्नी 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 कविता क्या हो जाएगी यार, पत्नी तो मेरी समझ में नहीं आ रहा, रुक जाओ। कविता के पठन उपरांत कार्य के रूप में शिक्षार्थियों से सूखी पत्तियों से विवाह जानवरों की तस्वीर बनाने के लिए कहती है।
पत्नी कविता क्या हो जाएगा यार, कुछ समझ में आ रहा है यार? पत्नी कविता क्या मीनिंग होगा, या कुछ लिखने के अंदर दिक्कत हुई है? क्लास है किसी एक पत्नी कविता के <laughs> बताना यार, कुछ मीनिंग समझ में आ रहा हो तो। तो उसको बनाने के लिए कहती है चलो कविता के बाद उसने कह दिया सूखी पत्तियों के ऊपर चित्र बनाओ। अगर किसी को समझ में आए तो बताओ भाई, पत्नी लिखा है क्या है। अपने काम को समाप्त करने के लिए शिक्षार्थियों को कुछ गतिविधियों में व्यस्त रख रही है। आपको बच्चों को ऐसे व्यस्त नहीं रखना, ठीक है, किसी भी प्रकार के काम को समाप्त रखने के लिए गलत है। भाषा के साथ कला को समेकित कर रही है, बिल्कुल ठीक बात है। भाषा के साथ जो आपकी आर्ट है ना उसको इंटीग्रेट कर रही है, तभी तो सूखी पत्तियों से विवाह जानवर की तस्वीर बनाने के लिए कहती है। कोई कविता बनाने के बाद जो कविता यहाँ पर पत्नी लिखी हुई है, अब पता नहीं पत्नी है पति है, कोई भी कविता हो उसके बाद उसने पत्तियों से जानवर की तस्वीर बनाने के लिए अगर कह दिया ना तो वहां पर आ, कला को भी उससे इंटीग्रेट कर रही है। विद्यार्थियों के सूक्ष्म मोटर स्किल, जो उसकी फाइन मोटर स्किल है, उसका विकास करने का कोई ये होगा ही नहीं आपका, ठीक है। और भाषा को जानवरों के साथ समेकित करिए, भाई जानवरों के साथ नहीं कर रही, कला के साथ कर रही है, कला के। सेकंड आंसर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। देखते हैं भाई आगे। पंक्ति, हाँ यार एक पंक्ति यार, एक क्लास सेवन की शिक्षिका एक पंक्ति, पंक्ति कविता होगी, क्या होगी यार? पंक्ति है क्या है? पत्ती, पटी, अबे तुम तुम सब पूछना ही बेकार है भाई। कैसी भी कविता हो, अगर उसके बाद ऐसी कोई एक्टिविटीज कर रही है तो कला को भी जोड़ रही है, और कला सिखाना हमें बच्चों को बहुत जरूरी है, आपको पता ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए और उचित विकल्प का चयन किए। करते हैं भाई, रुक जाओ। सर क्या आपकी बात सीटेट वाले डीएसएसबी पीआरटी में एग्जाम दे पाएंगे क्या? अगर मान लीजिए आपका रिजल्ट आ गया, फरवरी के एंड में आपका रिजल्ट आ जाएगा सीटेट का, अगर उससे पहले वैकेंसी आ गई तो नहीं दे पाओगे, उसके बाद आएगी तो आप दे पाओगे, ठीक है। पढ़ो क्वेश्चन, स्टेटमेंट कथन एक है, कविता निसंदेह रूप से सशक्त भावनाओं का सहज अतिरिक्त प्रभाव है। कथन बी है, काव्य से ना तो भाषा ज्ञान का विकास होता है, क्या बात कर रहा है, और ना ही भाषा की संरचना का अभ्यास होता है, क्या बात कर रहा है, और तू यहाँ क्यों आया है काव्य के बारे में। अरे काव्य तो बड़ा महत्वपूर्ण होता है, अभी तो बताया, इंटरेस्टिंग वे में बच्चा सीखता है, सराहना करता है, करनी चाहिए काव्य की तो, ठीक है। उल्टे उल्टे चीज पूछ रहा है। लेकिन जो कविता निसंदेह रूप से सशक्त भावनाओं को सहज करने का अतिरिक्त प्रभाव है, अपने विचारों को एक्सप्रेस करता है, अपने एक्शन के साथ करता है, एक्सप्रेशन के साथ करता है, ये ठीक है, ये गलत है। आए भाई आपका केवल ये सत्य है, बी गलत है, सेकंड आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं भाई, अगला आपके सामने दिया हुआ है, ये रहा क्वेश्चन, अधिगम के शुरुआती वर्षों में कौन सा उद्देश्य तुकबंदी, ठीक है। अब देखो तुकबंदी जो आपकी स्वनिम विज्ञान जागरूकता है उसके जो तीन लेवल बताए उसके अंदर एक लेवल ये भी था आपका, अक्षर, तुकबंदी और स्वनिम, ठीक है। जो तुकबंदी होती है और जो शिशु गीत होते हैं उनका क्या नहीं है, ठीक है। तुकबंदी मतलब जो आप लोग ये कविता वगैरह गाते हो, तुकबंदियां करते हो इसके अंदर, ठीक है। तो इसका गीत शिशु गीतों का नहीं है। क्या है? भाषा विकास, मूल्य विकास, कल्पनाशीलता एवं अनुमान, व्याकरणिक क्षमता का अनुमान। बताओ किसके साथ आप लोग यहाँ पर जाओगे? हम्म देखो यार व्याकरणिक क्षमता का विकास कौन सा हो रहा है इससे? तुकबंदियों से। कहानी कविताएं सुन रहे हो, तुकबंदी कर रहे हो, शिशु गीत गा रहे हो, भाषा का विकास होता है, मूल्यों का विकास होता है। जब ऐसी कविताएं गाते हैं इस प्रकार की, मतलब तुकबंदियां करते हैं या गद्य करते हैं, तो बच्चा अपने कल्चर से जुड़ता है। शुरुआत में मैंने बताया संस्कृतियों का सम्मान करता है, मूल्यों का विकास होता है। कल्पना तो बच्चा अपने आप ही करेगा, चाहे आप उसको कोई गद्य बता दो, कोई पद बता दो, व्याकरणिक क्षमता का विकास नहीं करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। अब ये क्वेश्चन आपके भाषा अध्यापक से पूछे गए। अब देखो भाषा अध्यापक से आप लोग भी खैर प्राइमरी पर तो आप लोग सारे सब्जेक्ट पढ़ाओगे, लेकिन देखिए क्या क्वेश्चन आपके सामने है। द्वितीय भाषा यानी जो सेकंड लैंग्वेज है, इसके शिक्षण अधिगम के दौरान जो भाषा अध्यापक है उसको किसका प्रावधान करना चाहिए? बताओ भाई, दूसरी भाषा को उसको सिखानी है, भाषा अधिगम की बात हो रही है, किसका प्रदान करना चाहिए? बोधगम्य निवेश करना चाहिए ताकि उसकी जो भाषा का क्षमता है उसको बढ़ा सके। कैसे करेगा इसके लिए? भाषा का क्षमता बढ़ाने के लिए उसके लिए आप लोग क्या काम करेंगे? जैसा आपकी भाषा का क्षमता बढ़ाना है तो आपको किसके संसाधन की जरूरत पड़ेगी? Sachin sir की जरूरत पड़ेगी, Sachin sir की मैराथन की जरूरत पड़ेगी, Sachin sir के जो नोट्स वगैरह है या उनकी जरूरत पड़ जाएगी, या कोर्स लेना है उसकी जरूरत पड़ जाएगी, और ना यूट्यूब की जरूरत पड़ जाएगी। तो ऐसे बोधगम्य निवेश देने चाहिए ताकि उसकी भाषा की क्षमता को बढ़ा सके। तो ये तो प्रावधान करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, वरना मैराथन बंद कर दूं यहीं पर अभी। यह ड्रिल या ड्रिल नहीं, ड्रिल और प्रैक्टिस रोट लर्निंग को बढ़ाती है, जिसको मैं बार बार कह रहा हूं आपको, रोट लर्निंग रटनी नहीं है, बार बार अभ्यास करने से बच्चा रटने लग जाता है चीजों को। अच्छे संकेत देने चाहिए उसको, क्या देने चाहिए उसको? यहाँ पर अच्छे संकेत देने चाहिए। जब कोई भाषा पढ़ा रहा है, मान लीजिए आप भाषा के अंदर फंस रहे हो, तो मैं आपको अच्छे अच्छे संकेत दे रहा हूँ, नहीं भाई इसको ऐसे कर सकता है, अच्छे अच्छे एग्जाम्पल आपको दे रहा हूँ, दे रहा हूँ या नहीं दे रहा। तनाव मुक्त परिवेश, भाई तनाव मुक्ति तो दे रखा हो कि सारा तनाव मुझे दे दो। देखो मेरे अभी भी बहुत दर्द हो रहा है मसल्स में, फिर भी मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। जैसी तेज बोलता हूँ ऐसा लगता हो जैसे किसी ने चाकू मार दिया हो पेट के अंदर, ठीक है। तो तनाव सारा मैंने ले रखा है अभी के लिए, ये सारा तनाव सारा का सारा आ जाएगा आपके एग्जाम से दो चार दिन पहले और एग्जाम वाले दिन, ठीक है। तो मैं तो आपको तनाव मुक्त परिवेश कर रहा हूँ क्योंकि भाषा अध्यापक की बात हो रही है। तो क्या प्रावधान हो जाएंगे भाई, ये ड्रिल वाला छोड़ के ए सी डी आप लोग चले जाओगे। कौन कौन मेरे साथ यहाँ पर जा रहा है? ए सी डी के साथ जा रहा है, हाथ खड़े करो, कौन कौन यहाँ पर जा रहा है? सभी लोग ए सी डी के साथ जा रहे हैं, दो चार बच्चों को छोड़कर।
अगला क्वेश्चन देखते हैं भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्या आ गया। अच्छा वो मॉक टेस्ट यार प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना मेरी application Sachin academy official application को, तो उस पर मॉक टेस्ट लगा लेना, अपना चेक कर लो कितना स्कोर आ रहा है, ठीक है, तो उसको चेक कर लो। और बहुत से बच्चे ऐसे एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेते हो, मॉक टेस्ट भी कर लेते हो फ्री वाला, उस पर कम से कम यार रिव्यू या उस पर स्टार तो दे दिया करो, ठीक है। मेरी कंपनी वाला टीम वाले कह रहे थे कि सर जी बच्चे लगा लेते देते नहीं, आप कह दीजिए आपकी बात मानते हैं सारे, तो मान लो मेरी बात यार <laughs> ठीक है। चलो भाई अगला देखते हैं आपके सामने क्या है। संप्रेषणात्मक भाषा शिक्षण। कौन सा शिक्षण? संप्रेषणात्मक भाषा शिक्षण। कैसा शिक्षण है? आपका बाल केंद्रित है। कैसा है ये शिक्षण? संप्रेषणात्मक भाषा शिक्षण कैसा है? आपका बाल केंद्रित आपका एक मेथड है जिसमें बच्चे क्या काम करते हैं, पर्यावरण में आपस में कम्युनिकेट करके, आपस में यहाँ पर कम्युनिकेट करके संप्रेषण करके सीखते हैं। तो संप्रेषणात्मक भाषा शिक्षण कराना चाहिए एनवायरनमेंट में, इस प्रकार का संप्रेषण यानी कम्युनिकेट टीचर को कराना चाहिए, ठीक है। इसको एक ऐसी विधि के रूप में, इसको एक ऐसी विधि के रूप में जाना जा सकता है जिसमें टीचर क्या काम करता है, जीवन की उन वास्तविक स्थितियों जिनमें संप्रेषण किया जाता है का प्रयोग करते हैं, विद्यार्थियों को तरह तरह के ऐसे अवसर देते हैं जिनमें वे अपनी भाषा सर्जित कर सके, शिक्षार्थियों के साथ विभिन्न व्याकरणिक नियमों का अभ्यास करते हैं जो भाषा अधिगम में मदद करे, या मातृभाषा में पाठ्य सामग्री देते हैं और उसे लक्ष्य भाषा में अनुदित करने के लिए कहते हैं। बताओ सही आंसर क्या हो जाएगा। स्टेट हिंदी बैच कब से होगा सर? नाइन टू टेन यार जो भी होगा अब CTET के बाद ही होंगे, ठीक है, जनवरी के एंड में आ जाएंगे आपके, ठीक है। बताओ किसके साथ जा रहे हो? जनवरी के एंड में ले लेना आप ये सारे बैच। फर्स्ट के साथ, बिल्कुल ठीक है भाई। संप्रेषणात्मक भाषा शिक्षण चाइल्ड सेंटर्ड है, ठीक है, जहां पर बच्चा अपने वास्तविक जीवन से कनेक्ट करके सीखता है, जिसमें संप्रेषण किया जाता है। तो अभी तो मैंने आपको बताया था जहां पर बच्चा अपने पर्यावरण में, रियल लाइफ के अंदर, डेली लाइफ के अंदर कम्युनिकेट करके सीखता है, तो कैसी विधि के रूप में जाना जाता है? जो अध्यापक ही एक्टिविटी कराता है। पहला आंसर आपका सही हो जाएगा। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। क्वेश्चन दिया है कि कड़क चाय, अतिरिक्त सामान, हटी मनोवृत्ति, कोमल फूल, ये शब्दावलियां निम्नलिखित में से किसके उदाहरण हैं? शब्दकोश इस शब्दावली को शब्दों के ऐसे मेल के रूप में परिभाषित करता है कि दो या दो से अधिक शब्द एक साथ इस प्रकार इस्तेमाल किए जाए कि वे सुनने में सही लगे। यानी कि जब दो शब्द, दो या तीन शब्द एक साथ में आ जाए और सुनने में आपको ऐसा लगेंगे यार ये तो एक ही मीनिंग निकाल ले, एक ही अर्थ इनका निकल रहा है, तो क्या कहलाया जाता है? वो कहलाया जाता है आपका अतिशयोक्ति, बढ़ा चढ़ाकर नहीं, कोई विरोध नहीं है, कोई कम्युनिकेशन नहीं है, वो कहा जाता है आपके विन्यास। जैसे दो शब्द कड़क चाय, ठीक है, आज हमारी भी नहीं आई वरना कड़क चाय, ठीक है, चल अब तो, तो थोड़ा आधे घंटे में खत्म हो जाएगी, कड़क चाय मत बना, ठीक है। तो कड़क चाय एक साथ बोला जाता है, कोमल फूल, अतिरिक्त समान, ये आपके विन्यास होते हैं जब दो से तीन शब्द एक साथ में आते हैं और सेम उनका अर्थ रहता है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन कि डैश अपने राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक और नैतिक पहलुओं से जुड़े मुद्दे पर, किस पे? नैतिक पहलुओं से जुड़े मुद्दे पर समालोचनात्मक तरीके से यानी क्रिटिकल थिंक तरीके से चिंतन मनन के अवसर प्रदान करते हैं, यानी कि रिफ्लेक्शन की अपॉर्चुनिटी प्रदान करती है, ठीक है। तो यह सामाजिक मुद्दों पर बहुत से विचार को स्वीकृत करती है और अंतःक्रिया के प्रजातांत्रिक रूप के प्रति समर्पित है। यह उन बहुविधि संदर्भों के परिप्रेक्ष्य से महत्वपूर्ण है जिसमें हमारे विद्यालय कार्य करते हैं। तो कैसा शिक्षा शास्त्र है? क्या समालोचनात्मक शिक्षण शास्त्र है, सहयोगात्मक शिक्षण शास्त्र है, बाल केंद्रीय शिक्षा शास्त्र है या अध्यापक केंद्रीय शिक्षा शास्त्र है? बताओ सही आंसर क्या होगा, किसके साथ आप लोग यहाँ पर जा रहे हो? तो कौन से ऐप में देते हैं mock test? Sachin academy official application, ठीक है, प्ले स्टोर पे जाके सर्च कर लेना, मिल जाएगी आपको। हम्म तो एग्जाम डेट बढ़ेगी क्या? अब तक एडमिट कार्ड नहीं जारी हुआ। अरे हो जाएगा, एडमिट कार्ड की टेंशन मत लो, ठीक है, एडमिट कार्ड हो जाएगा। फेक न्यूज़ मत देखा करो यूट्यूब पे, इस तरीके की फेक न्यूज़ बहुत चलती है, ठीक है। यूट्यूब पे क्या न्यूज़पेपर पर चलती है। यूट्यूब पर आपने देखे कितने सारे चैनल मेरी फोटो ही लगी रहती है, मेरी वीडियो डालते रहते हैं, बच्चा वहाँ फंस जाता है, कोई वहाँ पर उल्टे सीधे उनको नोट्स दे देता है, चीज़ दे देता है। तो मेरा यही चैनल है, इनके चक्कर में मैं फंसना, फरोडियो के चक्कर में, ठीक है। किसके साथ हो? सेकंड के साथ आप लोगों, फर्स्ट इस थर्ड के साथ भी हो। देखो यार सहयोगात्मक शिक्षण शास्त्र की बात हो रही है, क्या आप यहाँ पर क्या हो रहा है? राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक, नैतिक तौर पर आपस में क्रिटिकल थिंकिंग कर रहे हैं, रिफ्लेक्शन कर रहे हैं, अपने अनुभव के आधार पर सीख रहे हैं। तो सामाजिक मुद्दों पर बहुत से जो विचार स्वीकृत हो रहे हैं तो सहयोगात्मक तरीके से हो रहे हैं, तो सहयोगात्मक शिक्षण शास्त्र है भाई आपका, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। प्रधान अध्यापिका यानी कोई प्रिंसिपल है, उसने भाषा अध्यापक को नए सत्र के लिए पाठ्य पुस्तकें तथा अन्य साधनों का चयन करने के लिए कहा, ठीक है, और इनका चयन करते समय निम्नलिखित में से एक प्रासंगिक नहीं है। बताओ भाई, आप लोग भी जब टीचर बन जाओगे तो आप लोग असिस्टेंट टीचर बनोगे, ठीक है, और जो आपकी प्रिंसिपल है उसने कहते चाहो तुम चयन कर लो, ठीक है, ऐसी मिल गई मान लो आपको प्रिंसिपल, तो आपको बताना क्या प्रासंगिक नहीं है चयन करते समय। पुस्तकें और संसाधनों की अनुकूलनता, बच्चों की अधिगम आवश्यकता है और, और उन्हें आने वाली भाषाएं, विद्यार्थियों का स्तर या सामग्री की अवधारणात्मक जटिलता और गहनता। देखो पुस्तकें और संसाधन देखेंगे ना कौन से अनुकूल है जो बच्चों को दी जा सकती है, और चयन क्या करना है स्कूल में जाके <laughs> यही तो करना है।
बच्चों की अधिगम आवश्यकता है। अब तो आपके थोड़े बहुत मजे भी है, वरना स्टेट गवर्नमेंट के जो स्कूल है ना, जब बच्चों के लिए फ्री किताब आती है तो आपकी बीआरसी पर आ जाती है, वहां से टीचर कैसा करता है, बाइक पर लाद लाद के ले जाते हैं। <laughs> अब तो हालात सुधरते जा रहे हैं, जब तक आप लोग जाओगे अपनी जॉब करने और सुधर जाएंगे। बच्चे की जो यहाँ पर है अपना, जो उनकी अधिगम आवश्यकता है, जो सीखने की जो उनकी नीड है, उन्हें आने वाली जो भाषा है, ये भी करेंगे। बच्चों का स्तर जानेंगे ना, किस बच्चों को किस लेवल के अकॉर्डिंग कौन सा टीएलएम देना है, कौन सा मटेरियल देना है, लेकिन कोई जटिलता और गहनता की बात नहीं करता, ठीक है, सामग्री की। तो आंसर इसमें आपका ये नेगेटिव है। और क्वेश्चन पूछा कौन प्रासंगिक नहीं है, यही प्रासंगिक नहीं है, आंसर यही आपका ठीक हो जाएगा। ये हटा ले सोलह लेट इसमें। इस क्वेश्चन के बाद थोड़ा सा दो मिनट मैं बैठूंगा, आराम करूंगा, ठीक है, तब तक आप कुछ क्वेश्चन पूछ लेना फिर मेरे से। निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प का चयन करिए। अभिकथन अजर्शन आपको दिया है कि भाषा अध्यापक द्वारा व्यक्तिपरक अधिगम यानी कि सब्जेक्टिव लर्निंग की बात हो रही है, ठीक है, सब्जेक्टिव लर्निंग जहां पर बच्चे की उसकी एबिलिटी के अकॉर्डिंग उसको पढ़ाया जाता है या वो अपनी क्षमता के अकॉर्डिंग सीखता है, क्योंकि बच्चों के बीच में व्यक्तिगत विभिन्नताएं पाई जाती है, कोई बच्चा ज्यादा आईक्यू वाला है, कम वाला है, कोई एवरेज वाला है, तो उनकी क्षमताओं के अकॉर्डिंग उसको लर्निंग देना, सब्जेक्टिव लर्निंग। तो इसकी योजना तैयार करनी चाहिए, बिल्कुल इसकी योजना तैयार करनी चाहिए, ठीक है, व्यक्तिगत विभिन्नताओं का सम्मान देना चाहिए। तर्क इसमें दिया है कि नई भाषाओं के अधिगम से, अगर कोई नई भाषा सीख रहा है उसके अधिगम से शिक्षार्थियों में विविधताएं होती है, विविधताएं होती है नहीं होती, कोई विविधता नहीं होती, ठीक है, तो आंसर आपका सेकंड सही हो जाएगा। मैंने तुक्का मारा, मैंने तुक्का मारा, तुक्का ही गलत हो गया। <laughs> दे उठा के बताओ भाई किसके साथ जा रहे हो? हम्म, तुक्का मारा और तुक्का ठीक हो गया। मैं कह रहा तुक्का मारा तुक्का ठीक हो गया। वो तो दिख रही है सारे के सारे बी के साथ जा रहे हो, कुछ लोग डी के साथ भी जा रहे हैं। डी पहली बार ऐसा हुआ है, मैंने तुक्का मारा और मेरा तुक्का ठीक हो गया। <laughs> देखो भाई है तो दोनों ठीक, क्या काम करनी चाहिए, सब्जेक्टिव लर्निंग की योजना तैयार करनी चाहिए, तो है तो दोनों सही है, लेकिन एक बात तो बताऊं, इसकी व्याख्या कर रहा है या क्या यहाँ पर जो तर्क दिया जा रहा है वो ठीक है? यहाँ पर नई भाषाओं के अधिगम की बात हो रही है जो शिक्षार्थियों में विविधताएं होती है जिनकी वजह से, और यहाँ पर सब्जेक्टिव लर्निंग की बात हो रही है, ठीक है, तो ये तो आपका व्याख्या नहीं कर रहा ना सही से, तो इसलिए आंसर आपका सेकंड हो जाएगा। अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर, बाद में बताऊंगा, चलो बता ही देता हूं, फिर मैं इसके बाद बैठूंगा। कक्षा में प्रस्तुतिकरण यानी कि प्रेजेंटेशन के दौरान विद्यार्थी एक एक करके अपनी राय दे रहे हैं, आप लोग भी दे दो अपनी अपनी राय, अभी दे देना, एक दो मिनट बैठूंगा।
तो भाषा अध्यापक होने के नाते आप किस आधार पर उनका आकलन करोगे कि किस प्रकार से प्रवाहपूर्ण यानी फ्लुएंटली जो बच्चे क्वेश्चन पूछ रहे हैं, विषय वस्तु में कौन निपुण निपुण है, कौन प्रोफिशिएंसी जिसने हासिल कर रखी है, विभिन्न लेखकों के कौशल, लेखकों के कौशल कह रहा हूँ कथन, लेखकों से तो हमारा कोई मतलब ही नहीं है, और प्रेजेंटेशन शैली यानी जो प्रेजेंट कर रहा है किस प्रकार से कर रहा है। अब बताओ इसके अकॉर्डिंग सही आंसर क्या हो जाएंगे। एक तो मैंने गलत आपका काट दिया, ठीक है, डी डी डी। बताओ भाई किसके साथ आप लोग यहां पर जा रहे हो? पहला, दूसरा, चौथा, तीसरा मैंने काटा, सिर्फ और नहीं कटेगा कोई भी, यही कटेगा। फ्लुएंटली भी होनी चाहिए, निपुण भी होनी चाहिए, वरना क्या फायदा पढ़ने का, तो निपुण भी होना चाहिए। दिख रहा हूं मैं स्क्रीन में? ठीक है, है? मैं ही नहीं दिख रहा यार, पीछे हो गई। आंसर फिर इसमें आपका क्या हो जाएगा, सिर्फ ये गलत है, यानी कि पहला, दूसरा, चौथा ठीक है। रुक जाओ भाई एक मिनट का आराम कर लो, कोई क्वेश्चन पूछना है पूछ लो, फिर उसके बाद फिर हम पढ़ाना शुरू करेंगे दोबारा से, ठीक है। बताओ कोई क्वेश्चन पूछना है तो पूछ लो मुझसे भी, क्या क्वेश्चन आप लोगों को पूछना है। चलो बात करो अभी एक मिनट मेरे से, फिर मैं क्वेश्चन के ऊपर आऊंगा, ठीक है। फॉर्म भरने में दिक्कत हो गई, कॉलेज का नाम गलत हो गया सर, कोई बात नहीं, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होती, कॉलेज का नाम हो गया। आपका एक बार जब सर्टिफिकेट आ जाता है ना तो बस उसमें आपके नंबर देखे जाते हैं, कॉलेज से कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। हालांकि कोई भी फॉर्म भरा करो उसको ठीक कर लिया करो, ऐसी गलतियां मत करा करो, ठीक है। पूछ लो जल्दी अगर कोई और क्वेश्चन पूछना है, फिर मैं शुरू करूंगा। सर दिख नहीं रहे, मतलब आ गया यार, अब साइड में आ गया मैं। <laughs> हाँ सर, हमारा अक्सर नहीं वाला क्वेश्चन गलत हो जाता है क्योंकि क्वेश्चन में हमें नहीं दिखाता, दिखता ही नहीं। हाँ ये जो देखो जो नेगेटिव वाले क्वेश्चन है ना, ये नोट वाले क्वेश्चन हो गए, के सी ओ आई वाले क्वेश्चन हो गए, तो इनको ध्यान से पढ़ा करो, इनके अंदर काफी फंस जाते हो आप लोग, ठीक है। तो इनको थोड़ा सा ध्यान से पढ़ा करो क्योंकि नेगेटिव वाले क्वेश्चन के अंदर बच्चा ज्यादा फंसता है, ठीक है। तो थोड़ा ड्राई फ्रूट खा लीजिए। हाँ रुस्तम, मैं अभी वही खाता जा रहा था, ठीक है। सौरभ थोड़े से और दे, ये ये वाले छील के दे दे जो है, ठीक है। सर मैथ्स का क्वेश्चन सही नहीं हो रहा है। देखो यार मैथ्स प्रैक्टिस मांगता है, practice makes a man perfect, बार बार बोलता हूँ, जितना प्रैक्टिस करोगे उतना बढ़िया तरीके से सीखोगे, ठीक है। तो पी वाई क्यू की प्रैक्टिस कर लो, चाहे पेपर फर्स्ट हो चाहे पेपर सेकंड हो, आपका काम हो जाएगा, उसके बाहर नहीं जाता आपका पेपर, ठीक है। हम्म ऑन होम साइंस नहीं, होम साइंस अभी नहीं है, बाकी जो टीजीटी के सिलेबस है वो तो वो है, मतलब सब्जेक्ट वो है आपके, ठीक है। I love your teaching way sir, thank you Antima.
<laughs> सभी टीचर अच्छे हैं भाई। <laughs> सबकी पढ़ाने की अपनी, जैसे सभी बच्चों की लर्निंग स्टाइल अलग है, उसी प्रकार से सभी टीचर की लर्निंग स्टाइल है। तो आप लोग किसी को बुरा मत कहा करो मेरे आगे, ठीक है। सभी टीचर ठीक कराते हैं, हर कोई मेहनत करके ही आता है अपने लिए, ठीक है। मैं कभी नहीं कहता कि मैं बेस्ट हूँ, मैं सबसे दुनिया में अच्छा हूँ, ये हूँ वो, ठीक है, नहीं कहनी चाहिए कभी भी। तो शादी कब कर रहे हो आप? अभी जा रहा हूँ बस, ठीक है। अभी खड़ी है घरवाली वहीं पे, उसे छोड़ के आया हूँ, फेरे पड़ रहे थे, मैंने सोचा मैराथन क्लास दे दूँ, फिर फेरे ले लूँगा। झारखंड टीचर के लिए आपका बैच ले सकते हैं। आ, देखो काफ़ी चीज़ें सिलेबस में अलग अलग होती है, और जो आ, कोई भी बैच आता है मेरा तो मैं पर्टिकुलर उसी पेपर के लिए वो ज़्यादा मतलब आ, कामयाब होता है, क्योंकि हर पेपर का सिलेबस अलग है। अगर आप लोग यही चीज़ मेरे से सुपर टेट के लिए पढ़ोगे, डी ट्रिपल एस के लिए पढ़ोगे, के वी एस के लिए पढ़ोगे, वहाँ पर सिलेबस अलग है। अगर मैं एक ही कंटेंट को आपको चेपता जाऊँगा तो फ़ायदा नहीं है ना, ठीक है। इसलिए कोशिश यही करा करिए ना, ना इतना काफ़ी है। सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो, मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट में ही पेपर वन निकल गया था आठ दिन में ही। अच्छा ठीक है, आपकी क्लास करी थी, अब सेकंड पेपर की तैयारी कर रही हूँ। हाँ वो सुप्रीम कोर्ट का जब डिसीजन आया था तो पेपर वन बच्चों ने ज़्यादा दिया था, ठीक है। सर पूर्व संक्रियात्मक या अमृत संक्रियात्मक एक ही चीज़ है अलग, वो पूर्व संक्रियात्मक नहीं है भाई, फिर पूर्व संक्रियात्मक या फिर जो आपकी अमूर्त जो आपकी अवस्था होती है वो अलग अलग है। प्याज ने दी थी पूर्व संक्रियात्मक अवस्था आपकी प्री ऑपरेशनल स्टेज है, और जो आपकी अमूर्त है जो जिसको औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था कहते हैं वो आपकी फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज है, वो आपकी चौथी वाली है, ठीक है। अच्छा पूछ लो एक दो डाउट, डाउट पूछ लो अपने, ठीक है, कोई डाउट हो तो पूछ लो जल्दी। बीएड एपेरिंग में बीपीएससी और सुपर टेट अप्लाई कर सकते हैं। अर्चना देखो अभी एपेरिंग वाले टीआरई फर्स्ट के अंदर ले लिए थे, सेकंड के अंदर नहीं लिए, और इस बार मुझे नहीं लग रहा शायद एपेरिंग में हो, क्योंकि टाइम इन्होंने काफ़ी दे दिया है, अगस्त में भले ही एग्जाम ले, अपनी क्वालिफिकेशन कंप्लीट कर लेना, ठीक है। जल्दी पूछो, मेरे ख़त्म होने वाली है ड्राई फ्रूट, जल्दी आंसर दे देता हूँ, ठीक है। हम्म बिहार टेट कराते हो आप? मैं सब कराता हूँ। <laughs> आओ शुरू करते हैं, काफी रेस्ट हो गया। जब मैं ऐसा कभी फ्री हुआ करूँ तो मुझसे अपना डाउट पूछ लिया करो, ये मौका नहीं मिलने का वरना फिर पढ़ाई के दौरान, ठीक है। आप लोग लगे रहते हो इधर उधर के सवाल में। भाषा की कक्षा में जो विद्यार्थी है वो अध्यापिका की उपस्थिति में एक दूसरे के साथ अंतःक्रिया करके अंग्रेजी भाषा में एक दूसरे की पसंद नापसंद जान रहे हैं, बढ़िया काम कर रहे हैं, इंग्लिश में पूछ रहे हैं, यानी इंटरेक्ट करके इंग्लिश को सीख रहे हैं, भाई तेरी क्या पसंद है नापसंद क्या है, इंग्लिश में बता। लेकिन तो अंतःक्रिया के दौरान जब भी और जहां भी आवश्यक हो अध्यापिका विद्यार्थियों को आवश्यक संकेत मदद के रूप में दे रही है, यानी कि उनको स्कैफोल्डिंग यहां पर दे रही है। यह समस्त जो शिक्षण है, जो अधिगम प्रक्रिया है, समस्त शिक्षण अधिगम प्रक्रिया, वो अधिगम के किस सिद्धांत को प्रतिबिंबित यानी कि उसको रिफ्लेक्टिव रिफ्लेक्शन दे रही है। क्या ये व्यवहारवाद है, संज्ञानात्मक संकेत है, अंतःक्रियात्मक है या सामाजिक सांस्कृतिक है? बताओ किसके साथ आप लोग यहाँ पर जाओगे। हम्म सर मैथ्स का कंटेंट को छोड़ के मॉक टेस्ट में 110 प्लस है। देखो सरफराज, अगर आप खाली 110 आ रहे हैं और मैथ्स को छोड़ रहे हैं, भाई यहाँ पे तो बात बन जाएगी, CTET में पास हो जाओगे। आगे क्या करोगे? कोई भी एग्जाम दे लो, मैथ उसके अंदर आना है। तो मैथ को करो जितना हो सके, प्रैक्टिस करो, इतना टफ लेवल नहीं है, बेस यहाँ पर बन जाएगा। मैथ को बिल्कुल मत छोड़ो, ठीक है, ऐसी गलती मत करो बार बार। मैं बार बार इस बात को बोलता हूँ, ऐसे छोड़िए मत किसी भी चीज को। बताओ किसके साथ जा रहे हो? थर्ड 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 अंत्यक्रियात्मक, बिल्कुल ठीक बात है, अंत्यक्रियात्मक ही तो कर रहे हैं अभी। जैसा हम लोग अंत्यक्रियात्मक कर रहे हैं, सर जी मैथ के अलावा मेरे 110 आ रहे हैं, तो मैं उसको कह रहा हूँ नहीं छोड़ो मत, मैथ को मत छोड़ो, कुछ भी मत छोड़ो, सब पढ़ो अपना, ठीक है। तो इंटरेक्ट कर रहे हैं आपस में। थर्ड आंसर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामने स्क्रीन पर आगे नेक्स्ट क्वेश्चन। सर्वे एवं लिखित सामग्री, वो सामग्री जिसको सुन सकते हो लिख सकते हैं, इसके संरचनात्मक और व्याकरणिक तत्वों का प्रत्यक्ष अध्यापन। अच्छा, ये कोई स्टेटमेंट दिया है। सर्वे और लिखित सामग्री को विद्यार्थियों के प्रयोग हेतु सामाजिक और सांस्कृतिक संदर्भों से जोड़ना, ठीक है। कार्य की इस प्रकार से अभिकल्पना करना जो समूची सामग्री के संदर्भ में कौशलों के विकास पर केंद्रित करती हो। तो निम्नलिखित में से कौन सा ऊपर बताए गए सिद्धांतों पर आधारित है वो आपको बताना है। क्या सामग्री आधारित निर्देश है, प्राकृतिक उपागम है, मौन तरीका या फिर कार्य आधारित भाषा शिक्षण है, वो आपको बताना है। अच्छा, एक चीज रहेगी, एक फोटो मैंने ली थी, जो हमारी आठवीं अनुसूची है उसमें 22 भाषाओं का जिक्र है। वहां से कुछ क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया, जरा मैं उसको आपको दिखा देता हूँ। ये फोटो मैंने ली थी और भाषा वाले के अंदर मुझे बताना था, ठीक है। जो आठवीं अनुसूची में 22 भाषा है ना, इनका स्क्रीनशॉट ले लो अभी, इनमें से क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो ये 22 भाषा है जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए।
आपका असमीज है, बंगाली है, गुजराती है, ओडिया है, पंजाबी है, संस्कृत है, सिंधी, तमिल, तेलुगु, उर्दू, बोडो। बोडो आपके सीटेट के एग्जाम में पूछी गई थी, पूछा गया था निम्नलिखित में से कौन सी जो आठवीं अनुसूची में शामिल बाईस भाषा है उनमें से है, तीन गलत थी और ये बोडो शामिल थी, ठीक है। संथाली हो गई, मैथिली हो गई, डोगरी हो गई, नेपाली हो गई, मराठी हो गई, मणिपुरी हो गई, कोंकणी हो गई, ठीक है। काबुली जाती है कोंकणी बताना जरा, मलयालम हो गई, कश्मीरी हो गई, कन्नड़ हो गई, हिंदी हो गई। ये आपकी टोटल बाईस भाषा है, इसलिए मैंने कहा इनको स्क्रीनशॉट ले लेना, इनको याद कर लेना। अब एक और क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिलता है, इनके अंदर आपकी सांस्कृतिक भाषा, ओ क्लासिकल लैंग्वेज, क्लासिकल लैंग्वेज कौन कौन सी आपकी क्लासिकल लैंग्वेज होती है? तो देखिए ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया हुआ है, ध्यान रख लेना। क्लासिकल लैंग्वेज की अगर मैं बात करूं, तमिल, तेलुगु, कन्नड़, संस्कृत, मलयालम और उड़िया, ये आपकी क्या होती है? ये आपकी होती है क्लासिकल लैंग्वेज होती है, मतलब हमारी क्लासिकल लैंग्वेज है। और क्लासिकल लैंग्वेज मतलब ऐसी नहीं है कि किसी को ऐसी शास्त्रीय भाषा का दर्जा मिल गया। जो शास्त्रीय भाषाएं होती है ना, इनके लिए एक पूरा प्रोसीजर होता है कि कितने साल का उसका इतिहास रहा है, कौन सा उसका ऐसा ग्रंथ है, कौन सी ऐसी रचना है जो मतलब काफी चली है, प्रचलित हुई है, ठीक है। तो इस प्रकार से जब उन पैमानों पर खता खरा खरा उतरती है कोई भाषा, तब उसको शास्त्रीय भाषा यानी कि क्लासिकल लैंग्वेज का दर्जा दिया जाता है, ठीक है। तो मुझे बताना था, और तो नहीं बचा कुछ, ये भी बता दिया, ये भी बता दिया, ठीक है। चलो भाई, अब यहाँ पर जो क्वेश्चन कह रहा था, इस क्वेश्चन का आंसर बताओ किसके साथ आप लोग यहाँ पर जा रहे हो। हाँ तो मैं बीएड में हूँ, लेकिन मेरा फॉर्म फिलअप करने के समय डीएलएड सेलेक्ट कर दिया था, तो पास होने पर वैलिड होगा क्या? गुलशन कैसी गड़बड़ी करी है, अब यहाँ पर बीएड की जगह डीएलएड कर दिया भाई आपने, समस्या तो यही है आपका, रिजल्ट आपका डीएलएड के अकॉर्डिंग आएगा, ध्यान से भरा करो फॉर्म को। बताओ किसके साथ जा रहे हो? फर्स्ट के साथ जा रहे हो। क्या है सामग्री आधारित निर्देश है, बिल्कुल ठीक बात है। जितने भी निर्देश हो रहे हैं कि उनके सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भों से जोड़ना, संरचनात्मक व्याकरणिक तत्वों का उनको प्रत्यक्ष अध्यापन कराना, या फिर उसको इस प्रकार से अभिकल्पित करना जो समूची सामग्री के संदर्भों में लक्ष्य केंद्रित हो विकास पर, तो आपके सभी सामग्री पर आधारित निर्देश है, जो तीनों निर्देश आपके सामने आ रहे हैं। फर्स्ट आंसर आपका सही हो जाएगा, बहुत सारे बच्चों ने इसका आंसर गलत कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ गया, भाषा की कक्षा में अध्यापिका ने विद्यार्थियों को पिछले महीने की गई आम घोषणाओं और वक्तव्यों यानी स्टेटमेंट का विश्लेषण करने के लिए कहा। यह अध्यापिका किस बात पर बल देती है? अब जैसे मान लीजिए मैं आपसे कहने लग जाऊं कि अभी जो इलेक्शन हुए थे <laughs> राजस्थान के अंदर हुए और किसके अंदर हुए थे आपके, मध्य प्रदेश के अंदर जैसे मान लीजिए आपके हुए, तो वहाँ पर बहुत सारी घोषणाएं हुई थी, ठीक है, बहुत बड़े बड़े वादे हुए थे, हम ये करेंगे वो करेंगे वो करेंगे। अब उस पर विश्लेषण करने के लिए कह दिया बच्चों को कि भाई कौन कौन सी घोषणाएं हुई थी, कौन कौन से वादे हुए थे, वो पूरे करवाने हैं। तो किस पर वो बल दे रही है? <coughs> क्या लिखित विमर्श चिंतन पर दे रही है? अब यार लिखित का तो ऐसा कुछ यहाँ पर काम नहीं आ रहा। क्या वाचिक विमर्श चिंतन पर बल दे रही है, उनके बोलने के विमर्श चिंतन पर बल दे रही है, मुद्रित विमर्श चिंतन पर बल दे रही है, लिखित में जो आपका प्रिंट है, या फिर अप्रकाशित विमर्श चिंतन पर बल दे रही है? बताओ किस विमर्श चिंतन पर बल दे रही है। और आप लोग भी दो चार ऐसे घोषणाएं बताओ जो नेताओं ने करी थी, चाहे कोई जीता हो चाहे कोई हारा हो, लेकिन उनके ध्यान रखना। देखो जब नेता आया करे ना तो उनके देखा करो मैनिफेस्टो के अंदर क्या है, कितने काम करा है। कोई भी पार्टी का नेता है, आपको किसी पार्टी का भक्त नहीं बनना, किसी का समर्थक नहीं बनना, किसी की बुराई नहीं करनी, किसी की अच्छाई नहीं करनी। जो आदमी अच्छा काम कर रहा है खुलकर उसको अप्रिशिएट करिए। जो अगर किसी की नीति गलत आ रही है तो उसमें देखिए भाई इसमें क्या कमी है, तो इसमें क्या संशोधित किया जा सकता है, ठीक है, ये काम आपको करना है। खाली मतलब आ, आ, इस तरीके से मत करा करिए कि मतलब आ, कोई भी चीज आपने देख ली तो आप एक पैमाने पर देखा करिए। आपके पास कोई नेता है, ठीक है, तो ये नहीं कि नेता को आप कुछ कहते हैं कि I hate politics, अरे हेट करते हो तो तुम आ जाओ, वरना जो नेता है तो आप उन्हें बताइए कि सर आपने ये वादे किए थे और ये पूरे नहीं हुए तो हमको इनको पूरा करना चाहिए। कोई भी पार्टी का नेता हो तो आपकी बात सुनेगा, मानेगा, ठीक है, तो ये काम आपको करना चाहिए। यहाँ पर किसके बारे में बात हो रही है? बिल्कुल ठीक बात, यहाँ पर वाचिक विमर्श हो रहा है जो हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, ठीक है, वाचिक विमर्श चिंतन हो रहा है, ठीक है। तो आपको वोट बैंक नहीं बनना, ठीक है, आपको क्रिटिकल थिंकिंग करनी है, अपना चिंतन करना है, अपने पक्ष विपक्ष देखने हैं, उसके बाद जो भी अच्छा आपके सामने आए नेता उसको आपको वोट डालनी है, हमारा अधिकार है। अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है, आदर्श स्थिति में अधिगम प्रतिफल, अधिगम प्रतिफल यानी जो लर्निंग आउटकम्स है वो उसके बारे में क्या ठीक है। लर्निंग आउटकम्स जो आज की क्लास में हमारे I hope निकल कर आएंगे जब आप लोग लास्ट में आंसर बताओगे, यानी जो हम बच्चों को पढ़ा रहे हैं वो कितना उसने समझा, ग्रहण करा, कहाँ तक वो पहुंचा है, ठीक है, तो ये सब आपके लर्निंग आउटकम्स है। तो इसमें से क्या सही है? अधिगम उद्देश्य से मेल खाते, भाई आपके अधिगम उद्देश्य से ही तो मेल खाएंगे जो आपके लर्निंग आउटकम्स है, यानी कि जो अधिगम प्रतिफल है, और किससे मेल खाएंगे? इसी से मेल खाएंगे, यही ठीक है। अधिगम उद्देश्यों से मेल होना जरूरी नहीं है, तो लर्निंग आउटकम्स कैसे प्राप्त होंगे? शिक्षार्थियों को सभी तरीके की विषय सामग्री पर अधिकार प्राप्त करने में मदद करना, शिक्षार्थियों को भाषा की संरचना पर अधिकार प्राप्त करने में मदद करना, अधिकार प्राप्त करने में मदद नहीं करना, ये देखना कि भाई बच्चा कहाँ सीख रहा है, कितना सीख लिया, कितने उस चैप्टर से संबंधित लर्निंग आउटकम्स आ गए, ठीक है। फर्स्ट आंसर आपका सही हो जाएगा। चलो भाई आगे देखते हैं। नेक्स्ट आपके सामने आ गया, ये रहा क्वेश्चन जो आपके सामने आया हुआ है। प्रतिस्थापन या विकल्प सूची किसके शिक्षण में इस्तेमाल होती है? व्याकरण के, कविता के, शब्द अर्थ के या रचनात्मकता के? बताओ सही आंसर क्या हो जाएगा, किसके साथ आप लोग यहाँ पर जा रहे हो? हम्म बताओ जल्दी बताओ, विकल्प सूची किसकी जगह इस्तेमाल करते हैं अगर हम बच्चे के लिए पढ़ाएंगे? ए ए ए सर मेरा फर्स्ट टाइम है और मैं फर्स्ट टाइम में सीटेट करना चाहती हूँ, आपके आशीर्वाद हो, मेरा फर्स्ट टाइम है, ठीक है। देखिए मैं तो आशीर्वाद क्या, मेरी तो सभी आप लोगों के लिए ब्लेसिंग है, ठीक है। बताओ भाई, सारे ये के साथ जा रहे हो? <laughs> ये क्वेश्चन मैंने इससे पहले जो हिंदी की क्लास हुई थी आपको बताया था, समझाया था, इसलिए सारे लोग ए ए के साथ जा रहे हो, यानी रटा है, समझा नहीं है। अच्छा बताना, जो विकल्प सूची है जरा कमेंट बॉक्स में बताओ। ये तो आंसर बता दिया कि चलो भाई अपने व्याकरण के जगह पर हम इसे इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। क्या होती है विकल्प सूची जरा बताना, और इससे संबंधित कौन सा क्वेश्चन उस दिन मैंने बताया था, देखो आपको याद है या नहीं है। सीधा इतनी जल्दी आए, मैं भी तो सोचू इतनी जल्दी आंसर कैसा आया इस बार इनका। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ गए, पठन के तरीके, पढ़ने के तरीके हैं, और आपको बताना है कि पाठक को यानी पढ़ने वाले को क्या करना चाहिए, ये आपको मिलान करना है। इधर आपके पठन के तरीके, ये पढ़ने के तरीके, और यहाँ पर पाठक को क्या काम करने चाहिए, एक एक करके नजर देखते हैं क्या करना चाहिए, ठीक है। देखो भाई, लेखक कैसे लिखते हैं इसके आधार पर यह सुनिश्चित करना चाहिए कि लेखक क्या महसूस करते हैं। तो लेखक क्या महसूस करते हैं जरा नजर डालते हैं इसके बारे में आपका। अब ये किसके बारे में आपका हो जाएगा, अनुमान। अनुमान यहां पर नहीं लग रहा, निष्कर्ष निकालना क्या है, निष्कर्ष निकालने कि सुनिश्चित करना चाहिए कि लेखक क्या महसूस करता है। आगे देखते हैं, अपरिचित शब्दों को समझने के लिए पाठ्य सामग्री के हिस्सों से मदद लेना। कुछ ऐसे शब्द आ गए जो हमें पता ही नहीं है, तो इनको समझने के लिए पाठ्य सामग्री के हिस्सों से यहां पर मदद ली जा रही है। तो क्या हो रहा है, अनुमान तो नहीं हो रहा है, ये हो गया। संदर्भ से जोड़कर हम लोग इसको देख रहे हैं तो संदर्भ से जोड़ना हो जाएगा, ठीक है। अगला देखते हैं भाई, शीर्ष कथन या जो प्रस्तावना होती है उस पर ध्यान देते हुए यह अर्थ निकालना चाहिए कि सूचनाएं किस तरीके से संरचित की गई है। अब इसके बारे में आप लोग बताइए जरा, देखते हैं भाई। गहन पठन नहीं, ये पाठ्य वस्तु से है, किससे, पाठ्य वस्तु से आपका है। अगला देखते हैं भाई, पाठ्य वस्तु में भाषा का किस तरीके से प्रयोग किया गया है इस पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए, ठीक है। ये किस पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए, तो ये हो जाएगा आपका गहन पठन पर। इस पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए कि भाषा किस तरीके से प्रयोग में आ रही है, ध्यान केंद्रित करो, गहन पठन करो। और बचा हमारा अनुमान, पाठ्य सामग्री किस बारे में है यह जानने के लिए संयोजन की पहचान, शीर्षकों और चित्रों का प्रयोग करना चाहिए। तो अब आप लोग बताइए क्या आंसर आपका सही हो जाएगा, जो मैच द फॉलोइंग हो जाएंगे, जो मैंने यहां पर आप लोगों के लिए मैच द फॉलोइंग करे। हाँ बिल्कुल ठीक, अगर आप लोग सभी दो के साथ जा रहे हो मैं भी चला जाऊंगा। फिलहाल मैंने मैच द फॉलोइंग करके आपको बता दिया।
सर हम बिना हेडफोन के पढ़ रहे हैं, मम्मी आके बोल रही है अभी तक जा जागी हो। उस दिन क्या हुआ था परसों जब आपकी सीडीपी मैराथन चली थी दस घंटे के करीब, सारे जगह थे उस दिन। रात को भी लगभग, रात भी सुबह के टाइम भी लगभग बीस हज़ार के करीब बच्चा एक्टिव था। क्वेश्चन देखते हैं कि भाषा शिक्षण के लिए एक वास्तविक एवं व्यवहारिक स्थिति का उपयोग करते हुए सरलतापूर्वक भाषा से परिचित होने में शिक्षार्थियों की मदद करने वाली जो पद्धति है वो क्या कहलाती है? संरचनात्मक उपागम, स्थितिपरक भाषा शिक्षण, सर्वभाषिक या द्विभाषिक पद्धति। बताओ सही आंसर क्या हो जाएगा, ठीक है। परसों यार दस घंटे के लेने के बाद, रात को जगने के बाद मैं गया सोने के लिए, उसके बाद जो है दो तीन घंटे के लिए मुश्किल ही लेटा था, उतने में ही तेजी आ गया अपने घर से, ठीक है। छुट्टी पड़ गई ना इसकी, बस नींद खुल गई, तो नींद पूरी नहीं हुई। कल रात भी नींद पूरी नहीं हुई क्योंकि हिंदी वाली के अंदर मैं लग रहा था तैयार करने में। तो अभी एनसीईआरटी बची है भी इसकी, सोशल साइंस और साइंस बची हो, तो अभी नींद ऐसी रहेगी, आंखों में चढ़ी रहेगी, वरना चार घंटे में तो मैं थकता नहीं हूँ, ठीक है। बताओ भाई किसके साथ जा रहे हो, लेकिन वो नींद पूरी नहीं हो रही ना, इस वजह से थकान हो रही है। बिल्कुल ठीक, सेकंड स्थिति परक भाषा शिक्षण पद्धति हो जाएगी आपकी। देखो जब बात आपकी वास्तविक और व्यवहारिक चीजों की बात हो रही है ना, तो आपकी स्थिति परक भाषा <clears throat> शिक्षण पद्धति की आपकी बात होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ गया, निम्नलिखित में से कौन सा विद्यार्थियों को लिखना सिखाने का विशिष्ट शिक्षण शास्त्रीय क्रम है, वो आपको बताना है। जो जो इंपोर्टेंट कंसेप्ट थे, चैप्टर थे, वो शुरू में हम डिस्कस कर चुके हैं, ये आपके कुछ और मैं क्वेश्चन करा रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि ये आपके भी बार बार रिपीट होते रहते हैं, इनसे संबंधित क्वेश्चन आते हैं। बताओ भाई, लिखना सिखाने का एक विशिष्ट क्या एक शिक्षण शास्त्रीय क्रम है, वो आपको बताना है। सीधी रेखाओं और गोले द्वारा अक्षर लिखना, विद्यार्थियों से विशिष्ट प्रकार की अनेक आकृतियां बनवाना, या विद्यार्थियों से ऊंचे स्वर में अक्षर बुलवाकर अनेक बार लिखवाना। क्रम में लिखना है इनको एक सीक्वेंस में। देखिए अगर हम बात करें ना छोटे बच्चों को, तो छोटे बच्चों को हम फिगर्स के माध्यम से, जो आकृतियां होती है, शेप होती है, उनके माध्यम से जल्दी मतलब बच्चा सीखता है, उनकी हेल्प लेते हैं। तो सबसे पहले हम उनसे शेप्स यानी कि आकृतियां बनवाएंगे, ठीक है। कुछ भी मान लीजिए हम कहेंगे कि बेटा समोसा देखा है, बना दे, बना दे, रोटी देखे बना दे, बना दे। इसके माध्यम से बच्चों को थोड़ा लिखना सिखाएंगे। यानी हम बात करें जैसे जो बच्चे स्क्रिबलिंग करता है, शुरुआत की जो उसकी लेखन का पहला स्टेप है, ठीक है, तो आकृतियों का यूज करवाएंगे। उसके बाद सीधी रेखाएं और गोले द्वारा अक्षर लिखवाएंगे। जैसे इंग्लिश की जो कॉपी आती है, ऐसे आपने देखा होगा इंग्लिश हिंदी की, तो उस पर इनसे मतलब उसको अक्षर लिखवाएंगे। ए लिखवा दिया, बी लिखवा दिया, आर लिखवा दिया उसको, ठीक है, बड़ा आ उसको लिखवा दिया, इस प्रकार से, ठीक है। और तीसरे पर विद्यार्थियों से ऊंचे स्वर में अक्षर बुलवाकर अनेक बार लिखवाएंगे, क्योंकि मैंने आपको क्या बताया था, मुखर पठन। तो बच्चा क्या काम करता है, बच्चा अपना पढ़ने के साथ साथ में अपना बोलता भी रहता है, मुखर पठन करता है, ठीक है, और समझता रहता है। तो थर्ड काम ये कराएंगे। तो भैया आपका ये पहला हो जाएगा, ये दूसरा हो जाएगा और ये तीसरा हो जाएगा, ठीक है। तो दो सेकंड पहला और तीसरा, सेकंड पहला तीसरा, थर्ड आंसर से हो जाएगा। आप लोग किसके साथ जा रहे हो? आप लोग अलग अलग के साथ जा रहे हो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर आ गया। क्लास पांच में भाषा शिक्षण करते समय जो श्री लाल है वो पाठ्य सामग्री को बच्चों की पृष्ठभूमि, रीति रिवाज और परंपराओं से संबंध रखते हैं। तो श्री लाल भाषा के किस सिद्धांत का प्रयोग कर रहे हैं? सटीकता का सिद्धांत, समूहीकरण का सिद्धांत, अभ्यास का सिद्धांत या जीवन से जुड़ाव का सिद्धांत? बताइए सही आंसर आपका क्या हो जाएगा। किसके साथ आप लोग यहाँ पर जा रहे हो? अच्छा ठीक ठीक, बिल्कुल ठीक हो जाएगा भैया आपका। जीवन से जुड़ाव का सिद्धांत है आपका, जीवन से जुड़ाव, क्योंकि जो पाठ्य सामग्री है उनकी पृष्ठभूमि से, उनके रीति रिवाज, मतलब उनसे जुड़ी पाठ्य सामग्री है, उनके जीवन से जुड़ी हुई है। फोर्थ आंसर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर आ गया। निम्नलिखित में से कौन सा भाषा परीक्षण यानी कि भाषा का परीक्षण विद्यार्थियों की किसी विशिष्ट कार्य से संबंधित उस उपलब्धि का मापन करता है जिसकी उसके बाद में इस्तेमाल की आवश्यकता है? यानी कि क्या काम करता है, किसी विशिष्ट कार्य से संबंधित जो उसकी अचीवमेंट है उसका मापन करता है। तो क्या ये आपका वस्तुनिष्ठ परीक्षण हो जाएगा, सक्षमता परीक्षण, निपुणता परीक्षण, उत्पादक परीक्षण? वस्तुनिष्ठ परीक्षण जो आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, आप लोग सीटेट के एग्जाम में जाके करोगे, एक गोले को भर दोगे। सक्षमता परीक्षण आपका कोई आपका सक्षमता परीक्षण हो ही नहीं रहा कि उनकी निपुणता से किसी सब्जेक्ट में मतलब उसकी क्षमता को टेस्ट करने के लिए, आकलन करने के लिए जो आपका परीक्षण हो रहा है, निपुणता परीक्षण है कि उसकी प्रोफिशिएंसी कितनी आई है, ठीक है, किसी सब्जेक्ट के अंदर, जो बेसिकली आपका भी होगा निपुणता परीक्षण, जब आप लोगों का स्कोर पता चलेगा कितना आप लोगों ने स्कोर करा है, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट आपके सामने आ गया, ये रहा। नेक्स्ट दिया हुआ है, निम्नलिखित कथनों को बढ़िया सही विकल्प का चयन करिए, करते हैं। अभिकथन अजर्शन आपको दे दिया। अपने प्रारंभिक बाल्यावस्था में एक बच्चा संज्ञा की अपेक्षा क्रियाओं यानी वर्ब का अधिक प्रयोग करता है और व्याकरणिक नियमों की अनदेखी करता है। बिल्कुल ठीक बात है। अगर प्रारंभिक बाल्यावस्था की बात करें ना, तो प्रारंभिक बाल्यावस्था के अंदर बच्चा अनुकरण करके सीखता है, तो यहाँ पर वैसी नियम की तो उसको जरूरत ही नहीं है, व्याकरण की वो सीखता भी नहीं है। तो वो क्या काम करता है, संज्ञा की जगह क्रियाओं का सीधा वर्ब का यूज करता है, यानी कि करने में बिलीव रखता है, इमिटेशन करता है, कॉपी करता है। तर्क ये दिया है कि उनकी शब्द संपदा बहुत सीमित होती है। मैंने शुरुआत में आपको बताया था कि जो आपके छोटी क्लास के बच्चे होते हैं ना, उनकी शुरुआत में जो शब्द संपदा है यानी शब्दों का भंडार कम होता है, धीरे धीरे करके शब्दों का भंडार बढ़ता जाता है। आप लोग भी अपनी शब्द संपदा को ज्यादा से ज्यादा बढ़ाइए, तभी इस एग्जाम में आप लोग कर पाओगे। तो क्या है, नहीं, दोनों ठीक है आपके, क्या है, दोनों आपके ठीक हो जाएंगे। आप लोग किसके साथ जा रहे हो? आप लोग यहाँ पर बिल्कुल सही के साथ जा रहे हो। सही क्या है भाई आपका? दोनों ठीक है और इसकी सही व्याख्या कर रहा है, क्योंकि शब्द संपदा बहुत सीमित होता है बच्चों का, इसलिए संज्ञा वगैरह, संज्ञा क्या होता है, किसी भी चीज का नाम आपका संज्ञा है, तो उसकी जगह वो क्रियाओं का यूज करता है। तो ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन सामने स्क्रीन पर। नेक्स्ट दिया है कि क्लास आठ की एक अध्यापिका अपने शिक्षार्थियों को आनंद और कष्ट से संबंधित शब्दों को सोचने के लिए कहती है। किससे? आनंद, आप लोगों को आनंद आ रहा है या नहीं आ रहा है? और कष्ट से सोचने के लिए कह दो कि सर जी अब आपको कष्ट हो रहा है, हमें पता है आपके मसल्स में दर्द हो रहा है। <laughs> तो ऐसे कुछ और शब्द सोचो इनसे संबंधित। बाद में वह पांच पांच के समूह में इन दोनों के शब्दों के आधार पर शब्द जाल बनाने के लिए कह रही है कि जो शब्द है आनंद और कष्ट से संबंधित शब्दों का जाल बनाओ, इसके ऊपर कुछ सेंटेंस लिखो। तो शब्द संपदा, शब्दों का जो भंडार है वो सीखने के लिए इस उपागम को क्या कहते हैं? थीम विषयक उपागम, आयाम आधारित उपागम, कोलोकेशन यानी कि विन्यास, या फिर आपका शब्द जाल। बताओ आपका सही आंसर क्या हो जाएगा। इसके साथ आप लोग यहां पर जा रहे हो, चार घंटे में पूरे हो गए। किसके साथ जा रहे हो बताओ भाई, बताओ। ए ए के साथ आप जा रहे हो, बिल्कुल ठीक बात है भाई। थीम विषयक उपागम, जैसे जो आपका ईवीएस का जो सिलेबस है छह थीम पर आधारित है। जैसे मान लीजिए छह में से कोई भी थीम ले ली, वाटर ले ली, तो वाटर से संबंधित कितने सारे एग्जाम में आपके क्वेश्चन आते हैं, थ्योरेटिकल क्वेश्चन आता है, पेडागोजिकल आपके सामने क्वेश्चन आता है। यानी जब क्या होता है किसी टॉपिक को आप छोटे छोटे टुकड़ों में बांट देते हो, उसी से संबंधित आपके होने चाहिए, तो आपकी थीमेटिक अप्रोच होती है, यानी कि थीम विषयक उपागम आपका होता है। फर्स्ट आंसर आपका सही हो जाएगा, क्योंकि आनंद और कष्ट, मान लीजिए दो थीम ले ली, है नहीं ऐसी वैसी, लेकिन मैंने ले ली। अब इससे संबंधित आपके पांच पांच समूह में इन शब्दों के आधार पर शब्द जाल बनाने के लिए कह दिया, तो आपकी थीम में बांटकर आपके अप्रोच के इस्तेमाल से बच्चों को सिखा रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ गया स्क्रीन पर, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। अध्यापक ने शिक्षार्थियों द्वारा भाषा सामग्री के प्रयोग का निरीक्षण करने के लिए कुछ मानदंड निर्धारित किए। ठीक है भाई, सामग्री के प्रयोग का निरीक्षण करने के लिए कौन सा मानदंड सर्वाधिक रूप से महत्वपूर्ण और सहायक है वो आपको बताना है। देखते भाई कौन सा मानदंड सबसे महत्वपूर्ण हो जाएगा। सामग्री की उपलब्धता होनी चाहिए, तैयारी, अभ्यास, अभ्यास से कोई मतलब नहीं है, गलत। उपयोग होना चाहिए, दोहराव, दोहराव हम उसको कर नहीं सकते, ठीक है, फिर आपके रिपीटेशन की ओर जाएगा, रोट लर्निंग। अवलोकन हमें उसको करना चाहिए। पृष्ठ पोषण, पृष्ठ पोषण का मतलब है जो बच्चों को यहाँ पर कमी आई, कमियों का पता लगाकर उसका उपचार करना चाहिए, करना चाहिए भाई आपका। और लिखित रिपोर्ट, लिखित रिपोर्ट भी करनी चाहिए। चेकलिस्ट, पूर्वानुमान और अधिगम प्रतिफल नहीं, आंसर आपका थर्ड सही हो जाएगा, जो सबसे सही मानदंड इसके अंदर आपका देखने को मिलेगा, ठीक है।
फ्रेंड्स ये अब हमारा लास्ट क्वेश्चन बचा है, उसके बाद आपकी मैराथन क्लास कंप्लीट हो जाएगी। ऑलरेडी मैंने आपको जितने टॉपिक थे वो बता दिए, उनसे रिलेटेड क्वेश्चन करा दिए, कंसेप्ट आपको समझा दिए और लास्ट में कुछ क्वेश्चन और आपको कराए। क्वेश्चन आपके 78 है, लेकिन आपने देखा होगा आज की महामैराथन से आपने कितने सारे कंसेप्ट समझे होंगे, ठीक है। और मैंने इसमें कोई चीज़ रिपीट नहीं करी है, जो हमारी सीडीपी की महामैराथन में हुई थी उसके अंदर, मैं इसलिए कह रहा हूँ उसको अंदर जाके देख लेना। तो यहाँ कोई आपको आकलन वाला नहीं लिख रहा है, जो आपकी चेकलिस्ट पोर्टफोलियो कोई दिखा तो नहीं है, जबकि एग्जाम में आते हैं ये आकलन के तरीके, आपका आकलन का क्वेश्चन आता है, आपका शिक्षा नीति से क्वेश्चन आता है, तो शिक्षा नीति की वीडियो देख लेना, ठीक है। इसमें सारी चीज आपको दिख रही होगी जो आपके भाषा से संबंधित है और जो मैंने रिपीट नहीं करी, वरना रिपीट करता फिर कुछ फायदा नहीं था। बताओ निम्नलिखित में से किसकी उत्पत्ति भाषा को प्रकृति और सामाजिक संदर्भ में पाठ्य सामग्री को भूमिका के विद्या के सिद्धांत से जुड़ी हुई है? क्या पाठ्य सामग्री आधारित निर्देश है, समता भाषा है, विषय वस्तु आधारित निर्देश है, या फिर परामर्श कोश यानी कि सजेस्टोपीडिया है, यानी जिसके अंदर आप लोगों का ये डिक्शनरी या शब्द वगैरह भरे रहते हैं, ठीक है। विषय वस्तु आधारित निर्देश तो आपके हो नहीं रहे, क्योंकि इसके अंदर भाषा को प्रकृति और सामाजिक संदर्भ में जो आपका कंटेंट है, पाठ्य सामग्री है, उसको भूमिका में रखा गया है। तो विषय वस्तु तो आपका होने सरा, तो आपका पाठ्य सामग्री आधारित निर्देश हो जाएंगे, पहला ही आंसर ठीक हो जाएगा। और यहाँ पर भाई आपकी मैराथन क्लास है वो यहाँ पर खत्म होती है। कमेंट बॉक्स में आप लोग बता दीजिए कि 78 में से आपका कितना स्कोर बना है, ताकि आपको पता लग सके आपकी तैयारी कितनी हो गई है। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। कभी अभी आपकी सोशल साइंस साइंस की मैराथन आनी है, ईवीएस की संपूर्ण आनी है, हालांकि ईवीएस में पहले भी करा चुका हूँ, इंग्लिश की आनी है, ये कुछ आनी है आपके एग्जाम तक, अभी आपकी ये चीज़ आने वाली है, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि बाकी आपको मिल जाए। वीडियो को लाइक आपने कर ही दिया होगा और शेयर जरूर कर देना दोस्त यार के पास ग्रुप के अंदर, ताकि दूसरों का भी फायदा हो जाए। बाकी भाई यहाँ पर आपका जो मॉक टेस्ट के लिए पूछ रहे थे, SACHIN ACADEMY ऑफिशियल APPLICATION पर पेड वालों के अलावा जो फ्री रखे हुए वो इस पर आपको मिल जाएंगे, ठीक है। कोई क्वेश्चन हो तो पूछ लीजिए आप लोग, फिर उसके बाद मैं इसको ख़त्म करूँगा, ठीक है। क्योंकि यार आ, आपको पता नहीं ये आधे घंटे से जो मसल्स है ये वाला राइट वाला, इसके अंदर काफ़ी पेन हो रखा है। मैंने सोचा क्लास ख़त्म ही करा दूँ, ठीक है, उसके बाद ही करेंगे। बताओ भाई कितना को है? राहुल के 68 है, वेरी गुड भाई राहुल। मोहम्मद जीशान के 65 है, ठीक है, स्कोर ठीक है। विनय कुमार 43 है, विनय कम है भाई, इसको बढ़ाओ स्कोर को, ठीक है। साधना दीक्षित 50 है, कम है भाई, ये 50 से नीचे वाले कम है भाई, आपके 50 के आसपास वाले, ठीक है, इससे बड़े वाले। अभिषेक शर्मा के 60 है, ठीक है। सूरज कुमार के सिंह के 60 है, आपके भी ठीक है।
आ, मुस्कान दिवाकर के 65 है, के आयशा फातिमा के 44 है, नहीं भाई कम है, बढ़ाओ इसको, बढ़ाओ और भी ज़्यादा, ठीक है। आपकी क्लास बहुत अच्छी लगती है, ठीक है भाई। सर आपके साथ मैं भी चार घंटों से खड़े होकर स्टडी कर रहा हूँ। क्यों भाई पंकज, खड़े होकर क्यों कर रहे हो? बैठ कर करो, ठीक है, ऐसे काम मत करा करो भाई, इसके लिए तो हम ही है, देखो मजबूरी है, अगर मेरी मजबूरी नहीं होती यहाँ पर कोई ऐसा बेड की सुविधा होती तो लेट कर भी पढ़ा देता। <laughs> कैसे कैसे काम करते हो भाई, ठीक है। सर मैंने पेड क्लास ले रखी है, ठीक है मोनी यादव, ठीक है, आपको पता ही है पेड क्लास में आपका कंटेंट कोई भी एग्जाम का टाइम से पहले ही करा देते हैं हम, अब तो प्रैक्टिस चल रही है उसमें। सर इंग्लिश नहीं हो पा रही, क्या करो यार, ये पेडागोजी आपने कर ली ना जो लैंग्वेज की, यही आपकी इंग्लिश में भी आती है। बाकी एक मैं संपूर्ण उसके लिए क्लास लूँगा तो इंग्लिश पेडागोजी उसके अंदर आपको करा दूंगा, ठीक है। सर कोड डिकोड समझ में नहीं आया, कोड डिकोड <laughs> एक बार दोबारा देखना समझ में आ जाएगा। हाँ सर मेरा सीडीपी में कम नंबर आ रहा है भाई, मैराथन क्लास देख लो उसके बाद बताना कम आए तो। आफरी तो रेन कह रही है हमारे सर Sachin sir करते हैं मेहनत रात दिन। <laughs> ठीक है भैया आफरीन। राकेश कुमार के साठ है, ठीक है, ठीक आपका स्कोर है। सुरेश राज के सिक्सटी सिक्स है, ठीक है आपका स्कोर बढ़िया है, ठीक है। आ, शोभा के सिक्सटी सिक्स है, वेरी गुड शोभा आपके अच्छे हैं। अमन के आपके सिक्सटी टू है, वेरी गुड। ये जो सिक्सटी प्लस वाले स्टूडेंट आप लोग आ रहे हो आपके स्कोर अच्छे हैं, बाकी इससे कम वाले थोड़ी और तैयारी ज़्यादा करिए, ठीक है। सीटेट में मेरा डेट ऑफ बर्थ मिस्टेक हो गया, कोई बात नहीं, उससे कोई आगे इतनी दिक्कत नहीं होने की, ठीक है, वैसे बाद में भी ठीक करा सकते हो आप इसको। अनामिका गंगवार सेवेंटी थ्री आई है, अरे वेरी गुड अनामिका, सेवेंटी एट में से, ठीक है। चलो भाई हाँ, मिलता हूँ आपसे कल, तो कल हम लोगों की क्लास होगी, तो कल आप लोग आठ बजे आना और देखते हैं कल आप लोगों की मैं कौन सी क्लास लूँगा। तो कल आठ बजे से मुलाकात होती है, तो तब तक आप लोग पढ़ते रहना भाई, अपना ध्यान रखना, एग्जाम नज़दीक है, ठीक है, सर्दी से बचाना। Thank you, good night, take care.